नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT बुक्स के बारे में जो आपके लिए यानि कि IES या सिविल सर्वेस या पर किसी स्टेज PCS की तैयारी आप लोग करते हैं तो उनके लिए जो जो भी आपकी NCEIT जरूरी है उन सभी को हम लोग कवर कर रहे थे तो बता दें कक्चा चटबी से हम लोग कक्चा नौवी तक की सभी बुक्स जो भी आपके लिए जरूरी हैं वो सभी कवर भी कर चुके हैं उसकी जो भी PDF थी वो आपकी टेलिग्राम पर भी डाल देगी है और कक्चा दस्बी की भी हम लोग तीन बुक्स अभी तक कंप्लीट कर चुके हैं पहली बुक्स थी लोगतात्रिक राजनीती सेकंड और समकाली भारत सेकंड आर्थी विकास की समझ ये तीन बुक्स हम लोग कक्चा दस्बी की भी कंप्लीट कर चुके हैं आज बात करेंग आपके जितने भी क्लासें होगी, कच्छा चटवी से कच्छा वार्वी तब की, वो सभी NCEIT पूर कवरेज के नाम से, जो प्लेलिस्ट सूची है, उसी में डले होगे लेक्चर, और आपकी जो भी PDF हैं, वो सभी टेलिग्राम पर डले दी गई है, तो वहां से देखते रहिए और इसे एक से दो बार आपको दो तीर बार पढ़ना है सभी NCEIT बुक्स को, और याद रखिए जब भी आप लोग खरीदने जाते हैं, तो उस में पेच पर आपका यही लिखा मिलेगा, कि भारत और समकालीर पे सेकेंड, दूत्र, दूसरा, और याद रखिए आप लोग स सभी जो आपको चाहिए, वो सभी बुक्स के बारे में बता चुका हो, कि कौन-कौन सी आपको बुक्स पढ़नी है NCEIT की, तो यादा परेशान मत हुई है, टेलीग्राम से सभी डाउनलोड भी कर सकते हैं, वहां से देख भी सकते हैं कौन-कौन सी बुक्स आपको जरूरी ह तो आज हम लोग बात करते हैं, इसमें आकिर पढ़ेंगे क्या क्या हम लोग, भारत और समकाली निविस्स सेकेंड में आकिर पढ़ेंगे क्या क्या बड़े धैर के साथ ने बढ़ी है, मुझे अभी तक नहीं लगा कि कोई ऐसा इसमें आपको देखने को मिले, कि जो आपको समझ में ना है, आपका बेस मजबूत करने के लिए आपको एक बुक्स पढ़ने की सिलाय दी जाती है, और बहुती साधार सब्धों में या पर कि अगर आप एक दो बार मन से पढ़ते हैं, देहर रखकर, तो सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, ना तो आपको किसी की जरूरत भी पढ़ेगी, और वैसे भी आप जाते हैं कि कोचिंग जब आप करते हैं, तो वहाँ आपको NCEIT पढ़ा ही नहीं जाती है, वहाँ इस समिधान, उद्देशी का, मुझे लगता है कि उद्देशी का आपको रट चुकी हो गई है, क्योंकि हम लोग इतने वार हर बुक्स में पढ़ते हैं, हम भारत के लोग भारत हुए, संपूर पिर्भोत, संपन समाजबाधी, पंतने रुपे, लोक तंतरात्मत, गर्राज ब आने के लिए, तथा उन सम्में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता अखंडता सुनिष्चित करने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए, दर्ड संकल्प होकर अपनी इस समिधान सभा में, आज तारीक क्यानी की 26 नवंबर 1999 को इद्दत द्वारा इस समिधान को अंगि आपके याद रुकिए, और याद रुकिए पूरा समिधान आपका इसी उद्देशिका के आसपास भूपता हुआ मिलेगा, और आपके देश की प्रमोख मतलब खासियत भी बताती है उद्देशिका, समझ रहे हैं कि हमारा लोगतंत किस तरह से सक्सिज रहा है हमारे है, ब आप इस्टरी में देखते हैं कई सब दर से रहते हैं, तो आगे चलके उनकी मतलब आपको अर्थ मालू होना चाहिए, जब आप लोग स्पेसल बुक्स पढ़ते हैं, तो आपको मालू तो होना चाहिए कि इसका मतलब क्या है, मैं तो कहता हूँ जैसे आप लोग पॉलिटी की ले लिजे, तो पॉलिटी के NCEIT पढ़ लिए, एक कोई स्पेसल बुक्स से ले लिजे, फिर चाहिए M लक्ष मिकांत ले लिजे, बस इतना काफी आपके लिए material, NCEIT पिलस पॉलिटी में आप M लक्ष मिकांत भी बढ़िया पढ़ सकते हैं, जान्दा हाव भाव मतलब न कौन सी बुक्स पढ़ों पहले, तो कम पढ़िये, बेहतर पढ़िये बस, ठीक है, और NCEIT को 2-4 बार, कम से कम 2-3 बार तो पढ़ ले, जब यह आपको टाइम मिलता है, तो वहां पढ़ते रहिए, तो इसमें हम लोग A, B, सूची दी गई है आपकी, इसमें पढ़ेंगे हम यूरोम में राष्टबात का होता है, तो राष्टबात क्या होता है, इसके बारे में हम लोग वैसे भी पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन करेंगे, विस्ताल से बात करेंगे, भारत में राष्टबात की बारे में बात करेंगे, यूरोप के बारे में भी देखेंगे, द आधुनीक दुनिया के बारे में बिस्तार से बात करेंगे तो इस तरह से आपका ए पाच अध्या इसमें इस बुक्स में होगे आपकी तो चलिए अम लोग पहला द्याय इसमें बात करेंगे आपका यूरोप में राष्टबात का उतर चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT करक्षा दस्भी की भारत और समकाली इंविस्ट सेकेंड के नाम से जो वुक्स है आपकी इसी के बारे में बात कर रहे थे एक बात हम लोग हमेशा याद रखिए अगर आप इस्टेट PCS या फिल सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे तो NCEIT आप लोग पढ़ लें समय रहते हुए क्योंकि इसका कोई दूसरा बेकल नहीं है ठीक है पिछले इक लास में हम लोग बात कर चुके थे कि आखे पढ़ना क्या क्या है हम लोगों को आज बात करेंगे हम लोग इवरोब में राष्टबाद का वो दह देखेंगे क्योंकि आपने देखा होगा कि उद्धोबे करांती भी हुई है तो इवरोब से ही शुरू हुई है इसके बाद दूसरे अध्याम लोग भारत के बारे में विस्ताल से पढ़ेंगे भारत के राष्टबाद के बारे में और वैसे भी आप समझ रहे होगी परिक्षा की प्वाइंट भी उसे महत पूर है और आपने लेखा है 2014 से जब से गवर्मेंट बदली हुई भारत में एक राष्टबाद सब्द कुछ जाना ही पिछलित हो गया चर्चा में मना रहता है जब भी आप लोग देखते हैं तो एक सामान अगर परिवासा आप लोग राष्टबाद की दें तो यही कह सकते हैं आप लोग की कोई ऐसे तत जो एकता में बादे रहे पूरे राष्ट क की जनसर क्या हो तो राष्ट में जो भी रह रहे हूं और कैंद में कोई क्या हो राष्ट जैसे हमारा भारत है तो आप देखते हैं कि समिधान हमारे भारत की मतलब सभी लोगों को बांदे हुए है और हम लोग सबसे जाना महत किसे देते हैं समिधान आप फिर चाहे दर्च लेकिन कम से कम राष्टिय द्वाज और सम्मिनान से जोड़े हुए हैं, खर छोड़िए भारत के बारे में आगे विस्तार से पढ़े हुए अगर सतापदी में अब लोग बात करें राष्ट के बारे में, तो राष्ट सब्द का उस समय जनसंख्या में जो भी उस जनसंख्या राज में रहता था, उन्हें ही राष्ट कह देते थी, चाये उसमें एक्ता जाती एक्ता हो भी या ना हो, लेकिन 1772 में जब पोर्लेंड का बेभाजन हुआ, तो उसके बाद राष्ट काफी पिछलेत हुआ, और इसका अरथ देश भक्ती से लिया जाने लगा, पर आपका अठारवी सदाप्ती आती है, तो उसके अंध में एक राजनेतिक सक्ती के रूम में इसका उद्य हुआ, पर आपने देखा 1922 सताप्ती में, राष्ट कारत राजनेतिक सुदंता अध्वा फिर्भू सत्ता से लगाया जी गया, चाहे हो आप राफ्त कर ली हूँ, या बांचीत हूँ, अब सबसे बड़ा सवाल आता है, मैंने कई बार, मैंने कई जगे से पढ़ा भी, मुझे खुस भी समझ में नहीं हा रहा था गया आप लोगों को राष्ट वात का मतलब बताऊं तो बताऊं क्या, क्योंकि सबकी अपनी अपनी परिवासा है, आप किसी भी देश को देखिए उसकी अलग परिवासा है, आप पाकिस्तान को देख सकते हैं, उसकी राष्टी एकता का मतलब मूल आदार है धरम, आप जानते ह हमारी राष्टिये एक्ता का मैन मतलब इस्थम कह सकते हैं आप लोग की समिधान और राष्टिये द्वाज इस तरह की जो है हिंदी को आप राष्टिये भासा भी नहीं कहते हैं समझ प्याँ है एक समय आप सोचीए कि हो सकता है कि English हमारी सबको जोड ले तो राष्टिये एपनAgii आधार हो जाएगा राष्टिये एक्ता का इसमें अगर राश्टवाद की बाब करें, तो राश्टवाद का सीमेतरत एक ऐसी एकता, या फिर भावना, या फिर सामान चेतना, जो राजनेतिक, एतियासिक, धार्मिक, भासाई, जातिय, सांस्कितिक, वह मनों पिज्ञानिक तत्तों पर आलारित रहती है, फिर से सुन ल राश्टवाद उस इतिहासिक पिक्रिया का पितिवाद करता है, जिसके द्वारा राश्टियता राजनेतिक एकों का रूप धार्म कर लेती है, या हुए भावना है जिसे पिरेत होकर वे लोग एक निश्चित और ससक्त राश्टियता का निर्मान करते हैं, और संसार में ये विशिष्ट पहिचान बनाना चाहेते हैं, आप सोचे कि हर देश के मगलब यही सोचेंगे, आप कहेंगी पाकिस्तान से आप लोगों हम धर्दी है, नहीं ना, पाकिस्तान से आप लोग अपने आपको हमेशा उठाय रखेंगे, बाकी देशों से भी आपको अपने ही देश में जाना ब्यार होगा, आप लोग सबसे जाना अपना ही अपने देश को चाहेंगे, अपने देश के बारे में सोचेंगे, समझ रहे हैं, यही तो रख्टेता है यही तरह से, आप कहेंगे कि अगर तुल्ला करने के लिए भी आ जाये, तो चीन से भले हम लोग कई मा जैसे जातियता पराधारित, जर्मन में राष्टवाद का यही रूप पिछले थे, जर्मन में जाती को संसार में सिस्थान दिलाना है, राज और सन्नी धार्म के पिती समिधान जो है, राज और समिधान के पिती निष्टा, अमेरिका को देखेंगे इंगलेंड जैसे यही इनका राष्टी है एक तरह से एकता कहते हैं आप लोग राष्टवाद आप देखते हैं कि 1857 से पहले आप लोग देखिए कि हमारे में देश में चेत्री यह बात था याली कि अलग-अलग राजया बड़े हुए थे अलग-अलग चेत्र में तो अंगलरेजियों को की जुड़ना सुरू होता है पर 1850 में बहुत बड़ी घटना घटती है कॉंग्रेस की स्थाफना होती है एक मतलब ऐसा संगठन जो राष्टिय संगठन था मतलब देश को आजादी दिलाने का इसका में उद्देश था उसके बाद आपने देखा है कि जोड़ते गए सभी आजाती नहीं बिली जब हम सभी लोगों को अपनी मात भूमी के पिती प्रेयम जागा जान देने तक की मतलब हम लोगों ने एक परसेंट भी निसोचा की क्या होगा आप समझ सकते हैं 13-14 साल की उमम में भी लोगों ने अपनी बलिदानी देती तो यही तो एक तरह से जालने थिक संसक्ति नंधी कर्ने से भी रस्त बालिस तरह से उतीया इतिक अब हम मैंन बात करते हैं राश्टबात के बहुत कर चुक crave भारत के वारे में में ब्लोग आंगे बहुत विस्तार से बात करेंगी इवरूम में चलते हैं के यूरूम में राष्ट बात का खुद है ये पिक्चर्स आपको देख रही होगी फैडर एक सौरियों विस्व्यापी प्रजात तांत्रे और सामाजी गड़ राच्चों का सुपन राष्टों की भी संदी अठारे सो अड़तालिस में हुई थी इस चित्र को आ सभी एक लाब मंद हुई देखर ये अठारे सो अड़तालीस में एक प्रांसीसी कलाकार हेडरिक सौरियों ने चार चित्रों की एक सिंखला बनाई इसमें उसने सपनों का एक संसार रचा जो उसके सब्तों में जनतांत्रिक और सामाजिक गड़ गंतों से मिलकर बना था इस इस इंखला की पहली चित्त यानि की चित्त नंबर एक इसे ध्यान से देख लिए नाई पार आगे इस में विस्तार किये मैं इवरोप और अमेरिका के लोग दिखाई दे गए गए सभी उम्मों सामाजिक बर्गों के फिस्तिरी पुरुस एक लंपी कतार में सौतंता की पि दान करते दे यहां भी आप ग्यानोदय की मसाल को भैचान सकते हैं जो उसके हाथ एक हाथ में और दूसरे में मनुस्त के अधिकारों का भूछना पर थे हैं यह महला की खोटु है याद रखें और विससे भी आप जानते हैं कि महलाओं को इसलिए सुतंता की रूम में माना जाता है क्योंकि उन्हें उस समय देखा है आपने की बोट देना का भी अधिकार नहीं था उनकी इस्तिति कितनी भायानक थी उस पर भी आप लोग देखते रहते हैं तो आप एक देश को मतलब आप लोग किसी से सुतंता की बात कर सकते हैं कि अगर वहां की महलाओं को इस् पहले आप राजा महराजा देखा कर देते, उन पर किसी का अंकुस नहीं हुआ करता था, वो अपने मतलब के लिए कितने भी लोगों को जान ले लिया करते थे, कुछ भी करते रहते थे, उन पर किसी का मतलब अस्त अच्छे भी निकल सकता था. सुरेव के कलपना दर्स इूटोपिया में दुनिया के लोग अलग राष्टों के समुव में बढ़ते हुए हैं, जिनकी पहचान उनके कपड़ों और राष्टी पोसाक से होती हैं, सुतंता की मूर्ती से कहीं आंगे, इस जुलूस का नेतित कर रहे सैउत राज अमेर्टा औ पितिव्या के पास अभी अभी पहुंचा हैं, यह बात की जारी हैं, ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे कि उसके पीछे जर्मन के लोग हैं, जो काला, लाल और सुनेरा जंडा थामे हुए हैं, ठीक है, और यह दिल्चास्वें हैं कि जिस समय सुरियों ने यह छवी नि नहीं बने थे, जो जंडा भी थामे हुए हैं और 1848 की उधारवादी, उमीदों की अभी वेक्ती है, जिसमें अनेक जर्मन भासी रियासतों को एक प्रजात अंतरिक संभीधार के अंतरगत एक राष्ट राज में गठित करने की चाहिती, जर्मन लोगों के बाद और ऑश् जमाय हुए हैं, चितकार ने उनका इस्तिमाद दुनिया के राष्टों की बीच भाइचारिक पितिक की रूम में किया है, एक बात और आप लोग हमेसा याद रखिए, देखिए, राष्टवाद अलग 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 तरह से हो सकता है, मैंने बताया कि पाकिस्तान में आप द जोड़े रखे हुए हैं, बन्ना इतनी आप सोचिए, मुसलिम रहते हैं, हिंदू रहते हैं, इसाइद रहते हैं, जैन बोद्द, अगर इनकी भावना अलग अलग हो जाए, इन्हें एक साथ जोड़ा ना रखा जाए, तो हमारे देश के कई तुकड़े हो जाएंगे, राष्टवाद एक ऐसी तागत बन कर उबरा, जिसने यूरोग के राजनेतिक और मासिक जगत में भारी परिवतन ला दी, इन परिवतनों ने अंतता यूरोग के बहू राष्टिये वन्सिये समराज्यों के इस्थान पर राष्ट राज्य का उदय हुए, यूरोग में लं आखिवल उसके इसासकों बल्कि उसके अधिकाल सी नाकरिकों में एक साज्या पहिचान का भाव और साज्या हितियाज या फिरासत की भावना थी, साज्यबन की या भावना अनन्तकाल से नहीं थी, या संगहसों और नेताओं तथन आम लोगों की सरगरिमियों से निमित चेत्रिय वाद चेत्रियवाद का ही मतलब रहता है कि चेत्रिय वैयाद देखते थे कि अपने चेत्र के पिती लगाव रहता था हुआ कि जंटा, राजा, सब कूँ ठीक है? और एक सबद आप लोगोंने और देखा होगा चेत्रिय पायटी कह देते हैं, राष्टिय पायटी, अपने देश में भी देखते रहते हैं, चेत्रिय पायटी का मतलब होता है कि उनके चेत्रिय प्रमुख रहते हैं, उनके उनके राष्टिय पायटों से जादा कोई मतलब नहीं रहता है, इसके सब्द में ही पूरी पवि कि आधारी दाभन कॉंद्त करकाहर 27 कई कहता है जो तैंत केंडुरिक सेंटमुल चींद को आधारी치를 हो कि जो युदिधार さ क्योंके ति क्योंकिते को 3 को कलपणा दर्स इसा सब्दा कना present tutaj को एक ऐसी समाझ की कलपणा है जो इतना दर्स है उसका साकार होना लगभ असम्भाभ सम्भह होता है, आप सोच लेते हैं को एसा सब्दा अपने सोचा यसी कलपणा कि है, जो संभव भी ना हो, उसे ही आप लोग इवकुपिया कह देते हैं अब चान तक जाना, चान तारे तोड़ लाना एक तरह से आप समझ सकते हैं कि यह कल उठना है यह संभव नहीं है, आप समझ सकते हैं कि तोड़ लाया आप चान तोड़ के देने किसी को यह मतलब एक तरह से आप बड़ा चड़ा के कहने के लिए सब्धियूज करते हैं आप रात दो रातों आप सोचें कि हम कुछ ऐसा कर बैठें जो संभव होई ना हो, तो उसके बारे में भी, ठीक है फिर आपका अर्नेश्ट रेनन ने भी राष्ट क्या है, इसकी परिभासा दी है तो इनके बारे में बहुत अच्छे पॉइंट दिया गया है फ्रांसी सी दार्सनिक थी अर्नेश्ट रेनन इनका जीवन का रहा है 1823 से 1892 इनोंने 1882 में सौगोन, विस्व इद्धियाला में दिये एक ब्याक्ष्ण में राष्ट की अपनी समझ को विस्तुत किया बाद में ये ब्याक्ष्ण एक पिसिद्ध निबंद की रूम में छपा जिसका सीशत था राष्ट क्या है इसने बंद में रहन अनलोगों द्वारा इस्ताविति स्विचार की आलूचना करता है कि राष्ट समानबासा नसल, धरम या छेत से बनता है कहना का मतलब है कि देखिए सुरू में इस तरह की भावनाएं थी इस तरह की तथ गड़े जा रहे थे कि जहां एक लोग एक भासा बोलते हैं उसे राष्ट कहते हैं कहा जाता था कि एक नसल के लोग जहां हो उसे राष्ट कहते हैं धरम हो एक धरम हो उसे राष्ट कहते हैं राष्ट कहते हैं लेकिन ये मतलब आप समझीए कि इस परिवासा को आंगे बढ़के पूरा मतलब पूरी तरह से खारेज कर दिया गया है। आप सोचीए कि जैसे ठीक है कई देशों के संदर्म में इसे आप देख सकते हैं। लेकिन भारत को आप देख लीजें। यँ देखेंगे की दाफिशन में अलग भासा बोली जाक्टी है। लेकिन इस से आगे भी परिभासा, प्रिश्टर् त्रैक्या। एक राष्टे लंबी सब परियासों, तर्याग ऑ निश्था का चरम बिंदू होता है। इसे आप अपने बरब भारत के बारे में देख सकते हैं। सौर वीर्टा से युक्त अतीत महान पॉर्सों की नाम गांधी को ले लिजे आप लोग। जवाहलाल नेरू पर चाहे आप लोग देख सकते हैं। बिवेका नंद सहाब, भगस सेंग, सुखदेव, राजगुरू इन सब को देख सकते हैं। गौरब यह हुए सामाजी कुझी है जिस पर एक राष्टी विचार आधरे किया जाता है। अतीत में समान गौरब का होना है, बुर्तमान में समान इक्षा, संकल्प का होना, साथ मिलकर महान काम करना, और आगे ऐसे काम और करने की इक्षा एक जनसमू होने, कि यह सब जरूरी बात सरते हैं। अताह राष्टी एक बड़ी और व्यापक एकता है, और उसका अस्तित रोज होने वाला जन्मस संग्र है। प्रांत उसके निवासी है, अगर सलाह लेन लिये जाने का किसी का अधिकार है, तो है निवासी ही है। किसी देश का विलाय करने या किसी देश पर उसकी एक्षा के व्यूद कप्चे जमाय रखने में, एक राष्ट की बास्तों में कोई दिल्चस्वी होती नहीं है। राष्टों का अस्तित होना एक अच्छी बात है, बलकि यह एक जरूरत भी है। उनका होना सुतंता की गार करता था, तो ना तो यहां की लोगों की सुतंता की कोई बात होती थी, आपको प्रिचाएं अंग्रेजों के समया आप लेख सकते हैं, कि आपकी यहां तक रोब दिया गया था कि आपके यहां जो भी खेती होगी उस पर नेल की खेती करनी है, अंग्रेज जो बोलेंगे वह की है, तब जाके आपने दिखा है सूचना का अधिकार मिला हुआ है, लोगपाल मिला हुआ है, लेकिन आप उसे उप्यों करते हैं या नहीं करते हैं, यह आप पर देफिंट करता है, समझ रहे हैं, नए सब्द की बात करने हैं तो जन्मस संग है, इस सब्दा आप कई जग जम्मु कस्मीर में एक जन्मस संग्रह करवाना चाहिए था, वहां की जन्ता से पूचना तो चाहिए था कि 370 हटानी चाहिए या नहीं हटानी चाहिए, समझ रहे हैं, यही बात आपने देखा है कि जब जुनागर को सामिल किया गया, एक रियासत थी हमारी आपने देखा 1947 में, तो जुनागर है दराबाद और आपका कस्मी बचा हुआ था, बाकी रियासते अपने आप अच्छे से हमारी देश में सामिल हो गई थी, जुनागर को हमने देखा कि वहां का जो सासक था, वो मुसलिम था, और अधिक ता जन्संक्या हुआ हुआ हिंदू थी, तो वह लोगों ने एक जन्मसंग्रे करवा के हमारी भारत में संभी कर दिया, आप भी देखते हैं, गाउ में भी देखते हैं आप लोग, कि गाउ माला मतलब कोई काम करवाया जागा, वहां सभी से पूछा जाता है कि एक काम करवाना चाहिए या ने, यही जन्मसंग्रे है, यान राष्ट और राष्टबाद की अउधान, आप हकीकत में देखेंगे, तो फ्रांस से ही उत्पत्ती भी है, और फ्रांसिसी करान्ती को इसका जनक कहा जाता है. राष्टबाद की पहली स्पष्ट अभीवेग्ती, 789 में फ्रांसिसी करान्ती के साथ हुई. याद रखिए इस तरह के point भी आपको याद रख लेना है क्योंकि आपके one day jam में कभी भी पूंच लेता है कई जगे प्रेलिम से में भी आपका कई बार questions बन चुका हो इस तरह के पूंच लेंगे आप से 1789 में एक फ्रांसेसी करांती हुई जैसा कि आपको याद होगा कि 1789 में फ्रांस एक ऐसा राजिता जिसके संपूर्ण भूभाप पर एक निरंकुस राजा का अधिपत था फ्रांसेसी करांती से जो राजनेतिक और संभिधानी बढ़ला हुई उन्हें से प्रभू सत्ता राजनत से निकल कर फ्रांसीसी नागरीकों के जनसम में हस्तांत्रेत हो गई करांती ने गोशना की कि अब लोगों द्वारा राष्ट का गटन हुगा और वे उसकी नेती तैक करेंगे सीधा सकता है कि पहले एक राजा के पास हुआ करता था और वो किसी का मतलब उस पर अधिकार नहीं था कि उसके मतलब वो छूट मिली हुई थी वो अपने मतलब के लिए कुछ भी कर सकता था उसे निकालकर फ्रांसिसी करांती के बाद जनता के हाथों में दे दिया, अब जनता के द्वारा पिती नीती चुने जाने लगे, वही उस देश की नीती का तै करने लगे, और जनता की बात तब की जाती है कि जनता सामिल है, आपके नीतियों में, आपने देखा आपके देश लिए जनता डारेक्टिर नियम जो भी आपके यहाँ अधिनियभ बनाया जाते हैं या कानून बनाया जाते हैं उसमें संपलेख नहीं होती है वो क्याकति है बिधायक चुल लेती है सांसत चुनती है आप देखते हैं कि लोगसभा सदर चुन लेती है तो वो direct नहीं वहां जाके कानून मनाती है लेकिन indirect उसी की प्छाओं के मतलब अध्छाओं से ही एक तरह से आप कहे सकते हैं कानून बनते हैं ऐसा नहीं है कि आपने देखा हो कि जनता के खिलाप ऐसा कोई कानून मना दिया हो जो जनता नहीं चाह रही हो तो आप समझे ये विद्रों हो जाएगा, हो जाएगा, यही है, प्यारम में से ही प्रांसिसी करांदीकारियों ने ऐसे अनिक कदम उठाए, जिससे प्रांसिसी लोगों में एक सामुईक परिचान की भावना पैदा हो सकती थी, और यही से आप सोचे राष्ट बाद उत्पत्ती होती है, यानि एक सभी समुगों को एक साथ जोडने का काम किया जा रहा है, पित्ति भूमी और नागरिक जैसे बिचानों ने एक सेउत समधाय के विचार पर बल दिया, जिसे एक समिधान के अंतर के समान अधिकार ब्राप्त थे, अतहा नया फ्रांसिसी जंड का तिरिंगा चुना गया है, जिसमें पहले के राष्ट द्वच की जगह ले ली और इस्टेट जनरल का चुनाव सक्रे नागरिकों के समुगों द्वारा किया जाने लगा, उसका नाम बदलकर नेशनल असेंबली कर दिया गया, पहले से क्या करते थे, इसे नेशनल सहीदों का गुडगान हुआ, और यह सब राष्ट के नाम पर हुआ, एक केंद्रिये पिसासने विवस्था लागू की गई, जिसने अपने भूबाग महराज रहने वाले सभी नागरिकों के लिए समान कानून बनाए, आंत्रिक आयात निर्या सुल्क समात कर दिये, और भा राष्ट की साजा भासाग्डी, आप देखिए कि यहां प्रेंच में यानि कि जो फ्रेंच में रहते हैं वो फ्रेंच वोद्थे हैं सभी लोग, लेकिन हमारे देश में देखते हैं आप लोग हमारे राष्टी वासा हिंदी नहीं है, क्योंकि अभी आपने देखा है कि अभी गोशना की कि फ्रांसी सी राष्ट का यह बाग और लक्ष था कि वह इरोग के लोगों को निरंकु सासकों से मुक्त कराएं, दूसरे सब्दों में फ्रांस इरोग के अन लोगों को राष्टों में गटित होने में मदद देगा, जब फ्रांस की गटनाओं की खबर इ अभी हानों में उन प्रेंच सेनाओं के लिए राष्टा तेया किया, जो सब 390 के दसक में हॉलेंड, बेरिजियम, स्विजलेंड और इटली के बड़े इलाफों में गुसी, किरांतिकारी योग्दों के सुरू होने के साथ ही प्रांसी से सेनाय राष्टबाद के विचार क को विदेशों में ले जाने नहीं, एक बात और आपको बताओं, आप सोचिए कि हमारे देश में काई एक राष्टे आमल मतलब आजादी नहीं मिल गई है, हम लोगों ने देखा कि अमेरिका किस तरह से आजाद हो चका है, उसमें के बाद आपने देखा है कि किस तरह से जा तो यही कारण हुआ कि फ्रांस में देखा कि किस तरह से इस तरह की घटना है घटना ही, राष्टवाद की उद्पत्ती हो रही, राष्ट की बन रहा है, तो बाकी जो एउरोप के देश थे, वहां भी इस तरह की ख़बर पहुंचने लगी, समझें, नैपोलियन की को नश्ट किया, मगर पिसासने खित में उसने करांतिकारी सिध्धानतों का समाबेश किया था, ताकि पूरी विवस्ता आधिक तरह संगत, उकको सल्म बन सके, अठारे सो चार की नागरिक सहता जिसे आमतोर पर नैपोलियन की सहता के नाम से जानते हैं आप लोग, ने जनम खतम करके अगर कोई राजा आता है, तो वहां राष्ट बाद नहीं कह सकते हैं, उसे राष्ट नहीं कह सकते हैं मिलकोई, बस उसे जोडने की बात की जाने चाहिए, ठीक है, मारे देस में आभी आप सोचिए कोई ऐसा प्यधान मंत्री आए, जो मतलब सभी धर्मों को बाता है, और उस बैकती ने मतलब कोई आपके अधिकारों का हनन भी नहीं किया है, तो यही क्या, नैपोलियन ने क्या किया, कि यहाँ जो बिसेस अधिकार मिले हुए थे जनम के आधार पर, जनम अधिकार कह देते हैं, इसका मतलब यह होता है कि आप एक कोल में पैदा हो तो आपको जर्म सी अधिकार दे दिये जाएगे, समझ रहे हैं, तो उन्हें खतम कर दिया गया है, और कानून के समक्ष सब को बराबरी, पहले आप देखते थे कि किसी को छोड़ दिया जाता था, किसे कानून के तहत मतलब सजा मिलती थी, लेकिन इसे कानून के सामने सभी ल संपत्ति का अधिकार हुआ, लेकिन आपने देखा, 1948 में सम्मिधान जन्सु दंदू, 1978 द्वारा इसे हटा दिया गया सम्मिधान मौलिक अधिकारों में से, और आर्टिकल 300a में जोड़ दिया गया, एवी कुष्चन कई बार परेलिम्स में बन चुका है, तो अच्छे से सम्मिधान में वैसे हम लोगों ने पढ़ा हुआ ऐसे, तो ये तीन कार इसने अच्छे किये नैपोलियन ने, इसके कारण भी जन्ता एक लाम बंद हो गई, इस सहता को प्रांसी सी नेंतर के अधिन छेत्रों में भी लागू किया गया, डच गरतंद, सुईजेलेंड, इड कानूं के नेंतर को हटा दिया, ये आतायात और संचार विवस्थाओं को सुधा रगया, किसानों कारियरों, महिस्तूरों और नए उद्धोग पतियों ने नए नए मिली आजादी चकी, उद्धोग पतियों और खास तोर पर समान बनाने वाले लगू उदफात को उदफा कानूं में सहुलियत भी होगी और इसने एक काम और किया अभी जो आप देखते थे कि अलग-अलग चेत्रों में मानक होते थे, तॉलने के अलग-अलग आप कह सकते हैं बांट हुआ करते थे, ना आपने के अलग-अलग मतलब आप सुचिए कि आप के हाँ फीते से माप रह हैं, दूसरी जगह दूसरा भीता था, समझ रहें एक निश्चित नहीं था कि ऐसा नहीं है कि हम लोग भारत में वही उच कर रहे हैं, दूसरे देश में जाएंगे तो वही वैसा ही उच होगा, मान सकते हैं आप लोग कि एक किलो आप समझें कि एक किलो हम कोई सामान और अलग-अलग मुद्रा की बात की गई तो उसे भी खतम करके एक सेम मतलब कॉमन मुद्रा जाली की लिए, आप अपने ही देश में देख सकते हैं कि अगर हमारे देश में रुप्या की जगह है, दच्छिन वारतिय राज्यों की अलग मुद्रा होती, तो जब कभी भी द लेकिन जीते हुए इलाकों में इस्थानिय लोगों की फ्रांसीस आसन के पिती मिरी जुली पिती के रियाये दिखी, शुरुवात में अनेक इस्थानों जैसे हॉलन और सुजयलें, और साथ ही कई सहरों जैसे वरुसेल्स, मेंज, मिलान, बोर्सा में फ्रांसीसी सेनाओं क सुतंता का तोपा देने वालों की तरह स्वागत किया गया मगर यह सुरुवाती उत्सास सिग्जी दुस्मनी में बदल गया जब यह साफ होने लगा कि नई पिसासनिक विवस्थाएं राजनिफिक सुतंता के अनुरूप नहीं थी बड़े हुए कर सेंसा से और बाकी उरूप को जीतने के लिए फ्रेंच सेना में जबन भरती से हो रहे हैं नुपसान पिसासनिक परिवर्तनों से मिले फायदों से कही जांदा न जाना आने लगी यहां कुछ आपको चित्र देख रहा होगा उपर भी एक चित्र था इसे देख रहे हैं होगे आप लोग चित्र दो है एक जर्मन पंचांग के या तिथी पत्र भी कह सकते हैं यह देख रहे हैं देख लीजी अच्छी से इसके मुख पेश्ट जिसे पत्तिकार एंडियास रेवनान ने 1798 में में डिजाइन किया फ्रेंच बास्टील में किरांतिकारी भीड के प्रवेश के चित्र को उसमें मिलते जुलती किले की बगल में बना रहे हैं देख रहा है आपको यह ठीक है और यह किला जर्मन पराण केसल में निरंको सासन के गड़ के रूम में चित्ते थे इस चित्त के साथ एक नारा भी दिया गया है लोगों को अपनी आजादी मुटी में कर लेनी चाहिए रहना में एक पत्तकाल था जो में नामक सहर में रहता था वह जर्मन जेकोबिन गुट का सदस्भी था यह आपको दिख रहा हुआ है यह अधिकाल लिखा हुआ है यह आप देख रहे होंगे यूREWोब याया आप देख रहे होगे यूरोप vista kongres 1815 की बात का यूरोप य याद रखिए कुछ अब ही करेंट का अगर है, अगर हम उड़की बात करें तो कुछ ऐसे देशे हैं कि जो यूरोब में भी सामिल है, और एसी आप में भी सामिल है, रोस को देख सकते हैं आप लोग, तुर्की को भी देख सकते हैं, लेकिन ये 1800 आपका पंदर एका कि बात का इउरोप है, नौर ख़बोर, स्विजलेंड, लगूराच, अब इनके नाम बदल दिये गए हैं, पुराने नामें, स्पैन, पुर्दगाल, मुरक वलजीरिया, ट्यूनेस, एक मुमद सागर लगा हुआ है, फिलिस्टीन, मिस, साइपरस, सीरिया, मिसोपोटामिया, अर्मेनिया, जॉर्जिया, आटोमन, समराज, पुलिगारिया, सर्विया, हंगरी, रोमानिया, ठीक है, देखते रही हैं अच्छे से, इसकी पीडियाप मैंने टेली राम पर डाल दी है, वहासे अच्छे से आप लोग देख सकते हैं, इस चित को भी आप देख रहे होंगे, बड़े ध्यान से जिवे ब्रेकेन जर्मनी में सुदंता के बेक्ष का रूपन, यह आपको बरक्षे दिख रहा है सुदंता का, जर्मन चितकार काल के सपर फ्रेटजी दूरा बनाये गया इस रंगीन चित का विसए, फ्रेंच सेनाव द्वारा जिवे बेकेन सहर पल कबचया, अपनी नीली स सभेद और लाल पोसाक से पहन चाने जाने वाली फ्रांसिसी जैनकों को दमनकारियों के रूम में पिस्तुत किया गया जो एक किसान की गाड़ी बाएं चीनते हुए कुछ यूगा कुछ यूगा महलाओं को तंग कर रहे हैं यह देख रहे होगे आपको और बीच का अगबाग और किसान को गुड़ने टेकने पर मजबूर कर रहे हैं सुतंता के बेक्च पर लगाई जा रही पट्टी पर जर्मन भासा में लिखा हुए है कि उनका अनवाद है हमसे आजादी और समानता ले लो यह मानावता का अधर सुरूप है यह फ्रासेसियों के इस दावे पर बेंगय की जिन इलाकों में जाते थे वहाँ राश्तंत का विरूद कर मुक्ती दाता बन जाते थे इस चित को भी आप देख रहे होगे राइनलेंड का डाकिया डाकिया लाइव सिक्न से आते हुए सब कुछ गबा देता है यहाँ नेपोलियन को 1813 में लाई तिसर की लड़ाई हार कर फ्रांस लोटते हुए ढाकिया की रूम में दर्साइग है उसके जोली से गिरती ही हर चिट्टी पर उस भूभागों की नाम लिखें जिन्हें अब वो हार चुका था याद रखिए क्या होता है कि सुरू में कोई भी सुधार होता है तो अच्छा लगता है आप समझ रहें लेकिन बाद में उसमें खामिया दिखाने लगती है तो इसके बाद यही हुआ नैपोलियन के साथ भी कि सुरू में इसने जो भी किया वो बहुत अच्छा लगा वो सब लोग इखटे हुए लेकिन बाद में जान्दा दिन तक इस तरह की सुधार नहीं चल पाए लोगों को कमिया देखने लगी ठीक है? अब आते हम लोग फ्रांस में हम लोगों ने देख लिया फ्रांस इउरोप का ही देश था उसके बाद देखा आपने की फ्रांस से इस बाखी देशों में इउरोप में फैलने लगा तो इउरोप में राष्टबाद का निर्माड की बात करते है अगर आप मत्र अठारवी सदी के उरूप के नक्से को देखें तो उसमें बैसे राश्ट राज नहीं मिलेगी जैसे की आज है जिन्हें आज हम जर्मनी, इटली और स्विजलेंड की रूम में जानते हैं बे तपस रासाहियों, डक्यों, केंट्रनों में बटे हुए थे जिनके सासकों की स्वाइब चित थे बे पूर्वी और मद्दी उरूप निरंकुसराजितनतों की अधीन थे और इन इलाकों में तरह तरह के लोग रहते थे बे अपने आपको एक साम, मुहिक पहचान या किसी समाल संस्किती का भागिदार भी नहीं मानते थे अक्सर भी अलग अलग भासाएं बोलते थे और वेविने जाती ये समुहों की सदस थे उधारन की तोर पर आप लेख सकते हैं कि ओस्टिया हंग्री पर सासन करने वालों बाला हैप्सवर्ग समराज कई अलग लग चित्रों और जन समुहों को जोड़ कर बना था इसमें आप देखेंगे कि इलेप्स के तेरी लेप्स के टेरोल ऑस्टिया सुड़ी टेन लेंड जैसे इलागों के सास साथ बोहिमिया भी सामिल था जहां कि कुलीन बर्ग में जर् बर्डी और बेनिसिया जैसे इतालवी भासी प्रांद भी सामिल थे हंग्री में आदी लोग मेग्यार भासा बोलते थे जबकि बाकी लोग वेविन बोलियों का इस्तिमाल करते थे और गाली सिया मेकुलीन बारे पोलिस भासा बोलते थे इस इन प्रभाव साली समुहों के सब्सक्राइब के वितर भारी संक्या में खेती करने वाले लोग अधीहिन अवस्था में रहती थे जैसे उत्तर में बोहिमियन और सिलोवाक कारली उला में इसलोव बैंस दच्छन में क्वेट पूरब की तरफ ट्रांसी लेविनिया में रहने वाले राउंड मन लोग ऐसा फ पिती सबकी निष्ठा थी और याद रखे आप समझे कि हमारे इस देश को आप लोग ले दीजे मैं बार बार अपने ही देश का उधारन इसलिए दे रहा हूं कि हम लोग आज यूरोप कई देशों में देखेंगे हम लोग कि वहां की एक भासा हो गई या तो राष्टवा निष्ठा हां कि आज आप बारत में देख सकते हैं यहां हमारे मुस्लिम भाई रह रह भेर हैं लेकिन इनकी निष्ठा किस HDR ने कि याप कि फिरिचाही राष्टिय हेंडा हो गाया। कम से कम है मतलब आप राष्टी गान का भी आधर करते हैं। मतलब कोई हमें तत्त होना चाहिए कि अलग-अलग भासा में भी है हम लोगअलग समगू भी है। तो भी तो कम से कम देश को एक बर्ग में रखे, एक ता में जोड के रखे, तो एक महाला को देख ले हुए, इसमें अलग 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 छले हो, कोई बड़ा हो, कोई छोटा हो, लेकिन कम से कम इने जोडने के लिए एक कड़ी तो होना चाहिए, उसी कड़ी की बात की जाए, इन में भी क्या था कि एक समराट के पिती सबकी निष्ठा थी, मतलब अलग-अलग समूल था, इससे कोई मतलब नहीं था, लेकिन कम से कम समराट के पिती सबकी निष्ठा यही इसे जोड़े हुई थी, आप यहाँ देख रहे हैं, कुछ तिथिया हैं ने भी यहाँ रख सकते हैं, किसानों की वगावत, मद्वग, समिधान और पिती, निधात्मन सरकार के गठन की मांग करता है, इतालवी जर्मन मेग्यार, पॉलिस, चैक, आधी, राष्ट राज्यों की मांग करते हैं, और एक बात और हमेशा याद रखे, कोई भी फ्रांस करांती हो, या फिर किसी भी देश में करांती हो, कोई भी आंदोलन हो, तभी सरसरी होता है, जब सभी लोग मतलब वहां रहने बाले कोई भी जाती हो, हो अिम्नि जाती का हो, पड़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, उच जाती का हो, महिदा हो, पुरुष हो, गरीब हो, अमीर हो… तो वह एक हो कर जब लड़ते हैं किसी भी बहुता हूं करते हैं, यू समस्या के लड़ते हैं तो वो समस्या सौल हो जाती है, बहरत में आप देख सकते हैं, कि हम लोग ने देखी आप लोग के देखते हैं 1880 के बाद, हम लोग एक होते गए, हम लोगों की मतलब रास्ती अलग लगते, लेकिन मंजिल एकी थे, किसी ने अतियार के द्वारा सुतनता की बात की, किसी ने एंसा का रूप अपनाया, गांदी जी एंसाबादी थे, आप देख सकते हैं भगसिंग, एंसाबादी थे, तो मतलब रास्ता जो सबका एकी था ना, कि हमें आजादी चाहिए, सब लोग समझ तो कि फिर चाहे मुसलिम हो, फिर चाहे कोई भी चाहत करो, कि हमें मतलब सबका सोसन हो रहा है, तब ही तो आप समझिए कि हमें आजादी भी लिए, उसके पहले क्यों नहीं मिल गई आजा भारत में सभी राज्ये, रजवाडे थे, समझ रहे हैं उस समय, उसके बाद चंदगुप्त मौरने और कौटले ने दिमाख लगाया, तो उसने एक कल लिया, क्योंकि आसान था सब देगी, आप फूटे-फूटे हैं, अलग लग हैं, तो आप लोगों को तोड़ पाना बहु कि उसने दिया, तोड़ने को बोला, किसी ने नहीं तोड़ पाए, उसके बाद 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 ने समझाया कि देखिए, आप लोग अगर एक खटे रहेंगे, तो ऐसे रहेंगे, ऐसे, समझ रहें तो यही बात है, 1869 से 1870, इटली का एकिकरन होता है, 1866 से 1831, जर्मनी का एकिक लोगों की कमेंट भी आई हुए, कि इस बुक्स को कवर करिये, लेकिन मैंने पता है, मुझे भी खुष समझ मनी आ रहा था, कि राष्टबाद की बारे मैं आपको क्या बता, क्योंकि मैं देख रहा था है, कि हमारे भारत में अलग तरह से गड़ी जा रही है, कई देसों मे अलग तरह से राष्टबाद गड़ा जा रहा है, तो मैं मगे मतलब निक्सकर्स तक पहुची नहीं पा रहा था, समझा है, तो मतलब आप लोगों एक दोस बार पढ़िये इस बुक्स को, आराम से समझ में आ जाएगा, और राष्टबाद का अगर कोई आपसे एक सब्द म उत्तर पुचे, मतलब एक लाइन में, तो आप कहसकते हैं कि देश को कैंद में रखते हुए, काम करें, मतलब देश के हित में काम करें, जो भी करें देश के लिए करें, देश आपके लिए खुद से बढ़ करो, परिवार से बढ़ करो, यही एक तरह का राष्टबाद हो जाता है, कि आप उसके देश के मतलब कोई भी काम करेंगे तो देश को नुकसान करने के लिए नहीं करेंगे, यही तो राष्ट बाद है, समगे हैं, अब बात करते हैं कुलीन बरग और नया मदवरग, सामाजीक और राजनेतिक रूम से जमीन का मालिक, कुलीन बरग बरग, यूरोपीय महादीब का सबसे प्रभुत साली बरग था, इस बरग के सदन से एक साज्या जीवन सहली से बदे हुए थे, जो चितरी बिभाजनों के आरपार ब्यात थे, बिग्रामीड अलाकों में जैदाद और सहरी हवेलियों की मालिक थे, राजनितिक कारियों के लिए त था, उच्छे बरगों के बीच बे-फ्रेंच भाहसा कपरियों करते थे, उनकी परिवार अक्सर बेभायक बंदनों से आपस में जोड़े होते थे, मगर एक सकती साली कुलीन बरग संख्या के लियास से एक छोटा समोव था, जन संख्या की अधिकान से लोग कर सकते, पश् पहले किसी के बास सबसे ज्यादा जमीन हुआ करती थी, और उनमें मतलब वह बरक कम ही था, आप समझ सकते हैं कि 100% जमीन में से 90%, कुछ ही परसेंट लोगों के पास थी, और बाकी जो थे या तो तिराय से जमीन लेकर खेती किया करते थे, यही पहले ब्याप्त था, एक बा आपको, पोसाग को मतलब भक्ती दिखाने इसी के पिती, और सब को यही पहना है, इसी के पिती बफादारी दिखानी है, समय रहे हैं, कोई टोपी बना दी जाए, तो यह भी तो एक राष्टवात का जरिया हो सकता है, समय रहे हैं, पश्टिमी और मंदी रोप के हिस्सों म इंगलेन में उद्धोवी करण अठारवी सदी के दूसरे भाग में आ रहा हुआ, लेकिन फ्रांस और जर्मनी के राज, चूँके कुछ हिस्सों में या 1927 के दवरान ही हुआ, इस विक्रिया के फ़क्रूप नए सामाजिक समूह, अस्तित में आये सैमिक बर्ड के लोग औ मद्वर्ग को दो पतियों और व्यापारियों और सेवा चित्र के लोगों से बने, मद्वोप पूर्वी यूरो में इन समूह का आकार, 19-वी सदी के अंतिम दसकों तक छोटा था, कुलीन विसे सदिकारों की समागती के बाद सिक्षित और उदारवादी मद्वर्गों के विराष्टी एक्ता के विचारत लोग दिरिये हुए, अब बात करते हैं कि अधारवादी विराष्टबाद की क्या माहने थे, एक बात आप लोग हमेसा याद रखिये, अगर आपको लगता है क्योछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आप लोग मतलब Facebook पेज पर आप लोग ल उसके बाद आप लोग दूसरा चेप्टर पढ़ ले ना, उसके बाद भी अगर समझ में नहीं आ रहा है, तो आप लोग Facebook पेज पर आ सकते हैं, ठीक वहाँ बात कर सकते हैं, एवरोप में 19 भी सदी की सुरुआती दस्कों में, राष्टी एक्ता से संबंदित विचार, वाजबादी, आप समझ रहें कि जो वाद सब्द आता है, वो विचाधारणों को वेक्त करता है, अब वाद गांधी वादी बोलेंगे तो गांधी जी की विचाधारणों को मानने वाले, उधारवाद यानी लिजमन सब्द लातिन भासा की मोल लिवर्द और आधारित है, जिसका अर्थ होता है आजाद, नए मद्द वर्गों के लिए उदारवाद का मतलब था कि व्यक्ति के लिए आजादी और कानून के समप्च सबकी बराभी, राजनेतिक रूप से उदारवादी एक ऐसी सरकार पर जोर देता था जो सहमती से बनी हो, फ्रांसेसी करांती के बा स्वावित की अनिवारता पर भी पद देते थे, लेकिन यह जरूरी नहीं था कि कानून के समप्च बराभरी का विचार सबके लिए मतादिकार के पक्च में था, आप याद करें कि करांतिकारी फ्रांस उदारवादी प्रजातन्त का पहला राजनेतिक प्रयोप था, और उ या तो टेक्स देती थे, या संपत्ति जिसके पास जानव, जो निचले तपके के लोग थे, ना तो इन्हें अधिकार दिया गया था, बोड़ देने का, और ना ही महलाओं को अधिकार दिया गया था, संपत्ति भी इन पुरुस और सभी महलाओं को राजनेतिक अधिकारों समलित नहीं किया जगता था केबल थोड़ी समय के लिए जिकोबिन, याद रखी जिकोबिन सासन के समय सभी वैस्क पुरुसों को मतादिकार पुराथ था, यानि कि कहने का वजल लब इसमें सबको सामिल किया गया था, इसमें किसी को बेदभाव नहीं किया गया था लेकिन कुछ ही समय के लिए, थोड़ी समय के लिए चला मगर नैपुलियन की सहता पुराथ ही में अदिकार बापस आई मतादिकार बापस आई और उसने महलाओं को आबैस्क दर्जा देती हुए, उन्हें पिताओं पतियों के दिन कर दिया गया आप समझेए कि महलाओं की इस्थि जना आज से नहीं घ्री हुई है आज भी आप देखते हैं कि बड़े-बड़े घरों में आप देखेंगे, वहन भी आपको देखने को घ्री मिलनी सकती है समझ रहे हैं, वहां यादिकार अगर मतलब फैसला नहीं लेने की बात होगी तो वहां का मुखिया मतलब आप समझ सकते हैं पित सत्तात्मा के एक समाज होता है जहां पुरसों की जानदा चलती है समझ रहे हैं तो आज से नहीं ब्यात थे सुरूं से ही ब्यात देखी गई इस समाज में तो यहां भी आप देख सकते हैं कि उन्हें पिताओं और पत्तियों की अधीन भी माना जाता था एक तरह से उनकी संपत्ति माना जाता था इन्हें अगर उनने जो भी पैसला लिया उन्हें इन्हें भी वही माननोगा संपूर 19. सदी तथा 20. सदी के आरंविक बरसों में महलाओं संपत्ति भी इन परसों में समान राजनित के अधिकारों की मांग करती हुए बिरोध आंदोलन चलाएगे एक बात और याद रखिए हमेशा कि कोई भी आपको अधिकार मिला हुआ है तो आपको लगता है यह फ्री फंड में मिल चुका है इसके अतीत में जाकर जाकर देखिए कितने लोगों का खून बहा कितने लोगों ने भूं खर्टा लकी कितने लोगों ने आंदोलन किया कितने लोगों ने अपनी जान गवाई समझ रहे हैं आप सोचिए कि आपको लोगपाल मिल गया है ठीक है, आपको सुचिना का अधिकार दे जा गया है, इसके अंदोलन कारियों को तो देखिए, अन्ना जारी साब को आप अभी उधारन करेंट में देख सकते हैं, क्यों भी उनने कितने बार लाटियां खाएं, कितने बार ग्वालियां खाएं, कितने बार मार खाएं, आप सम आज हमारे अधिकारों कहनन हो रहा है तो उन्हों चुपचाप गर में बैठ जाते हैं, तो इसके बाद देखा कि अपने जो संपत्ती भीहिन पुरुष थे, यानि कि जो निचले तपके जिनके पास संपत्ती नहीं थी, और महलाई थी, जिने बोर्ट देने का अधिकार नही था, उन्नीस भी सदी के दौरान उबलते मद्वर्वों की यह जोरुदार बांग थी, कि आए हम उन्नीस भी सदी के पहले भाग में जर्मन भासी एलाकों का उधानन दे, नैपोलियन के पिसासमिक कदमों से अंगिनत छोटे पिते सुन से 49 राज्यों का एक महासंग बना, इन में से पिते की अपनी मुद्रा और नापतौल पढ़ाली थी, यानि कि जो 49 राज्य थी, इनकी अपनी-पनी मुद्रा थी, अपनी-पनी करेंसी थी और अपनी-अपनी नापने तौलने की पढ़ाली थी, 1833 में हमबर्ग में, से नियूर हमबर्ग जाकर अपना माल बेंचने वाले एक ब्यापारी की गयारे सीवा सुल्क नागकों से गोजलना पढ़ता था, और हरवाल लगबग 5-3 सीवा सुल्क देना पढ़ता था, सुल्क अक्सर वस्तूओं का बजन या फिर आकार के अंसाल जाते थी, चोकि हर्चेत की अपनी नापतौल बेवस्ता थी, अता हिसाब लगाने में समय लगता था, मसलन कपड़े को नापने का फिरमामना एले था, जिसकी लंबाई जगे बदलने के साथ घर्ती बढ़ती थी, अगर एक एल कपड़ा फैंक फार्ट में खरीदा जाता, तो 55.7 cm मिलता, मैंज में ये आपका 55.1 cm, नियोरेम बर्ग में देखेंगे तो 66.6 cm, और फ्राई बर्ग में देखेंगे तो आप 53.5 cm है, कहने का सीधा सा मतलब ये है, कि आप देखिए, ठीक है हमारे आप देखिए अभी करेंट में, आनि कि अगस्त में बैठे हुए हैं 2020 आपके देख में अभी 28 राज हैं, 8 आपके केंदसासित पिदेश हैं, माल लिए कि 28 राज हैं, इन्हें मतलब अलग-अलग currency हो इनकी, अलग-अलग mudra हो इनकी, कहने कम दूलब, ठीक है, और आप सोचिए कि एक दूसरे से मतलब आपको अगर उत्तरपदेश क्रोस करना है, पंजाब में जाना है, तो पंजाब की duty वहां अलग आपसे चार्ज लिया जाए, सीमा सुल्क, ठीक है, आपको बिहार जाना है, तो वहां अलग सीमा सुल्क लिया जाए, तो अगर एक व्यापारी को माल लिजए, अगर उसे खरीदना है, या कोई सामाल बेचने जाना है, तो उसे कई चेत्रों में आप सोचिए कि टेक्स देना पड़ेगा, समझ रहे हैं। आप दो कहेंगे क्यों कि वो और ये भी बिवस्था देखी जाएगी कि अलग-अलग मुद्रा होगी तो उसमें भी परेशानी होगी, कि किस तरह से अज़ेश्ट किया जाए। और सबसे बड़ी बात नापतौल की एकाई अलग होगी तो माली जी आप उत्तर विदेश में जा रहे हैं, उत्तर विदेश से आपको जाना है बिहार में मैचने जा रहे हैं। ये दिदेखंत अंसी संगरंगी है तो मालुक चला कि उत्तर बिदेश में आपका पानसो घ्राम में इस किलो है और बिहार में आपधुर님이 250 ओप्या किलों आत्रबिदेश में कीलो 20-25 किलों मिल रहा है दूसरी currency है, तो आप किस तरह से रजिष्ट कर पाएंगे, तो यह मतलब लंबा समझ लगता था इसको देखने के लिए, एक समय आपने देखा होगा, इब बैंकों में आप देखते थे, लिखा पड़ी का काम पूरा रजिष्टर पर होता था, तो आप जादे थे तो आपने 500 निकाले, उसके नीचे लिख देदे 500, इस तरह से आप सोचिए कि दिन में पूरा जो लिखा लुका होता था, वो बड़ा मतलब लंबा समय लगता होगा, आज आप देखते हैं कि बैंक में जाएंगे 50,500,500, जितना भी आपको लेंदेन करना है, दो मैट में आपके पैसे कि इनके सामने आजाएं, आप लोग कर सकते हैं, इस सुखिधा आप लोग सोचिए कि उस समय नहीं थी, नए वाड़िजिक वरग ऐसी परिष्टितियों को आर्थिक भी निवाएं और विकास में बाधत मानते हुए, एक ऐसे येकिरत आर्थिक चित के निर्माड के बक्च इसके लिए एक कॉमन मतलब मुद्रा हो, कॉमन एक किलो मतलब इस तरह का कोई बांट हो, आप समझ रहें कि हुआ है, चाहे कि आपका किसी भी देश में हो, किसी भी देश में आप जा रहे हैं, तो वहां भी उतना ही बजन होना चाहिए, इसकी मांग उठ रही थी, आप आवग अमन हो, 1834 में पिरसा की पहल पर एक सुल्क संगिर जौल विरायन इस्थापित किया गया, जिसमें अधिकार जर्मन राज्य सामिल हो गए, इस संगिर ने सुल्क आवरोदू को समात कर दिया, और मुद्राओं की संख्या दो कर दी, जो उससे पहले 30 से उपर होती थ पहले कितनी 30 पिकार की हुआ करती थी, अब 2 पिकार की, इसके अलावा रेलवे के जाल से गती सिंता बढ़ाई और आर्थिक रितों को राष्टी एकी करण्ट का सहायक बनाए, उस समय पनब रही व्यापारिक राष्टवादी भावनाओं को आर्थिक राष्टवाद की ल एक मतलब एक कॉमन करेंसी है, इस तरह से आपने देखा हर्ड करेंसी इस तरह से वो करेंसी होती है, जिनका आप लोग कहीं भी यूज कर सकते हैं, समझ रहे हैं आप लोग, अभी जो भी अंतराष्टी ये व्यापार होता है, आपका एन हो गया, फिर चाहे आपकी आप सुने होंगे कि इतने बैरल का इतना कच्चा तेल मिलना है, तो आप समझ सकते हैं कि डॉलर का उपय हो हर जगह किया जा रहा है, ब्यापार में, डॉलर एक कॉमन मतलब मुद्रा बन चुकी है पूरे राष्ट के लिए, पूरे मतलब सभी देशों के लिए, ठीक है, य अर्थसाष्ट्री डाठ्टी और जवरस्ता की सर्दाजविली है, सूचने लगे, बिचर्चा करने लगे कि राष्ट कैसे विकास कर सकता है, और कौन से आर्थिक अदम राष्ट को निर्मित करने में मदद दे सकते हैं, जर्मन की ट्यूब इन्यन, विस्विध्याले में अर्थिसाष्ट की प्रोगिसर फ्री डरीक लिष्ट ने 1834 में लिखा है, कि जौल विराएन का लक्ष जर्मन लोगों को आर्थिक रूप में एक राष्ट में बांद देना है, वह राष्ट की आर्थिक आला जितना बाहरी तरह से है, उसके हितों की रक्चा करके राष्टिय बहानवा के उत्पन होने का एकमत जरिया है, आप लोगों को एक बात बताओं मैं, कभी भी आप लोगों को कहीं समस्या आ रहे हो, किसी विछेत में, तो एक काम आप लोग कर सकते हैं, उस समस्या में अपने आपको रख लिया करिए, अब आप ने देखा है कि ह अधितर समझ में आ गया हुआ, मुझे लगता है, समझ रहे हैं, कि हमारे ही देश में आप समझेए कि हर राज की अपनी अपनी अलग लगतरे की सब काम होते, मुद्रा हो गई, प्रिचाहय अलग, तो हमारा देश कभी तरक्की नहीं कर पाता है, इनी लपनों में जकड़ा रहता है, समय रहे हैं, फिर आपका 1815 के बाद का एक नया रोडिवादी, रोडिवाद, 1815 में नेपोलियन की हार के बाद, एउरोपिय सरकारें रोडिवाद की बहानों से पेज़ती, रोडिवादी माते थे कि राज्ज और समाज की, इस्थापित परंपराएं संस्था हैं परंपरिक संस्था जैसे राज्ज, चर्ज, सामाजीक, उचनीच, संपत्ती और परिवार को बनाया रखना चाहिए, फिर भी अधिक तर वो लोडिवादी लोग किरांती से पहले के दौर में बापसी नहीं चाहती थे, नेपोलियन दौरा शुरू किये गए परिवर्तों से उन्होंने एक जान दिया था कि आधुनिक की करण राज्जतन जीजेसी पारपरिक संस्थाओं को मजूद बनाने में सक्चम था, वह राध्य की तागत को जानदा, कारगर और मजूद बना सकता था, एक आधुनिक सेना, कुसल नौकर साही, गती सील अधुवस्था, साम दिवाजियों पर जोड देता है, तेज बदलाओ का की बजाए किरमिक और दीरी-दीरी विकास को प्रयाथ पीकता देता है, अभी भी आप लोग देखते हैं कि हमारे या भी रोडी वादी लोग देखे जाते हैं, जो पुरानी परंपराओं को जादा कुछ मानता देते है समझ रहे हैं? अभी दियों ने 1815 की बेहना संदी ट्रेटी ओव बेहना तियार की, जिसका उद्देश उन कई सारी बलाओं को खतम करना था, जो नेपोलियन, नेपोलियाई योद के दोरान हुए थे, फ्रांस इसी क्रांकी के दोरान हटाये गए, बोर्गो गंस को सत्ता में बहाल किया ग अताहा उत्तर में नेदर्लेंड का राज स्थावित किया गया, जिसने बेल्जियम सामिल था, और दच्चर में पीड मॉंट में जेनुवा जोड दिया गया, परसा को उसकी पश्चमी सिमाव परमत्पू नए लाके दिये गये, जबकि ओश्टिया को उत्तरी इकली का नें प्रिदान किया गया, इस सबका उद्देश उस राज्टन की भाली था, जिन्हें नेपूलियम ने बरखास्त कर दिया, साथ ही ईरोम में एक नई रूडिवादी विवस्था कायन करने का लक्ष भी था, याद रखें कि जो नेपूलियम की समय, नेपूलियन की समय सुधार जो भी मतलब उस तरह की विवस्थाएं थी, उन्हें मतलब खतम कर दिया गया, और अपनी तरब से बेना सम्मीलर में कुछ नए चित जोड़े गया, अलग-लग से, ठीक? 1815 में स्थापित रूड़ीवादी सासन विवस्थाएं निरंकुस थी, वे आलोचना वो आसेमती वरदास्त नहीं करती थी, उन्होंने उन गतिवधियों को दवाना चाहा, जो निरंकुस सरकारों की वेदता पर सवाल उठाती थी, जानदत्वर सरकारों ने संसर्शिप के रीम बनाए, जिनका उद्देश अकवारों, किताबों, नाठों और गीतों में व्यक्त उन बातों पर नियंतन लगाना था, जिनसे फ्रांसेसी क्रांती से जुड़े सुतनता और मुक्ती के विचार जलगते थे, लेकिन फिर भी फ्रांसेसी क्रांती की स्मिठी उधारवा यह मतलब अपने मतलब के लिए किसी की जान भी ले सकता है, किसी कुमार भी सकता है, कुछ भी किसी भी हद तक जा सकता है, इनी लोगों को निरंग उसवादी सासत कहते हैं, इसे भी देख लिए, लिक्चार से देख रही है आपको इस्कीन पर, चिंतकों का किलब, 1820 के आस तक सोचने दिया जाएगा, दाइं तरब पर कलब की नियमों की सोची है, जिनमे नियम लेकित सामिल है, इस पड़े लेकि समाज के पहला नियम खामूसली, ऐसी किसी इस्तिती से बचने के लिए, जब हम इस कलब का कोई सदस बोलने के लोब का सिकार हो जाए, सदस सदस्तो को प्रिविस करने पर मोह बंद करने रखने वाली मोहरें बाटे जाएगे, यह नियम हो गया, ठीक है, अब बात करती है करांती कारी है, अठारे सो पंद्रे के बाद के वरसों में दमन के वह से अनेक उधारवादी राष्टवादियों को भूमिगत कर दिया गया, बहुत स करांती कारी होने का मतलब उस उन राच्तंतरीय विवस्थाओं का विरोध करने से था, जो बेना कॉंग्रेस के बाद इस्थाफित की गए थी, साथी स्वतंता और मुप्ती के लिए पिती बद्ध होना और संगर्स करना करांती कारी होने के लिए जरूई था, जंदतर करां किनका किरांतिकारियों का ऐसा ही एक वह व्यक्ति था इटली का किरांतिकारी जीव सेपी मित सिरी उनका जनम 1807 में जेनुवा में हुआ था वह कावो नारी के गुब्ध संगतन का सदस्वन गया 24 साल की उवा वस्था मैं लिगूरिया में कराती करने के लिए उसे वहिस्कित कर दिया गया ततपश्चाद उसने दो और गूमीकर संगतनों की स्थापना की पहला था मारसेई में यंग इटली और दूसरा वर्ण में यंग युग जिसके सदस्व पोलेंड फ्रांस इटली जर्मन राज्यों में समान विचार रखने वाले उवा थे मिटसिनी का विश्वास था कि इसवर की मर्जी के गंसार राष्टी मनुस्की प्राग्ति करकाई थी अता है इटली चोटे राज्यों और पेदेशों की पैवन्दों की तरह नहीं रह सकता उसे जोड़कर राष्टेओं की ब्यापक गटवन्धन के अंदर एकिकत गड़त काईट किये गए मिटसिनी द्वारा राष्टन्द का भूर बिरूद करके प्रजातांत्र गड़तन्तों के अपने सपने से मिटसिनी ने रोड़ी बादियों को हरा दिया और मैटर्निक ने उसे हमारी सामाजी विवस्था का सबसे खदरनाग दूस्मन बताया याद आप समझ रहते हैं कि जो राष्टत्त मना हुआ था बेना संधी के बाद उसके बाद आप देखते हैं इसका मैन उद्देश्था की चंता को भागिदार किया जाए यानि कि प्रजा का सासन और प्रजातन्तों समझ रहे हैं इन्हीं को मतलब इस ती तरह की सुधार करना इस आपको लगता होगा सुतंता इतनी आसानी से मिल गई है वही तो मैं बता रहे हnes कि अपने इतियास में जाकर देखिए इस सुतंता के लिए आज हम लोग जो बैड़ के खा रहे हैं बैटके बोल रहें अपना काम जो मन में आता है दो बोगा रहें अगरदेश के खिलाब ही कुछ लिखना है तो लिख दे रहे, इसके लिए कितनी बल्लिदानी दे गई, कितने लोगों की जान गई, कितने लोग आप सोचे के घर बेघर हुए, आप समझ सकते हैं, बहतर आप लोग जाई इतियास में देखिए, 13 साल की उम्मे में बच्चों ने मतलब अपनी जान दे आप सोचे कईयर से, आपको हमारे यहां के रायनेता मिलेंगे, हमारे यहां के छोटे-छोटे बच्चे करांती कारी मिलेंगे, समझ रहे हैं, जो अपनी बिना जान की परवा कियो हुए, लड़ गए देश से, समझ रहे हैं, अपनी आजादी के लिए, जैसे जैसे समराज के सुवे, आइलेंड और पोलेंड ऐसी ही, कुछ छेत्र थे, इन करांतियों का नित्त उधारबादी, राष्टबादियों ने किया, जो सिक्षित मध्य वर्गिये बिसिष्ट लोग थे, इसमें आपके प्रोक्रिसर स्कूल ली अध्यापक, किलर्ग और वाडिजि उन्हें अब उधारवादी करांतिकारियों ने उखाड फेगा था, उनकी जगह एक संविधानिक राष्टन इस्थाफित किया गया, जिसका अध्यक छुलूई फिलिप था, मैटरनिक ने एक बार एक बार ये टिपड़ी की थी, कि जब फ्रांस चीनता है, तो बाकी येरो अभी आप समझ रहें किया इस्तिती हो चुकी है, आप खुछ जानते हैं, अफगानिस्तान में आपने देखा है किस तरह से घुटने टेक दिए, समझ रहें, पूरी समस्या भी कतम नहीं हुई है, और अमेरिका वहां से निकल गया, तो एक समझ जो पावर थी वो अब आप खतम होती दिख रहें, जुलाई करांती से ब्रे सलसमें भी बिद्रो भड़ा हो गया, जिसके फ़ल सुरूप युनाइटेट के इंगड़म आपता नीदलनेड से अलब हो गया, एक घड़ना जिसमें पूरे युरो को स्थिक्षित अभिजाद वर्ग में राष्टिये भा और युनान में राष्टवादियों को निर्वासन में रह रहें, युनानियों के साथ पश्चिमी युरो के अनेक लोगों का भी समर्थन बिला, जो प्राचीन युनानी संस्किती किपिती सहानवुती रखते थे, कभियों कलाकारों ने युनान को युरोपिये सबधा का बता कर प्रसंसा की और एक मुसलिम समराज की विरोध युनान के संगरस के लिए ज़्मत जुटा है, अंग्रेज कभी लॉड बायरन ने खटा किया और बाद में योद्धों में लड़ने भी गए, जहां 1824 में बुखार में उनकी मिंती होगी, अंतता 1832 की कुस्तु नुत संधी से युनान को एक सुतंत राष्ट की मानता दे दी गए है, यह भी आप लोग देखते हैं, आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी करना है, कभी आपने देखा हुगा कि आप लोगों को अगर आपके गाउं से कोई वंच्चा सिविल सर्विस में हो जाता है, या किसी भ और कर सकता है, तो मैं क्यों निकर सकता हूँ, तो यही देखा गया, समझे में है? अब बात करते हैं, रूमानी कल्पना और राष्टी भावना, राष्टवाद का विकास के वल यह उद्धों चेत्रिविस तार्व से नहीं हुआ, राष्ट के विचार की निर्माड में संस कितिक अंदोलन था, जो एक खास तरह की राष्टी भावना कभी कास करना चाहिए था, आमतर पर रूमानी कलाकारों और कभीयों ने तर्ग बितर्ग और विज्ञान के महिमा मंदल की आलोचना की, उसकी जगे भावनाओं अंतर इडिर्ष्टी और रहस्वादी भावनाओ पर जोडवी दिया, उनका पिर्यास था कि एक सांज्या सामुविक विरासत की अनुगूती और एक सांज्या सांस्कितिक अतीद कुराष्ट का अधार बनाया है, इस चित को आप लोग देख रहे होगे, यूजीन देला कुआ दव मसेकर एड की ओस 1824 का है, फ्रांसी सी चितकार देला कुआ सबसे महत्पूर्ण फ्रेंच रूमानी चितकारों में से एक थे, यह विसाली चित, फोर 4.19 मीटर इंटू 3.5 मीटर मतलब बना गुए तही है, इसकी साइज थी, एक घटना को चितित क जाता है, जिसमें क्योस, तुवी पर कहा जाता है कि तुर्कों ने 20,000 उनानियों को मार डला और देला कुआ मैं ने घटना किये बना दिकार, महलाओं और बच्चों की पीडा को केंद बिंदू मानते हुए, चटक रंगों का प्रियोग करके देखने वालों की बहावनाये उभार करके उनानियों के लिए साहनबूती, जगाने की फकॉसिस की, यह भी दिर्खा जाता है, हमारे यह अभी ऐसा ही हुआ, कई जगए, आपने देखा है कोई घटना घटी, तो हम लोग क्या करते थे कि उनकी मतलब बातों को बड़ा चड़ा देते थे, आपने सुना हो मतलब आप समसकते हैं एहन सा की नीते पर चला, वो अच्छा आदिमी बना, इससे क्या होता है कि बड़ धरम बड़ा चिका चड़ा कर दिखाना, बड़ धरम को उपर उठा देता है, उठा देता है कि मतलब अच्छा, इतना अच्छा धरम है बड़ धरम की, किसी को बदल तो यही होता है कि जब किसी घड़ना के पिती हम लोग इस तरह से जो भावनाय मतलब उसमें कर देते हैं कि सभी ही उसके पिती आकरसित होने लगते हैं वो कहते हैं का से अच्छा है ऐसा हुआ था समझ रहें अब आप सोचते हैं कि यह हमारे देश में भी आप देख लिए कभी पाक्षितान हमारे किसी सहने को मार देता है तो उसके पिती हमारी मीडिया इस तरह से बता देती है कि ऐसा किया तो हमारे देश में आप देखते हैं कि भावनाय बटक उठती है सहानभूती मिले, नेता नहीं करते हैं, आप अभी भी देखते हैं नेता करते हैं कई सहानभूती उठाने के लिए कई इस तरह के नाठक गरते रहते हैं, उस समय अलग बात होती थी, मैंने बताया न कि पहले के नेताओं से आज के नेताओं के हम तुलना नहीं कर सकते हैं, अ अच्छा बहला जो भी काम करते हैं, कमाने, खाने के लिए, ये भी अपना काम ही चला रहे हैं, इने देश से कोई मतलब नहीं रहता है, अधिक तर नहीं ताओंगो, ठीक है, हकीगत कुछ और रहती है, आप समझधार है इतना है, जर्मन दासने युभान, गौड फ्रेड जै प्रिकट होती थी, इसलिए लोग संस्किती के इन स्वरूप को इकत्तित और अंकित करना राष्ट के निर्माड की परियोजना के लिए आवस्तित था, इस्थाने बोलियों पर बल, इस्थाने लोग साहित को इकत्तित करने का उद्देश के वल पराची राष्टिय भावन जिसी बड़ी सक्तियों मनें विवाजन कर दिया था, यग पी पोलेंड आप सुतंत भूचित नहीं था, किन्तु संगीत और भासा के जरी राष्टिय भावना जीवित रखनी थी, मसलं के रोल कुरपस्ती ने राष्टिय संगर्त का अपने ओपेराओं और संगीत से संगर्तव के चतर देखेंगे, बार इस चैप्टर को देख अनगे, बार बही बहुत में तरह बाता है, जब हम लोग एक बार भारत के की परिशाम में देख लेंगे, पूरा उसके बाद आप उस और बहा बहुतर तरारीके से समझ भाएंगे, यहां कहने का मतलब यहाँ ज वहां भी देख सकते हैं, कम पढ़े लेखे थे, यानि कि निर्चर लोग थे, कम पढ़े लेखे, कम जाग्रूप लोग, तो उन्हें जगाने के लिए लोग साहे इस तरह के कला, आप गीत, इन सभी का सहारा ले दिया गया, जाग्रूप करने के लिए, समझ रहे हैं? भासा ने वी राष्टी भावनाओं के विकास में एक मत्मून भूमी काने बाई, रोसी कबजे के बाद पॉलिस भासा को इसकूलों से भलपूरवक खटा कर, रोसी भासा को हर जगे जबरन लादा गया, 1831 में रोस के विरोध एक ससर्थ विद्रो हुआ, जिसे आखिरकार कु बादतरियों और विस्पों को जेल में डाल दिया है, रोसी अधिकारियों ने उने सजा देते हुए साइगरिया भिद दिया, क्योंकि उन्होंने रोसी भासा का प्रचार करने से इंकार कर दिया, पॉलिस भासी भासा, रोस के प्रभुत के ब्रोध संगर्स के पितीप के र जैसे तमिल देश राज को ले लिए, वहाँ क्या बोली जाती है, तमिल लाड़ों को, तमिल बोली जाती है, ठीक, हमारे बाप की देशों में आप देखेंगे, उत्तरी भारत में देखेंगी, तो यहां हिंदी बोली जाती है, आप समझेगे कि अब उत्तरी भारत के लोग, दख्चडी लोगों की भावनाओं नहीं समझ सकते हैं उनकी बात को, तो अंग्रे जी ने क्या किया कि कि कॉमन मतलब सब की भावनाओं को सब की बातों को समझने का काम किया, तो इस तरह भी राष्टवात को बढ़ा वा मिला, वही यहां भी ओरा था, कि जो रोसी भासा थी, इसे लोग कमी जानते हों, समझें, तो सब लोग जोड़वी नहीं पा रहे थे, एक दूसरे की बातों को भी नहीं समझ पा रहे थे, अब आप सोची सुतनता का क्ई लोग मतलब ही नहीं जान पा रहे होंगे, तो एक लोकल भासा मदलब एक कॉमन भासा हो जिसे सब को इस समझ रहा हूँ, तो वह ही किया गया, यहां में, यह एक ग्रिम बंधुओं की पहानी, लोग कता हैं और राष्ट नमार्व, ग्रिम स्फेरी टेल्स एक जानावाना नाम है, जैकब ग्रिम और बिलहल्म, ग्रिम ब 85 और 386 में हुआ, कहां हुआ था जर्मनी के हनावु सहर में हुआ, जिस समय ये दोनों भाई कानून की पढ़ाई कर रहे थी, उसी समय उन्होंने शौखिया, तौर बग पुरानी लोग कथाएं एकटा करना शुरू करती है था, बे 6 साल तक गाउं गाउं जाकर यही काम करते थे, बे लोगों से बात करते थे और पीडियों से चली आ रही जो भी लोग कथा, उनकी जानकारियों में आती उसे लिख कर रख लेते थे, एक कहानिया बच्चों और बड़ों में समा रूप से पसंद की जाती थी, अठारे सु बारे में उन्होंने इन कहानियों को पैला स अंगरे पिकासित किया, बाद में दोनों भाई उदारवाधी लाजनीती में सक्री हो गए, प्रेंस का सुतनता के आंदोलन में उन्होंने विसे सुरुषी ली, इसी बीच उन्होंने 13-33 खंडों में जर्मन भासा का सब्दकोस भी पिकासित किया, गिरिम बंदू फ्रांस क वर्चस को जर्मन संस्किती के लिए खतरा मानते थे, उनको विश्वास था कि उन्होंने जो लोग कताएं कटी कि हैं, बेविसुद्ध और सच्ची जर्मनी भावना की अभी ब्यक्ति हैं, लोग कताएं एकटी करने और जर्मन भासा को विक्सित करने, कि अपने प्रयासों को वे फ्रांसी थी, प्रभुत का विरोध करने और एक जर्मन राष्टी पहचान गणने की प्यापक योजना का हिस्सा भी मानते थे, उदारवाद का मतलब यह होता है, मैंने बताया ना कि इबादी मतलब वादी या वाद, ये किसी विचाज़ारों को व्यक्त करते हैं, उदार मतलब आप समझ रहे हैं कि एक मतलब इसमें इंसा का रूपना लेना पड़े, एक मतलब बड़े अच्छे तरे से उदार, आप भी अपने देश में देखते थे उदारवादी आंदोलन हुए, इसमें आप हाद जोड़के, प्रातना पत लिक कर सुधार की बात करते पर आपने उगवादी संगठन देखे, इसमें बोली बंदूगों सब का सहारा ले आ जाता था, समझ रहे हैं, उसली की बात करते हैं, अब हम बात करते हैं, भूख, कटनाईया, और जन बिद्द्रो, 1830 कदसक यूरोब में भारी कटनाईयों लेकर आया, 19-20 सदी के पिथम भाग में पूरे यूरो में जन संख्या में जवर्जस्त बिद्धी देखे गए, यानि कि बटवत्तिरे देखे गए, जान्दतर देशों में नौकरी ढूणने वालों की तादाद उपलग दरोजगार से अधित थे, जो आप भारत में आजकर देख रहे हैं, ग्रामीर चे लोगी करन का इस तर महादीब से उचा था, महादीब को यह पितीस पर्दा कपणा उत्द्यों से जाना जेल नहीं पड़ रही थी, क्योंकि उसका उत्पादन मुक्ता घरों और छोटे कारकारों में होता था, केवल आंते ग्रोप से मसीनी केट था, एवरोप के उने लाको में जहां कुलीनबर्ग अभी भी सत्ता में था, किरसक सामनती सुल्कों और जिम्मेदारियों के बोच तले दबे थे, खाने पीने की चीजों के मूल बढ़ने या पिर किसी बस फसल की ठराव होने के सहर, के सहर और गाउं में ब्यापक ग्रेई भी फैल गई थी, एक बात मैं इसलिए बोल ला हूं कि जो 2nd chapter है भारत का राष्टबाद, भारत में राष्टबाद उसी आप लोग देख लें, तो मुझे लगता है कि आपको बहतर समझ में आ जाएगा, पहले उसे देखें, एक बार इसे देख लें, उसके बाद फिर उसे देख लें, क्योंकि आप देखते हैं, सहरों की तरफ जिरामिट च्षित्रों से लोग जाती है, किस तरह से वहाँ बस्तियों में रहते हैं, शमझ रहें, वहीं बात की जा रही है, तो उसे एक बात देख लें, ये रोम में भी यही देखा जा रहा था, और याद रखिये, जब कोई भी मसीन के बात की जाती है तो आप समझे कि आप कोई टी सेट बना रहे हैं माल लेगे आप एक सॉल बना रहे हैं तो आप अपने यहां कारियर लगा के बनाते हैं मतलब हास्ते सरी के बना रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि दो से तीन दिन एक सॉल बनाने में आपको लगेगा वहीं आप ले सीन जोगे वो एक दिन में हजारों सॉल बना देती है तो क्या आप हमसे 30 परदा कर पाएं कभी नहीं यह वैसा ही हाल है कि आप कहिए कि एक बस्ती में पढ़ने बाला है सरकारी स्कूल में जिसमें बिलकुल भी पढ़ाई नहीं होती है और एक लग का वी आई पी स्कूलों मे प्राइबीट स्कूल में पढ़ता है जहां बेतर सिक्षा दी जाती है ब्यवस्ता है आप दोनों की कॉंपिटीशन की बाद कभी नहीं कर सकते हैं समझ रहे है हो सकता है यसा करिए कि दोनों को बराबर इस तिती में लेकर आई फिर आप पती इस परदा की बात कर सकते हैं स 1848 ऐसा ही एक वर्स था खाने पीने की कमी है और ब्यापक बेरोजगारी से पैरिस के लोग सड़पों पर उतर आए जगे जगे पर अवरोज लगाए गए और लुई फिलेप को भागने कत पर मर्जूर किया गया राष्टी सभा ने एक गर्तंत की गोशना करते हुए 21 वर्स से उपर सभी वैस बुर्सों को मत अधिकार किदान किया गया काम की अधिकार की गारंटी भी दी गए रोजगार उपलब कराने के लिए राष्टी कार खाने की स्थाफना की गए और इससे पहले 1845 में सिली से या म उन्हें कच्छा माल देकर निर्मित कपड़ा लेते थे वो परन्तु दाम बहुत कम देते थे पतकार विलहम बोल्प ने सिली सिलिया के गाओं के घटनाएं एक पिकार वयान की है सिधा सा मतलब है कि ऐसी बात की जा रही कि जो निचले के तबके चाहते थे जो लोग मतलब के साथ चाहते थे वही देने की बात की गई इन गाओं में अठारे हजारावादी बाले सोती कपड़ा बुनकर ब्योसाय सबसे ब्यापक है सेमों की हक स्त्रेमिक यानि की जो काम करने वाले इनका हालत खसता है काम के लिए बेताब लोगों का फायदा उठा कर ठेके दारों ने बनवाये जाने बाले माल की कीमते गिरा दी है यानि कि जो कच्चा माल खरीद रहे थे उसे कम कर दिया रहे चार जून को दो पर दो बजी बुनकरों की एक भीड अपने घरों से निकली और दो कतारों में चलते हुए ठेकेदारों की कोटी पहुँची बिर जाना मजद गुश गई और चम चमाती खिड़किया फनीचा और चीनी मिट्टी की बनी नफीस चीजें तोड़ी गए एक अनगुट ने भंडार ग्रह में घुश कर कपड़े के भंडार को लूट कर उसे तार तार कर दिया ठेकेदार अपने परिवार के साथ परोस की गाउं में भाग गया अला कि ऐसे ब्यक्ति को उस गाउं से सरद देने से इंकार कर दिया वह 24 गंटे के बाद सैना को बलाकर उसकी मदद से लोटा इसके बाद जो टकरा हुआ उसमें 11 बुनकरों को गोली मार कर मार देगे एक सैम आप लोग घटना आपने अगर भारत का इतिहास पड़ा है तो आपने अपने भारत में भी इसी तरह की घटना यह देखी है और याद रखे जब आंदोलन होता है तो कभी यह नहीं देखा जाता है कि कौन मार रहा है क्या हो रहा है और कभी भीर कभी आप सोचे कि अगर आंदोलन का रोप ले दे तो वो रुपती भी नहीं है जब तक कि उसका मंजिल ना मिल जाए या बुरी तरह से मतलब तूट ना जाए तो यह यही देखा गया आपको आवा या रही होगी बैक ग्राउंड में यहां मंदिर पर कुछ चल रहा है तो आप लोग थोड़ा अर्ज़ेस्ट करिए ठीक है 1848 में उदारबादियों की करांती देखते हैं 1848 में जब अनेक यूरोपिय देशों में गरीवी बेरोजगारी भुखमारी से गरस्त किसान मजदूर बिद्रो कर रही थे तो तब उसके समानतर पढ़ले के मध्यमबर्ग की एक क्रांती भी हो रही थी फरवरी 1848 की गठनाओं से राज्या को गद्धी चोड़नी पड़ी थी और एक गरतंद की गोठना की गई जो सभी पुरसों के सरुख सार्विक मतादिकार पर आधारी थी एवरोप के अन्न भागों में जहां अभी तक सुतंत राष्ट राज्य अस्तित में नहीं आये थे जैसे जर्मनी हो गया इटली पोलेंड ओस्टो हंगेरियन समराज वहां के उधारवादी मत थे बर्गों की इस तरी पुरसों ने समीधान वाद की मांग को राष्टी एकि सिंधान प्रेस की दोदंता और संगठन बनाने की आजादी और जैसे संसदिये सिंधान्तों पर आधारित थी सभी का उद्देश एक ही था कि हमें पूरी तरह से सुतंत होना चाहिए हमें आजादी मिलनी चाहिए हमारे हैं में अगर कोई बोल आया है तो उसे बोलने दीज समझ रहे हैं राज्तन तब नहीं चलेगा राजाओं का सासन अब नहीं चलेगा जनता को भागिदारी की जाली चाहिए यही सभी मांगे थी इनकी जर्मन इलाकों में बड़ी संख्या में राजनितिक संगतनों नक फैंटफर्ट सहर में मिलकर एक सरव सम जर्मन नेशनल असेमिली की पक्षे में मद्दान का पैसला लिया और 18 मैं 1848 को 831 निर्वाचे पितिनीदियों ने एक सजे दजे जुलूस में जाकर फैंटफर्ट स एसे राजा को सौपी गई जिसे संसद के दिन रहना था जब कितिनीदियों ने फिरसा की राजा फ्रेडरीक बेलहम चतुर्ट को ताज पहनानी की पेस कस की तो उसने उसे आस्विकार कर उन राजाओं को साथ दिया जो निर्वाचे सभा की विरोदी थे जहां कुलीन खोब बेटी अंत में सेनेकों को बलाया गया और असेम्मली भंग होने पर मजबू हो गई इसमें क्या हुए कि आप देखते होगे कि जनता ने चुना किसी पितिनीदी को चुना पितिनीदियों और पितिनीदी मिलकर एक काम करना चाह रहे थे कि कोई मतलब ऐसा राजा बन संख्या में महलाओं ने सक्क्रिय रूप से भाग लिया था महलाओं ने अपने राजनेतिक संगठन इस्थापित किये और अकबार सुरू किये और राजनेतिक बैठकों और अव्तिदर्शनों में सेर्कत किये यानि कि महलाओं भी अपने अधिकारों के लिए बराबर संग पाट, संसत की सभाय जित की गई तब भी महलाओं को केबल, पेक्षकों की धसियर से दर्सक देगा में खड़े होने दिया गया, यानि कि इन्हें देखने का दिखार देगा गया, कोई पैसला लेने का अधिकारों में सामिल नहीं किया गया, नारीवाद, यह भी आप लोग अ दिखारों की बात करना, उनकी मतलब एकता नारी बात होता है, जो लाष्ट का सब्ध है, हमेशा याद रखिए, वात मतलब एक विचार धारा, और नारी मतलब नारीओं के हितों में जो विचार धारा है, उसका असार्थ देना, ठीक, यहाँ कुछ आपका पॉइंट दिया इसे पढ़िए, प्रकिती ने पुरसों और महलाओं को अलग-लग कार करने के लिए निर्मित किया है, पुरस जो जादा तागत बर हैं, दोनों में से जादा निर्वीक और मुक्त हैं, उसे परिवार का रखवाला और भर्ण पूसन करने वाला बनाए गया है, वाय कानून उत्पादन तथा पिती रक्षा के छेत में सार्विनिक कार्यों के लिए है, महला जो कमजोर निर्वर और दबू है, उसे पुरोसों की सुरक्षा की आवर सकता है, उसका छेत घर बच्चों की देखवाल और परिवार का पालन पोसन है, आप समझ सकते हैं कि जो जनता चु परिवारों के मेल मिलाप और गरिमाकियों खत्रे में डाल देगी, लुईजे ओटो पीटर्स 1819-1995 तक रहते हैं, एक राजनितिक कार्यकरता थी, जिसने महलाओं की पतिका और तत्वश्चाथ एक नारीवादी राजनितिक संगठनी की स्थाफना की, उसने अखबार 21 उनचास की पिथमनक में नेमलिकी संपात की अच्छापा, आईए हमें यह पूछें कि कितने प्रुश जो सुतंता के लिए जीरे मलने की बिचारों से बहुत होते हैं, सभी लोगों, सभी इनसानों की आवादी के लिए तियार होंगे, जब उसने उनसे यह पूछा तो बड़ी आसानी से जवाब देंगे, हाँ, हाला कि उनके अथक प्रयास केवल आधी मानव जाती के फायदे के लिए थे, यानि पूर्सों के लिए, मगर सुतंता को तो अभी भाच जाए, अता सुतंत पूर्सों को परतंता सेखरे रहना मन्जूर नहीं होना चाहिए, आ कि महला को अधिकार देने का मुदलब एथा, समाज के सभी वर्गों को अधिकार मिल जाता, उसी अकवार के एक आनाम पाठक ने 25 जून 1850 को संपार को निमलिकित पत्त बेजा, महलाओं को राजनेतिक अधिकारों से बंचित रखना बाकई बेतोका और आबेवेक पूर है, जबकि उन्हें संपत्ती का दिकार है, जिसका भी इस्तेमाल करती है, भी जिम्मेदारियां भी उठाती है, हाला कि उन्हें लाब नाम नहीं मिलते हैं, जो उसी के लिए पूरसों को मिलते हैं, या अन्याय को, क्या यह लज्जा की बात नहीं है, कि सभसे मूर्ग मवेज़ में इतना जान्दा यहुदान देती हैं एक बात और हमेशा रखिए आप भी समझ सकते हैं अगर आप इस पर भी विच्छार करें तो आप भी समझेगे किस तरह का समाज था उसमें कि आज आप समझेगे कि महलाओं को आज भी वेदबाद देखने को मिलता है लेकिन खापी रख तक कंट्रोल हो चुका है महलाएं आप सुचिए बिना महलाओं के क्या पुर्ष का कोई अस्थित है नहीं आप कह सकते हैं कि एक रत का दोनों पहिया है उपना ही दान महलाँ का भी है उपना ही पुर्षों का है लेकिन मतलब समाज में इस तरह की रूरिवादी गड़ दी गई थी, कि महलाएं कमजोर होती हैं, एक घर की काम के लिए बनी हुई है, समझ रहे हैं, आज तो आप देखिए, दुनिया में महलाएं कहां पहुंच चुकी हैं, पुर्सों से आगे निकल चुकी हैं, तो उस तब हो, ठीक हैं, आगे चलती हम दो, हाला कि रूरिवादी ताक्ते 1848 में उदारवादी अंदुलन को दबा पाने में काम्याप होई नहीं, किन्तु वे पुरानी विवस्ता बहाल नहीं कर पाई, राजाओं को यह समझ में आना सुरूम होगे हैं था, कि उदारवादी राटव करान्तिकारियों को रियायत देकरी करान्ती और दमन के चक को समाप्त किया जा सकता है, अताहा और 1848 के बाद के वर्सों में मद्धो और पूलवी यूरोप की निरंकुस, राजसाहियों ने उन परिवर्तनों को आयम किया, जो पश्यमी यूरोप में 1815 से पहले हो चुके थ हाला कि इससे निरंकुस में गया रहा हूं कि प्रभुत का सत्ता भी सत्ता ही साप हुआ, और देखिए मतलब इसे एक तरह से आप कह सकते हैं कि जब कोई आंदुलन बढ़ चड़ कर बोलने लगी, उसे कम करने के लिए, उसे सांथ करने के लिए कुछ आप छूट देने, कि जो भी मांगे हैं उनमें से कुछ सुईकार करता है, तो यही इनों में इस समय भी हुआ है, विचार धारा, यह भी आप कहते हैं, गांदीवादी विचार धारा, नेरुबादी विचार धारा, कतर वादी विचार धारा, तो आखिर विचार धारा होती क्या है, एक खास की सामाधी केवम राजमितिक, द्रश्टी को एंगीत करने वाली विचारों का समभू होता है, इससे जो लोग जुड़ जाते हैं, वही विचारधारा एक कुमान करी चलते हैं, ठीक है, विचारधारा मैं पुटलब किसी एक विचार गांधी के रास्तों पर चलना, उनकी वि जर्मनी क्या सैनाराष्ट की निर्माता हो सकती है। 1848 के बाद एरोब में राष्टवाद का जनतंत और क्रांती से अलगा होने लगा। राज की सत्ता को बढ़ाने और पूरी हीरोब में राजनितिक प्रगुत हासिल करने के लिए रोडिवादियों ने अक्सर राष्टवादी भावना का इस्तेमाल किया। इसी उस पिक्रिया में देखा जा सकता है। जिसने जिसी जर्मनी और एटली एकिकेत होकर राष्टराज बने जैसा आपने देखाए कि राष्टवादी भावनाय मद्धवर गिये जर्मन लोगों में काफी ब्यात थी। उन्होंने 1848 में जर्मन महासंग के विविन इलाकों को जोड़कर एक निर्वाची संसत द्वारा सासित राष्टराज बनाने का प्रयास भी किया था। मगर राष्ट ने बाड़ की है उदारवादी पहल राष्ट साही और फोज की तागत से मिलकर दबा दिया। यानि कि जो सुधार उदारवादी कर रहे थे उनकी जो भी सुधार कर रहे थे उड़े साही जो राजा थे और उनकी फोजने यहां मिलकर उन्हें दबा दिया। उनका पिरसा के बड़े गुस्वामियों ने भी समर्थन किया। उसके पश्चास पिरसा ने राष्टी एकिकर्ण के अंदोरन का नेतर थे समाला और उसका प्रमुख मंतरी ओर्टो बॉन बिस्मार्ग्स पिक्किरिया का जनक था जिसमें पिरसा की सैना और नौकर साही की मदर ली, साथ बर्स के दोरान और टिया डेनमार्क और फ्रांस ने स तीन एउद्धों में पिरसा को जीत में हुई और एक इकड़ की पिक्किरिया पोड़ी हुई जन्मरी 1871 में वर्साय में हुए एक समारो में पिरसा के राजा बिलियम पिथम को जर्मनी का समराठ गुस दित किया गया अठारे जन्मरी 1871 की सुबहे बहर ठंडी थी जन्मराज्यों के राजकुमारों असेना की पितिरिदियों और प्रमुक्ष मंत्री ओटो बॉन बिजमार्ट समेथ पिरसा के मात्पूर मंत्रियों की एक बैटक वर्साय की महिल के बहर ठंडी सी स्माहिल हौल और मेरर्स में हुई सभा में पिरसा की काईजर बिलियम पित्थम की नितित में नए जर्मन समराज की कोशना की दियो जर्मनी में राष्टी निर्मार पिक्रिया ने पिरसा राज की सक्ती के प्रवुत को दर्साया था नए राज ने जर्मनी की मुद्रा बैंकिंग औ पानुनी तथा नयायक विवस्थाओं की आधुनी की करण पर काफी चोड़ भी दिया और फिर साथ वर्णा उठाए गए कदम उसकी कारवाहियां बाकी जर्मनी के लिए अकसर एक मॉडल बनी यह आप देख रहे हैं विच्चित ए ओंतौन बॉंड बर्नर की किरती है उने के पास विस्मार्क और इस विसाल कृती में आप देखेंगे 2.7 मीटर इंटू 2.7 मीटर को चित्तकार ने 1885 में विस्मार्क के सतरवे जर्म दिन पर उन्हें भेट किया था है आप चलते हैं इटली की तरह जर्मन की तरह इटली में भी राजमेटी विखंडन का एक लंबा इतियास था इटली अलेग बलसानुगत राज्जों और बहु राष्टी हैं सम्माराज में विखरा हुए था यह आप देख रहे हैं जर्मनी का इतिकरां 1866 से 1871 तरह यह आप चलते हैं यह पूरा परसा नेले तरह में देख रहे हैं आप दो territ मुखे अलों परशा अथा हारे सो चाहिच से पहली थे मिपने की बात है अचिकए पहले की बात is फिर आपको देख रहा होगा ए ऑलिश पहले पर्सा द्वारा बिजित अलाके थे छे स्मालुपाग से बे तो इसके बाद ये आप देखेंगे राज्य पिरसा में सामेल ए 1871 की बात है और ये आप देखेंगे फ्रांस पिरसायोग में पिरसाद्वारा विजित इलाके हैं 1861 ये है आपका पूरा जर्मनी का ये की करन करके है उत्री सागर वाल्टिक सागर रोसी सामराज चेकर उननीसमी सदी के मद्ध में इटली साथ राज्यों में बटा हुगा था जिनमें से केवल एक साइडिनिया पीड मौन्टने में एक इतालवी राजगरानी का सासन था उत्रीभाग ऑस्टेलियाई हैफ सवर्गों के अधीन था मद्द इलाकों पर पॉप का सासन था और दठ्ठडी चेत्रों में स्पैन की बुर्वो राजाओं के अधीन थे इतालवी भासा ने भी साजा रूप हासिल नहीं किया था अभी तक उसके विविदे चेत्रों इस्थानी रूप मौजूद थे इस चेत्र को भी आप देख रहे हूंगे ब्रेंग चेत्र जर्मन राइ 1830 के दसक में जियो सेपे मिचसिनी ने एकिकरत इतालवी गड़राज के लिए एक सवु विचारित कालकरम पिस्तुत करने की कौस्थ की थी उसने अपने देशों के प्रिसार के लिए यंग इटली नामा के गुप्त संगत न भी बनाया कौन सा यंग इटली 1831 और 1848 में तिरांतिकारी विद्रोहियों की विद्रोहों की आसफलता से योध के जरिये एतालवी राज्यों को जोडने की जिम्मेदारी साइडिनिया पीड मॉंट के सासक विक्टर एमेनुवल दूतिय परावे प्यानी के से सौंपी गई इस जिम्मेदारी इस चेत में सासक अभिजाद बढ़के नजरों में एकिकित इटली उनके लिए आर्थिक विकास और राजनेतिक प्रिभुत्य की समभावना उत्पन करता था मंत्री प्रमुक कावूर जिसने इटली के पिदेसों को एकिकित करने वाली आंदुलोना पानितित किया ना तो एक राधिकारी था और ना ही एक सुत जन्तनत में विश्वास रखने बाला था इतालवी अभिजाद बढ़ के तमाम अमीर और सिक्षे सदसों की तरह वह एर इतालवी वासी से कहीं बेतर प्रेंच बोलता था फ्रांस से साइडिनिया पीड मॉन्ट की एक चतुर कूटनेतिक संदी जिसके पीछे कावूर का हाथ था से साइडिनिया पीड मॉन्ट 1869 में और बलों को हरा पाने में काम्याब हुए नेमित प्रेनिकों के अलावा जीव सेपे गरी बॉल्डी की नेतरत्व में भारी संख्या में ससकते स्वेम सेपकों ने इस युद में इससा लिया था और 1860 में भी दच्छडी इटली और दो सिलियों के राज में प्रवेस कर गए और इसमीनी साथकों को हटाने के लिए इस्थानिया किसानों का समर्थन पाने में भी सफ़न रहे था 1861 में एमुनेल धुतिय को एकी कित इटली का राजी कर राजा रुषित किया रहे मगर इटली के अधिकार्स ने वासी जिन में निरक्षता की दर्गा प्रूची थी यानि कि पढ़े लेके कम थे अभी भी उदारवादी राष्टवादी विचारदाला से अंजान थे यान रहे मां वाध्र-एमुनेल की पत्नी थी आप चलते हance बेटिन की अजीब जास्तान yol क n कि विऊ थे द्वानोंने देख दिया था कि दिया है कि राष्टिया राष्ट राष्ट राजि का मोडल या आदर्स Great Intечение का से कहां से निकलाएज Great Baten से बेट tiene में राष्ट राष्ट का निर्माण अचानक कोई कोई उतल-पTwल या किरांति का भाषडाम नहीं था यही एक लंबी चलने वाली पिक्रिया का नतीजा था 18 सजी के पहले बितानी राष्ट था था ही नहीं बितानी दुई समुह में रहने वाले लोग अंग्रेज, बैल्स, स्कॉर्ट या आईरिस की मुख पहिचान निजातिय थी इन सभी जातिय समुह की अपनी सांस्कितिक और राजमितिक परंपराएं थी लेकिन जैसे जैसे आंग्ल राष्ट की धन दौलत अहमियत और सत्ता में विद्धीवी वह दुई समुह के अंदर राष्टों पर आपना प्रवुत बढ़ाने में सफल भी रहा एक लंबे टकराव और संघर्स के बाद आंग्ल संसद ने 1688 में राष्टन से तागत चील लिए इस संसद के मात्यम से एक राष्ट राजिका निर्माड हुआ जिसके केंद में इंगलेंड था इंगलेंड और स्कॉर्टलेंड के बीच एक टॉप उनियन 1707 से इंगलेंड के इंगलेंड बिवार में स्कॉर्टलेंड कर अपना प्रवुत जमा पाया इसके बाद बितानी संसद में आंगल सदसों का धबदबा रहा एक बितानी पहिचान के विकास का अर्थ यह हुआ कि इसकॉर्टलेंड की खास संस्किती और राजनीती संस्थाओं को नोग को यह उजनावद तरहिके से दबाएगे स्कॉर्टिस हाइलेंड की निवासी गिन कैथलिक कुलों ने जब भी अपने आजादी को बैक्त करने का प्रयास किया उन्हें जवर्चरस्त दमन का सामना करना बढ़ा स्कॉर्टिस हाइलेंड की लोगों को अपनी गैलिक भासा बोलने या पर राष्टी एक पोसा पहननी की मनाई थी यानि की पितिवन था उन्हें से बहुत सारे लोगों को अपना वतन छोड़ने पर मज़गूर भी किया गया यह देखिया आप लो एक ही करन से पूर्व पोड़ेना तस्किनी बेनिसिया पेपल राच सान मेरिनों दोनों सी सिनियों का राष्टन उसके बाद देखेंगे एक ही करन के बाद इटली का नक्सी में एक ही कित राज्यों के वर्सों को दर्साए गया त्यूनिस यह आपका अठारे सो अंठावन के बाद का है ठीक और यह आसुई जाने निजातिये आखिर क्या होता है एक सांध्या नसली जन जाती है या फिर सांसकेति कोदगम या थवाफ पेश्टभूमी जिसे कोई समुड़ा है अपनी पहचान मानता है उसे निजातिये कह देते है आइलेंड का भी कुछ ऐसा ही हस्त हुआ वह देश कैथिलीक और प्रोटी स्टेंट धार्मी गुटों में गहराई में बटा हुआ था कौन आइलेंड अंग्रेजियों ने आइलेंड में प्रोटो प्रोटी स्टेंट धरम मानने वाले बालों को बहू सक्या है कैथलीक दिश पर प्रभुत बढ़ाने में साहे था कि बितानी प्रभाहों के प्रोट दुबे कैथलीक विद्रोहों को निर्मारता से खुचल दिया गया बॉल्ग टॉन उसके युनाइटिड आयरिस में 1788 किया हुआ ही में हुए आसफल विद्रों के बाद 1801 में आयलेंड को बलपूरवक युनाइटिड किंगडन में सामिल किक कर लिया गया और एक नई वितानी राष्ट का निर्मार किया गया जिस पर हावी आंगल संस्कृत प्रिचार किया गया और नई बेटेन के पितीक चिन्नों वितानी जंडा यूनी यूनियन जैक और राष्टिये गान गाओं गौड सेव सेव आवर नोबल किंग को खूब बढ़ा बदिया और पुराने राष्ट इस संग में मार था सहयोगी के रूम में ही रहे गए पिछ संभावता इटली के सुतंता सेनानियों में सबसे मस्भूर है उनका संबन्द एक ऐसे परिवार से था जो तटिये व्यापार में सलगन था और वह स्वैम व्यापारीक नौसेना में एक नाविक था 1833 में उनकी उसकी मुलाकात मैसेनी से हुई वह यंग इटली रांदोलन से जुड़ा था 1834 में पीड मौन्ट के गर्तंती विद्रो में उसने भाग भी दिया यह विद्रो कुचल दिया गया और गेरी वॉल्डी को दच्छन अमेरिका भागना पड़ जहां हुए 1848 तक निर्वाज सन में रहा और 1866 में उसने विक्टर एमिनुएल सेकेंड का समर्थन किया जो इत नितित किया इस अभियान में नहीं स्वयम सेवक जोडते चले गए और उनकी संखा लगबग आपकी 30,000 तक पहुँच गए वे रेड सर्ट के नाम से लोग परी हुए यही जो जोडते गए इसमें 1866 में Gary Waldy की नितत में स्वयम सेवकों की एक सेना पेपल राज्यों में से लड़ने रॉम गई जो इटली की करण में अंदिम बाधा थी वहाँ एक फ्रांसी सेनिक टुपडी तैना थी रेर सर्ट फ्रांसी से पेपल सेनिकों के सामने टिक नहीं पाई और 1870 में जब प्रसासी युद के दौरान फ्रांस ने रॉम से अपने सेनिक खटा लिये तब जाकर पेपल राज अंततार इटली में सम लेत हुआ और इसका यही इटली का एक ही के नगरा यह चित्त देख रहे हैं उग्री आपको गेरी बॉल्टी साइडिन या पैडमॉंट के राजा विक्टर एमुनेल सेगंड को इटली नामक बूट जूता पहनने में मदद करती हुए अब चलते हैं लोग आगे राष्ट की द्रस कलबना किसी सासक को एक चित्त या फिर मोटी के रूम में अभी वेक्ट करना आसान है किन्तु एक राष्ट को चेहरा कैसे दिया जा सकता है अठार भी और उननीस भी सदी में कलाकारों राष्ट का वानवी करन करके इस पिसन को हल किया दूसरे सब्दों में अगर हम लोग कहें तो उन्होंने एक देश को कुछ यूँ चित्त किया कि जैसे कोई ब्यक्ति हो उस तमय राष्टों को नारी भेस में पिस्तुत किया जा यानि रनारी की चभी राष्ट का रूपक मनें आप भी जानते हैं कि हमारे देश में जब या चित कहीं देखते हैं तो भारत माता भारत पुरुस नहीं गूला जाता है भारत माता मुझे लगता है कि जहां पर जहां तक मैंने पढ़ाया इसलिए इस तरह की सब्द गड़ की रही है पहले के समय में आपको याद होगा कि फ्रांसेजी करांथी के दौरान कलाकारों ने स्तुतंता नयाय और गर्संत जैसे विचारों को व्यक्त करने के लिए नारी रूपक का प्रयोग किया इन आदर्थों को बिसे सबस्तुमा या प्रतीकों से व्यक्त किया गया जैसा कि आपको याद होगा कि स्तुतंता का पितीक लाल टोपी या पिर टूटी जन्जीर है और इन साब को आम तोर पर एक ऐसी महला की पितीका अत्मत रोप से व्यक्त की आग जाता है जिससे आपको पर पट्टी बनी हुई है वह तराजी लिए हुए है आप सोची आसी सी गड़राजी का पितीने दित कलती थी इसे पेकारिक नारी रूप को का अविस्कार कलाकरों ने उननीसी सदी में भी किया फ्रांस में उसे लोग परिए हिसाई नाम मारी आन दिया गया जिसने जन्राष्ट के विचार को रेखांकित किया और उसके चिन भी सुतंता और गर्दंत के थे लाल टोपी, तेरंगा, कली, मारियान के पितीमाएं पितमाएं सहारुजनिक चौपों पर लगाएं ताकि जन्ता को एकटा के राष्टी पिती कोई याद आती रहे और लोग उससे तादमत इस्थापित कर चकें, मारियान की 26 सिक्कों और डाक्टिक्ट इसी तर जर्मीनिया जन्मादाश्ट का रूपक बन गए, चासुब अभी पित्तियों में जर्मीनिया बलूद बैप्च के पत्तों का मुकट पहनती गें, क्योंकि जर्मन बलूद बीउता का पिती ही पोता था, देखिए कोई भी चित बनाने का सीधा सब देश रहता है कि उसके पिती लोगों को जागरूप किया जाए, नमाज रहे, अभी आपने देखा होगा कि कोरोना महामारी आई हुई है, मतलब बहुत बुड़ी इस्तिती की हुई है, इससे मतलब सभी देश पर रहा रहती है, आपने हमारे देश में एक कॉलर टूल सुनी होगी, जब भी कि आप इस समय क्या समय चलना है, इसलिए आप समझे किया जाता है, समझ रहे हैं, एच चित आप देख रहे हैं गी उपर, देख रहा है, चित जर्मिनिया चितकार फिलिप बेट, बेट 1848 का, चितकार ने जर्मिनिया की चित को सूती जंडे पर बनाया, चुकि इसे सैंट पॉल चर्च की 6 लटकना था, जहां मार्च 1848 में फ्रेंक पर संसत बुलाई ही थी, और आप लोगों से एक मतलब बिनम्मन तरीके से चाहे बिंती कर लीजे, जो भी कहना हो आपको, अगर आपको लगता है कुछ गलत बताया है मैंने, तो आप लोग कमेंट बोक्स में एक, एक दूसरे की मदद करना हम लोग सभी का उपदेश है, समझ रहे हैं आप लोग, तो आप भी नीचे अपना विस्ताल से बता सकते हैं कि इसका मतलब ही है, इसका मतलब ही है, ठीक है, एक मतलब अच्छी दोस्त की तरह है, फैमली की तरह है हम लोग जोड़े कोई, जरसाय है, एक रूप कात्मद, तहानी कि दो अर्थ होते हैं, एक साबदी और एक पिती कात्मद, तो अजादी मिलना, तोटी हुई बेडिया, मतलब आपको अजादी मिली चुकी है, वाज चाप कवच, जेन्मन समराज, जर्मन समराज की पितीक φ पितीक सक्ती, बलूत पत्तियों का मुकुट, बहादुरी का पिती, तलवार, मुकाबले की तयारी, तलवारण पर लिप्टी जितून की डाली, सांधी की चाहे, काला लाल और सुनरा तरंका, 1848 में उधारवादी, राष्टवादियों का जंडा, जिसे जर्मराज की ड्यूक उसे ने पिती बंदीत घोसित कर दिया है, उक्ते सूर की करने, एक नए यूग का सूत पात, एक उच्छा की समझ करते हैं, यह आपको देख रहे होंगे, 1848 उचित, दा पॉलोन जर्मिनिया, हतास जर्मिनिया, जूलियस यूवर का 1855 उचित, पचास पतोरी, हतास जर्मिन यह आप देख रहे हैं, विच्छित, जर्मिनिया गार्णिन दा राइन, राइन नदी पर पहरा देती जर्मिनिया, 1860 में जितकार लॉरेंज किला सेन, को यह चित बनाने का काम सौपा गया, जर्मिनिया की तलवार पर खुदा हुगा है, जर्मन तलवार जर्मन राइन की रख्षा करती है, अब बात करते हैं हम लोग राष्टवाद और समराजवाद, 19-वी सदी के अंतिम चौथाई तक, राष्टवाद का वह आदर्सवादी, उदारवादी, जनतांतरिक सौभाव नहीं रहा, जो सदी के पितम भाग में था, आपको बताया था, कि सुरू में इसकी मतलब अधिक संद्रव में देखा जाता था इसे, लेकिन अभी भी आप समझे इसमें बदला होता रहेगा, हांकी भी बदला हो सकता है, ठीक है, अब राष्ट सीमित लक्षों बाला संकीन सिद्धान बन गया, इस बीच के दोर में राष्टवादी, समू, एक दूसर के बाद एरोब में गंभी राष्टवादी, तनाव पसरोद, बालकन चित था, इस चित में भोगोलिक और जातिय भिन्नता थी, कैसी? भोगोलिक भिन्नता थी और जातिय भी, इसमें आधुनिक रोमानिया, बुल्गारिया, बुल्गेरिया, अल्विनिया, युनान, सिलाओ, बालकन चित का एक बड़ा हिस्सा, आटोमन समराज की नेंतर में था, बालकन चित में रोमानी राष्टवाद की विचारों के फैलने, और आटोमन समराज की विक्टन से स्तिती काफी विस्पोटक हो गई थी, उननीस भी सदी में आधुनिकी करन, और आंतिक सुध अधीन की जरीए मजबूद बंदना चाहा, किन्तु इसमें इसे बहुत कम सफलता भी मिली, एक के बाद उसने अधीन यूरोपिय राष्टियतां उसके चंगों से निकल कर सुतंता की गोशना करने लिए, बालकन लोगों ने आजादी या राजनितिक अधिकारों के अपने दावे को राष्टियता का अधार दिया, और उन्होंने इतिहास का इतिमाल या साबित करने के लिए किया कि वे सभी सुतंत थे, किन्तु तस्परशाद विदेशी सक्तियों ने उन्हें अधीन कर लिया था, अताहा बालकन के चित में विद्रोवी राष्टिये समुहों ने अपने संगरसों को लंबे समय से कोई आजादी को बापस पाने कि प्रयासों के रूम में देखा, जैसे जैसे विद्रोवी राष्टिये समुहों ने अपने पहचान और सुतंता की परिभासा तै करने की कोसित की, बालकन राज एक दूसरे सिभारी इस्या करते थी, और हर एक राज अपने लिए जादा से जादा इलाकाते आने की उमीद यानि की होड लगाया रखा था, परस्तितियां और अधिक जटिल इसलिए हो गई, क्योंकि बालकन चित में बड़ी सक्तियों की बीच पीतीस पर्दा होने लगी, इस समय ये उरोपीय सक्तियों की बीच ब् इंग्लेंड, आटो हंगरी की यह तागत, हल्थ तागत बालकन पर अंदर सक्तियों की पकड को कमजोर करके छेत में अपने परवाव को बढ़ाना चाहती थी, इसमें इस इलाके में कई योदुए और अंधता पिथम बिच योदुए, आपका चाइना भी अपना रहा है, चाइना भी चाहता है कि वो अधिक से अधिक चित्रों पर बिष्तार करें, आप समझ सकते हैं कि अभी जितने भी उसकी सीमा लगती है, जितने भी देसों से, लगवग लगवग सभी देसों से आप मतलब बिवाज चल रहा है उसका सीमा को लेकर, अब भूटान को आप दे देख सकते हैं, चित्रों 20, बेटिस समराज का यसगान करता एक मांचित है, सबसे उपर फरस्ते सुतनता का वेनर्था में दिखाई देते हैं, अगभाग में बेटिस राष्ट का पितिक बेतानिया, विजय भाव के साथ पूमंडल के उपर बैठा है, ओपनिवेल्सों को स आज क्या अगर बात करें ब्लुक तो यह हमारा यहां है भारत इंडिया, ठीक है, यह आपका दच्चगी अमेरिका उप्तरी अमेरिका, यह आपका फीर का, यह यूरोप है, यह पूरा यह सी ऐसी आ है, यह आपका वोष्ट इलिया, समराज से जोड़ कर राष्टवाद 1914 में एउरोप को महा विद्धा की ओर ले गया, लेकिन इस बीच बिसके अनेक देसों ने, जिनका 19 सधी में एउरोप यह सक्तियों ने ओपने वी सी कर्ण किया था, समराजवादी पिरोध्य का विरोध करने लगे, एक तरब जो समराज विरोधी अंदोर्न विक्सित हुए, इस अर्थ में राष्टवादी थे, बे सभी सुतंत राष्ट राजजिपा निर्मार करने की लिए संगर्स कर रही थे, बे सभी एक सामुएक राष्टी एकता को की भावना से पेरित थे, जो समराजवाद विरोध की फिक्रिया में उ आप सौभाविक और सार्वामिक सार्वाम माल लिया गया, यह आपके इससे संबंदित क्वेश्चन्स दिये गया है, जो पड़ा है आपने, उसी संबंदित, और आपकी PDF टेलीग्राम पर डाल देए, एक बार फिर से मैं यही कहूंगा कि बहुत लंबी क्लास थी, और आप आपको क्या करना है कि एक बार इससे देख लीचे, और समझ में आता है ठीक है, फिर दूसरे चेक्टर को आप देख लीचे, उसके बार इससे देखिए, क्योंगी जब भारत के बारे में आप समझ चुके होंगी, तो मुझी लगता है कि आप यूरोप में भी जो राष्ट पढ़ दी पढ़ती है, ठीक है, कोई मा के पेट से सीख के नहीं आता है, हमी आप लोग एक से दो बार पढ़ते हैं, आराम से समझ में आ जाती है, इसलिए तो कहते हैं, कि जितने अधिक से अधिक बार NCIT आप पढ़ सकते हैं, पढ़िए, क्योंकि यहीं मैन आधार है आप कच्छा दस्वी की भारत और समकालीन विस सेकेंड के नाम से जो आपकी बुक से, उसी के बारे में हम लोग बात करें थे, तो इसमें हम लोग एक चेप्टर आपका खतम कर चुके हैं, इगरोब में राष्टवात का उदाय किस तरह से हुगा, उसके बारे में हम लोग पढ कर लें, क्योंकि इसका कोई दूसरा विकल्प नहीं है, और बिना पड़े कुछ नहीं उखडने बाला है, ठीक है, तो कच्छा चटवी से कच्छा दस्वी तक की लगबख सभी बुक्स कवर हो चुकी हैं, ये बुक्स खतम होने के बाद बिग्यान बच्ति हैं, और आपकी ग्यारे वबारे की बच्ति हैं, उन्हें भी हम लोग कवर कर लेंगे, और आपकी जो NCEIT पूर्ण कवरेज के नाम से प्लेलिस्ट सूची है, उसमें आपके सभी लेक्षर ड़ली हुए है, और पेडिये अप के लिए आप लोग टेलीग्राम जोइन कर लें, वहां से डाउ कर दी जाती है, समझ रहें आप लोग, अब कह देते हैं कि हमारे यहां जो राजनीतिक विबस्ता यह भी बाहरी देशों की है, तो आप समझते हैं कि चाड़क की वाईगराफी हम लोगों ने देखिया, आप लोगों ने देखा होगा चाड़क, गौतम बुद्ध, महावी स्वामी के बारे में पढ़ा होगा, तब से आप लोग देखिए हमारे देश में कितने महान, बड़े सर आड़, अरध सास्त्री हुए हैं, राजनेतिक हुए, बिद्वान हुए हैं, हर्चित में ग्याता हुए हैं, चाड़क जासाब आप सोचिए कि राजनीति में महावर लेकिन पूरी तरह से हम लोगों ने फॉर्टू कॉपी करके नहीं यूज किया है, समझ रहे हैं आप लोग, जो हमारे लिए अच्छा था, हम लोगों ने वही सीख ली हैं वहां से, तो चलिए देखते हैं किस तरह से आपका भारत में राष्टबाद हैं, जैसा कि आप दे पहचान किस बाद से परिवासित होती है, यह भाव ना बदल गई कि उन में राष्ट के पिती लगाओ का भाव पैदा होने लगा है, नए पितीकों और चिन्नों से, चिन्नों ने नए गीतों, विचारों ने, नए संपर्किस्था पित किये, और समधायों की सीमाओ को दु कुछ बन गया, अधिकारी बन गया माल लीचे, ठीक है, आप क्या कहेंगे लोग, अगर दूसरे दिन आप दूसरी साल, दो-चार साल बाद आप अधिकारी बन जाते हैं, तो यह तो नहीं कहेंगे कि उस पैक्ती ने आपको बना दिया, हाँ हो सकता है, आपने उससे सीख ल इसके बाद आप आँगे बड़े, तो यह ही हम लोगों ने किया, दूसरे ओपने वेसों की तरह भारत में भी, आधुनी कराट के उदै की घट परियर्णा, ओपने वेस बाद बिरोधी आंदोलन के साथ गहरे तोर पर जुड़ी गई थी, ओपने वेस सास्कों के खलाप सं असर एक जैसा नहीं था, उनके अनुबाव भी अलग अलग थे, सुतंता के मायने भी भिन्न थे, मात्मा गांदी की नेतित में कॉंग्रिस ने इन रमुओं को एकटा करके एक विसाल आंदोलन खडा किया, परन्तु एक परन्तु इस एकता में टगराओ के विन्दू भी न आप लोगों को याद रखना चाहिए कि हम लोग जब 1857 से पहली की बात की जाये, तो चेतरी एकता थी हमारे देश में, आप देखते होंगे कि राजा आपने चेत को बचाने के लिए कुछ भी करता रहता था, यानि कि अपने चेतरों के पिती उनका लगाओ था, हमारे दे तरह से सफल नहीं होते, लेकर एक मार दर्शन के लिए काफी उसमें कुछ सीखने को मिलता है, इसका नेत्यत्यत्य सबसे अच्छा किया राष्टिये कॉंग्रेस की स्थाफना होती है 1885 में, उसके बाद आपने देखा किरम से राष्टिया आंदोलन चलती गए, और राष् सोसन सबका हो रहा था, लेकिन हर केसी को अपने अपने हिसाब से मालू नहीं था, तो लाष्ट में उन्हें पता चला कि सोसन हो रहा है, उपने वेस बाद हमारा सोसन कर रहा है, तो सम लोगों का क्या एक ही उद्देश था आजादी, अंग्रेजों से हमें आजादी चित की एक तरह से आप अपने समाज के लिए काम कर रहे थी, आप सुनते हैं कि सिंधिया ने, आपने सुनाओगा कि सिंधिया ने उसका अंग्रेजों का साथ दिया, बोपाल की महरानी ने अंग्रेजों का साथ दिया, उनका साथ देना उस समय लाजमी था, आप लोग सोच था कि उस समय जहासी अलग देश की तरह था और जो ग्वालियर था ये अलग देश की तरह देखे जाते थे तो ग्वालियर बचाने के लिए सिंधिया ने क्या किया कि जहासी का किरानी का साथ नहीं दिया समझ रहें आप लोग उस समय इस तरह छेत्री ये मैंने बताया ना कि छेत्री ये भावना पहना हुई थी अपने छेत्र को बचाने की कवायद में लगें हुई थे तो राश्ट के पिती प्रेम नहीं था किसी का ये तु जाकर आप 1850 यानि की 1857 की बाद देखते हैं 1857 में आप देखते हैं कि कई 1857 की जब करामती होती तो उसमें भी कई समझ आपकी सामिल हो जाते हैं वहां से जनम लेना सुनों गुता है इसका पहली की ओर की एक पुस्तक में भी आपने भारत में राष्टवात की उदय का अध्यन किया था वहां आपने 20-20 सदी के पहले दसक तर की कहानी पड़ी थी इस अध्याय में हम 1920 के दसक से आगे अध्यन करेंगे और आसायू आंदोलन और सभिने एयुग्या आंदोलन की बारे में पड़ेंगे अब देखें ही कॉंग्रेस ने राष्टी आंदोलन को विक्सित करने के लिए किस तरह के प्रयास किये इस आंदोलन में विवेन सामाजिक समुहों ने किस तरह की इससा लिया और किस तरह राष्टवाद ने लोगों की कल्पना को नई उड़ान दी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताओं आप लोगों को पहले आपने देखा होगा कि अभी भी आप देखते रहते हैं कि सफेद कपड़ा नेता के द्वारा पहना जाता है सफेद टोपी लगाई जाती यह किसका पितीब था पता है क्योंकि आप देखते हैं सफेद कपड़े पर कोई दाग यानि की धब्बा लग जाए तो साब दिखाई देता है तो नेताओं का मतलब यह हुगा करता था उस समय में कि हमारे उपर कोई धाब धब्बा नहीं है कोई बेश्टा चारी नहीं है बहुत इमानदारी है लेकिन आज के समय में भी देखिया आप लोग नेता सफेद कपड़ा तो पहर रहे लेकिन कितने दाग यह उन के उपर वो किसी को दिखाई नहीं दे रहे तो आप समझें कि उस समय की नेताओं और आज समय की नेताओं में जमीन आस्मान का फरक है समझ रहे और आज के नेताओं की उस समय की नेताओं से तुल्लामी बद किया करें क्योंकि उस समय के जो नेता अगर उपर बैटे होंगे भगवार के पास तो वो अपने आपको कोशने लगेंगे कि हमारा भी नाम बदनाम हो रहा है नेताओ एच्चित आपको दिखाई दे रहा हो गया एच्छे अपरेल उन्नीस उन्नीस को राष्ट्री आंदोलन के द्वारान सड़कों पर इस तरह की बड़े जुलूस आमबात थी यानि की सड़कों पर इस तरह की जुलूस निकल रहे थे आप सोचिए सभी लोग क्यों सामिल हुए अगर इनके मन में अगर राष्ट के पिती प्रेम ना होता तो लोग मतलब एकटे क्या होते आप सोचिए कि सबके अलगलग स्वार्थ होते तो यह लोग एकटे कभी ना होते कमसे कम एक बिन्दू ने ने, एक किसी आधात, इस्तम्म ने जोड़ा तो ये ने, फिर चाहे आजादी के पिती हो, या फिर किसी और भावना के पिती हो, किसी धरम के पिती हो, आप समझीए कमसे कम तभी कोई अंदोलन सफल होता है, जब उसमें सभी बरग, फिर चाहे नीच चीछ जाती गयो हो पिर चयह पड़ा लिखा हो अनपढो हो अमीर हो घरीऊ हो महला हो गरौस हो महला और वाताा हूं सभी भाग लेते हैं तब ही जाकर सफलता मिलते हैं 1857 की चर्शारती में ऑमने देखा है तक वहांमें अजुन पकुर सफलता नहीं मिली 1919 से बात के सालों में हम देखते हैं कि राष्टी अंदुलन नए इलाखों तक फैल गया था उसने नए सामाजिक सामिल हो गए थे और संगर्ष की नए पद्धितिया सामने आ रही थे इन बदलाओं को हम कैसे समझेगे उनका क्या पाईडाम हुए सबसे बहली वात या है कि विस्सेद्न नए नई आर्थिक और सामने इस्तिती पैदा कर दिती इसके कारण रक्षाबे में भारी इजापा हुआ इस खर्चे की भरबाई करने के लिए योद्र के नाप पर करजे लिए गए और करों में विर्दी की गए सीमा सुलक बढ़ा दिया गया आएकर सुरू किया गया यह ओधिकरे द्वारान कीमतें तेजी से बढ़ रही थी और 1903 से 1908 की बीच कीमतें दुगना हो चुकी थी जिसके कारण आहम लोगों को मुश्कले बढ़ रगे और गाओं में सिपाईयों को जवरन भरती किया गया जिसके कारण गिरामीड अलाकों में व्यापक गुस्सा था 1908, 1919 और 1921 में देश के बहुत सारी हिसों में फसल खराब हो गई जिसके कारण खाद पदार्तों का भारी आभाव पैदा हो गया उसी समय फिलू की महामारी फेल गी और 1921 की जड़गना के मुताबिक दुरभीक और महामारी के कारण 120 से 130 लाक लोगों की मारे गे इसमें एक अब को लगने लगा फिर चाहिए आप देखके किसान हो फिर चाहिए आप किसी भी जाती कव्यक्ति हो आदिवासी हो फिर चाहिए आप जन जाती जो भी आपके हैं उन्हें सबको लगने लगा कि हमारा सोसन कर रहे हैं हर तर ऐसे इसके लिए आप देख रहे हैं कि एक लाम से उद्ध में अंग्रेलों का क्योंकि उनसे मतलब उन्हें भरूसा था कि ये उद्ध जीतने के बाद कुछ छूड़ दे देंगे आजात कर देंगे इसलिए आपने देखा है गांदी जी हर जगए जांकर गांदी जी ने एकटा किया लोगों को लेकिन 1918 में ये खतब होता है उसके बाद एक तरह से मतलब आप कहनी देते हैं कि काय किया जाती यही अंग्रेजों ने किया और जितना मतलब इसमें खरच हो रहा था उसमें अंग्रेज क्या कर रहे थे अंग्रेज हमारे यहां से भरपाई कर रहे थे यानि कि अपने देख से कुछ ही पुजा रहे उसमें हमारे देख से करबढ़ा दे रहें सीमा सुल्क लगा दे रहे हमारे हैं के लोगों को बुला कर नर्वा रहे है मतलब जितने सिपाही जाएंगे वहां, वो जिन्दा तो लोट नहीं आएंगे, हजारों लाकों लोग मारे गए, तो ये सब ही मतलब एक तरह से आप समझेए कि पूरी तरह से भारत को दबा दिया गया, तो भारत में और रोस यहां के लोगों में और गुस्ता अंग्रेजों लोगों को उमीद थी कि योद खतम होने के बाद, उनकी मुसीजबतें कम हो जाएं, लेकिन ऐसा नहीं हो, यहां तक मालू थाएंगी, लोग तो सोचते थी कि उन्हें आजाती मिल जाएगे, गांडी जी का यही सोचना था, लेकिन नहीं ऐसा कुछ हुआ, इसी समय एक नया डंग और एक नया तरीका पेस किया, जबरन भरती की बात करें तो इस पिक्तिरिया में अंग्रे भारत के लोगों को जबरजिस्ती सेना में भरती कर लेते थे, सीधा सा कहने का मतलब है कि आपकी इच्छा ना हो, और जबरन आपको सेना में सामिल कर लिया जाए, इसे ही जबरन भरती कह देते हैं, आप चलते हैं सत्या गरिया का विचार महत्मा गांदी जन比較ine 1915 में भारत लोदे, क्योंकि आप देखते हैं ध्यडफी का गए हुए थे गसे गांदी जी, तो महत्मा गांदी कब लोडते हैं, जन्वरी 2015 में भारत लोडते हैं, इससे पहले विज दच्छड अफिका में थे, उन्होंने एक नए तरह के आज्याना अंदोलन के राश्टे पर चलते हुए, वहां की नसल भेदी सरकाल से सफलता पुर्वक लोह लिया था, नसल भेदी का मतलब होता है भेदभाव करना एक नसल से दूसरा, इस सपद्धि को वो सत्यागें कहते थे, सत्यागें की विचार में सत्त की सक्ती पर आगरें और सत्त की खोच पर जोड़ दिया जाता था, इसका अरथा कि अगर आपको उद्धि सच्चा है, यदि आपका संघर्स अन्याय के खिलाब है, तो उत्पीडन से मुकाबला करने के लिए आपको किसी सारे बल्कि पिती सोत की भावना या आक्रमक्ता का सहारा लिये बिना सत्यागेही केवल अहिंसा की सहारे भी अपने संघर्स में सफल हो सकता है, इसके लिए दवनकारी सत्त्रू की जितना कुछ जिन जोड़ना चाहिए, उत्पीडक सत्तू को ही नहीं, को ही नहीं, बल्कि सभी लोगो को हिंसा के जरिए सत्त को सुईकार करने पर विवस करने की बजए सच्चाई को देखते हो और सहिद्भावस के सुईकार करने के लिए पेरित किया जाना चाहिए, इस संघर्स में अंत्ता सत्त की ही जीत होती है, गांधी की का विश्वास था कि हैंसा का यह धरम सभी भारत के समय से, तब भी तो हमने देखा है कि अंसापी बात की गई है, हाँ लेकिन इतना है कि 19 सदी में आप देखते हैं कि भारत में गांधी जी ने इसका प्रियोग किया, गांधी जी ने एक नया रास्ता इसे बनाया, आंदूलन करने का, समझ रहे हैं आप लोग, यह आपका इस पिक्चर्स देख रहे होगे, दच्छे रफीका में भारती मजदूर फोक इस्तवर्ष्ट से गुजर रहे हैं, 6 नवंबर 1913 की यह पिक्चर्स है, निव केसल से ट्रास वाल, वाल की ओर बढ़ रहे इस जुलूस में, मात्मा गांधी मजदूरों का नितित कर रहे थी, जब जुलूस को रोका गया और गांधी जी को गरव्तार किया गया तो 11 मही तूर आशोईतों की अधिकारों का हनन करने वाली नसल ब्रेदी, कानूनों के खिलाब सत्यागअर मे, सत्यागए में सामिर हो गया, याद रिकिये, गांधी जी ने वहां सत्यागए खुर्म किया कहां अमेरिका में लेकिन सफल भारत की बात करें तो चंपारन में आप लोग उनका सफल सत्या गए देखते हैं भारत की बात की जाए ठीक है एक बात और आपसे बोलना चाहूंगा कि आपको अगर लगता है कुछ बहतर समझा पा रहे हैं आप लोग तो नीचे कमेंट वोक्स खुला है जो भी आपकी सलाय होगी आपकी जो भी आप इसमें सुधार कर सकते हैं इस तरफ किलासों में तो देखिए मैं यहां कोई एसा नहीं कर सकता हूँ कि मैं आप लोगों से जाता जानता हूँ मैं एक कहता हूँ कि हम लोग सभी दोस्त है एक हम लोग फैमली की तरह बढ़ रहे हैं तो आपको अगर अच्छा लगता है कि कहीं इसी की बात नहीं कर रहा हूँ किसी भी क्लास में लगता है कमी है उसे आप सुधार सकते हैं बैतर कर सकते हैं तो आप नीचे कमेंट बोक्स खुला हुआ है उसमें लिख कर अच्छे से समझा दीजे एक परिवारी की तरह हम लोग जोड़कर काम कर रहे हैं ठीक भारत आने के बाद गांदी जी ने कई स्थानों को सत्तर अगह अंदोलन चलाया उन्नी सो सत्तरे में उन्होंने बिहार के चंपरन इलाके का दोरा किया और दमनकारी बागान बेवस्था के खिलाप किसानों को संगर्स के लिए पेरिप किया 1917 में उन्होंने गुजरात के खिड़ाजली की खिसानों की मदद के लिए सत्त्यागह का आयोजन किया फजल खराब हो जाने और पले की महामारी की कारण खिड़ाजली की किसान लगान चुकाने की हालत में नहीं थी बेच चाहते थे कि लगान बसूली में धील दी जाए और 1918 में गांधी जी सूती कपड़ा कारखानों के मजदूरों के बीच सत्यागेस आंदूलन चलाने अहंदावाद भी जाता हूँ जी तो पहला सफल आंदूलन अगर गांधी की बात करें तो 1917 का चंपारण का आंदूलन था ठीक है भारत की बात की जा रही है यहां कुछ पॉइंट दिये गए हैं इससे भी देख लेता हूं सत्यागें पर महत्मा गांधी के विचार क्या थी कहा जाता है कि निस्क्रिय पितिर देता चाहिए दक्षि नपीका का अंदूलन निस्क्रिय नहीं बलकी सत्क्रिय अंदूलन था सत्यागें सारेडिक बल नहीं है सत्यागें अपने सत्तू को कर्ष्ट नहीं पहुंचाता है वह अपने सत्त्रू का विनास नहीं चाहता है सत्यागें के प्रयोग में दुर्भ किहां पजम करते हैं ये इसमें कोई संदे नहीं कि भारत विनास किस्तों के मामले में वेटें या यूरूप का मुकामला सकते हैं अंग्रेज योद्य के देवता, देवता की उपासना करते हैं, बे सब हत्यारों से लेस हो सकते हैं, होते जा रहे हैं, भारत में करोड़ों लोग कभी हत्यार लेकर नहीं चल सकते, उन्होंने एहन्सा के धर्म के को आत्म साथ कर लिया, आप भी जानते हो समय हमारे पास इतनी सुगधाय नहीं थी, जितने अग्रेजों भार की इवरोप के देशों के पास थी, आप समझ रहे हैं, हम लोग उनसे हत्यारों में सुरू में मुकाबला नहीं कर सकते थे, आप भी जानते हैं, इसलिए आपने देखा है गांदी जी का राष्ता कई हद तक अच्छा भी रह है, और हर तरह से सफल भी रहा है, और बाकी का युगदान ऐसा हम लोग नहीं कर सकते हैं कि पूरी तरह से आप दूसरे पक्षों को न कार दे, सभी लोगों का युगदान रहा है, एक तरह से आजाली में, ठीक है, यही कहते हैं, अब चलते हैं हम लोग रॉलट, रॉलट के वियां पी, सत्य आंदोलन चलाने का पैसला लिया, भारती सदस्तों के भारी विरोध के बापजूद, इस कानून को इंपेरियल लेजिसलेटिव काउंसल ने बहुत जल्दी बाजी में पारिद कर दिया, इस कानून के जरिए सरकार को राजनितिक गतिविदियों को जया चाहते थे, इसे चैपरेल को एक हड़ा से सुम होना था, एक बात आपको बताओं कि इसमें सीधा सा मतलब था कि आप किसी भी को दो साल के लिए जिन में डाल सकते हैं, ना कोई मुकत्मा चलाना, ना कोई सुर्भाई करनी है, ना किसी अदालत में जाना है, आप सोची कामगार हर्दाल पर चली गए दुकाने बंद हुए इस ब्यापक जन उभार से चिंतित तथा रेलवी बटेलीगराप जैसी संचार सुगधाओं के भंग हुजाने की असंखा से भैवीत अंग्रेजों ने राष्टवादियों पर दवन शुरूं कर दिया अमरस्तर में बहुत सारी स्थानी नेताओं को हिरासत में ले लिया गया और गांदी जी के दिल्ली में प्रिविश करने पर पावंदी लगा दी गया दस अपरेल को पुलिस ने अमरस्तर में एक सांधी पूर्ण जुलूस पर गोली चला दी इसके बाद लोग बैंकों डांख खानों रेलेवी स्टेशनों पर हमले करने लगे मारसल लोग लागू कर दिया गया और जनरल डायर की ने कमाल समान ली और वैसे भी आप लोग देखते हैं कि देखे जब से गांदी जी आये भारत में उसके बाद हर अंदोलन बहुत मतलब तीम बिता से बढ़ने लगा ऐसी गांदी जी को एक सब्ती के रूम में मानते हैं लेने लगी दाश्टी आंदोलनों में 13 अपरेल की घटना आप लोग एयाद हमिसा रखिये 13 अपरेल 1909 के हो जलिया वाला वाग अत्या कंडवा और उस दिन अमरसर में बहुत सारे गांद बाले सालाना बैसा की मेले में सिर्कत करने के लिए जलिया वाला वाग मैदान में जमा हुए थे काफी लोग तो सरकार बाला लागू किये गए दमनकारी कानून का विरोध पिकट करने के लिए एकत्तित हुए थे यह मादान चारों तरफ से बंद था सहरे से बाहर होने के कारण वहां ज्योटे लोगों को यह पता नहीं था कि लाके में मार्सल्वाव लागू किया जा चुका है जो जनरल डायर हतियारवंद सेंकों के साथ वहां पहुंचा और जाती ही उसने मैदान से बाहर निकलने की सारी राष्तों को बंद कर दिया इसके वारत उसने सिपाईयों से भीड पर आदा दंद गोलियां चला दे सेगणों लोग इसमें मारी गए बाद में उसने बताया कि वह सत्या गिरहियों के जैन में दरहिसत और विस्माई का भाव पैदा करने के लिए एक नेतिक पर भाव उत्पन करना चाहता था यानि कि दवाने के लिए लोगों की मन में बहर रहे डर रहे इसी के लिए इस तरह की घटना की गई बहुत बड़े इस्ता पर लोग इसमें मारे गए जैसे जैसे जलियावाला बाग की खबर फिली उत्तर भारत की बहुत सारे सहरों में लोग सडोकों पर उत्तरने लगी हड़ताले होने लगी लोग पुलिस के मोर्चा देने लगी और सरकारी इमारतों पर हमला करने लगी सरकार ने इन कारवाहियों को निर्मनता से कुचलने का रास्ता अपना है सरकार लोगों को अब्मानित और आतंगित करना चाहती थी सत्याग यहियों को जमीन पर नाक रखनने के लिए सरक पर घिर्षट कर चलने हो सारे साहिबों को सलाम कर मानने के लिए मजबूर किया लोगों को कोड़े मारे गई गाउं गुज्रावाला पंजाब पर बंबर साए गई हिंसा फैलते देख महतमा गांधी ने अंदूलन बापस ले लिया कौन सा जो आपका राष्टी है दबाने की कौसिस की उतना ही हमारे आके अंदूलन आपका बढ़ता गया है क्या हुआ बढ़ते गए असायोग अंदूलन यानि कि इनका सहयोग ना करना यह आप देख रहे हैं जनरेल डायर की होकम से सिपाही लोगों को भिसट कर चलने के लिए मजबूर कर दिया है यह द मतलब कुछी लोगों तके महच थी मात्मा गांदी पूरे भारत में और भी जानदा जनाधार वाला आंदोलन खड़ना करना चाहते थे लेकिन उनका मानना था कि हिंदू मुसल्मानों को एक एक दूसरे के नजदी लाए बिना ऐसा कोई आंदोलन नहीं चलाया जा सकता है इसलामिक बिस्त के अध्यात्मिक नेता खलीपा आटोमन समराज पर एक बहुत सक्त सांती संदी थो पी जाएगी खलीपा की ततकालिक सक्तियों की रख्चा के लिए मार्च 1919 में मंबई में एक लापक सम्ती का गठन किया गया था मुहमद अली और सौकर्द अली बंदूओं के साथ कई युवा मुसलिम नेताओं ने इस मुद्धे पर सहयुक्त जनकारवाई की सब्भावना तलासने के लिए महत्मा गांदी के साथ चल्चा शुरू करती थी सेप्टमबर 2020 सेप्टमबर 2020 में कॉंगिदेश के कलगत्ता दीवेशन में महत्मा गांदी ने भी दूसरे नेताओं को इस बात पर राजी कर लिया कि खिलापत अंदोलन के समर्थन और सौराज के लिए एक असायुग अंदोलन सुरू किया जाना चाहिए तो आपका जो अस अभी मदलब मुसलिम हर देश में जो भी दूसलिम पहले हुई थे अपना गुरू मानते थे एक तरह से गुरू मानते थे और आप समझे कि खलीपा का पत्त समात हो रहा था तो इसी कारण मुसलिमों के मन में भी अंग्रेजयों की पिती नफ्राद पैदा हुई पितम विस्योद के सुरूम में जब हम लोग सामिल नहीं हुए से में उस समय अंग्रेलियों ने बहुत कुछ कहा देने के लिए यह भी कहा कि तुर्की में से कोई मतलब यहां कि पिसासन से जो भी खली पाए उनके पद से कोई छिर्चाड नहीं की जाई लेकिन जीतने के बाद दोश्ती अब इस से खतम होने के बाद इन्होंने सब अपनी मांगों को आसुई कार करती है यह भूल गये कि क्या हमने कहा था अपने बादी कसमें ठीक अब चलते हैं लोग असहयोग ही क्यों आसहयोग ही क्यों आकर अपनी पिसित पुस्तक हिंद सौराज 1909 में मातमा गांधी ने कहा था कि भारत में बेटिस सासन भारतियों के सहयोग से ही इस्थापित हो था और यह सासन इसी सहयोग के साथ किस कारण चल पा रहा है अगर भारत के लोग अपना सहयोग वापस ले लें तो साल भर की भी ते बेटिस सासन दह जाएगा और सौराज की स्थापना हो जाएगी क्योंकि आप सुरू में आपने देखा होगा कि हमारे देश में वो किसलिए आयते ब्यापार करने के लिए उसके बाद देखा उन्होंने कि यहां तरह तरह की फोट है हर लोग अपने अपने भरने में लगा हुए है अपना अपना काम करने में लगा हुए है तो उन्होंने सोचा कि आसानी से यहां सासन किया जा सकता है उसके बाद आपने देखा कि उन्होंने अपनी सेना भी नहीं बुलाई लोगों को अपने सेनक बना लिया व्याबार करने के लिए हमारे अगर हम यह उनका साथ दे रहे इसलिए तो वो रुके रहे आप देखिए 1947 तक जाके आपने दिखाए कि समने एक परे से अपना हाथ कीच लिया उसके बाद उनके पास कोई दूसरा ओप्सन भी तो नहीं रहा इसलिए वो छोड़का चलेगे वो कहते हैं न कि लंका बेदी अपना ढाय का कहते हैं लंका बेदी जो भी हुआ आप लोग पूरा कर लिए तो जब तक अपने साथ नहीं देते हैं दब तक समझ रहे हैं कहां क्या होता है इसलिए तो कहता हूं कि हमेशा अपने लोगों का स कि नहीं लड़ सकता हैं हो सकता है लड़ेगा और जीत भी जाएगा लेकिन उतने अच्छे से नहीं लड़ पाएगा आपका इतना साथ हो कि एक दूसरी का साथ देते रही है कि समझ रहे हैं कि यही एक मानावता का लक्ष होना चाहिए मुझी लगता है बरना आप सुचे किसी का अधना साथ देहम लोग अपने अपने लिए जीते रहे हम किसी के भी भरोसी की कोई परवार ना करें किसी को भी नीचे गराते रहें किसी को भी किवरे से को तोड़ते रहें किसी से कुछ भी जून बोलते रहें कितने साल जी लेंगे 100 साल, 200 साल, 500 साल, क्या हो खाड़ लोगी? इसलिए कहता हूं कि हमेशा साथ दे दे रही हैं, और अपना मतलब रिस्तों को हमेशा बना रखी. और इन सब कामों से रिस्तों को हमेशा ऊपर भी रखी हैं. क्योंकि मैंने हमेशा देखे, बताया है आप लोगों को मैंने ऐसे से लोगों से मिला हुआ हूँ कि जिनके पास सब कुछ मिल गया, सब कुछ पा लिया हूँ है, आज भी रोते हैं बैठके, समझ रहे हैं? किसी को नीचे गिरा कर, किसी को आप खतम करके, किसी की खुशियां छीन के, आप किसी को रोला कि सकते हैं, एक प्रकिती का नियम है, यही सूच लिए लिए आप लोगों, तो इसलिए एक दूसरे के साथ मिले जोई, खर रहे हैं, आज सहयोग का विचार आंदोलन कैसे बन सकता था? गांदी जी का सुझाओ था कि यह आंदोलन चरनवद तरीके से आगे बढ़ना चाहिए सबसे पहले लोगों को सरकार द्वारां दी गई पदवियां, यानि कि जो उन्हें पद मिले हुए थे, उन्हें लोटा देना चाहिए। देश भर में यात्राएं करते रहे हैं। आज भी आप सुनते हैं कि चाइनीज सामानों का वाइपट करने की बात की जाते हैं। तो देखिए उस समय बेरकल थे हमारे पास। हमारी इतनी जरूरते नहीं थे। अगर हम लोग देखिए अगर हम बस्त रोग भी देते बाहरा से तो हमारे देश में इतने खादी के वस्त थे कि हम अपना उप्यों कर सकती थे। आज लेकिन हम लोग बहुत हददक चाइनीज सामानों पर निर्भर हैं। आप मोबाइली के मैं बताता रहता हूं ना कि मोबाइल में देखिए जब हमारे देश में वाइकोट चाइना का यह अंदोलन अभी चल रहा था हाली में और एक फोन आया हुगा था रैडमी का कोई उसमें सबसे जानदा विक्री हमारे भारत में ही हुई तो याद रखिए जब तक हम अपने भारत की नागरेकों को दूसरा विकल्प नहीं देंगे तब तक हम लोग सफल नहीं हो सकते है आत मिरवर भारत तभी सफल होगा जब चाइनीज सामनों को कोई दूसरा विकल्प हमारे सामने आ जाएगा चीग है कॉंग्रेस में बहुत सारे लोग इन पिस्ताओं पर सासंकित थी नवंबर 1920 में बिदाई परिस्तों के लिए होने वाली चुनाओं का बहिसकार करने में शिचकिचा रहे थी उन्हें बहे था कि इस आंदोलन में लोग हिंसा कर सकती हैं और सेप्टमबर से दिसंबर तक कॉंग्रेस में भारी खीचताँ चलती रहे हैं कुछ समय के लिए ऐसा लगता है लगा कि आंदोलन की समल्तकों और विरोधियों की भी सहमती नहीं बंत पाईगी आखिर का दिसंबर उन्नीस सो बीस में कॉंग्रेस के नांपोर अधीवेशन में एक समझोता हुआ और आसायों आंदोलन किस तरह आंगी बढ़ा उसमें किन लोगों ने हिस्सा लिया और विभिन सामाजीक समुहों ने असायों की विचार को किस तरह समझा आगी बात करते हैं यह एक बहिस फ्याल सब्दाय होगा है यह इसका मतलब क्या होता है किसी के साथ संपर्क रखने और जुड़ने से इंकार करना या पर गतिवदियों में हिस्सेदारी चीजों की खरीब या पर इस्तिमाज से इंकार करना आम तोर पर यह बिरोध का एक बिरोध होता है बहिसकार करना आप भी तो कह देते हैं कि हमने समाज का बहिसकार किया या पर हमने इन चीजों का बहिसकार कर दिया हमने इन कपड़ों का बहिसकार कर दिया तो यह तरह से बिरोध होता है बिरोध करना आपका बहिसकार कहला द तेक माना जाता है वैसे आप लोगों बताऊं कि मुझे खुछ समझ में याता है कि आकेरिम इन बुक्स में हमें क्या समझाओं तुम लोगों को समझ रहा क्योंकि इसलिए यह बहुत ही साधार सब्दों में लिकिए हैं अगर आप एक से दो बार पढ़ते हैं ने तो आप आराम से समझ में आ जाएगा आपको इसलिए मैंने क्या किया कि सभी आपको टेलीगंगाप पर जो आपको बुक्स जरूरी थी उन सभीको डाल दिया ए क्योंकि आपको यह पता नहीं था कि कौन सी बुक्स आपको पढ़नी है कौन सी नहीं पढ़नी है तो वहाँ जागर आप लोग पढ़ सकते हाराम से ठीक है और आप जाते हैं कि किसी भी कोचिंग में फिर दिल्ली हो चाहे आपकी इलावाद हो या पढ़ना कहीं भी आपका हो कहीं भी आपको NTE नहीं पढ़ाई जाती हैं कोचिंगों में तो आप लोग यह तो आपके बेस बनाने के लिए यानि कि आप एक तरह से कह सकते हैं कि आप मकान खड़े हो रहे हैं तो आपकी न्यू भरने के लिए इस इन बुक्स को पढ़ने के लिए कहा जाता है मैं तो कहता हूँ दो से तीन बार कमसे का मिनीमम आप लोग पढ़िए उसके बाद आपके टाइम है तो जितना अधिक से अधिक हो सकते है पढ़िए आप लोग अधिक हो थे इतना बटे लिए वाकि आप करेंट से जुड़े रहे है और आंसर राइटेंग करते रहे है आपका सेलेक्शन कोई नहीं रोग पाए ठीक है आप बात करते हैं आंधोलन की वीतर अलग लग धार आ हैं असायू खिलापत आंधोलन जर्वनी 1921 में सुरूपा थे खिलापत आंधोलन पहले शुरूं हो चुका था असायू आंधोलन बाद में इन आंदोलन में वेविनी सामाजिक समूँ में ने हिस्सा लिया लेकिन हरे आएक की अपनी अपनी आखंशाये थी शभी ने सुराज की आहन को सुईकार्थ तो किया लेकिन उनके लिए उसक पूल कॉलिज छोड़ दिया, हैड मास्टरों और सिक्षों ने स्थीपे दे दिये, और वकीलों ने मुकदमा लरना बंद कर दिया, मदरास के अलावा जनत प्रांतों में परिश्चत चुनाओं का बहिस्कार किया गया है, मदरास में ग्यर ब्रह्मणों द्वारा बनाई गई सहयोग का असर और भी जादा नट किये रहा, विदेशी सामानों का वैसकार किया गया, सराप की दुकानों की पैकेटिंग, पीकेटिंग की गई, और विदेशी कपड़ों की होली चलाएगी, 1921 और 1922 के बीच, विदेशी कपड़ों का आयात आधा रहे गया, आप समझ सकत हैं आप लोग, उसकी कीमत 102 करोड रुपे से घट कर मात आपका 57 करोड रहेगी, बहुत सारे स्थानों पर व्यापारियों ने विदेशी चीजों का व्यापार करने या विदेशी व्यापार में पैसा लगाने से इंकार कर दिया, जब विष्कार आतोलन फेला और लोग आय आज हम सोचिए कि पूरा आयात निर्वार बहसकार करें भी किसी सामान, किसी विदेश के सामानों का, तो हमारी जन्ता के बाद दूसरा विकल्प भी तो नहीं है, आप सोचिए एक तरह हम बात करते हैं, डिजीटल भारत बनाने की, तो डिजीटल भारत ऐसे थोड़ी बन करिए, तो चार से पांच पॉन में, हजार में, आपको अच्छा सा फॉन मिल जाता है, वही आप अगर कोई दूसरी कंपणी का दूसरे देश से, जैसे सैमसंग का पॉन लेंगे, या और कोई मोपायल, तो वह आपको दस हजार में मिलेगा, तो हर कोई सस्ता सामान करिणना चाहता है, यहां आपने देखा है, एक पेकेटिंग सब्द, पिकेटिंग सब्द आये हुए, इसका मतलब होता है, पिदर्शन या विरोध का एक ऐसा सुरूग, जिसमें लोग किसी दुकान, फैक्टरी या दफ्तर की वीतर जाने का रास्ता रोग लेते हैं, जो में रास् कपणों के मुकाबले प्राम महेंगा होता था, और गरीव उसे नहीं खरीच सकते थे, बेमेलों के कपणों का लंबी समय तक वहिसकार कैसी कर सकते थे, बेमेलों के कपणों का वहिसकार से भी समस्या पैदा हो गए, आंदोलन की काम्याबी के लिए बेकल्पिक भारती संस् इस्थान पर उनका प्रयोग किया जा सके लेकिन बेकलपिक संस्थानों की इस्थापना की पिक्रिया बहुत धीमी थी फालसरुब विध्यार्ति हों सिक्षक सरकारी स्कूलों में लोटन लगी और बकील दोबार सरकारी अधालतों में दिखने लगी याद रखिए अगर इस तरह का कोई भी आंदोलन सक्सिल बनाना है या कोई भी मुवमेंट है जैसे आप सोचिए चाइनीज सामानों का हमें मोबैलों का अगर वाइकोट करना है बहिसकार करना है तो इसके बिकल्प के रूम में कोई ऐसा फौन आप लोग लॉंच कीजिए जो चाइनीज के फौन की कीमत का हो तो यहां भी यही अगर हो जाता तो यह आंदोलन आंगे बढ़ता रहता सक्षकों के लिए कोई मतलब आप सुचिए स्कूल खोल देना चाहिए थे बिद्यार्टियों के लिए सरकारी बकिन तो यह बकिन थे उनके लिए कोई बिवस्ता कर देते जो कपड़ा महंगा हो रहा था वो सस्ते क्या ओप्सन उपलब्द खरा देते कोई इससे अलग ना होता समझ रहा आप लोग ग्रामीड अलाकों में अगर बिद्रों की बात करें तो सहरों से बढ़कर असयू अंदुल्न देहात में भी फैल गया था यहोते के बाद देश के विमन भागों में चल रहे किसानों और आदिवासियों के संगर्ष भी इस अंदुल्न में समा गए यानि की सामिल हो गए आवद में सन्यासी बावा रामचंद किसानों करनेतित कर रहे थे बावा रामचंद इससे पहले फिजी में गिर्मिटिया मजदूर के तौर पर काम कर चुके थे उनका अंदुल्न ने तालोग दारों जमीदारों के खिलाब था जो किसानों से भारी वरकम लगान और तरह तरह के कर वसूल कर रहे थे किसानों को बेगार करनी पड़ती थी पट्टेदार की तौर पर उनके पट्टे निश्चित नहीं होते थे उन्हें बार बार पट्टे की जमीन से हटा दिया जाता था ताकि जमीन पर उनका गोई अधिकार इस्तावित ना हो सके किसानों की मांगती की लगान कम की जाए और बेगार खतम हो और दमनकारी जमीदारों का सामाजिक वहिसकार किया जाए बहुत सारे स्थानों पर जमीदारों को नाई दोबी की सुविधाओं से भी बच्चित करने के लिए पंचायतों नाई दोबी बंद का फैसला दिया जून 1920 में जवाहललाल नहरू ने आवद की गाउं का दोरा किया और गाउंबालों से बातचीत की और उनकी बिथा समझने का प्रयास किया अक्टूबा तक जवाहललाल नहरू बाबा रामचंदन और कुछ अनलोगों की नेतित में अवद किसान सभा का गठन किया गया महिने भर में इस पूरे लाके के गाउं में संगठन की 300 से अधिक साखाएं बन चुकी थी अंगले साल जब असायोग अंदोलन शुरू गए तो कॉंग्रेस ने अवद की किसान संगर्स को इस अंदोलन में सामिल करने का प्रयास किया लेकिन किसानों के अंदोलन में ऐसे सवरू बिक्सित हो चुके थे जिन से कॉंग्रेस के नेतित खुस नहीं था 1921 में जब आंदोलन फेला तो तालोग दारों और व्यापारियों के मकानों पर हमले होने लगे बाजारों में लूट पार्ट होने लगी अनाज के गुदाम पर कबजा कर दिया बहुत सारे स्थानों पर स्थाने नेतात किसानों को समझा रहते कि गांदी जी नहीं एहलान क कर दिया कि अब कोई लगान नहीं भरेगा और जमीन गरीमों में बानती जाएगी महतमा गांदी नाम लेकर लोग अपनी सारी कारवाई भाईयों और आगांचाओं को सही ठहरा रहते आदिवासी किसानों ने महतमा गांदी की संदेश और सुराज के विच्छार का कुछ औ संगर्स को कभी स्विकार नहीं कर सकती थी अन्न वन छेत्रों की तरह यहां भी अंगरेचों अंगरेच जी सरकान बड़े बड़े जंगलों में लोगों के दाकले होने पर पावंदी लगा दी थी लोग इन जंगलों में ना तो मवेसियों को चरा सकते थे और नहीं जलाव पहाड़ों के लोग परिशान गुष्सां थे ना केबल उनकी रोजी रोटी पर असर पढ़ रहा था बलकि उन्हें लगता था कि उनके परंपरागा तरीकार भी छीन रहे हैं जब सरकार ने उने सडकों के निर्बान के लिए बेगार करने पर मजबूर किया तो लोगों ने बगावत कर दी उनका नेतित करने वाले अल्लूरी सीताराम राजू एक दिल्चस्व वैक्ती थे उनका दावाद थी कि उनके पास बहुत सारी विश्देश सकतिया हैं वो सटी गांदी की महानता के गुड़गाते थे उनका कहना था कि वह असायोग आंदोलन से पेरित हैं उन्होंने लोगों को खादी पैंडने सराप छोड़ने के लिए पेरित किया साथ ही उन्होंने यत्पी दावा किया कि भारत एहनसा की बलपर नहीं बलकी किबल बलपेयोग के जरी ही आजात हो सकता है गुड़ एम बिदुरोईयों ने पुलिस स्थानों पर हमले किये और बिटे सदिकारियों कुमानने की कौसिस किये और सुराज पराप्ति के गुरिल्ला यूद चलाते रहे उन्हीं सो चौवीस में राजु को फासी दी गई और राजु अपने लो अंग्रेजों ने क्या किया जो जंगलों पर दाकले पर फावंदी लगा दी यहां लगडे भी काटने पर और यहां के फल अठाने पर रोक लगा दी तो यह समझे आप लोग कि कभी भी राजा महराजाओं कि समय भी जंजातियों के लाख के यानि कि जो आधीवासी रहते उनके लाखों से छड़ चड़ कभी नहीं हुआ है समझ रहे हमारे देश में अंग्रेजियों के आने के बाद यह भी परिवर्तन हुए तो याद रखिए हर मतलब बर्ग समाज का हर बर्ग से आफसंतुर्ष्ट हो चुका था यहाँ आप लोगोंने एक सब्दी भी सुने हैं कुछ बेगार बेगार का मतलब होता है बिना किसी पारिसमी पारिसमी की काम करना गिर्मिटिया मजदूर उपने वेज से साथन के दोन बहुत सारी लोगों को काम करने के लिए फिजी गया न बेश्ट इंडिज आदी स्थानों पर ले जाया गया था जिन्हें बाद में गिर्मिटिया कहा जाने लगा उन्हें एक एग्रिमेंट अनुबंद के तहत ले जा अंग्रेजी में ने इंडेंट ट्रेड लेवर कहां जाता है 1928 में बल्लभाई पटल ने गुजरात के बादोली तालुखा में किसान आंदोलन के निदित किया जो की भूर आजिस को बढ़ाने के खिलाब तन यह बारदोली सत्यागे के नाम से जाना जाता है रिया अंदोलन बल्लभाई पटल के सक्षम निदत के तयद सभल रहा है संगर्ष का पिचार पिचार ब्यापक रूप से हुआ इसे भारत के कही हिस्सों में अत्यदिक सानवोती भी प्राप्त वी और आप लोगो जानते हैं कि जो सरदार की उपादी मिली हुई थी यह इसी आंदोलन में मिली हुई थी ने यहां कुछ आपका पॉइंट है पता नहीं उन्हें क्या महसूस हो रहा था लेकिन मुझे पता है कि मैं क्या महसूस कर रहा था एक पल के लिए मेरा भी खौन खौन खौल उठाता था एहनसा तो ना जाने कहां चूट गई थी लेकिन सिर्फ एक पल के लिए जिसे इस रुकी करपा से हम विजय दार पल ले जाने के लिए भेजा गया उस महान नेता की विचार मुझे याद आगे और मैंने देखा कि मेरे आसपास बैटे और खड़े किसानों किसान मेरे से कम उतिजित मेरे से जान्दा सांथ थे मेरी दुरबलता का यह चण बीद गया मैंने पूरी बिनमता के साथ एहनसा पर उनसे बात की यह सबक उनसे जान्दा मुझे सीखना था उन्होंने मेरी बात समझी और सांदी से चले गए यह आपका लिया गया सरफल्ली गोपाल जवाल नेरू एक जीमिनी है इसके खंड एक से मैं यह लिखा है वहीं से उठाए गया ऐसे अब बात करते हैं बागानों में सौराज की बात करें तो महत्मा गांदी के विचारों और सौराज की अवधार्णा के बारे में मजदूरों की अपनी समझ थी असम के बागानी मजदूरों के लिए आजादी का मतलब यह था कि वे उन चार दिवारीों से जब चाहे आप जा सकते हैं जिन में उनको बंद करके रखा गया था उनके लिए आजादी का मतलब था कि वे अपने गाओं से संपर्क रखवाएंगी 1869 में कि इंग्लेंड इंलेंड इंलेंड एमिग्रेशन एक्ट के तहर बागानों में काम करने वाले मजदूरों को बिना इजाज़त बागान से बाहर जाने की चूट नहीं होती थी और यह इजाज़त उन्हें बिले ही कभी मिलती थी जब उन्होंने असेयू अंदूरन के बारे में सुना तो हजारा मजदूर अपने अधिकारियों की अउहिलना करने लगे उन्होंने बागान छोड़ दी और आपने घर को चल दी उनको लगता था कि अब गांदी राज आ रहा है इसलिए अब वो हर एक को गाउं में जमीन मिल जाएगी लेकिन भी अपनी मंजिल पर नहीं पहुँच पाए रेलवे वर्श टीमरों की हरताल के कारण बेरास्ते में ही फसे रहेगे उन्हें पुलिस ने पकड़ लिया गया उनकी बुरी तरह पिटाई की आपकी सोचिए आपकी मर में आपके लिए सुतंता का मतलब कुछ और होता है दूसरे के लिए और होता है आपके लिए खुसी का मतलब कुछ और है दूसरे के लिए खुशी का और है, आप सोचिए, आप किसमे आईपोन चाहिए आपको, एक गरीब को देखिए, किसी बस्ती में जाकर देखिए, उसके यहां कोई बच्चा है अगर, तो उसके की जरूरत है, अगर उसे अच्छे कपड़े मिल जाए, अच्छा कुछ मतलब सा हो, कि सब को एक-एक मतलब बता दिया जाए, कि अहिंसा और गांदी की का मैनुदेश यह है, समझ रहे हैं, सब लोग अपने-पने मन से सुन रहे थे, और कोई मतलब आप से दूसरे के पात जा रहा है, तो वो भी उसमें कुछ पॉइंट जोड़ दे रहा है, और उसके किरम में परिवासित नहीं किया गया था, उन्होंने तो सुराय सब्द का अपने-पने हिसाब से अर्थ निकाल लिया था, उनके लिए एक ऐसे योग का गोतक था, जब सारी कश्टों, सारी मुर्सी विवत्नें खतम हो जाएंगे, फिर भी जब आदिवासियों ने गांदी का नाम लेकर काम करते थे, या अपने अंदूलन को कॉंग्रिक्स के अंदूलन से जोड़ का देखते थे, तो बासपा में ऐसे, एक ऐसे अंदूलन का अंग बन जाते थे, जो उनके इलाके तक ही सीमित नहीं था, एक बात और आपको बताओ, जब गांदी जी बापस आयो, इस तरह के अंदूलन चल रहे थे, तो लोग गांदी जी को देखने आते थे, समझे आप लोग के भीड लग जाती थे, कि एवल देखने के लिए एक सिंगल पीस, आप समझ सकते हैं कि एक लाठी लिए हुए, एक मतलब बदन पर कपड़ा भी अच्छे से नहीं है, वो किस इस तरह से अंदूलोनों को सफल बना रहा है, अंग्रेस से किस कारण डरते हैं, इस तरह की धार्णाय आदमियों के दिमार्ट में हर किसी के मन में बस गई थी, तो लोग उन्हें देखने के लिए जाते थे, भी कहीं भी जा रहे हैं तो भीड लग जाती थी, एक पिक्चर के बारे में सुनते ही, महतमा गांदी ने असेयु आंदूलन रोकने का आण किया, तो जो आपका असेयु आंदूलन रोका गया था, ये चोरी चोरा, 1922 की गठना के बाद ही रोका गया था, आँगे चलते हैं लोग, सभीने अयुग्या की ओर चलते हैं, जो सभीने अयुग तक होता जा रहा है और सत्या ग्रहियों को व्यापक्ति सीक्षण की जरूगत है कॉंग्रेस के कुछ नेता इस तरह की जनसंगरस्तों से ठक चुगे थी 2019 के Government of India Act के तहट गटित की गई फ्रांती परिस्दों के चुणाव में हिस्सा लहिना चाहते थी उनको लगता था कि परिस्दों में रहते हुए बैटिस नेतियों का विरोध करना सुधारों की वखालत करना या और यह दिखाना भी मत्मून है कि ये परिस्दों लोगतात्रिक सज्था नहीं सी आरदास और मौतिला नहरू ने 55 राजनी थी मैं बापस लोटने के लिए कॉंग्रेस के भीतर ही स्वराज पाइटी का गठन करड़ाना जवाला नहरू अस्वास्चंद बोश जैसे युवा निता जाना ओग जना अंदोलन पूर सतनता के लिए दवाव बनाए हुए थी आप सोचिए गांधी जी ने जब इस आज़ता योग आंदोलन को रोका उस समय इसमें कई मतलब इनसे गांधी जी के आलोचना भी की गई कि क्यों रोक दिया ऐसा हो गया एक बात आप लोग समझ लिए कि गांधी जानते थी कि अगर इस तरह का आंदोलन चलता रहा तो अं दा लंबी समय तर कि यह करते हैं तो क्या करते होंगे कि आप सोचिए ही कि हो सकता है कि एक दो दिन हम लोग 18-18 गंटी पड़ लें 20-20 गंटी पड़ लें ठीक है लेकिन एक दिन आप सोचेंगे 2-4 दिन बाद आप लोगों कमजोर होते जाएंगे तो आप लोगों को रेस्ट की जरूरत बढ़ती है तो यही रहता था इसके लिए भी गांदी जी रुख जाते थे सुराजपार्टी का गठन मौतिलाल नहिरू अस्रियाददास साब ने एक बिकल्प के रूमें कॉंग्रेस के भीतरी कर दिया आंतरी की वहिस बाँ समयती के इस माहलों में दो ऐसे तत्त थे जिनोंने 20 के दसक के आखरी सालों में भारती राजनीती की रोप रिखा एक बाद फिर बदल दी पहला कारक था कि विस्व्यापी आर्थिक मंदी का सर और 1926 से किर्शी उत्पादों की कीमतें बिन लगी थी कि अपनी उपाज बेंचना और लगान चुकाना भी बाहरी पढ़ने लगा 1930 तक ग्रावीड एक इलाके बाहरी उतल पुतल सी गुजरने लगी इस पेश्टमूमी में वेटेन की नई टोरी सरकार ने सर जौन साइमन की नितित में एक बैधानिक आयोग का गटन किया जिसे आप लोग साइमन की वीचन बोलते हैं तो राष्ट वबादी आंदोलन के जवाब में गठित की गए इस आयोग को भारत में समिधारी विवस्था की कार्सली का देन करना था और इसके बारे में सुझाओ देने थे इस आयोग में एक भी भारती सदस नहीं था सारी ए अब आप सोचिए कि भारत की विवस्था के लिए कोई आयोग बनाए गया उसमें आप सोचिए कि कोई भारती ये सामिल ना किया जाए तो कैसा रहेगा इसी कारण इसका विरूद भी किया गया साइमन कमिernen के खिलाब सांतीपूपण पिदरसन के द्वारा बैटिस पोलिस ने लाला लाच पतराया पर हमला किया और पिदरसन के द्वारान मिले गहरे जकमों की कारण उनोंने आखर में तम तोड़ दिया इसी के बाद लाला लाच पतराय की मित्ती हो जाती है 1928 में जब Simon Commission महारत पहुंचा तो उसका स्वागत Simon Commission बापस जाओ Simon Commission Go Back के नारों से किया गया Congress और Muslim League सभी पार्टियों ने पिदरसनों में हिस्सा लिया इस बिरोध को सांथ करने के लिए वायसराय लॉर्ड इर्विन ने अक्टूबर 1929 में भारत के लिए डोमेनियन एस्टेट का गोल माल सा ऐलान कर दिया उन्होंने इस बारे में कोई समय सीमा भी नहीं बताए उन्होंने सरफ इतना ही कहा कि भावी समिधान के बारे में चर्चा करने के लिए गोल में समिलन आयजित किया जाएगा इस पिस्ताओं से कॉंग्रिस के नेता संतुष्ट नहीं थे जवाहरलाल नहिरू और सुवार्चंद बोस के नेतत में कॉंग्रिस का तेज तर्राद खेमा आक्रमक तेवर अपना नहीं लगाता और ओधारबादी और मध्ध मारगी नेता वेटिस डोमिनियन के भीतर ही सम्मिदारी विवस्ता के पक्ष में थे लेकिन इस खेमे का पिस्ताओं घरता जा रहा थे संबर 1929 में जवाहललाल नहिरू की अद्विश्टा में कॉंग्रिस के लाहोर अधी विशन में पूर सुराज की मान को अपचारिक रूप से मान लिया गया तै किया गया कि 26 जन्मरी 1930 को सुतंता दिवस के रूम में मनाया जाए और उस दिन लोग पूर सुराज के लिए संगहस की सपत लेंगे इस उस्ताव की और बहुत कम ही लोगों ने ध्यान दिया आप सुतंता के इस आप मूर्द विचार को रोज मर्या जिंदगी के ठोस मुद्नों से जोडने के लिए मातमा गांदी को कोई और रास्ता दूढ़ना था आप सभी जानते हैं कि सुतंता देवस आपका 26 जन्मरी क को पहली बार मनाने की बात की गए थी इसी परिवेक्ज में अभी भी हम लोग मनाते हैं यह पिक्चर से आपको देख रही होगी एलावाद में कॉंग्रेस के निताओं के बैठक 1931 की पिक्चर है मातमा गांदी के अलावा इस चित में आप सर्दार वल्लभाई पठल सबसि बाएं जवाल लल नहिरू सबसिदाय को और सबाश्टन बहुत बाएं से बाच भी को भी आप देख सकते हैं यहां कुछ आपका पॉइंट है से भी देख लिए सुतनता दिवस की सफ़द 26 जन्वरी 1930 हमारा विश्वास है कि किसी भी समाज की तरह भारती समाज जंता का भी यह आहरणी है अधिकार है कि उन्हें आजादी मिले और अपनी मेहनत का फल मिले और जीवन की सभी आवस्ता हैं पुरी हों जिससे उन्हें आगे बढ़ने के परिपूर आवसर मिले हमारे यह वी विश्वास है कि यदि कोई भी सरकार अपने जन्ता को इन अधिकारों से ब किया बल्कि उसने जन्ता का सोसर किया और देश को आर्थिक राज्जिते सांज किते अध्यात्मे की स्तरवर नश्ट कर दिया इसलिए हमारा विश्वास है कि भारत को अरिवारूप से बेटेन के साथ अपने सभी संबन्दों को समाथ करके फूर सुराज तराथ करना चाहिए यानि कि आप लोग अजादी की तरफ बढ़ने लगे अब बात करते हैं नमक यात्रा वो सभी ने अयुग्या अंदुलन देश को एक्जूट करने के लिए मात्मा गांधी नियों को नमक एक सकती साली पितीक दिखाई दिया और नमक को इसलिए सुना गया था कि यह किसी धर्म से नहीं जुड़ा हुए है समझ रहे हैं आप लोग एक कौमन है ऐसा हर कोई से यूज़ करता है उपियुग करता है 31 जन्मरी 1930 को उन्होंने वायतराय इद्रमिन को एक खत लिखा किसने गांधी जी ने इस खत में उन्होंने 11 मांगों का उलेख भी किया था इन में से कुछ सामान मांगे थी जबकि कुछ मांगे वो दो पतियों से लेकर किसानों तक विविन तपकों से जुड़ी थी गांधी की नमागों के जरिये समाज के सभी बर्वों को अपने साथ जोड़ना चाहते थे ताकि सभी उनके अवियान में सामिल हो सके इन में सबसे मात्मूर मांग नमक कर को खतम करने की बारे में थी नमक का अमीर गरीब सभी इस्तिवाल करते थे यह भोजन का एक अभिन हिस्सा भी था इसलिए नमक पर कर उसके उत्वादन का सरकारी जारीदारी को मात्मा गांधी ने बैटे सासन का सबसे दवनकारी पहलू बताया था आप सुचें कि अभी आमलोग सक्कर कर इबना साइज रह सकते हैं लेकिन नमक का अगर उप्यूद न करे तो हम लोगों मतलब जीवन को हम लोगो एक सरह से किस तरह सकते हैं समझ रहें और फिर भी आप देखतेばい नमक सस्ता है तेसी लिए तो सस्ता है कि सबकी उपलब रहे इस तक पहुच मातमा गांदी का यह पत एक अल्टी मेटर्स मेटम चितावनी की तरह था उन्होंने लिखा था कि अगर 11 माज तक उनकी मागें नहीं मानी गहीं तो कॉंग्रेस सबीने एक अग्या अंदुलन छड़ देगी एरविन जुकने को तेयार नहीं थे फास्वरूब मातमा गांदी ने अपने 78 विश्वस्त बॉलिंटरियों के साथ नमक यात्रा शुरू कर दी यह आत्रा आपकी सावर्मतिर में गांदी जी के असरप से 240 किलोमीटर दूर दांडी नामक गुजराती गुजराती तटिये कस्वी में जाकर खत्म होती थी गांदी जी की टोलीम में ने 24 दिन तक हर रोज लगबक 10 मील का सफर तै किया गांदी जहा भी रुखते हजारों लोग उन्हें सुनते आते इन सबहाओं में गांदी जी ने सुराज कर दिस्पष्ट किया और हान किया कि लोग अंग्रेजों की सांथिकूंड अयुग्या करें और यानि अंग्रेजों का कहां नामाने चैपरेल को है दान्डी कहुंचे उन्होंने समुद्री समुद्र का पानी वाल का नवक बनाना सुरूंखिया किया कानून का उलगन था आप समझें कि इसमा सीधा सा जोड़ने का आदमियों व्यक्तियों को जोड़ने का मात्यम था यही एक जगह से दूसरी जाएगे गां यह अंदोलन की मुकाबिक किस तरह जैलक था इस बार लोगों को ना कि बल अंगरेजियों का असहयोग ना करने के लिए बल्कि सबहने जाने लगा देश के विबन भागों में हजानों लोगों ने नवक कानु तोड़ा और सरकारी नवक कारखानों के सामने पिदार्शन किया आंदोलन फेला तो पेदेशी कपड़ों का वहस्कार किया जाने लगा सरापकी दुकानों की पैकेटिंग होने लगी किसानों ने लग और चौकिदारी कर चुकाने से इंकार कर दिया, गाउं में तैनात करमचारी इस्तीपा देने लगे, बहुत सारे इस्थानों पर जंगलों में रहने वाले, बन कानूनों काउल लगन करने लगे, बे लकडी बिनने लगे, मवेशियों को चराना के लिए आरक्षित बनों में उस न लगे, और एक बात और याद रखी, समय गुजरता जा रहा था, गांदी जी भी आयंसा से थोड़े हटते जा रहे थे, कुछ हद तक छूट देते जा रहे थे, क्योंकि गांदी जी भी सोच रहे थे कि हाथ जोडने से बहुत टाइम तक काम नहीं चलेगा, समझ रहे इस पिक्चर्स को आप देख रहे होगे, दान्डी मार्च, नमा क्यात्रा के दोरन मात्मा गांदी के साथ उनकी 38 सहयोगी भी गए थे, राष्टे में हजारों लोग इस स्यात्रा में तुड़ते गए, इन घटनाओं से चिंतित उपने विसे सरकार कॉंग्रेसी नेताओं क गिरपतार किया गया, तो गुसाई भीड ससत्य बक्तर बंद गाड़ियों पुलिस की गुलियों का सामना गरती हुए सडकों पर उत्तराए, बहुत सारे लोग मारे भी गए इसमें, महीने बाद भर बाद जब मात्मा गांदी को भी गरपतार कर लिया गया, तो सोलापुर क के उद्दोगिक मद्दूरों निक अंग्रेजियों, सासन का पिदीक पुलिस चौकियों, नगरपाल का भवनों, अधालतों, रिलिवे स्टेशनों पर हमली सुरूं करती है, बहभी सरकार ने निर्मम दवन का रास्ता अपनाया, सांतीपुर्ण सत्यागरियों पर हमली किय गया, औरतों बच्चों को मारा पीटा गया, लगवग एक लाख लोग गरपतार कर दिये गया, यह आप देख रहे हैंगे बिक्चर, सत्यागरियों पर हमला करती पुलिस, 1930 की बिक्चर से, मत्मा गांदी ने एक बार फिरांदोलन बाकुस लिए लिया, पांच मार्च 1931 को गोल में सम्मिलन में हिस्सा लेने पर अपनी सहमती भी बैक्त करती, याद रखिए पहले गोल में सम्मिलन में कॉंग्रेस में बहस्कार किया था, इसमें कॉंग्रेस की तरफ से कोई सामिल नहीं हुआ था, तीनों गोल में सम्मिलन में से दूसरे गोल में सम्मिलन में बापस लोटना पड़ा, यहां कर उन्होंने पाया की सरकार ने नए स्रे से जमन सुरू कर दिया, गफार खानों और जवाललन नेरू दोनों जेल में थे, कॉंग्रेस को गैर कानूनी गोशित कर दिया गया, सभाओं पितर्सन और बहिसकार जैसे, गतिवनियों को रोकने के ल अंध पड़ने आप एक बा सोचिए, कि हम लोग आज जो आजादी मिली विये, जिसका हम लोग ज़ाına मरत नहीं समझ रहे हैं, आप देखिए कितना मरलब इस कितनी आजादी के लिए उन्हें अपनी जान दी, किस तरह से अपना यॉगदान दी और आप समझ रहे हैं, समझ कि पूजा बेदी पर हम अपना योवन नेवेत की रूम में लाएं। बहुत सारे राष्टवादियों को लगता था कि अंग्रेजियों की धिलाप संघर्स ऐसा की जरीए पूरा नहीं हो सकता है। 1923 में दिल्ली इस्तित प्रोस साय कोडला, मैदान में हुए बैटक में हिंदोस्तान सोसलिस्ट रिपाब्लिकन आर्मी जैसे आप लोग H.S.R.E. के नाम से भी जानते हैं। इसकी स्थापना कीगी इसके निताओं में भगत सिंग, जदिंदास, अजोय गोस सामिल थी। देश के विवन भागों में कारवाई करती हुए H.S.R.E. ने बेटिस सत्ता के कई पितिकों को निसाना बनाये। 1937 में भगत सिंग और बटू के सब्दत ने लेजिलेटिव असेमली में बंफिका। उसी साल उस ट्रेन को उड़ाने का प्रयास किया गया। जिसमें लौड इर्विन यात्रा कर रहे थी। जिसमें भगत सिंग का मुकदमा बगत सिंग साहब पर मुकदमा चलाए गया। उन्हें फासी दिगए। उस समय उनकी ओम्मे के बल तेज साल थी। आज के हम लोग इवाव को देखें, तेज साल में बोलना भी नहीं सीख पा रहे हैं। सोचना भी नी सीख पा रहे हैं, बचकाना हुआ है, बढ़ा बढ़ा हुआ है, पर आप देखिए उस समय तेज साल में अपना नाम कमा कर चले हैं, देश के लिए कितना प्रहें था, यही होती देश भक्ती, यही होता है राष्टवाद, आज का राष्टवाद नहीं है आपक जा रहे हैं, मालों ही नहीं किसलिए भागते जा रहे हैं, वही हाल है कि किसलिए जीए किसलिए मरे पता ही नहीं है, अपने मुकदमे की दवरान भागस्ती ने कहा था, कि विबम और पिस्तोल की उपासना नहीं करते, बलकि समाज में किरांती चाहते हैं, किरांती मारो जात का जनमजात अधिकार है जिसका अफरण नहीं किया जा सकता है सुतंता पतेक मनुस का जनम से द्रधिकार है सेमेगबर्ग की ही समाज का वास्ते को सके जंदागी सर्वोपरी शत्तागी स्थाफना सेमेगबर्ग का अंतिम लक्छ है इन आदर्सों के लिए और इन विश्वासों के लिए हमें जो भी दंड दिया जाएगा हम उसका सहर स्वागत करेंगे क्रांती की सुजावेदी पर हम अपना योगन निवेद के लिए के रूम में लाए हैं क्योंकि ऐसे महान आदर्स के लिए बड़े से बड़ा त्याग भी कम है हम संतुष्ट हैं और क्रांती के आगमन की उत्साग उत्सवत्ता पुर्वक पितीक्षा करें इंकलाब जिंदावाद भागस्तिंग बटू की सुर्दत बमकान पर सेशन कोट में बयान ये आपका 6 जून 1929 का है एक बात और आपको उत्तम देखिए आप लोगर संतुष्टी से आप सोची कि इन्हें कोई वो नहीं है कि हम को साल और जीले और साल जीले आप अगर अपने करम को पूरा करते हैं आप पूरी तरह से अक्चे राश्नों पर चलते हैं तो अगर कल भी हमारे सामने मौत हो तो हम कोई अपसोस नहीं होगा मैं समझ रहे हैं और डर के वही मोस से जीते हैं जो मतलब जिन में सचा ही नहीं जो सच में हकीकत क्या है उसमें ना जीते हूं समझ रहे हैं लोगों ने आंदोलन को कैसे लिया आईए देखें कि सिविल ना फरमानी या सवीने आग़े अग़े आधोलन में सामिल भिविन सामझिक सबहूं कोँट से थे उन्होंने आधोलन में हिस्सा क्यों लिया उनके आदर्स क्या थी उनके लिए सुराज की क्या मायने थे गाओं में संपन किसान समझाए जैसे गुजराद के पाट्टीदार और उत्तरपिदिस के जाट अंदूलन में सक्रिये थे बेवसाइक फसलों की खेती करने की कारण ब्यापार में मंदी और गिर्ती कीमतों से बहुत परिशाथ थे जब उनकी नगद आयक खतम होने लगी तो उनके लिए सरकारी लगान चुकाना नामूंकिन हो गया सरकार लगान कम करने को त्यार नहीं थी चारों तरफ भासन तोष था संपन किसानों ने सभीने एग गया अंदूलन का बढ़ चड़ कर समन्तन किया उन्होंने अपने समदाय को एग्जोट किया और कई बार अनिक्षिक सदसों को वड़कार को बहिसकार के लिए मजबूर किया उनके लिए सुराज की लगाई भारी लगान की कलाप लगाई थी लेकिन जब 1931 में लगान उनके घटे बिना अंदूलन बापस ले लिया गया तो उन्हें बड़ी निराशा हुई फल सवरुप जब 1932 में अंदूलन दुबारा शुरुआ तो उनमें से बहुत से लोगों ने उनमें हिस्सा लेने से इंकार कर दिया आप समझ रहे हैं कि जब उनका उद्देशी फूर ना हो तो उनका मायना भी बदल जाता है गुट ठंदे पड़ जाते है गरीब किसान के वल लगान में कमी नहीं चाहते थे उनमें से बहुत सारे किसान जमीदारों किसे पट्टे पर जमीन लेकर खेती कर रहे थे महावंदी लंबी कीची और नगत आमदानी गिरने लगी तो छोटे पट्टे दारों के लिए जमीन पर किराय चुकाना भी मुस्किल हो गया बेचाहते थे कि उन्हें जमीदारी को जो भाड़ा चुकाना था उसे माप कर दिया थे इसके लिए उन्होंने कई रेडिकल आंदोलन में हिसा भी लिया जिसका नेतत अफसर समाजबादियों और कमेनेश्टों के हाथ में उता थे अमीर किसानों जमीदारों की नहराजगी के भाइसे कोंग्रेस भाड़ा बिरोदी आंदोलन के समर्थन देने में प्राहिच के चाती थी इसी कारण गरीब किसानों कोंग्रेस के बीच सम्मंदित अनिश्चित बने रहे आप सोचें कि कॉंग्रेस एक तटस्त गुम्र का अनिभार ही थी उन्हें लगता था कि हमें इनकास साथ देंगी तो दूसरा वर्ग नाराज हो जाएगा ब्योसाई वर्ग की क्या इस्तेदी थी उन्होंने सभीने योग्यान दोलन के बारे में क्या रोख अपना है पहले विसे उद्ध के द्वारन भारती ब्यापारियों और उद्धोपतियों ने विभारा मुनापात कमाया था वे तागतवर हो चुके थी अपने कारववार को फ्हलाने के लिए उन्होंने एस्तेई उपने वेसिक नीतियों का विर्यूत किया जिनके कारण उनकी विवसाई व्रती विधियों में रोकावट आती थी विविदी से वस्तों के आयाद से सुरक्षा चाहते थी और रुपया इस्टरलिंग विदेशी विनवाय अनुपात में बदलाओ चाहते थी जिससे आयाद में कभी आये विवसाई खितों को संगठित करने के लिए उन्होंने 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 बार्ती उद्धोगी के वों विवसाई कॉंग्रिस इंडियन एंडर्स्टियल एंड कॉमेर्सियल कॉंग्रिस 1923 में भार्ती वडिजियों उद्धिव परिशन फेडरेशन और इंडियन चेम्बर और कॉमर्स एंड इंडर्टी पिक्की का गटन किया पुरोसोत्तम दास ठाकुल दास और जीडी बिड़ला जैसे आन जाने माने उद्धोग पतियों की नित्यत में उद्धोग पतियों ने भारती अद्वियस्था पर उपनिवे से नियंदर्ण का बिरोद किया पहली सिविल नाप्रमानी आंदोलन के समर्थन किया उन्होंने आंदोलन को आर्टिक साहता भी दी और आयातित वस्तुओं को ख़रने और वेचने से इंकार करतीया ज्यादा तर वेवसाई सौराज को एक ऐसी रूम में देखते थे जहां कारोबार पर उपनिवे से पावनिया नहीं होगी और व्यापार वो देव निर्वाल तंक से फल पूल सकेंगे गोल में सम्मेलन की विफलता के बाद वेवसाईक संगत्रों का उत्सा भी मंद पढ़ गया था उन्हें उगगाती विदियों का भय था वे लंबी असांती की असंका और कॉंग्रेस की इवास अदसों में समाजबात के वड़ती प्रभाव से दरे हुई थे वो भी नहीं चाहते थे कि इस तरह से असांती फिले उद्धोगिक स्रेम में बर्ग ने समिनयय योग्या अंदोलन में नांगवर के अलावा और कहीं भी बड़ी संख्या में हिस्ता नहीं लिया जैसे जैसे उद्धिवपती कॉंग्रेस के नदिक आ रहे थे मजदूर कॉंग्रेस से चटकने लगे क्योंकि आप जानते हैं कि जो उद्धोगिक बरग होता है और जो स्तनविक बरग होता है इनकी एक तरह से आप समझे कि इनका एक दूसरे से टकरा हो रहता है समझ रहें क्योंकि वो दोग घराने होंगे वो चाहेंगे हमें सस्तात्रम मिले हमारी मतलब और वी उन्हें बो लाफ पर पूरा किंदित रहता है उनका द्यान और मैजदूर आप सोचिए मैजदूर भी चाहेंगे कि हमारी स्थिती सुद्रे फिर भी कुछ मदूरों ने सवि ग्यान दोलन में हिस्ता लिया उन्होंने विदेशी वस्तूओं के वहसकाज जैसे कुछ गांदिवादी विचारों को कम बेतन खराब कारिस्थितियों के खिलाब अपनी लडाई से जोड लिया था 1930 में रेल्वे कामगारों की और 1932 में गोधी कामगारों की हर्ताल सुरूनी 1930 में छोटा नांगपुर की टिट कार खानों की हजारों मजदूरों ने गांधी टोपी पहन कर रेलियों और बेसकार अभियानों में हिस्सा लिया फिर भी कॉंग्रेस अपने कारकुरों में मजदूरों की मांग को समायत करने में हिस्ट कर शाती रही वह एक बर्ग को नायाद नहीं करना चाहा रही थी कॉंग्रेस को लगता था कि इससे उदोपती आंदोलन से दूर चले जाएंगी और संबराजी बात बिरोधी तागतों में फूट पड़े गी सिविल नापरमानी अंदोलन में और्टों ने भी बड़े पिर्मानी फारिष्टा लिया गांदी जी की नमक सत्या गया कि दौरान हजारों हजारों औरतें उनकी बात सुनने के लिए वहर से बाहर आ जाते हैं उन्होंने जलूसों में हिस्टा लिया और नमक बनाया बेदे आमीड अलाकों में संपन किसान, परिवारों की महिलाएं आंदोलन में हिस्सा ले रही थी, गांदी जी की यहार के बाद ओरतों को राष्ट की सेवा करना अपना पवित दायत दिखाई देने लगा, लेकिन सारविजनिक भूमिका वी सेजापी का मतलब यह नहीं था कि ओर अधर खासली करतव है, इसके लिए लंगे समय तक कॉंग्रिस संगटन में किसी भी मत्पोर पतपर ओरतों को जगय देने से हिच कि चाती रही, कॉंग्रिस को उनकी पिती कात्मक कुपस्तिती में ही दिलचस्पी थी, और कुछ खास ओरतों की इस्तिती को सुधारनी की अपने घर से निकल अगर सारणी चेत में आई थी, इस चेत में आप बच्चों को गोध में लिए बहुत सारी जान, सारी जानाओं में बाली औरतों और माओं को भी जुलूस में देखते होंगे, यहां आपकी कुछ क्वाइंट है ने भी देख लिजे आप तो, क्यूंकि से आपकी फ्रिलेंस में बच जाते हैं डारेक्ट कोशें, उन्नीस ओठारे उन्नीस, बावा रामचंद उत्तर पिदिश की किसानों को संगेटित करते हैं, अपरेल उन्नीस ओन्नीस, रॉलेक्ट एक्ट की खलाब गांधी वादी हर्ताल, जलियाबला भाग हत्याकान होता ह जन्वरी उन्नीस ओटीस, असायव और खलापत आंदोलन सुरू होता है, फरवरी उन्नीस ओवाइस, चोरी-चोरा, गांधी जी असायव आंदोलन बापस लिए होता है, इस घठनाटिवाद, मैं उन्नीस ओचोईस, अल लोरी, सीताराम राजु की गरबतारी और दो बर्स, सी चला आ रहा हत्यारवंद, आदिवासी संगर समाथ लाता है, दिसमर उन्नीस ओटीस, लाहोर अदिवेशन कॉंगरेस पूर्ण सुराज की मां को सुईखार कर लेती है, उन्नीस ओटीस, अम्बेड कर दमित वर्ग एसोसियेशन की दलित वर्ग एसोसियेशन की स्थापना करते हैं, कौन अम्बेड कर साब, मार्च उन्नीस ओटीस, गांदी जी दान्डी के नवकानून का उलगन करके सभिनाय एवग्या अंदुलन सुरू करते हैं, मार्च उन्नीस ओटीस, गांदी जी सभिनाय एवग्या अंदुलन बापस ले लेती हैं, और दिसमर उन्नीस सो 1931 की बाद करें तो दूसरा गोल में सम्मिलन होता है और 1932 की बाद करें तो सभिनेय एवग्या अंदुलन पुनाहा प्यारम किया जाता है 1932 में सभिनेय एवग्या की कुछ सीमाय थी इसे भी देख लेते हैं सभी सामझेक सम्मुल स्वराज की अमूर्थ और धार्ना से प्यभावित नहीं थी ऐसा ही एक सम्मुल राष्ट की अच्छूतों का आई था वे 1930 के बाद खुद को दलित या उद्पीडन करने लगे थी कॉंग्रेस में लंबे समय तक दल्थों पर ध्यान नहीं दिया गया क्योंकि कॉंग्रेस रोड़िवादी सवर्ण हिंदू सनातन पंतियों से डरी हुई थी लेकिन मात्मा गांदी ने एलान किया कि आज इस पर अगा उन्हें मंदिरों सारविनिक तालावों सड़कों कुउंपर शमान अधिका दिलाने के लिए सत्यागर किया मेलाड होने वालों कि काम को पितिष्ठा दिलाने के लिए भी खुद सौचाले साप करने लगे उन्होंने उची जातियों का आन किया कि वे अपना हिदै पर संगटेद करने लगे उन्होंने सेक्षा संस्थानों में आरक्चन के लिए हाबाद इठाई अलग निर्वाचन चित्रों की बात कहिए ताकि वहां से विधाई परिस्थानों के लिए केवल दल्यतों को ही चुनकर भेजा जा सके उनका मानना था कि उनकी सामाजिक आप पंगता केवल राजनितिक ससक्तिकंट से ही दोर हो सकते हैं इसलिए सभिनयय योग्या अंदोलन में दल्यतों की इस्तिदाई काफी कम सेमित थी महाराश्ट नागपुर चित में यह बात खास तौर से दिखाई देती थी जहां उनके संकठन काफी मजबूत भी थे एक बात हमें साहिए रखी कि एक तो हमारे देश में ही कई समूब बटे हुए थे आप सोची इसलिए भी आप लोगों को जाकर बहुत बात में आजानी मिली भी है और कॉंगरिस भी बनी तो ये पूरी तरह से आप सोची कि बीच में थी कि एक तिखी का पक्ष भी ने ले पा रही थी डॉक्टर अम्बेड कर साहब 1930 में दलितों को दमित वर्ग इसोसियेशन में संगटित किया है नों दलितों के लिए अलग निर्वाचन चित्रों की सवाल पर दूसरी गुल मिल गुल में समिलन में महत्मा गांदी की साथ उनका काफी विबाद भी हुआ जब बैटे सरकार ने अम्बेड कर की मान मान ली तो गांदी जी अमरा नंसन पर बैठ गए उनका मत्था की दलितों के लिए अलग निर्वाचन चित्रों की विवस्ता से समाज में उनकी एक इकर्न की पिक्रिया धीमी पढ़ जाएगी आखिरकार अम्बेड कर ने गांदी जी की रायर्मान ली और सिप्टमबर 1932 में पूना पेक्ट पर हस्तार चल किये इसमें दमीद बर्वों जिने आ बाद में अनुसुची जाती के नाम से जाना लिगया को परांधी एवं के अंदरिये विधाई परिशितों में आरक्षी सीटें मिल गए हाला कि उनकी लिए मद्दार सामान निर्वाचन छित्रों में ही होता था फिर भी दलित आंदूरन कॉंग्रेस की नितित में चल रहे है राष्टी आंदूरन को संका की दरश्टी से देखता रहा गांधी जी में एक कला और थी कि कुछ भी उन्हें मनवाना वो तो भूंख हरताल पर बैठ जाती थी समझ रहे हैं और अंग्रेजों में ये खला थी क्या खला थी अंग्रेजों में कि अगर एक किसी भी संगू को छोड़ा कॉंग्रेस में तो उसकी मदलब मदद करने लगती थी फिर चाहे आप मुसलिमों की बात कर लीजे दलितों की बात कर लीजे ठील बारत में कुछ मुस्लिम राजने देख संगटोनों में भी सवियग्या अंदोलन के पिती खास कोई खास उत्सा नहीं दिखा असायोग खिलाबत अंदोलन के सांध पड़ जाने के वाद मुसल्मानों का एक बहुत बड़ा तब का कॉंग्रेस के कटा हुआ था मैसूस करने ल जैसे जैसे हिंदू मुसल्मानों के भी समन्द खराब होते है दोनों समुधायव औगेदार में एक जुलूस ने कलने रही इसे कई सहरों में हिंदू मुसलिम स्थमपलाइक टक्राओं बहुत दंगे भी हार दंगे के साथ दोनों समुधायों के वीच हासला भी बढ़ना बढ़नला क्योंकि आपने अपने धर्म को कुछ जानदा ही समय मांता देने लगी कि एक पेक्ट्रस आपको देख रही होगी है 1927 में ऐसा लगा था भी कि अब एकता इस्ताकित हो जाएगी सबसे मत्मों मद्धेवेद भावी बिदान सवाओं में पिति निदियों के सवाल परते हैं मुसलिम ली के निताओं में से एक मुहनमल अली जिन्ना का कहना था कि अगर मुसल्मानों केंद्रिय सवा में आरक्ची सीटे दी जाए और मुसलिम बहूल प्राहतों बंगालों पंजाम में मुसल्मानों को आवादी के अनपात में पिति निदिद दिया जाए तो मुसल्मा में हिंदू महासभा के एमार जयकर नहीं समझोता के लिए किया जारे प्रयासों को कि खुले आम निंदा के सुरूं कर थी जिससे इस मुद्दे के समाधान की सारी समभावना है समाप्त होगी जब समीने एकिया आम दोले सुरूं हुआ तो समय समधायों के वीच संदे और आविस्वास का माहूल बना होगा था कॉंग्रेस से कटे भी मुसल्मानों का बड़ा तबकति सी स्यूत संगहस के लिए तियार भी नहीं था मुसलिम निता उद्धी जी भी बहरत में अल्व संख्याक में मसल्वानों की हैशिय को लेकर चिंता उनका वह था है कि हिंदू सख्या ॶ्रिं तो कि संस्किती और बैचान हो जाएगी उस समय आप सुचए कि समिधान जैसा कोई उस समय प्रावधन भी थी था आज आप सुचिए कि धरम हमारा कई धरम हमारे यहां रहे रहे एंदो उसले में हिसाई, सिक्ट, जैन आप समझ रहे हैं लेकिन सब लोग एक रहे रहे हैं इसके कई टुकड़े बजाएंगे आप सोचें, यह आपका नीचे पॉइंट है, 1930 में मुसलिम लीग के अध्यक्ष सर मुहम्मद एकरेवाल ने मुसल्बानों के लिए अल्प संख्यक राजनिती खेतों की रख्चा के अध्यक्ष से पित्थक निर्वाजशिका की जरूरत प कार था, मुझे यह कहने में जराल सी भी एच के चाहट नहीं है, कि अगर इस था ही संपदायक बंदोवस्त के तौर पर भारती यों मुसल्मानों को उसके अपने भारती ये हुमलेंट में अपनी संस्किति और परंपरा के नुसारपूर एवं सुतंत विकास का अधिकार द नहीं हो जाए, जो समदाय अन्द समदायों के पिति दुर्भावना रखता है, वो नीच और अधम है, मैं अन्द समदायों के रिती रिवाजनों, धर्मों और सामाली संस्थानों का आगात सम्मान करता हूं, कुरान की हिदायत हूं क्यों सार या मेरा दायत थे कि अगर अच्छा करूंगा, लेकिन मैं उन समदायों को पहेंट करता हूं, जो मेरे लिए जीवन और आचर्ण का स्रोथ हैं, जिसने मुझे अपना धरम, अपना साहित, अपने विचार अपनी संस्किति देकर मुझे ऐसा बनाया, और इस पेकार मेरी मौजूद्दा चिर्दना में अपने पूरे अतीद को एक सजीव कार्यात्मत तत की रूम में समा, समो दिया, ऐसे मैं अपने उच्छतार आयाम में संपदायक ता भारत जैसे, देश के बीतर एक लायात्मत समुच्चे की निमार के लिए आपरिया है, एउरोपिय देशों की तरह भारती समाज की काईया भुगाग में बटी हुई नहीं है, भारत की समदायक समुवों कुमानतत देविना, यहाँ इवोपिय लुकतंत के सिधान को लावू नहीं किया जा सकता, भारत के वीतर एक मुसलिम भारत की स्थाफना के लिए, मुसल्वानों की और सिर्पोट रही मांग बिल्कुल सही है हिंदू सोचता है कि पितंग निर्वाचिका का पिस्ताओं सच्ची राष्टवात की भावना की विप्री थे, क्योंकि वह मानता है कि राष्ट सब्द का मतलब एक ऐसे सार्वोंविक समुष्ण से है, जिसमें किसी भी समदायक एकाई को अपनी निजी विशिष्टा बना करने तक कमजूर है, उन पर भारी करजी है, खाज तोर से पंजाब में और कई प्रामतों में उनकी संख्या बहुत कम है, इसके बाद आप देखेंगे कि पितंग निर्वाचिका को बनाए रखने कि हमारी वेचीनी का क्या है, एक इसने एकवाल का जो बयान था उसी का है, वही है, कि कहीं पुड़ा, बात करते हैं, अब सामोही अपने पन कहाओ, यानि कि अब हम बढ़ रहे हैं, राष्टवाद की रोड़, एक पिक्चर साब देख रहे होंगे, बालगम गादर तिलक, 20 सदी की सुरुवाद की तस्वीर हैं, द्यान से देखें, तिलक एकता की तिक से घरे हुए, चित के चारवन बेवने धर्वों के पवित्तिस्तान, मंदिर, चर्च, मर्चित, चित्तित किये गए हैं, देख रहे हैं आपको, मंदिर, मर्चित, चर्च, ठीक है, राष्टवाद की वावना तब पनपती है, जब लोग यह मैसूस करने लगें, लगत दूसरी को एकता की सूत में बांगने वाली कोई सांजा बात धून लेते हैं, लेकिन राष्ट लोगों की मस्तिस्क में एक यथार्ट का रोप लेता है, बिविन समुदाय चित्रों या पर भासाओं से संबड़्द अलगलग समुवों ने, समुईक अपने पन का भाव कैस तत ऐसा हो, कि जो उन्हें उसमें बांग की रखे और उन्हें अपने पन का भाव रखे, कि हम सब एक हैं और हमारा इद्दे से, ठीकर, सामुईक अपने पन की यह भावना, आंसे ग्रूप से सेफ संगसों के चलते पैदा हुई थी, इनके अलावे बहुत सारी सांस्किती सांस्किती पिकरिया भी थी, जिनके जरिये राष्टबाद लोगों की कल्पना और दिलोग दिमाग परच्छा गया था, इतियास बासाहिप लोग कताएं, गीत, चित, बपिती, समी ने राष्टबाद को साखार करने में अपना युगदान दिया, अभी अगर हम लोग करे करें, तो इसमें आप देखेंगे कि जो हमारा गीत है, फिर चाहिए आपका राष्टगान हो, फिर चाहिए हमारा संभीधान हो, या फिर हमारा राष्टबाद हो, यह हमें इस तरह से बांदे हुए हैं, यही हमारे यहां आज राष्टबाद के प्रमुक आप इस्थम करें जैसा कि आप जानती हैं कि राठ्ट की पहिचान सबसे जाना किस तस्वीर में अंकित की जाती है इस से लोगों को एक ऐसी चवी गड़ने में मदद मिलती है जिसके जरिये बेराठ्ट को पहिचान सकते हैं 20-20 सदी में राठ्टवात की विकास के साथ भारत की पहिचान भी भारत माता की चवी का रोप लेने लगिए इस चवी की निर्माण का अरम वग किम चंद चटोपध्यायन ने किया था 1870 तकी दिसक में उन्होंने मात्व भूमी की इस्तती किरूमें वन्द मात्रम गीत लिखा बाद में इसे इनोंने अपने ओपन्यास आन्नद्मबट में सामिल कर लिया यह गीत बंगाल में सौदीसी आंतोलन में खूब गाया सौधिसी आंतोलन की पेडा से अवे अवनेंद नाथ टेगों ने भारत माता की विख्यात चभी को चित्द किया यह आज देख रहे हैं इस पेंटिंग में भारत माता को एक सन्यासी की रूम में दर्साय है वह सांत गंभी देवी और अध्यातमिक गुड़ों से युगत दिखाई देती है और आंगी चलकर जब इस चभी को बड़ी फिर्वाने पर तस्वीरों में उतारा जाने लगा और विवेन ने कलाकार यह तस्वीर बनाने लगी तो भारत माता की चभी टेगोर 1905 में ही बनाई वी चभी है एक बात और आपको बताऊं कि देखिए अभी भी हम लोग कभी भी अपनी भारत माता है या पिर हमारी जो जनम घुमी है भारत है इसके खिलाप कोई नहीं जाता है ऐसा नहीं कि हमारे या देखिए धर्मों में वराई चलती है हिंदू कि मुसलिम से, मुसलिम धर्म से टकराहाट होती रहती हैं शिक्षों से जैननों की इस तरह से मतलब थे लेकिन आपने नहीं कभी नहीं सुना होगा कि मह रात भज को काड़ दूगा यह सब कोई भी बगतब किसी Kelly अ किसी को हैरे ही सबकी हमारी आस्ता समीधान म है और और यह आज हमें एक मात ऐसे ही एक कुछ कारण है जो हमें जोड के रखे हुए हैं बरना आप सोचिए कि धर्म के नाम पर अगर हम लोग एकता दिखाएं तो हमारे यहां कई तरह के धर्म हैं आप सोचिए कि कितने भाग में बढ़ जाएंगे हम लोग द्यान से देखें यहां दर्साई के ही मा की छवी सिक्षा भूजन कपड़े दे रही है एक हात में माला उसके सन्यासी गुर को रिखांगीत करती है अपने पूरवर्ती रवी वर्मा की भाती अवनेंदनात टेगो ने भी ऐसी चित्त सेली विक्सित करने का प्रयास किया जिस करने के अंदोलन से भी मजबूत हुआ 19-20 सदी के आखिर में राठ्कवादियों ने भाटों बाच चर्णों द्वारा गाई सुनाई जाने वाली लोग कताओं को दर्च करना सुरू कर दिया बिलोग गीतों मात जंसरूतियों को एकट्टा करने लगी करने के लिए गाउं गाउं घूमने लगे उनका मानना था कि यही कहानिया हमारी उस परंपरा गर संस्किती की सही तस्वीर पेस करती हैं जो बाहरी ताक्तों के प्रभाव से भरष्ट और दूसित हो चुकी हैं अपने राठ्की पहचान को ढूणने और अपने अतीत में गौरब का बाव पैद करिक्त ने निकल पड़े उन्होंने लोग परंपराओं को उस पुनरजीवित करने बाले आंदलोनों का नितत्वी किया मदरास में नटेशा सास्त्री ने दाफो लॉर्स ऑप साधरन इंडिया के नाम से तमिल लोग कथाओं का विसाद संकलन चार खंडों में विकासित किय उनका मानना था कि लोग कथाएं राष्टी साहत होती हैं यह लोगों के इसली विचारों और विशिश्पताओं कि सबसे विस्तुसनिये अभी व्यक्ति हैं अगर हम लोग राष्ट बात के पनपने की बात करें तो इसमें कई कारण आपके समलेत हो सकते हैं इसमें आप का आपके कहानी हो गीत हो आपका कोई गान हो यह सभी नभी राष्ट में एक्ता को मतलब बड़ावात दिया हैं यह आप चित देख रहेंगे जवालाल नहरू एक लोग पर यह चित इस चित में नहरू मात भारत माता और भारत की नक्से को हिदय के पात रख के दिखाई द पूंट था आज आप सोच आप ही सोच लीजे आदमी में यह आप कभी नहीं कहेंगे कि हम मुसल्वान हैं तो हम पाकिस्तान की इसलाब नहीं लड़ेंगे आप भारत माता के लिए अपनी जान कभी भी निचावर कर सकते हैं इतनी आपके अंदर इसके पिती बफादारी उ जैसे जैसे राष्टी आंदोलन आंगे बड़ा राष्टबादी नेता लोगों को एकजुट करने करने और उनके राष्टबाद की बावना भरनने के लिए इस तरह की चिन्नों और पितीकों के बारे में और जान्दा जागरूप होते गए बंगाल में सुधी से आंदोलन हिंदूओं वा मुसल्वानों का पिती निदित करता एक अड़चंग अड़चंद दर्स आया गया 1921 तक गांदी ही ने भी सुराज का जंडा तैयार कर लिया था यह भी तरंगा सफेद लाल हरा लाल था इसके मद्द में गांदीवादी पितीक चलके की जगे दी गई थी जो स्वालंबन का पितीक था जुलूसों में अजंडा थामे चलना सासन की पिती अयोग्या का संकेत देता था यह आप चित दिख रहा होगा आपको इसकी इन पर भारत माता भारत माता की यह चभी अवनिंद नाट्टेगोर त्वारेचिच्च्च्च्च्च्च्च्च् क्योंकि माता और आपने पिछले लेक्च्चर में भी देखा होगा अपने पिरों में राष्टवाद तब भी आपने देखा होगा कि एक औरत का जिकर आ रहा है यानि कि माता का आ इस्तरी का आ रहा है तो इसलिए क्योंकि आप समझ रहे हैं कि इस्तरीयों पर कितनी पावं क्या राष्ट वात की भावना पैदा करने का एक और साधन थी 19 सभी सधी के अंदे तक आत्या थी बहुत सारे भारतिये यह मैसूस करने लगे थी कि राष्ट के पिती गरब का भाव जगाने के लिए भारती इतियास को अलग धंग से पढ़ाया जाना चाहिए अंग्रेजों क इसके जवाब में भारत के लोग अपनी महान उपलब्दियों की खोज में अतीत की ओर देखने लगे उन्होंने उस गौरम मई प्राची इन्युक के बारे में लिखना शुरूप कर दिया जब कला और वास्तुसिल विज्ञान गड़ित धरम सद्किती कानून और दसन हस्त कला और प्यापार फलपूल रहेते उनका कहना था कि इस महान उपके बाद पतन का समय आया और भारत को गुलाम बना लिया गया इस राटवादी इतियास में बाटकों को अतीत में भारत की महानता वावलब्दियों पर गरब करने वो बेटे सासन की तहत दो दर्शा से मुक लोगों को एकड़िट करने की इन कोशी सियों की अपनी समस्या थी जिसा तीत का गौरव घन के चैक किसा हिंदूं का जिन छबियों का सहारा लिया जाड़ा था वे हिंदू पिदीक थी इसलिए अन्य समधायों के लोग अलग अलग महसूस करने लगे थे पुराने जमाने में भारत में आने वाले विदेशी आतरी आरवन्स के लोगों की साहर सच्चाई बिनमता पच्चकीत रह जाते थे अब बेवस इन गोडों के आभाव की बात करते उस जमाने में हिंदू बिजय के लिए निकलते थे और ततार चीनवा अन्य देशों में अपनी विजय पता का फ़रात थे अब एक छुद सी दूइब के चंद सिपाई भारत भूमी पर कपचा किये हुए थे इस तरह की कहानी आप सोचिए गर्ती जाती होगी तो उनमें मतलब हम लोगों में वड़ी मतलब हो आती होगी इनरजी हम लोगों को भी गरभ होता हुआ कि हमारे देश में कि कितने कितने अच्छे अच्छे महांस आ सकोगे लाश्ट में क्या कह सकते हैं? में हिस्सा लेने वाले विविन समुव और अलग अलग आकान चाहूं अप एक चाहूं की साथ हिस्सा ले रहे थे उनकी सिकाय तें बहुत ब्यापक थी इसलिए उपनेवेशिक साथन से मुक्ति का भी सब के लिए अपना-पना अर्थ था कॉंग्रेस ने इन विविद्रों को हल करने और एक सोनिष्चित करने के लिए हमेशा प्रयास किया कि एक समुव की मांगों के कारण कोई दूसरा समुव दूव ना चला जाए यही बजाएं कि आंदोलन के भीतर अक्सर बिखराओ आ जाता था कॉंग्रेस की सगर्मिया और राष्टी एकता के लिखर कुछ चूने के बाद बिखर बिखराओ और आंतिरिक टगराओ के चरण आ जाते थे संचिव में जो राष्ट ऊबर रहा था वो एक उपनेवेज से सासन से मुप्ती की चाय रखने वाले बहुत सारी आबाजियों का पूझने जाओ या देख रहे हैं मिच्चेत बारत छोड़ो अंदोलन की दौरान बंबी में वरतों का एक जुलूस है एक बात आप लोगों को और बता हूँ देखिये आप लोग सोच लिजे कि आप कहीं जा रहे हैं चलिए आप दिल्ली जा रहे हैं सभी लोग तो हो सकता है कि आप मैंसे दिल्ली जाने के लिए कोई पढ़ने के लिए जा रहा हो कोई इलाज करवाने के लिए जा रहा हो कोई आप सुचे भी नौकरी के लिए जा रहा हो तो आपके मतलब देखिये रास्ता यही है रास्ता यही है लेकिन उद्देश आपका अलग लग है तो यही ये समय भी देखा जा रहा था, कि आजादी पाना सब का उद्दिस था, यानि कि अंग्रेजों से मुत्ती पाना सब का मतलब रास्ता था, और जिसे अगर आप सोचे कि किसान अगर आजाद हो जाते हैं, तो उनकी किसानी बहा लेग जाएगी आदिवासी यानि की जनजातियों का मानना था कि उनकी मतलब बनों की अधिकार मिल जाएगी तो इस तरह की सुदंता का एक तरह से सबके अलग-अलग अर्थ थे भारत छोड़ों अंदुलन किप से मिसन की आसफलता एक दूतिये एवं दूतिये विस्तेउद्धी के पिरभावों ने भारत में व्यापकासन तोस को जनम दिया इसके पल्सरूप गांधी जीने एक आंदूलन सुरूप गिया जिसमें उन्होंने अंग्रेजों की खुब की पूरी तरह से भारत छोड़ने पर जोड़ दिया वर्धा में 14 जुलाई 1942 को अपनी कारकारणी में कॉंग्रेज कारसंती ने इतियासिक भारत छोड़ो प्रिस्ताव पारिद किया जिसमें सत्ता का भारतियों कुदतकार अर्स्तां तरण एवं भारत को छोड़ने की मांगी गई आठ अगस्त 1942 को बंबई में एकलेभारतिय कॉंग्रेज सम्ती ने इस पिस्ताव का समद्धन भी किया जिसमें पूरे देश में व्यावक पेना प्रमाने पर एक एहिंसक जल संगर का आहान किया दिया इस आउसर पर गांधी जी ने पिस्ते दिख करो या मरो भासर भी दिया था भारत छोड़ो कि इस आहान कि ने देश के अधिकतर हिस्सों में राजविवस्ता को ठप कर दिया लोग सुता ही अंदोलन में कूल पड़े लोगों ने हर्ताल किये और रष्टी गितों और नारों के साथ प्रदर्शन किये एवं जुलूस निकाले यह अंदोलन वास्तों में एक जन अंदोलन था जिसमें चात मजदूर के सान जैसे हजारों साधान लोगों नहिस सालिया इसमें नेताओं की सक्रिय भागिदारी भी देखी है जिनमें जैपकास नारायन, अवना असब अली, राम मनोहर लोईया बहुत सारी महलायन जैसे बंगाल से मतंगनी आजरा, असम से कनकलता, बगवा और उडिशा से रमादेवीत थी अंग्रेजन द्वारा अत्ति देख बल्प्रियों के बाद जूद इसे दवाने में एक बस से अधिक समय लगया एक बात और आपको होता हूं यहाँ कि आज हम लोग सोचिए कि अगर हमारे देश लुट रहा है, एक तरह से नेताब देख रहे हैं कि किस तरह से देश को बर्बाद करने में लगी हुए अभी हम लोग कोई नहीं हो लगा है हम लोग क्या सोचना है, अरे रहने दीजे हमारे काम अगर आप तोचिए गली में किसी गरीब के साथ मार पीटे हुए हो जाती तो हम वहां तमासा देखते चले जाए रहने दीजे एक दिन हो सकता है कि यसी किरांती आए, मतलब ऐसा एक टाइम है कि सभी के मतलब सभी को इन नेताओं से चुटकारा पाना परे, हमारे देश से बर्षटा जाग को अठाने की बात की जाए तो हो सकता है कि तब भी राष्टी एक टाज जाए और आप तेश से बर्षट परिश्चार अट जाए कि जो अमुरूत खाएगा और वही राष्टभास कहलाएगा और सबकी भावनाय मतलब एक हो जाए है अमुरूत काने में अमुरूत से लगन हो जाया कि गूलбы तो एक राष्टी रेता का पिती होता है पाकिस्तान को देख लिग है आप लोग मुसलिम एक तरह से जोड़े हुए हैं उनका मतलब राष्टी फैम वही है अपने धर्म के पिती कुछ भी कर बैठना उनका राष्ट धर्म बाद इस तरह से वो सकता है चलिए तो ये था आपका दूसरा चेप्टर इसमें आपके कुश्चन से दिए गए हैं आप लगा सकती और पीडिया आपकी टेलिग्राम पर दली विए वहां से डाउनलोड करके रख लिए अपने पास अगर टाइम मिलता है तो निकलवा दीजे पीडिया और अपने पास चलिए तीसरे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे आपके एंतिए आपकी कक्षा दस्रीकी भारत और संगालिन लिष्व सेकेंड के नामसे जो से इसी के बारे में बात कर रहे थे तो इसमें दो चैप्टर आपके खतम कर चुके हैं पहला आपने देखा था यूरोब मेराष्टवाद को होता है यह सबसे महत्कून चैप्टर है और दूसरा भी आपका बहुत ही महत्कून चैप्टर है भारत मेराष्टवाद इन दोनों क के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से विस्तार से पढ़ चुके थी तो आप लोग देख ले उन्हें और याद प्रकी एक सामान जानकारी दे देता हूं कि थोड़े टाइम की कमी चल रही है इसलिए मुझे भी आप लोगों से जाना टैंसन है मेरा भी उद्धिस आप कि लगवक सभी कम्पलीट करवा जुका हूं तो उन्हें देखते रही है आप लोग अच्छे से एक से दो दो बार देख लीजे और 12 तक मैं ने बात किया ना बारवी तक करवानी है कम्पलीट जो आपके सेवर सर्वेस और स्टेट PCS के लिए बहुत ही जरूरी है क्योंकि मैं यही कहता हूं कि NCEIT एक निव की तरह काम करते हैं जिस तरह से आप मकान बनाते हैं तो हो सकता है कि कोई महान हो वो बिना निव भरे नी भरे मकान खड़ा करते हैं लेकिन वो मकान चांदा दिन तक टिक भी नहीं सकता है तो इसलिए समय रहती हुए आप लोग NCEIT पढ़ा करिएगा सेधी सी बात और कई लोग पोछते हैं कि NCEIT कैसे क्या करना चलिए तो याद रखे किसी के बनाए NCEIT मत पढ़ना कभी ठीक है क्योंकि वो कोई भी पॉइंट अपने हिसाब से लिखता है अपने हिसाब से नोट्स बनाता है ना कि आपके हिसाब से अब ज है जाएं कि नोटस का मतलब ये होता है कि एक बुक्स को पूरा एक घंटे में रिवीजन के करने के पॉएंट विव से नोटस बनाया जाता है यानि कि आप समझ सकते हैं कि एक बुक्स को को वहीं 10 15िपेज में आप समयठी हिर द दें यहीं नोटस होते हैं बेतर तो आप ज इसलिए जाने टेंशन मत लिया करें गया और NCEIT को पढ़ ले अगर आप सिविल सर्विस या स्टेट PCS की किसी भी स्टेट PCS MP हो गया, UP PCS हो गया, या भिहार PCS हो गया ठीक है, तो आज हमें बात करनी है तीसरे चेप्टर के बारे में, भू मर्डली के बिस्व का बनना, यह आपका तीसरा चेप्टर है, और इसकी जितनी भी PDF है आपकी टेलीग्राम पर डाल दिए हैं, जो आपके लिए जरूरी है, और दूसरी बात आपकी NCEIT, पूंग्र कभर पेज के नाप से जो आपकी प्लेलिस्ट चुची है, उसी में आपकी सभी कलास है ड़ी होई है, तो ज्यादा टेंसर मत लिजिए, और याद रखिए आपके लिए Facebook पेज खुला गुआ है, वहाँ आप लोग मैसेज कर सकते हैं, और कौसिज करूँगा कि आपकी 24 गंटी के अंदर, जो भी समस्या रहेगी उसे सौल करने की बात करूँगा, ठीक है, तो आप लोग बने रहेए, अच्छे से बढ़ते रहेए, भू मंदली के विस्व का बनना, इसके बारे में हम लोग जानते हैं, बड़े धैर के साथ आपको सुनना है, और एक हम लोग परिवार की तरह देखेंगे, ठीक है, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, और जो भी समझ में नहीं आता है, बताते रहा करिएगा मुझे, बात करते हैं, आधुनी कियुक से पहले, जब हम बैस वीकरण की बात करते हैं, तो आम तोर पर हम एक ऐसी आर्टिक विवस्था की बात करत में एक जगह से दूसरे जगह जाते लोगों को का पूंजीवा बाहु सारी चीजों की बैस विक आबाजाही का एक लंबा इतियास रहा है, आज जब हम अपने जीवन में बैस विक आपसी संपर्पों के बारे में सोचते हैं, तो हमें उन एवों के बारे में भी जानना चा है कि 1991 के बाद आपने देखा है कि हमारी वैस्विक तर पहुंच यानि कि सभी देशों तक हमारी पहुंच आसान वी है, लेकिन एक तरह से आप कह सकते हैं कि नहीं, मतलब नहीं तरीके से, वैसे तो आप देखते हैं हडपा सबता से हम देखते हैं, कि हमारे व्यापार भी अन देशों से हुआ करता था, उस समय में सुपोर्ट आमिया की सभी था, ग्रीश की सभी था, नील नदी की सभी था, तो उस समय भी तुम लोग जुड़े हुए थे, इतियास के हर दोर में मानो, समाज, एक दूसरे के जाना नजदी काते गए, कराचिन काल से ही यात्री व पैसा मूल सम्मानता है, हुनर विचार, अविस्कार, और यहां तक कीटानों और बीमारियां भी साथ लेकर चलते रहें, आप एक तरह से अभी देख सकते हैं कि कोरोना वहां मारी आपने देखी है, कि अगर वैस भी कर ना होता, हम लोग एक दूसरे से ना जुड़े होते, तो आप समझें कि एक बीमारी एक जगे से दूसरी जगे ना जाती, आज हम लोग देखते हैं कि संस्किती बदल रही है, हमारी विचारदारा भी बदल रही है, आप देखते हैं कपड़ों के पहना, पहनावा भी बदलता दिखाई दे रहा है, तो जब भी हम देखते हैं क कि एक देश से दूसरे देश जो भी जा रहा है, तो संस्किती भी ले आता है, वहां के रहें सहें, किस तरह से रह रहे हैं, उसको भी ले आता है, समझ रहें, और कई बार बीमारियां भी ले आता है, तो आप समझेए कि गरीब कई, अभी कोरोना महामारी के लिए कोई गरीब तो विदेश गया नहीं था, बड़े-बड़े लोग गये हुए थे, वो जब भारत आये, तो भारत आ गया कोरोना, उसके बाद यहां भी आपसी में फैलता रहा, पूरुम में समुद्री तत्रों पर होने वाले, ब्याबार की मात्यम सिर्सिंदु भाटी की सब्धता, उसे इलाके से भी जोड़ी हुई थी, जिसे आग हम पश्चे मेसिया के नाम से जानते हैं, हजार साल से भी जाना समय से माल दीब कि समुद्र में पाई आने वाली कोडियां, जिने पैसे या मुद्रा के रूम में इस्तिमाल किया जाता था पहले, चीन और पूर्वी अफीका तक पहुंच रही हैं, बीमारी फैलाने वाली केटराणों का दूर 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 तक पहु आपके पास मुबाइल इस तरह की सोगिधाय आप देख रहे हैं कि एक हाल में ही आप लोग दो-चार मिनिट में आप कहीं भी बात कर सकते हैं पितवी पर किसी भी बेस्व में आप समझ रहे हैं किसी भी बैकती से लेकिन उस समय अलग बात को अगरती थी लोग अगर यात्रा भी करते थे तो बहुत टाइम लगा करता था एक तरह से आप कह सकते हैं कि वेस्ट वीकेंड का ये नया दोर एक तरह से टाइम बदल चुका है और नए टाइम के साथ बहुत कम समय में आप की पहुंच हो चुकी है इस पिक्टर्स को देख रहे हैं एक इसमिती सिला पर पा कि ये उसकाल में समुद्री ब्याबार की मत आपकी पता चलता है और इन इसलिए लिया जाता है इन तस्वीरों को इस तरह की क्योंकि हम लोग इनसे अंदाजा लगा लेते हैं कि ये इस तरह का बाुग समय जो भी चलता होगा, समझ रहे हैं? उसी कहसाग सी, इनने हम लोग देख लेते हैं. आपने सुनाओंगा असुर्फ के स्तम्मू, आप देखते हैं कि उन्हों ने तरह-तरह के स्थम क्यू बनवाए. तो उसी का साहरा लेकर तो हम लोग असोग के बारे में जानते हैं समझे तो आप इस से ब्यापार का अंदाजा लगा सकते हैं कि समुद्री आखिर मतलब एक जलपोत किस लिए बनाए गया होगी बेक्टी घूमने के लिए जाते होंगे एक जगे से दूसरी जगए के लिए सौख के लिए तो किसी ने बनाए नहीं थी कि सौख के लिए बना के रख दिये तो इनसे भी पता चलता है कि हमारा ब्यापारिय किस तरह सा फिर आप एक मार्ग सुनते हैं, रेसम मार्ग, सिल्क रूट से जुड़ती दुनिया, यह भी कापी चर्चा में रहता है, आधुनी काल से पहले कि यह उग में दुनिया के दूर-दूर इस्तित, भागों की बीच ब्यापारी को सांस के तिक, संपर्कों का सबसे जीवन दोध धारण सिल्क मार्गों के रूम में दिखाई देता है, सिल्क मार्ग नाम से पता चलता है कि इस मार्ग से पश्टिम को भेजे जाने वाले चीनी रेसम सिल्क का कितना महत्त था, इतिहासकारों ने बहुत सारे सिल्क मार्गों के बारे में बताया, जमीनी या कर समुद्र से ह कर गुजरने वाले राष्टिना केबल एसिया के विसाल छित को एक दूसरे से जोड़ने का काम करते थे बलके एसिया को इवरोप और उत्तरी अफीका से भी जोड़ते थे ऐसे मार्ग इसापूर के समय में ही सामने आ चुके थे यानि कि हजारों साल 2000 साल पहले एकी बात की ज कपड़े बन मसाली दुनिया के दूसरे भावों में पहुचते थे वापसी में सौने चांदी जैसी कीमति धातुमें यहां भी एक कहानी है आपको बता में पहले आपने सुनाओका कि जो भी अंग्रेज आए या विदेशी जो भी कंपनी आई किसलिए आई थी ब्यापार क हुगा करते थे इनकी यूरोप के देशों में बहुत मांगती वहां के जो बड़े घराने के लोग थे महराजा राजा वो हमारे यहां के कपड़ों का बड़ा उपयोग करते थे पहनते थे हमारे मां से मसाली की दुनिया भर में मांगती इसी उद्देश के साथ व्यापार कि उद्देश से अंग्रे जाए और वहां से वो क्या करते थे कि सोने चांदे भेजते थे और एक समय आपने देखा है कि भारत सोने की चिडिया कहलाने लगी लेकिन बाद में आपने देखा कि किस तरह से परिष्टेती बदली और अंग्रे जोने यहीं रुग गए और यहीं सिल्क मार्क आठवी सदी गुफा 217 मुगाओ ग्राटोच गंसु चीन की है चेन की गुफा है कहां ही चेन की व्यापारों संस्केतिक आदानपेदान दोनों पिक्किरिया हैं साथ साथ चलती थी सुरुवातिकाल के इसाई मसिनरी निश्चत थी इसी मार्क से एसिया में आत सही कही पिसाओं में पहल चुका था आप लोग अने सुना भी होगा उस समय कि क्या हुगा करते थे असोग को ही ले ली दी आप लो असोग ने आपने देखा तरह रहे कि धर्म यात्राइं भी की आपने उसके बेटे के बारे में भी सुना उगा उसके बेटे महिंध और मुसलिमों को भी आपने देखा है, उनका जानदा लूटने से जानदा द्यान रहता था कि अपने धरम को किस तरह से बढ़ाया जाए और यसे आप लोग 16 भी सधी तक भी देखते रहते हैं, मुगलकाल में भी आपने देखा है और आज भी आप लोग देखते रहते हैं इस तरह की घटना है आप बात करते हैं भोजन की यातरा इस पे घ्यती और आलू हमारी खादपदार दूर देशों की भी सांतकिते कादान प्यदान की कई उधारन पेज़ करते हैं जब भी ब्यापारी मुसाफिर किसी नई देश में जाते थे जाने अंजाने वहां नई फसलों के बीच बो आते थे संभव हो है कि दुनिया के वेविन भागों में मिलने वाले चट पड तेयार होने वाले खादपदारतों के भी सांजा सरोत रहे हैं आईए इस पे घेती और नूडल्स का ही उधारन ले माना जाता है कि नूडल्स चीन से पर्चे में पहुंचे और वहां उन्हें उनी से इस पे घेती का जनम गवा या संभव होई कि पास्ता अरवयाक्तियों के साथ पांचवी सदी में सिसली पहुंचा जो अब इटली का टापू है इसी तरह के आहर भारत वो जापान में भी पाई जाते हैं इसलिए हो सकता है कि हम कभी यह ना जात सकें कि उनका जनम कैसे हुआ हुआ फिर भी इन अनुमानों के आदार पर इतना जरूर कहा जा सकता है कि आधनी काल से पहले भी दूर देसों के वीच सांसितिक लेन्डेन चला है और आपको समझाने का यहां कोई यहां से कोई बस्तू वहां जारी यह मतलब नहीं है यहां समझाने का मतलब से इतना है कि आपकी पहुंच उस समय भी अन्देसों से थी आपके आ के भी सांसितिक लेन्डेन बने रहे होंगे आप लोग गाउमें भी मतलब आप सोचिए कि गाउं में भी लोग कॉफी और इस तरह भी चाय पीने लगें तो इनकी मतलब एक तरह से कहिए कि ए बैसवी करण का ही तो फिरभाव है एक तरह से कह सकते हैं आप लोग कि मतलब अन देसों से हमारे याँ खान पाना आया, खाने लगे हम लोग पहनावे की भी बात किये हैं हमने कि तरह तरह के हम लोग कपड़े पहन लगे हैं जो पश्टमी देसों में पहने जाते थे वो भी आज हमारे याँ पहनने लगे हैं तो ये वैसवी करण का ये प्रभाव डाह है ये आप देख रहे हैं पिक्चर साइज बैने सेवं पूरवी विश्टर से आई व्यापारी चीजों की अदला बदली करते हुए मार्को कोलू बुक आप मार्वल्स पंद्रवी सदी की बात है देख रहा है आलू सोया मुंपली मक्का टमाटर मिर्च सकरकंद ऐसे ही बहुत सारी दूसरे खात पदार्ट लगवत 500 साल पहले हमारे पूरवजों के पास नहीं थे एक खात पदार्थ यूरोब और एसिया में तब पहुँचे जब किष्टो फर कॉलम्बस कॉलम्बस गलती से उन आग्यात महादीपों में पहुँच गया था जिने बाद में अमेरिका के नाम से जानने जाना जाने लगा यहाँ अमेरिका का मतलब उत्री अमेरिका और दच्छी अमेरिका और केरिवियन से दो इस संबूर से है दरसल हमारे बहुत सारे ख़द पदार्थ अमेरिका के मूलनिवासियों यानि कि अमेरिकन इन्नियनों से हमारे पास आए हैं याद रखिए भी वहां की जन्द आप लोग जाती को बात करते हैं अमेरिकन इन्नियन कहते हैं यानि कि उन्हीं के नाम पर बात किया जाता है, क्या होता है कि कोलंबस चलते हैं भारत की कोच के लिए, वो समय भारत को जाना ही चर्चा में बना हुआ था, लेकिन वो गलती से पहुंच जाते हैं अमेरिका की धरतीवा, और वो कहने लगते हैं कि नहीं यही भारत है, एक आई फसलों के आने से जीवन में जमीन आसमान का फरक आ जाता था। साधरन से आलू का इस्तेमाल सुरू करने पर यूरूप के गरीबों के जिंदरी अमूर लोग से बदल गई। उनका बोजन बेहतर हो गया। उनकी ओसत उम्म बढ़ने लगी। आयलेंड के गरीब कास्तका तो आलू पर इस हद तक निर्वर हो चुकी। कि जब 1840 के दसक में दसक के मद्ध किसी बीमारी के कारण आलू की फसल खराब हो गई तो लापन लोग भुकमारी के कारण मौत के मुझ में चले गए। अब ही भी तो हम लोग देखते हैं आलू का किस तरह से प्रयोग किया ज सबस्ता एक समय हम लोग दिखते हैं साल मुझे लगता है कि आलू ही रहता है सब जीयों में हाद समय तो यह भी बैस्वीकर्ण का ही एक प्रभाव है अब बात करते हैं विजय बीमारी और व्यापार सोलेवी सदी में जब एउरोपिय जहादियों ने एसिया तक का समुद्री रास्ता भूड लिया विपश्चिमी सागर कुपार करते हुए अमेरिका तक जा पहुंचे तो पूर्व आदोनी ग्विस्व बहुत छोटा सा दिखाई देने लगा आज तो आप सोचिए कि आज तो और ऐसा लगने लगा कि एक मतलब परिवार की तरह लगने लगा है कि अब एक दिन में आप चाहें तो कहीं भी पहुंच सकते हैं कहीं भी आ सकते हैं इतना सुपरफ़श्ट मतलब अमसोची है हमारे पास टेक्नोलोजी आ चुकी है इससे पहले कई सदियों से हिंदमास अगर की पानी में फलता पूलता ब्यापार तरह तरह की सामान लोग ग्यान और परमपराएं एक जगे से दूसरी जगे आ जा रही थी भारती और माधिम में इन परवाहों के रास्ते में एक एहम बिंदू था पूरे नेटबर्क में इस अलाके का भारी महत्त था एउरोपियों के दाखले से यह आवाजाही बढ़ने लगी और इन परवाहों की दिसा एउरोप की तरफ भी मुड़ गई अपनी खोज से पहले लाकों साल से अमेरिका का दुनिया से कोई संपड़ नहीं था लेकिन 16-20 सदीर से उसकी विसाल भूमी और बेहसाब फसलें बखनिच पदात हर दिसा में जीवन का रूप रंग बदलने लगी आप कहिए कि हमारा अगर कोई कहता है अमेरिका बड़ा है तो कहिए कि हमारी सब्धा सबसे कोना पुरानी है समझ रहे हैं कहते हैं कि कल नेता कहते हैं कि मैं भारत को बच जाने की बात कर रहा हूँ भारत कोई छोटा भोटा वो नहीं है सब्द न कोई भोगलिक इस्तिती है ऐसी के कोई आए और उठा के ले जाए हमारा इतिहास आप सोची कि हजारों साल पहले का है जब कोई धर्ती पर नहीं था तब भी भारत था आज भी है और हमेशा रहेगा नेता तो बस रोटी सेंखने की बात पर ही इस तरह की बातें करते रहते हैं भारत को बचाने की आपको लगता है कि भारत को बचाने की जरूरत है वो बैसा ही हाल है कि बन बचाने की बात की जा रही है अरे भाई बनों ने हमें बचा के रखा हुआ है हमारी वक्षाद इतनी नहीं है कि हम बनों को बचाने की बात करें कम से कम बस इतना है कि छेवरचाड मत करिये बनों से आज के पेरू और मेक्सको में मुझूद खानों से निकलने वाली कीमती धातूं है खासतोर से चांदी ने भी एउरोप की संपधा को बढ़ाया और पश्णी मेसिया के साथ होने वाले उसके व्यापार को गती बढ़ान की है 17 सदी के आते पूरे एउरोप में दच्छन अमेरिका की धान संपधा के बारे में तरह तरह की किस से बनने लगे इनी किनवन दंतियों की बदोलत वहां लोग एल डुराडो को सोने का सहर मानने लगे और उसकी खोज में बहुत सारी खोजी अभियान भी सुरू किये गए यह आप कुछे तो देख रहा है ऐसा है देख रहे होंगे आप लोग आयलेंड में आल 1445 से 1849 के बीच पड़े भयानक आयरे सालू अकाल के दौरान आयलेंड लगभग आपका दसलाग लोग मरी के कारण मारे गए थे इससे दुगने लोग काम की तलास में घर बार चोड़ कर दूसरे इलाखों में चले गए थे 16वी सदी के मद्द तक आते आते पुर्दगाली और इस्पेनिस सेनाओं की विजए का सिलसला सुरूं हो चुका था उन्होंने अमेरिका को अपने वेस बनाना सुरूं कर दिया था और येवरोपिय सेनाओं के बल अपनी सेनिक तागत के दम पर नहीं जीती थी इस्पेनिस बिजएताओं के सबसे सकती साली हत्यारों में परामपरागत किस्म का सेनिक हत्यार तो कोई था ही नहीं ये हत्यार तो चेचक जैसे कीटाडू थे जो इस्पेनिस सेनिकों और आफसरों के साथ वहाँ जाप पहुंचे थे लाकों साल से दुनिया से अलग धलग रहने के कारण अमेरिका के लोगों की सरीर में यूरोप से आने वाली इन बीमारियों से बचने का बचने की रोग पिती रोधी चमता नहीं थी और आप सभी जाते हैं कि पुर्दगाल सबसे पहले हमारे देश में आए और सबसे बाद में आप समझते हैं कि 1961 तक हमारे देश में रहते हैं, सबसे बाद में छोड़ कर जाते हैं, और पिती रोधक चमता की बात इसलिए की जाती है, समझे आप लोगों को पोलियो का टीका क्यों लगा जाता था भच्पन में, इसलिए लगा जाता था कि आने वाले समय में अगर polio virus आप पर अटेक करता है तो आपके ये सुरक्षा कर सके ठीक है तो अमेरिका की लोगों के पास इतरह की पिती रोधक चमता थी ही नहीं तो वो इस विमारी से कुछ जाना ही प्रभावित होते थी अभी भी तो आप सुनते रहते हैं जैविक अध्यार आप सु प्रभावित करने के लिए जैविक योद नियूर इंगलेंड इस्तित मैसा चुछ बे कालोनी के पहले गवर्नर्ट जॉन बिन्थोन ने मई 1634 में लिखा था कि छोटी चेचक उपनिवेस कारों के लिए इस सुरका बर्दान है देशी जनता छोटी चेचक के कारण लगबा पूरी खतम हो चुकी थी इस तरह परमेसर ने हमारी मिलकियत पर हमें मालक्याना दे दिया है एक बात और आपको बताओं एक समय हुआ करता था कि इस तरह की महामारी आये करती थी और गाओं के गाओं साप हो जाये करते थे उस समय आप सुचे कि कुछ जाना ही प्रभावि तो आप समझें ये भी एक तरह का योद्धी हुआ करता था कि बिना लड़े खतम फलसरूप इस नए स्थान पर चेचक बहुत मारक साबित भी एक बार संपन सुन होने के बाद तो यह वीमारी पूरे महादिम में फैल गई जहां यूरोपिय लोग नहीं पहुंचे थे वहां के लोग भी इसकी चपेट में आने लगे इसे पूरे के पूरे समझाय को खतम कर डाला इस तरह को स्पेटियों की जीत का रास्ता आसान होता चला गया आसंतुष्ट जो इस ठापित विश्वासों और तरीकों को नहीं मानता हो आप भी तो कहते हैं कि हम आसंतुष्ट हैं इस तरह के विश्वासों से तरीकों से वहीं सब्द होता है आसंतुष्ट बंदूकों को भी खरीब कर या चीन कर हमलावारों के खिलाब भी इस्तेमाल किया जा सकता था पर चेचक जैसी विमारियों के मामले में तो ऐसा नहीं किया जा सकता था क्योंकि हमलावारों के पास उससे बचाओ का तरीका भी था और उनके सरी में रोग पिती रोधी चमता भी बिखसित हो चुपी थी एक बात आपको बताओं अभी जैसे कुरोणा महामारी को आप लोग ले लिजे माल लिजे चीन ने इज्याद की है चीन ऐसा करें कि अपने आप इसे इज्याद करके इसका टीका बना की अपने लोगों को दे दे और उसके बाद ये क्या करें कि बाहरी देशों में भिर दिया तक तक आदी दुनिया हसाब हो चुकी होगी, तो इसी तरह की उस समय भी उपयुक करते थे इस कामों को, 19-वी सदी तक इउरोप में गरीवी और मुक्काई समराज था, सहरों में बे हिसाब भीड थी, बीमारियों का बोलबाला थी, धार्मिक टकराओ, आम्था, धार्मिक आसंतुष्टों की कुक कड़ा, दंड दिया जा था, इस बाज़े से हजारों लोग इउरोप से बात कर अमेरिका जाने लगे, 18-वी सदी तक अमेरिका में अफीका से पकर कर लाए गए गुलामों को काम में, जोग कर ईउरोपिये, ईउरोपिये बाज़ारों के लिए कपास और चीनी का उत्पाधन किया जाने लगा, याद लगे इस ते क्या हुगा था कि वेस्ट वीकार्ड का एक और पिरवाव आपको देखने को मिलेगा, कि जो आपने देखा होगा अभी भी आस्वेट सोईत लोगों को लेकर जड़ाप होती रहती है, अमेरिका में भी होती रहती है, अफीका में तो आपने देखा है कि नेलसार मंडिला साहब हुए, उन्होंने काफियत तक इस पर कंट्रोल भी किया है, अभी भी अमेरिका में आपको इस त Connie की जड़प देखने को मिलती रहती है, हम लोग Tamil की बात करते हैं, सिलिलंका में भी Tamil लोग देखने को मिलते हैं, तो क्या हुआ करता था कि अंग्रेज क्या करते थे, कि हमारे यहां के कामकारों अन देशों में ले जाकर वहां काम करवाते थे और वो लोग वहीं बस जाते थे यही अफीका का हुआ कि अफीका के लोगों को अमेरिका ले गए बाकी देशों में ले गए यह लोग वहीं बस गए इन्हें को आसुईद कह देते हैं और इनी के साथ भिदभाव नस्लिय भिदभाव भी किये जाते हैं। अठारवी सिदाब्दी का काफी समय बीच जाने के बाद भी चीन और भारत को दुनिया के सबसे धनी देसों में गिना जाने लगा था। एसी आई ब्यापार में भी उनी का दबदबा था। लेकिन विसे सब्वाओं का माना है कि पंदरवी सदी से चीन ने दूसरे देसों के साथ अपने संबंद कम करना शुरू कर दी। वह दुनिया से अलग दलग पढ़ने लगा। चीन की घरती भूमिक्या और अमेरिका की बढ़ती महत्त के चलते विस्व व्यापार का केंद पश्यम की ओर के सखने लगा। अब यूरोप ही विस्व व्यापार का सबसे बड़ा केंद बन गया है। एक समय आप देखते थे कि यूरोप बहुत ही गरीब हुगा करता था। यह दूसरे का खून चूस चूस कर अमीर हो गया। इस पिक्चर्स को आप लेग देख रहे होंगे आप सबी। गुलामों की खरीद फरोप निव ओर्लियंस एल इस ट्रेड लंदन निवज 1859 की बात ही। एक खरीदार नीलामी के लिए कतार में खड़े गुलामों को गौर से देख रहे। इस चित में चार औरतें और लंबी टोपियां पहने साथ कुर्सों के साथ दो बच्चे भी विखने के लिए खड़े हैं। अच्छी कीमत पाने के लिए गुलामों को अफसर पढ़िया कपड़े पहना कर बाजार में लाया जाता था। वह समझी आप लोग कि आज आप लोग पसू की बात करते हैं कि आपने कई वार सुना भी होगा कि आप लोगों कि यहां कि पसू मेला लगता है। और उन्हें अच्छे से रख दिया जाता है, फिर खरीदार आते हैं, उनकी निलामी करते हैं, उन्हें खरीद के ले जाते हैं, तो यही हाल एक समय हमारे यहां की इंसानों का हाल था, हमारे यहां के देख लीजिए, फिर यहां दच्छे डपीका के देख लीजिए, गरीब द से 1914 की बात करते हैं. 19-20 सदी में दुनिया तेजी से बदल लगी, आर्थिक, राजनेतिक, सामाजिक, सांस्कितिक और तखनीकी, कारकों से पूरे के पूरे समाज की काया पलट कर दी और विदेशी संबन्दों को नए ढर्री में ढाल दिया. अल्थ सास्किरियों ने अंतराष्टी आर्थिक विनीवन में तीन तरह की कलतियों या प्रवाहों का उलेक किया है. इनमें पहला प्रवाह ब्यापार का होता है, जो 19-20 सदी में मुक रूप से बस्तू हों, जैसे कपड़ा या ग्याउं आदी, कि ब्यापार तक ही सीमित था, दूसरा था सरम प्रवाह होता था, इसमें लोग काम या रोजगार की तलास में एक जगे से दूसरे जगे जाते हैं, तीसरा प्रवाह था पूझी का होता था, जिसे अल्प या दिर गवधी के लिए दूर दराज के लाखों में निवेश कर दिया जाता था, एक तरह से कि आज आप देखते हैं कि अमेरिकी कंपणियां हमारे देश में भी निवेश करते हैं, कई लोग आप देखते हैं कि हमारी कंपणियां अफदानिस्तान इस तरह के देशों में जाकर निवेश करते हैं, तो यही पूंजी का एक तरह सिप निवेश था, यह तीनों तरह के प् और प्रयाद जांदार सलते हैं और बंदिसें लगाई जाती थी फिर भी यदि हम इन तीने प्रवाओं का एक साथ अध्यान करें तो 19-20 सदी की विस और्थवरस्था को जांद अच्छी तरह समझ सकते हैं प्रवाओ का मतलब होता है कि एक जगे से दूसरी जगे ले जाना आ ठीक है अब बात करते हैं विस और्थवरस्था का उदय देखते हैं इस विसाय को समझने के लिए सबसे पहले उद्दोगेक यूरोप हैं खाद उत्पादन और विचार करें तो बेहतर होगा सामान रूप से सभी देश भोजन के मामले में आत्मिर्वर्वोने का प्रियास करते रहे हैं लेकिन 19-20 सदी के बैटेन के बात अलग थी अगर वो समय बैटेन खाद आत्मिर्वर्वर्था के रास्ते पर चलता तो आहां के लोगों का जीवन स्थर ग्यू जाता और सामाज एक तनाव खेलता आएए देखें की असंका के पीछे क्या कारण था कर की मांग भी बढ़ने लगी किरसी उत्पाद महेंगे होने लगी और दूसरी तर बड़े स्वामियों के दवाव में सरकार ने मक्का के आयत पर भी पावंदी लगा दी जिन कानूनों के सारे सरकार ने यह पावंदी लगा लागू की थी उन्हें कौन लोग इसे भी याद लगा और आप भी जांते हैं कि सामान ने सीफी बात है कि जन्तंख्यां बढ़ेगी तो इस तरह कर्थ पतार्तों की मांग तेजीं से बढ़ेगीễं कौन लोग के नरस्त हो जाने के बाद बहुत कम कीमत पर खाथपतार्तों का आयत किया जाने लागा आयातित पर खेती बंद हो गई और हजारों लोग बेरोजगार हो गए गाहों से उजड़कर बे या तो सहरों या फिर दूसरे देशों में जाने लगे यह इस्तिती आप भी आज भी देखते हैं आप लोग कई बार आपने देखा होगा कि जो बाहरी देशों से हमारे यहां ख़द आ लिजे आपके देश में कोई उत्पादन कर आए किसान उगा रहा है गयूँ को तो उसका ख़वर्च आ रहा है एक किलो गयूँ को उगाने में 15 रुपे और बाहरी देशों से अगर आपके यहां गयूँ आए और वो 10 रुपे में वेह जाने लगा तो आपके देश के हमार और बरावर पर पहुंच जाते जब खादपदार्थों की कीमतें गिरावट आई तो बेटेन में उब्भोक का इस्तर बढ़ गया 19 सदी के मत्रम से बेटेन की उद्धों के प्रगति का भी तेजी रही जिससे लोगों की आये में विद्धी हुई इससे लोगों की जब खादपदार्थों का और गी जादा मातरा में आयात होने लगा पूरवी यूरो, रोस, अमेरिका, औस्टेलिया दुनिया के हर हिस्से में बेटेन का पेट बनने के लिए जमीनों को साफ करने करके खेती की जाने लगी खेती के लिए जमीन को साफ कर देना ही काफी नहीं था खेती हर इलाकों को बंदरगाओं से जोडने के लिए रेलेवे की भी जरूरत थी जानदा तादाद में माल दोलाई के लिए नई गोदियां बनाना और पुरानी गोदियों को फैलाना जरूरी था नई जबीनों पर खेती करने के लिए आवस सकता कि दूसरे इलाकों के लोग वहां कर आकर बसें यानि नए गहर बनाना और नई वस्तियां बनाना भी जरूरी था इन सारे कामों के लिए पुझी और सरम की जरूरती इसके लिए लंदन जैसे वित्तिये केंदों से पुझी आने लगी अमेरिका और उस्तेलिया जैसे जिन इसतानों पर मजदूरों की कमी थी वहाँ लोगों को ले जाकर बसाया जाने लगा यानि स्रम का प्रभाव होने लगा एक जगे से दूसरी जगे है काम करने के लिए लोग जाने लगे और खेती में आपने देखा है जंगलों को भी साफ करने लगे इसी समय तो आपने देखा है पर बाद छोड़कर दूर दूर की देशों में जाकर काम करने लगी रोजगार की एक तरह से आप कह सकती तल्यास इस पिक्टर्स को आप देख रहे हैं अमेरिका को रवाना होती आप रवासियों से लदे जहाज का चित है इम्डलू, रेडले नैं 1859 के बाद की जारी है कफि 1859 की जिस समय हमारे देश में हिक्षीम होता है समझ रहे हैं इसी समय यह 1817 में ही दूगा था ग तो आप समझेए कि आहिंसा के रास्ते पर चलकर भी आ जाती मिल सकती है। जहाज पर चड़ने का इंतजार करते आयरी सा बेवासियों के चित। माइकेल, फिट्ज, जेराल्ड, 1874 की बात है। यानि कि एक जगे से दूसरी जगे काम करने के लिए लोग जाती हुए। 1890 तक एक बैस्विक क्रिसी अर्दविवस्था सामने आ चुकी थी। इस गटना के साथ थी सरम विस्थापनों और रोजानों, पूंजी प्रवा, पारस्तितिकी और अखनीक में गहरे बदलावा चुके थी। अब भोजन किसी आसपास के गाउं या कस्वे से नहीं बलकि हजारों मील दूर से आने लगा था। अब अपने केतों पर खुद काम करने के वाले किसान ही खाद पदात पैदा नहीं कर रहे थे। अब यह काम ऐसे उद्दोगीक मजदूर करने लगे थे जो संभावता हाल ही में वहां आये थे। और ऐसे केतों में काम कर रहे थे जहां महज एक पीडी पहले संभावता खेट जंगल हुआ करते थे। यानि कि कुछ समय पहले जंगल हुआ करते थे। उनी को साफ करके इस तरह के खीत बनाए गए। खाद पदार्तों को एक जगह से दूसी जगह पहुंचाने के लिए रेल-वे का इस्तिमाल किया जाता था। रेल-वे का नेटवर्ग इसी काम के लिए बिच्छाय गया था। पानी के जहाजों से इसे दूर देसों में पहुंचाया जाता था, इन जहाजों पर दच्छन यूरोप, एसिया, अफिका और केरी वियाई दूइपसमों के मजदोरों से बहुत कम बेतन पर काम करवाया जाता था, अभी आप देखते हैं हमारे देश से और अफिका से सबसे आप देखते हैं, अमेरिका में काम करने के लिए लोग जाते हैं, किस के लिए जाते हैं, क्योंकि आपने देखा है हमारे देश के सस्ता सरम मिल जाता है, आप समझ सकते हैं कि आप अपने ही देश की इस्तिती ले लिए, अभी आप भी जानते हैं कि 4-5,000 रुपे में एक को तो इन्हीं तरह से आप सोचिए कि एक कोई भी व्यापारी या कोई भी देश है, वो किसलिए व्यापार करेगा, किसलिए कोई गुतफादन मतलग कोई फैक्टरी चलाएगा, लाब की लिए, वो क्या चाहिएगा, कि सस्ता सरम मिल जाए, सस्ता आप सभी सुब्धाय मिल अधिक से अधिक लावो, आगे बरते हैं बहुत छोटे पिरावाने पर ही, सही, लेकिन इसी तरह के नाटकी बदलाव में, अपने यहाँ पंजाब में भी देख सकते हैं, यहाँ बेटिस बारत सरकार्ने अर्द, रेविस्थानी परती जमीन को उपजाओ बनाने के लिए, नहरों का जाल बिछा दिया, ताकि निरयात के लिए गहों और कपास की केती की जाए सके, नए नहरों की सिचाई वाले इलाकों में पंजाब के अनिस्थानों की लोगों को लाकर बसाए गया, उनकी बस्तियों को कैनाल कॉलोनी नहर बस्ती का कहा जाता था, भोजन जो सरफ एक उधारन मात है कुछ ऐसी ही कहानी कपास की भी थी रही है जिनकी जिसकी दुनिया वर में बड़े प्रमान पर खेती की जाने लगी थी ताकि वेट इस कपड़ा मिलों की मान को पूरा किया जा सके रवड की कहानी भी इसी तरह इससे अलग नहीं है विविन चीजों के गु आलीस फीस दी गुना विद्धी हो चुकी थी इस ब्यापार में लगबग आप साथ पिती सत हिस्था प्रात्मिक उतपादों यानि गयमो और कपाश जैसे किरसी उतपादों और कोईले जैसे खनीज पदार्थों का भी है याद रखिए अंग्रेजों के आने के बाद देशानी ना हो तकनीक की भूमक्या की अगर बात करें तो इस गटना किरम में तकनीक की क्या भूमक्या रही है रेलेवे भाब के जाद टेली गराफ ये सब तकनीक की बदला वहुत महत्पून रहे हैं उनके बिना उन्नीस भी सदी में आए परिवर्तनों की कल्पना नहीं सुधार किया गया तेज चलने वाली रेलगाडियां बनी भोगियों का भार कम किया गया जल्पोतों का अकार बढ़ा जिससे किसी भी उतपात को खेतों से दूर दूर के बाज़वरों में कम लागत और जन्दा आसानी से पहुंचाया जा सके एक बार अभी सुनिये 1947 के बा आपत हो जाता है हमारे देश में लेकिन इससे पहले आपने देखा है कि बहुत बड़ी मातरा में हम लोग आयात करती थी अमेरिका जैसे देशों सी एचित आपको दिख रहा होगा इसकीन कर दा इसमेथ फील्ड किलब पसु बाजार 1859 में इल इस्प्रेटेड लंदन यू इसमेथ फील्ड के पास एकविसाल मुर्गी एवं मास बाजार खोला गया था जहां से देश के सभी बड़े मास आपोर्ती केंदों को रेलवे लाइन जाती थी यहां आप देख रहे हैं यह हैं पसु मास उत्पादों के व्यापार से इस पिक्रिया का च्छान राजा मिलत प्रिया आप गया जाता है और 1870 के दसक तक अमेरिका से युरोप को मास का निरयात नहीं किया जाता था उस समय के वल जिंदा जानवर ही भेज़े जाती थे जिनें यूरोप लाग ले जाकर ही ताटा जाता था लेकिन जिंदा जानवर बहुत जाना जगए गिरते थे के गरीबों की पहुंच से बाहर था, दूसरी तरह उची कीमतों के कारण मास उतपादों की मांग और उतपादन भी कम रहता था, नई तकनीक आने पर या इस्तिती बदल गई, पानी के जहां जो में रिप्रजेरेशन की तकनीक स्थाफित कर दी गई, जैसे जल्दी खराब ह होने वाली चीजों को भी लंबी यात्राओं पर ले जाया जा सकता था, आपकी याद देखते हैं कि आप जो भी मास लेते हैं, जो भी आप लोग खाते होंगी कई लोग, तो आप लोग ताजा कभी-कभी आप देखते हैं कि ताजा नहीं लेते हैं, फ्रेजर में रखा रह यार्ब कि ऐसा भी होने लगे आप सुचिए कि इने धूर्भ कि ईनका मास इस तरह से हमारे देस में व्यूल जाये कि इनका मास अभी भी कही जगह व्यूलें डेखने को मिलती है इनका मास काटकी, इनके गffen खराब सामान एक हमें जोंग खाने लिए प्यायक है उसे काटकर एक मतलब इस तरह से पैकेट बनाये जाएं कि भेजने लगें, एक जगे से दूसरी जगे सप्लाइए करने लगें तो आप सोचें कि गाउं में ही इस तरह की बात होने लगीगी, कि वहां से मास काटिये और जो जरूरत का सामान है, उसे निकाली और बाकी वहीं फेक दीजेए तो यही हुआ करता थे, Europe में आप देख रहे हैं कि जब जिन्दा जानवरों कुलाते थे, कई मर जाते थे, कई वीमार पढ़ जाते थे, आप समझ रहे हैं कि मतलब बहुत थानी हुआ करती होगी, उसके बाद आप देख सकते हैं कि बगला हुआ तकनीक आई और आपने दे के लिए नियोजी लेंड सब जगे से जानवरों पी वज़ये उनका मासी एउरोप पे जा जाने लगा इससे ना के बल समुद्री आत्राओं में आने वाला खरच कम हो गया बलकि एउरोप में मास के दाम भी गर गए उरोप के गरीमों को जिंदा विवित्ता पूर्ट खुरा लगा आपि इसके व्याट पर आप चलिये मानली ये कि दस बकरी ले जा रहे है और अगर आप चाहे तो एक बक्री की जगे मास की, अगर मास में हम लोग इनें बदल ले, काट कर ले जाए पुरा मास निकाल के, जो जरूरत का है तो एक बक्री की जगे पूरा सोचिये जो दस बक्री होगे उनका explodes in time आ जाएगा मास में अगर हम लोग इनें बदल के करें तो इसमें क्या होगा कि अधिक से अधिक उपयोगी ही सामानम लोग दूसरे देश में भीज पाएगे बाकी का जो उपयोगी नहीं है उसे फेक देते हैं ठीक है इससे देख रहे हैं आप लोग मास्क को अले किसांद्रा जल्पोत पर लाजा जा रहा है इल इस्टे ट्रेड लंदन नीवीज 1878 की बाते मास्क का निर्याद तभी संबह हो पाया है जब जहाजों को ठंडा रखने की विवस्ता कर ली गई है क्या होता है कि मास्क खराब भी हो जाते हैं कोई भी बस तु है ther procurement की खराब होने वाली तो वो खराब हो जाती है लेकिन आप देखते हैं तो आज तो आप लोग दूद का भी देख्ते हैं कि सुबवी पहले क्या हुगआ करता था कि दूद सुबवी खराब हो जाता था लेकिन आज हम लोग देखते हैं 102-3 दिन तक भी रखा रहता है दूट आप लोग कही सब्जिया में देखते हैं कि फिरेज रखे रहते हैं आप लोग उसमें आप लोग रख देते हैं और 4-5-6-6 दन काम चलाते हैं ठील है तो यह सोविधा है एक तरह से तक्नीक का ही तो फायदा है समझ रहे हैं आप लोग अब हम बात करते हैं 19-20 सदी के आखिर में उपने वेशवार 19-20 सदी के आखिर में आखिरी दसकों में ब्यापार बढ़ा वो बाजार तेजी से फैलने लगे यह केबल फैलते ब्यापार और समपनता का ही दौर नहीं था हम इस फिक्रिया के स्याय पक्च को भी नज़्यर अंदाज नहीं करना चाहिए ब्यापार में जापे और विस्व और दुवस्ता के साथ निकटता का एक परिड़ा में यह भी है कि दुनिया के बहुत सारे भागों में सुतनता और अजीब का के साधन चिनने लगी उननीसवी सदी के आखिरी दसकों में इउरोप पीयों की विजयों से बहुत सारी कश्टदायक आर्थिक सामाजी और पारस्तित की यह परिवर्थन आये और ओपन इवी से समाजों को विस अरद्वरस्था में समाहित कर लिया गया इसका सीधा सा मतलब है कि आप लोगों ने देखा होगा कि एक समय हमारे यां के जंजातियों पर कमी किसी तरह की पिती बंद नहीं लगाए गये कोई भी राजा महरा जा हुआ हो अंग्रेजों की पहली की बात कर रहा हुए है एक तरह से जंगलों की स्वामी हुआ करते थे बो जिस भी पेड़ को काटना चाहे हैं जहां भी बस नहीं बस सकते थे लेकिन आपने देखा है कि अंग्रेजों के आने के बात तरह-तरह की पि दिवासी आंदोलन, समझ रहे हैं आप लोगा, तो इससे ये भी फरक पड़ा है कि उपने विल्स वास से, यानि कि अंग्रेजियों के ब्यापार जो भी इस तरह की ब्यापार नेती हुए, कि कई सामाजे पिताये भी बंद होने लगी, हमारे देश में भी आपने देखा है कि कई तरह की सामाजिक आंदोलन भी हुए हैं, तो ये क्यों हुए, क्योंकि इसमें बदलाओ किया जा रहे थी, और ये बदलाओ समाज के विपरीद थी, जरा अफीका की मांचित को देखे, आप आएंगे कि वहां की कुछ देशों की सीमाएं, तो बिलकुछ सीधी लकीर जै तो ने अपने अपने एलाके बाटने के लिए प्रा इसी तरीक का साहरा लिया, और 1885 में यूरोप के तागतवर देशों की वर्लिंग में बैटन हुई, जिसमें अपीका की नक्से पर इसी तरह की लकीरें कीच कर उसको आपस में बाट लिया गया, ये 1885 की वही बात है, ज ये उससे पहले आप देखते थे कि अलग-अलग संगठन हुगा करते थे, सभी को साथ लेने की ये कोई विवर्श्था नहीं थी, ये संगठन आया हो, सब को जोड़कर आंगे एक दिसा दी, आंदोरन को, अब आप सूचिए कि चलिए आप लोग माल लीजे कि आप भारत ह हमारे देश के कुछ सकती साली आप सूचिए लोग जाएं और हो कास ऐसा हो, ठीक है? चायना पर कबज़ा कर लेते हैं, चायना पूरे हमारे अंदर में आ जाता है, दस सकतियां हैं हमारे देश में, ठीक है? दस सकतियां वा आपने अपने बटवारी को लेकर लड़ती जग यहां करेंगी, तो यही हुगा अफीका में भी, आप देख रहे हैं यह मुरक्को, अल्जीरिया, इस्पैनिस सहारा, रियो डीजिनो, औरो, पोर्ट गीनो, सेरा, लियोन, आईवरी कोष्ट, दच्छिड अफीका, मेडागासकर अफी की, पूर्वी अफीका, जर्मन दच्छे रोड इस्या, यह दच्छिड अफीकी गड़रा जो ही है, जहां हमारे देखी भी कुस्तमय के लिए रहे थे, यह जो आपको देख रहा है, यह किसका है, यह है जर्मन का, यह आपको देख रहा है, यह बेल्जियन का, यह आपको देख रहा है, यह है बेटेस का, और यह आप देख रहा है, यह फ्रेंच, क्या है फ्रेंच का, और यह सब देख रहा है आपको, यह, यह है जर्मन का, यह आपको देख रहा है, यह है, यह, देख रहा है, यह तालवी का, और यह देख रहा होगा आपको, यह है पुर्दगालों का, किसका, पुर्दगाली का, यह आपको देख रहा होगा, यह है Spanish का, और पाकी यह है Baptist Dominion का, और फिर आपका सुतंत बचता है, कुछला का सुतंत, तो एक तरह से कहिए कि बटवारा हुआ है इन सक्तियों में, यह सभी मुख सक्तिया हुआ करती थी, यह सभी, और इनके बीच अफीका को लेकर जो भी जग जगता हुआ, उसके बाद बांट दिया गया है, ठीक है, उन्नीसवी सदी के आखिर में बैटेन और फ्रांस ने, अपने सासन वाले बिदेशी, छेथपल में वारी बिद्धी कर ली थी, वेल्जीम और जर्मनी नए उपनिविसिक तार्टों के रूम में सामने आए, पहले इस्पैन की कबजे में रह चुकी, कुछ उपनिविसवादों पर कबजा करके 1890 की देसक में, आकरी वरसों में सविप्तराज अमेरिका भी उपनिविसिक तागत बन गया था, यानि कि अमेरिका भी इन सकती साली देसों में जाकर खड़ा हुआ, आईए देखें कि अपीका का माल चीते था, ठीक है? आज आप लोग इसे ही तो अपीका कहते हैं, अपीका माली, इस बॉक्स को भी देख लेते हैं, मद अपीका में सर हेनरी, मॉर्टन इस्टैनली, इस्टैनली एक पत्कार और खोची थी, निवार्ट हेरर्ड ने उन्हें कई साल पहले अप इस्टैनली और अमेरिकी अन्वेसकों की भाती, इस्टैनली भी हत्यारों से लेस होकर गए थे, उन्होंने वहाँ जाकर इस्थानिये सिकारियों, इयोद्धाओं और मजदूरों को एकटा किया, इस्थानिये कभीलों के साथ लड़ाईयां लड़ी, अपीकी भूदेश की हपड़ताल की और विविन इलागों की नक्से भी बनाए, बाद में इनको जो अन्वेसनों से अपीका को जीतने में महदत भी मिली, ऐसे बोगोलिक अन्वेसन केवल बिज्ञानिक जानकारियां एकटे, एकटना करने की सामानिक्छा से पेरित नहीं दोती, उनका समराजव ट्रेड लंदन इस वेपर है अठारे सो एकट्टर की एकट्टर है, अब बात करते हांगे हम लोग, रेंडर पेष्ट या मवेसी पिलेड यानिकी बीमारी, अफीका में अठारे सो नब्बे की देसक में, रेंडर पेष्ट नामक बीमारी बहुत तेजी से खैल गी, मवेसीयों में पिलेड की तरह फैलने वाली, इस बीमारी से लोगों की अजीब का विस्थानिय और द्विस्ता पर गहरा असर पड़ गा, यह इस बात का अच्छा उधारन भी है, कि ओपने वेसिक समाजों पर यूरोपी है, समराजवादी ताक्तों के परवाव से बड़े रख दिया, दुनिया के साथ उनके संबंदों को नई सकल में ढाल दिया, जिसके हम लोग बीमारीयों की बात कर रहे थे न, उसी कित बात कर रहा हूं, पराचिन काल से ही अफिका में जर्मन जमीन की, कभी कोई कमी नहीं रही, जबकि वहां की आबादी बहुत कम थी, कहां क अफिका महादीक की बात कर रहा हूं, सदियों तक अफिकियों की जिंदगी, बहुत काम का जमीन और पालतु पसू के सारी चलता रहा है, वहां पैसे या बेतन पर काम करने का चलन नहीं था, उननीसमी सदी के आखि में, अफिका में ऐसे वो बोगता सामान बहुत कम थे, ज बेतन के लिए काम करने की क्या जरूरत है, उननीसमी सदी के आखि में यूरोपिय ताक्तें अफिका के विसाल, भूचित और खनित भंडारों को देखकर इस महादीक की और आकलसित हुई, और यूरोपिय लोग अफिका में बागानी केती करने और ख़दानों का दुहन करन चाहते थी, ताकि उन्हें बापस यूरोप भेजा जा सकी, लेकिन वहाँ एक ऐसी समस्या पेस आई, जिसकी उन्हें उमीद नहीं थी, वहाँ के लोग तनक्वाय पर काम नहीं करना चाहते थी, यानि कि बेतन पर काम नहीं करना चाहते थी, मजदूरों की भरती उन्हें अ ख़दानों में काम करता हूँ, कास्टकारों को उनकी जमी से हटाने के लिए उत्तरादिकार कानून भी बदल दिये गए, नए कानून में यह विवस्ता कर दी गई कि आप परिवार के केबल एक ही सदस को पैत्तरक संपत्ती मिलेगी, इस कानून के जरी परिवार के बाकी लो एक तरह से आप कह सकते हैं कि आप किसी गाव में जाते हैं, कोई फैक्टरी चालू करते हैं, वहां के लोगों काम करने के लिए बेतन पर तयार ना हो, और आपको इस तरह की सहमेकों की जरूरत है, तो आप क्या करेंगे, कई तरह के हाथकंडे आप भी अपनाएगे, तो इ मुझगार की तलास में दूसरे जगे काम तो करेंगे, पैसे की चाहत में, तो ऐसी तरह के कई कदम उठाएगे, यह आप देख रहे हैं कि याफीका, दचिर अपीका के, ट्रांसवाल स्वड खदानों में खुदाई करती हुए मजदूर, दाग्राफिक 1875 का चित्थे, ठी विट बॉट, सरेंड, मैं सौनी की खोज, खोज के बारे में तो बीमारियों और मौत की आसंका, बारास्ति की कटनाईयों के बाब जूद यूरोप के लोग इस अलाके की और दौट पड़े, अठारे सुनब्बे की दसक तक आते आते, दुनिया भर की सेना, सोना उतफादन में अफिका एक का हिस्ता, 20-30 से लिव उपर जा चुका था, आप एक तरह से कह सकते हैं कि यूरोप में मतलब आप समझे कि अफिका में सबसे जना सोना देखने को मिलना अता आपका, फिर आपका अफिका में जो रेंडर पेष्ट नामक बीमारी थी, इस बीमारी ने सबसे पले 1880 के दसक में आकरी सालों में दिखाई दी, उस समय पूर्भी अफिका में एरिटिया परहमला कर रहें, इतालवी सेनिकों का पेट भरने के लिए एस याई देशों से जानवर ल एक जगह से दूसरी जगह पसू बेज रहें, और यह पसू की बीमारी थी, तो एक क्या करेगा कि उन्हीं पसू के जरीए एक देश से या एक महादीब से दूसरे महादीम में आसानी से पहुंच जाएगी, तो यही इसी समय भी देखा गया, अफिका के पूर्भी हिस्से स महादीब में दाखिल होने वालिय बीमारी जंगल की आग की तरह पश्चमी, अफिका की तरह अफिका की तरफ बढ़ने लगी, 1892 में अफिका के अटलांटिक तरफ पर जा पहुंची, पास साल बाद एक है, अफिका के धोर दच्छणी हिस्सा तक भी पहुंच गई, लोगों का भी यही हाल था, इंसानों का भी यही हाल था, कि आप सोचिए कि अगर छोटी माता या वड़ी चेशक इस तरह की कोई वीमारी आई, गाउं के गाउं साथ कर दिये कर, कई देश साथ हो गय से, तो इसमें भी यही देखा गया कि नब्वे किती सत्ता का आप प्रशूद बनक करने तथा अफीकियों को सरम बाजार में ठकेलने के लिए, वहां के बागान मालिकों और खान मालिकों और ओपनेवे से सरकानों में बच्चे खुचे पसू भी अपने कपचे में ले लिए, बच्चे खुचे पसू संसादनों पर कपचे से येउरोपिय अपनेवे सकारों को पूरे अफीका को जीतने या गुलाम बना लेने का बहत्तरीन मौका हाथ लग गया था, उननीस भी सदी के दुनिया में के अन भागों पर पस्च्चमी आकमर बजय के पैडामों के यसी और भी कहानिया देखने को हमें देखी जा सकते हैं, एक तर ऐसे मतलब आप किसी तरह के वरेटाचान नहीं कर रहे हैं, तो आपसे सभी लोग नाराज रहेंगे और आपको असिस करेंगे कि आपको भी इसमें सामिल कर लिया जाए, और आपके आज पास इस तरह का जाल बिचा देंगी, कि आप मजबूर होकर आप भी सामिल हो जाएंगे, तो इसी तरह का उन्होंने भी अफिका में भी यही किया, कि आखिर वो लोग दूसरे यानि कि उन लोगों के उपर निर्भर हो जाएं एक तरह से, वो जैसा कहें वैसा कहें, इसलिए तरह तरह के हतकंडे अपनाए गए, बारत से अनुबंदित सेमिकों का जाना, बारत से एक जगे से दूसरे जगे ले जाने वाले किसां जो भी सेमिक थी, काम करने वाले थी, इन्हें ही आप लोग ग्रमिटिया कह देते हैं, या कर अनुबंदित कह देते हैं, ठीक है, सेमिकों को ले जाना भी 19-20 सदी की दुनिया की विवित्ता को पितिवंदित करता है, एक ज यह अतेज आर्थिक बिद्धी के साथ जंता के कष्टों में विढ़ी कुछ लोगों की आयमें विढ़ी और दूसरों के लिए बेहसाफ गरीवी खित्रों में भाधी तक्निकी प्रक्यिती और दूसरे छित्रों में उत्पीडन के नए रूपों की इजाद की दुनिया भीर आप लोग आज रेड इंडियन कहते हैं, ये कहां से गए हुआ हमारे ही देश थी, आज आप देखते हैं कि तमिल मुद्दा बना रहता है स्री लंका में, ये कहां से वहां पहुंचे तमिल में, इसी के लिए गए थे चाय बागानों में काम करने के लिए हमारे भारत से, और वहीं इस्ताई रूप से बस गए, और आज भी देखते हैं बसे हुए हुए हुए, उननीसमी सदी में भारत और चीन के लाखों मजदूर, मजदूरों को बागानों, खदानों, सड़क और रेल्वे निर्बार परियुजनाओं में काम करने के लिए दूर-दूर के देशो मजदूर अपने मालिक के बागानों के पांस साल काम कर लेंगे, तो भी सवधिस लॉट सकेंगे, एक आप लोग उनने साउट की कोई मूभी है, आप लोग देखते हैं कि कोई क्या करता है, कि उन्हें एक तरह से इसी तरह का अग्रिमेंट कर लेता है, और विदेशों में किया जाता था उस समझें, देखिए आपको समझ में आना चाहिए, मैं तो करता हूँ कि किसी भी तरह से आप लोग समझें, कहीं से भी कोई भी उधारन अपूट कर सकते हैं, सामिल कर सकते हैं, भारत की ज्यांदातर अनुबंधी सेमिक, मौजूद पूर्वी उत्तरपिद अनुद्धेस बिहार, मद्ध भारत और तमिलाणों की सुखे इलाकों से भूआ करते थे, आज भी आप देखते हैं कि यहीं इस सेमिक आज भी यहाँ उत्तर प्रदिश, बिहार, मद्ध पिदेस हो गया, यहाँ आज भी देखने को मिलते हैं आपको, और आज भी आप जमीन का भाड़ा बढ़ गया था, खानों और बागानों के लिए जमीनों को साब किया जा रहा था, इन परीवतनों से गरीवों की जीवन पर गहरा, असर पड़ा, वेबटाई पर जमीन तो लेते थे, लेकिन उनका भाड़ा नहीं चुका पाते थे, उन पर करजा चड़ने लखा, काम की तलास में उन्हें अपने घर बार छोड़ने पड़े, बारती अनुबंदी सेमिकों को मुकरूप से करीवे आई, दो इपसमोर, मुकता, तिनीदाद, गुआना, सुरे नाम, मौरीसस या पर फीजी ले जाया जाता था, तमिला अपरवासी, सिलोन यानि के जि यह आपके सामने पिक्ष है, दिख रही होगी आपको, तिनीदाद के एक कोको, बागान में काम करते भारती है, गर्मिटिया मजदूर, उननीस वी सदी का प्यारम की बात है, मजदूरों की बंती का काम मालिकों के एजेंट किया करते थे, और एजेंटों को कमीशन मिलता थ बहुत सारे आप्रवासी अपने गाउं में होने वाले उत्फीरन और गरीवी सी बचने के लिए इन अनबंदों को माल लेते थे, एजेंट भी भावी आप्रवासीयों को पुर्सलाने के लिए जूटी जानकारियें देते थे, कहा जाने लगा कि यात्रा के साधन क्यों हों और नई जगे पर काम और बाजीवन के हालात कैसे होंगे, इस बारे में उन्हें सही जानकारी नहीं दी जाती थी, बहुत सारे आप्रवासीयों को तो यह भी नहीं बताया जाता था, कि उन्हें लंबी समुद्री आत्रा पर जाना है, अगर कोई मजदूर अनबंद के आप समझें कि उस समय भी अफ़रण इस तरह के किड़नेपिंग की बात होती थी, और एक बात और आप, कोई दूसरा बिकल्प भी तो नहीं था, आज आप लोग एरान को ले सकते हैं इस मामले में, कि आपने नेखा है कि एरान चारों तरफ से घर चुका है, कि एरान पर ब एक मजलब एक तरह से फसाने वाला काम करता है, कि एक समय आप सोना करते थे कि साहुकारों का काम हुआ करता था, कि ब्यात रिट दीजिए, रिट इतना दे दीजिए कि सामने वाला दब जाए आपकी रिट के नीचे, फिर उसका ब्यात चुकाने के लिए भी आपके ही उप बहुत सारे लोगों ने नई दास्पिता का भी नाम दिया। बागानों में या कारिस्तल पर पहुंचने के बाद मजदूरों को बता चलता था कि वे जैसी उमीद कर रहे थे। जहां यहां बैसे आलात नहीं है। नई जगय की जीवन या कारफ इस्तितियां कटोड थी। मज ऐसे मजदूर पकड़े जाते तो उन्हें भारी सजा भी दी जाती थी। बहुत ने अपनी पुरानी और नई इस संस्कितियों का सम्वेशन्ट करते हुए। बैक्तिगा तो सामुईक आत्मा भी विक्ति के नए रोप खोई लिये थे। तिनी दाद में मुहर्म के सालाना जुरूज को एक विसाल उत्सवी मिला की रूम में दे दिया गया। इस मेले को होसे एमाम होसेन की नाम पर नाम दिया गया। उसने सभी धर्मों और नसलों को मजदू हिस्सा लेते थे। इस पेकार रास्ता फर्यान वाद नामक बिद्रोही धरम जिसमें जमेका के रेगे गायक वो माले ने ख्याती के सिकर्प पहुंचा दिया बिद्रोई धरम में भी भारती आगरवासी ओक करीविया इस दुई सम्भू के भी इन संबंदों की जलग देखी जा सकती है तिनीदाद और गौानाग में मसूर चटनी में उचिक भी भारती आपरवासीयों के वहाँ पहुंचने के बाद सामने आई रजनात्मक अभीवेक्तियों का ही उधारने सांस्कितिक समागम के ए रूप स्वरूप एक नई बेस्विक दुनिया के उधर की पिक्रिया कांग थे यह ऐसी पिक्रिया थी जिसमें अलाग लेक्स्तारों की चीज़ें आपस में खुल मिल जाती थी उनकी मूल पहिचान और विश्ष्टाएं गुम हो जाती थी और बिलकुल नया रूप सामने आताता है आप समझे कि आप लोग कहीं जाते हैं आप सोचे आप भारत से हैं कोई चीन से है, कोई किसी और दिश से है कोई एरान से है, कोई आप समझे कि साउधी अरब से कोई अफगानिस्तान से है, कोई अमेरिका से कोई फ्रांस से है एक जगह रहेंगे तो आप समझते हैं कि एक दूसरे से आपका बात भी होगी और आपकी संस्किति का भी एक दूसरे में मेल होगा समय रहें चित पंदरए को देख रहे होगा आप लोग दिख रहा है इस सिनाक्त के लिए गर्मिटिया मजदूरों के चित मालकियों के लिए इन मजदूरों के नाम नहीं बलकि उनकी संख्या क्या ही मत होता था आज समझ सकते हैं कि इतनी बुरी स्थिती रहती होगी कि उनके नाम की वज़ा उनकी उन्हें एक संख्या दे दी जाती हो जान्दातर अनुबंदी सेमेक अनुबंध समात्थ हो जाने के बाद भी बापस नहीं लोटे जो आप बापस लोटे उनमें से भी वाधिकान स्केबल कुछ समय तक यहां बिता कर फिर अपने नई ठिकाने पर बापस चले गए इसी कारण इन देसों में भारती मूल कि लोगों की संख्या बहुत जान्दा पाई आती है और इस संख्या को आज भी हम लोग देखते हैं इस संख्या को सबसे जान्दा हम भी हम लोग देखते हैं क्या आपने नोबल बुरुष का वजेता साहित बी एस नायपॉल का नाम सुना है आपने आप में से कुछ लोगों ने बेष्ट इंडीज के किरकेट खलाड़ी सिबन रेन चंदपॉल और राम नरेश सरवन का नाम भी सुना हुआ क्या आपको कभी ऐसा लगता है कि उनका नाम हम भारतियों जैसे क्यों हैं इसकी वज़ा यही है कि विभारत से गए अनुबंदित मजदूरों के भनसच है याँ कह सकते हैं आप लोग कि हमारे यहां से जो लोग गय उनके यही बच्चे हैं पेडिया हैं कि नाम इनकी हमारे यहां पढ़े हुआ आप लोगों भी कह देते हैं कि भारती अमोल के व्यक्ति को क्यानला नोवल पुरुसकार में ला हुआ है कि यानि कि भारत तर भारत का ही था यह आप देख रहे हैं गोई चित 16 एक अनुबंदित सेमिक गरिमिटियां मजदूर के अनुबंदिकी फॉर्म है बीसवी सदी की सुरुवाती सालों में सही हमारे देश के राष्टवाती नेता इस पेथा का विरोध करने लगे थी उनकी राय में यह बहुत अपमान जनक क्रूल वेवस्ता थी इसी दबाव के कारण 1921 में इसे खतम कर दिया गया लेकिन इसके बाद भी कई दसकत भारती अनुबंदित मजदुरों के बनसद कहरी वियाई दुई समों में बेचें अल्प संक्यकों का जीवन जीते रहे वहां के लोग उन्हीं कुली मानते थे और उनके साथ कुलियों जैसा बर्दाव भी करते थे नाइपॉल की कुछ कारंबिक उपन्यासों में बिचोर परायपन के इस एहसाफ को खूब देखा जा सकता है वहां जो लोग रहते थे भारती हैं लोग उन्होंने कई तरह के उपन्यास भी लिखे हैं कई तरह कि आप कह सकते हैं कि रचनाय भी लिखें, किताबें भी लिखें हैं, उनमें इस तरह का दरद आज भी देखने को मिलता है, यह आपकी एक गिर्मिटिया मजदूर की आप भी दी है, यानि कि उसकी कहात नहीं है, राम नारायंट तिवारी भारस से गए गिर्मिटिया मजदूर थे, जिन्नों ने 20 भी सदी के सुरवात में डेमे रारा में 10 साल काम किया, और उनके संस्कारण का एक अंसर, तमाम कौसिशनों को इबाप चुद, मैं उनकामों को ठीक से नहीं कर पाया, जो मुझे सौपे गए थे, कुछी दिनों के भी तर मेरे हाथ सब जगे से चिल गए, और मैं हफ्ते बाल तक काम नहीं कर पाये, जिसके लिए मुझे सजावी दे गए, और 14 दिन जेल में भी काटने पड़े, नए आपरवासियों को काम बहुत भारी पड़ता था, और वे दिन भार में अपना काम पूरा नहीं कर पाती थी, अगर काम संतोश जिनक पूरा ना हो, तो तनफ़ा भी काट ले जाती थी, इसलिए बहुत सारे लोगों को उनका पूरा वितन नहीं मिल बाता था, उन्हें तरह तरह से सजावी दी जाती थी, दरसल मैदुरों को अपने अनुबंद की अवधी भारी मुस्किल में दितानी पड़ती थी, यह आपक काम करने की सुतंता, यह बहुत मुस्किल से मिली हुई है, इसमें कई लोगों की बल्दानी है, कई लोगों का खून है, आप समझ रहे हैं, बड़ी आसानी से नहीं मिल गया, वो कहा जाता है ना कि आसानी से मिली हुई चीज की हम लोग कदर नहीं करते हैं, तो वैसा ही हाल इसके लिए आप लोग कभी इतियास में जाकर देख सकते हैं कितना अक्तियाचार किया है कितनी बुरी हालत रही है तब जाके हम लोग इस सिद्धी में पहुंची हुए अगर वो भी हम लोगों की तरह सोचते होते हैं कि मुझे क्या लेना देना जो हो रहा है चलने दीजे तो साइदा जी भी हम लोग गुलाम ही होते बात करते हैं विदेसों में भारतियों उद्धिमी यानि कि भारतियों जो उद्धिमी थी विदेसों में उनका क्या रहा और उस पर बात करते हैं बिस वाजार के लिए खाद पदात वाफसले उगाने के बास थे पूंजी की आवास सकता थी बड़े वागानों के लिए तो बाजार और बैंकों से पैसा लिया जा सकता था लेकिन छोटे-मोटी किसानों का क्या होता यही से देशी साहूकारों और महाजन दृमस में आते हैं जिसकी मिँद बात करता रहता हूं न की चीन, साहूकारों महाजन जैसा हो गया इनी के बात की जा रही है, यही हुए, क्या आपने सिकारी पुरी स्रॉप और नक्टु कुट्टई चित्ट्यारों के बारे में सुना है, उस समय उस बहुत सारे बैंकरों और ब्यापारियों में से एक थे, जो मत देवम दच्चनपूर एसिया में निरयातो नमुखी खेती क के लिए करज देते थे, इसके लिए या तो अपनी जेव से पैसा लगाते थे, या फिर एउरोपिये बैंकों से करज लेते थे, उनके पास दूर दूर तक पैस से पहुचाने की एक बेवस्तिक पद्धिती भी होती थी, यहां तक कि उन्होंने बेवसाहिक संगठनों और क अफिका में यूरोपिये उपनिविसकारों के पीछे, पीछे भारतिये ब्यापारी और महाजन भी जा पहुचे, हैदराबादी, सिंधी ब्यापारी, तो यूरोपिये उपनिवेसों से भी आंगे तक जा निकले, 1868 के दसक से उन्होंने दुनिया बर के बंदरगाहों पर बड़े-बड़े एंपोरियल खोलती है, इन दुकानों में सेलानियों को आकर से दिस्थानिया और विदेसी चीज़ें भी मिलती थी, यह एक फद्दा फूलबत फूलता कारोवार था, क्योंकि सुरक्चित और आराम दे जलपोतों के आज जाने से सेलानियों के संख्याव दिनों दिनों बढ़ रही थी, दिनों दिन बढ़ने लगी थी, अब बात करते हैं भारतिये ब्यापार, ओपने विजवाद, और वैस्विक विवस्था के बारे में, भारत में पैदा होने वाली महीन कपास का यूरोप ये देसों को निर्याद किया जाता था, यानि कि जो कपास का उतफाद में बढ़ने लगा था, इसी कारण वहां के वो दो पतियों ने सरकार पर दबाव डाला कि वह कपास के आयत पर रोक लगाए और इस्थानी उत्दुगों की रक्षा करें, हलस्वरूप, पैटन में आयतिक कपड़ों पर सीमा सुल्क थोप दिये गए, व चरण से सो लेरे हैं, तो इसी समय की बात है कि वहां की वहां के थियूगों कि आयतु कहता था, निरियात हती है हुगे कपड़े वह ważne है बड़े शोखी भया परगरते, देखा, और क्या हुग है आपने बात के दनों में देखा, इरूमें भी हमें कपास का उतफादन इस्ट इंडिया कंपणी हाउस लंदन का है इस्ट इंडिया कंपणी की दुनिया बर में चलने वाले कार्यों का क्यंद यही था 19 सभी सदाप्दी की सुर्वास से ही बैटिस कपड़ा उत्पादक दूसरे देशों में भी अपने कपड़े के लिए नए नए बाजार ढूनने लगी थे सीमा सुल्की की विवस्था के कारण बैटिस बाजारों से बेदखल हो जाने के बाद भारतिय कपड़ों को दूसरे इंतराश्टी बाजारों में भी भारी पितीस परदा का सामना करना पड़ा यदि भालती है निर्यात के आकणों का अध्यान करें तो पता चलता है कि सूती कपड़े के निर्यात में लगादा गिरावट की रुजान दिखाई देता है सन 1800 के आसपार निर्यात में सूती कपड़े का पितीसत था जो 1815 में गटकर 15 पितीसत रह जाते हैं और 1870 तर आते आते ही अनपात केवल 3 पितीसत रह जाते हैं एक समय आप भी अतिहास में पढ़ते हैं आप लोग कि हमारे यहां का जो कपड़ा होता था इसका कई देशों में इसकी मांग हुआ करती थी लेकिन उसके बाद क्या दिखा जाने लगा कि उन देशों में भी इस तरह के कपड़े बनाए जाने रहे तो हमारे देश से भी ब प्रिवित बस्तों का निर्याद घटना घटता जा रहा था उतनी ही तेजी से कच्छे मालों का निर्याद बढ़ता जा रहा था अब आप कह सकते हैं कि जैसे माल लीजे कि अभी हम लोग जो भी बनी बनाई चीज़ें बेज रहे थे उसे एक तरह से उनका निर्याद घट और कच्छे माल जो हमारे यहां था उसका निर्याद बढ़ जाता है अब हम उसे कच्छे माल भेज़ते हैं यहां से 1812 से 1871 की वीच कच्छे कपास का निर्याद 530 से बढ़कर 3530 कितना 3530 तक पहुच गया कपड़ों की रगाई के लिए इस्तेमाल होने वाले निर्याद का भी कई दसक तक बड़े प्रमाने पर निर्याद होता रहा है जैसा कि आपने पिछली कच्छा में भड़ा हुआ कि 1820 के दसक से चीन को बड़ी मात्रा में अफीम का निर्याद भी किया जाने लगा कुछ समय तक तो भारती है निर्याद में अफीम का इसा ही सबसे जानदर रहा है बैटिन की सरकार भारत में अफीम की खेटी करवाती थी उसे चीन को निर्याद करते थी अफीम के निर्याज से जो पैसा मिलता था उसके बदले चीन से ही आचाय दूसरे पदायतों का भी आयात करती थी ही आप संद्थ सकते हैं जो योरोपीय कंपनिया थी या सकतियां थी उन्हें पैसा वाह से लाने की जरुड़ता थी जिरूरतबर नहीं पड़ती थी विजैपस करते थी और यहीं से जो प्रेद थी जरुपरेट थे उसरे वह पूरी करते थी इसमें एक और दिखा गया कि आपने देखा होगा कि 1870 में आपके देश में चमपाराण सत्य गया होता है गांदी की चबी यहीं से उभर क्या आती है तो यह भी उसी समय की घठना है यह मतलब एक तरह से किसानों पर मतलब जवरजिस्ती के लागती आ गया था कि आपको नील की खिती करनी है या कोई और भी फसल का जो भी अंग्रेजियों के यह साब से अच्छी थी उन्हें मतलब आपको करनी है तो आपने देखा उसके बाद कई तरह किसके बिद्द्रों भी हुए है यह आप देख रहे होंगे चित साथ चित अठार है सूरत और उसके साथ बहने वाली नदी का दूर से दिखने वाला दिर्स है 17 सदी के दौरान और 18 सदी के दौर सुरू आती सालों में सूरत पश्चिमी भारत से होने वाली समुद्री व्यापार का मुख कैंद हुआ करता था 19 सदी में भारती वाजारों में वेटिस उद्दोगिक उत्फादों की बार ही आ गई भारत से बेटेन और सेस विस्ट को बेज़े जाने वाले खाद्यान वर कच्चे मालों के निर्यात में एज्यापा हुआ बेटेन से जो माल भारत भेजा जाता था उसकी कीमत भारत से बेटेन भेज़े जाने वाले माल की कीमत से बहुत जाना होते थी भारत के साथ बैटेन हमेसा ब्यापार अधीसेस की अवस्था में ही रहता था इसका मतलब है कि आप सी ब्यापार में हमेसा बैटेन को ही फायदा रहता था जैसा आज हम लोग चीन के साथ देख रहे हैं कि आज आप चीन को सबसे जादा फायदा देखते हैं आप अगर चीन से 100 रोपे का कोई सामन खरीद रहे हैं, तो हम केबल 8-10 रोपे का ही निर्याद करें हैं, चीन को बेंच रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि 90 रोपे का घाटा देखा जाता है, तो एक समय यही आपका यूरोप के साथ भी देखा जाता था, बैटेन इस मुनाफ दूसरे देश में होने वाले घाटे की भरपाई किसी तीसरे देश के साथ ब्याबार में मुनाफ़ा कमा कर की जाती है, बैटेन के घाटे की भरपाई में मदद देते हुए, भारत ने 19. सदी की विस्ट अर्दवस्था का रूप तह करने में एक एहम भूम क्या भी अधार की है, बैटेन के ब्याबार्च जो अधी से सांसल होता था, उससे तथाकति हॉम चार्ज देशी खर्चे का निप्टारा होता था, इसके तैद बितानी अफसरों और ब्याबारियों दोर अपने घर भेजी गई, निजी रकम भारतिये बाहरी कर्जे पर ब्याज और भारत म काम कर चुकी बितानी अफसरों की पैंसल सामिल थी, बहुत बुरी स्थिती रहती थी, आप सोचिए जो हमारे या जो भी अंग्रेज रहती थे, उनका भी खर्च हमारे या की जो अरत्विश्था थी उसी से उठाय जाता था, समझ रहे हैं तो, सत्रवी सदी के अंत्वे भ मचलीस, पट्रनम, मद्रास, गोवा, सूरत, यह आपका उपन, लाहर पाकिस्तान में अभी ही तो करेंट में है, यह आपका हिंद महासागर हो गया, ठीक है मसकट, पारस की खाड़ी, लासागर, यह इवरोप के राश्ते थे, मोजांबिक, ठीक है, यह आपका मलक का सद्धों के वीच अर्द्वस्ता देखते हैं, पहला महायुद्ध मुक्रोप से ईरोप में ही लड़ा गया, लेकिन उसके असर सारी दुनिया में मैसूत के गया, इस अध्याय में हम जिन चीजों पर विचार कर रहे हैं उनकी दृष्टी से एक मत्मूर प्रभाव यह भी सद्धों के आए, कि इस सद्धों ने भी सरद्वस्ता को एक ऐसे संकट में ढखिल दिया, जिससे ओबरने में दुनिया को तीन दसक से भी जाला समय लग गया है, इस दौरान पूरी दुनिया में चौतरफा आर्थे करिवं राजिंतिक आस्तरता बनी रही, और अंत में मान नौर ता एक और विनासकारी महायति की नीचे करा हैने लगी, और आप समझ सकते हैं कि जो पहला विस्तेव दुगा था, उसमें भी आपने देखा है कि हमारे देशत से ही काफियत तक भरभाई की गई उसकी, समाझ रहें, योद्धिकाली रूपांतर है, जैसा कि आप सभी जानते होगी कि पहला विस्तेव दो खेमों के बीच लड़ा गया था, एक पाले में मित्राष्ट यानि कि आपका बेटेन फ्रांस रूस थे, और दूसरे पाले में आप देखते थे केंद्रिय सक्तियां, यानि कि जर्मनी और टिया, हंगरी और ओर्टुमन तुर्की हुआ करते थे, एक केंद्र में आप कह सकते हैं कि एक तरफ आपके पाले मित्राष्ट हुआ करते थे, जिसमें आप बेटेन देखते थे, फ्रांस रूस को देखते थे, लेकिन जो सामने वाला पाला था, उसमें आप केंद्रिय सक्ति कहते थे, इसमें आप जर्मनी, औस्टेलिय अंगरी और टोमन हुआ करते थे अगस्त 1914 में जब योद्ध शुरू हुआ तो उसमय बहुत सारी सरकारों को यही लगता था कि यह योद्ध ज्यादा से ज्यादा किसमस तक खतम हो जाएगा पर यह यह योद्ध तो चाल साल से भी ज्यादा समय तक आपको देखने को मिलेगा मानो सब्धा के इत्यास में ऐसा वेशाड योद्ध पहले कभी नहीं हुआ था इस योद्ध में दुनिया के सबसे अभवा उद्धोगी कराश्ट एक दूसरे से जूज रहे थे और सत्क्रों को नेस्तान बूद करने के लिए वह यह पास बेहसाब आद्वनिक उद्धोग आद्वनिक उद्धोगी के उद्ध था इस योद्ध में मसीन गनों टैंकों हवाई जारियों रसानिक हत्यारों का भयानक फिरमाने पर इस्तेमाल भी किया गया ये सबी चीज़ें आद्वनिक विसाल उद्धोगों की तेन थी योद्ध के लिए दुनिया वर से आसंक सिप भाईयों की भर्दी भी कि जाने नहीं थी और उन्होंने विसाल जल्द पूतों बारेल गाडियों में भरकर योद्ध के मोर्चों पर ले जाया जाने था इस योद्ध में मौत और बिनास की जैसी बिवीश का अरची उसकी उद्धोगी के उउद्धोग से पहले और उद् इस यह समय भायरत लोटते हैं और गांदी जी भी कहते हैं लोगों को सामल करने के लिए भी तेयात्राइं भी करते हैं और यूरोप का साथ देने की भी बात करते हैं क्योंकि गांधी जी को लगता था कि एउरोप यह उद्ध खतम होने के बाद यह महाय उद्ध खतम होने के बाद हो सकता है कि आजादी हमें मिल जाए लेकिन बाब में देखा कि अंग्रेज के इस तर ऐसे पलट गए उन्हें ने कोई छूट नहीं नहीं हमें ठीक है मेटकों और घायलों में ऐसे जाना तक कामकाजी ओम की लोग थे इस माहा विन्याज के कारण यूरोप में कामकाज की लाइक लोगों की बहुत संक्या कम रही परिवार के सदस से घट जाने से योद के बाद परिवारों के आय भी गर गई और योद समंदी समगरी का उत्पादन करने के लिए उद्धों का पुनरगठन भी किया गया योद्धों की जरूरतों की मद्दे नजर पूरे समाज में को बदल दिया मर्द मोर्चे पर जाने लगी तो उन कामों को समालने के लिए घर की ओरतों को बाहर आना पड़ा जिन्हें अब तक केवल मर्दों का ही काम माना जाता था मर्द आप कह सकते हैं कि एक तरह से आप दी जानते हैं कि जब घर से मर्द चले जाते होगे तो महलाओं को वो काम करना पड़ता था जो पहले महलाएं करते थी इस पिक्चर्स को आप देख रहे होंगे साथ पित्थाम विस योदी के दौरान एक हतियार पेक्टरी में काम करती मज़ुदूर है योदी की जरुतों को पुरा करने के लिए हतियारों के उत्पादन में तेजी से जहापा हुआ यानि कि इस समय उत्पादन को चानदा ही देखने को मिला योदी के कारण दुनिया की कुछ सब से सकती साली आर्थिक ताक्तों के बीच आर्थिक संबंदे पूर्ट गई अब्वे देश एक दूसरे से वदला लेने पर उतारू थे इस योदि के लिए वेटेन को अमेरिकी बैंकों और अमेरिकी जनता से भारी कर्ज यवार लेना पड़ा फल्तवरूप इस योद में अमेरिका को कर्ज दार की वजए कर्ज दाता देश बना दिया यानि कि आप कह सकते हैं कि दूसरे को कर्ज देने वाला क्या कहलाता है कर्ज दाता जो लेता है वो कर्ज दार कहलाने जबता है कहने का असार है कि योद के बाद दूसरे देसों में अमेरिका बाद उसके नागरेकों की संपत्तियों की कीमत, अमेरिका में दूसरे देसों की सरकारों या पर उन नागरेकों की स्वामित तत्वा नेंतर वाली संपताओं से कहीं जानदा हो चुकी थी अब बात करते हैं योद्धोत सुधार योद्ध के बाद आर्थिक इस्तिती को पटरवी पर लाने का रास्ता काफी मुश्किल साबित हुआ योद्ध से पहले वेटेन दुनिया की सबसे वड़ी अद्वरस्ता था योद्ध के बाद सबसे लंबा संकट उसे ही जेलना पड़ा जिस समय बेटेन योद्ध से जूझ रहा था उसी समय भारत व जापान में उद्धो विक्सित होने लगी थी योदि के बाद भालती वाजार में पहले बाली वर्चस साली इस्तिती प्राप्त करना बेटेन के लिए बहुत मुश्कर भी हो गया था अब उसे जापान से भी मुकाबला करना था सो अलग योदि के खर्चों की वर्पाई करने के लिए बेटेन ने अमेरिका से जम कर करज लिए इसका पैड़ाम याए हुगा कि योदि खतम होने तक बेटेन भारी विदेशी करजों में दब चुका था योदि के कारण आर्फिक उचल उचहाय का माहोल पैदा हो गया था क्योंकि मांग उत्पादन और रोजगारों में भारी जापा भी हुआ था पर जब योद्ध के कारण पैदा हुआ उच्छाल सांथ होने लगा तो उत्पादन गिनने लगा और बेरोजगारी भी बढ़ने लगे दूसरी वह सरकार ने भारी भरकम योद्ध संबंदी ब्याय में भी कटोती सुरू कर दी ताकि सांतिकाली इन करों के सहारे ही उनकी भरपाई की जा सकी तकि इन सारे प्रयावसों से रोजगार भारी तारा में खतम भी हो गया 1921 में हर पांच में से एक बेटिस मजदूर के पास काम नहीं था रोजगार के बारे में वेचेनी और अनिश्चेता योद्धुतर बातवार्ण का अंग बने योद्ध के बात की बात की बात की जा रही है वह याद रखिए भारत में भी उसके इस्तिती बहु नहीं रही जो योद्ध से पहले थी आप समझे गांदी जी भी साथ दे रहे उन्होंने भी साथ छोड़ दिया आप जानते हैं उसके बाद कई तरह के अंदोलन भी चलाएंगे बारत में बहुत सारी किरसी आधारित अर्दोस्थावी संकट में थी उधारन के लिए गहूं उत्पात्कों की हालत पर ही बिचार कीगे योद्ध से पहले पूरवी जार में ग्यहूं की आपूर्ती करने बाला एक बड़ा केंद था योद्ध के द्वारान यह आपूर्ती अस्तवेस्त हुई तो कनाड़ा अमेरिका और अटेलिया में ग्यहूं की पैदाबार अच्छानक बढ़ने लगी लेकिन जैसे ही योद्ध समाप्त हुआ तो यह अब बात करते हैं बड़े प्रमाने पर उपादन और अमेका में स्थार की गती तेज रही यह हम पहले ही देख चुके हैं कि योद्ध से अमेरिका की अरदुस्ता में को कितना फायदा हुआ आप समझ रहे हैं कि यह येवरोग को नुकसान हुआ लेकिन अमेरिका को फायद अमेरिका महासक्ती बनने की होड में खड़ा हुआ समझ रहे हैं आप लोग हल्द यह उद्ध में अमेरिका को बड़त ही मिली है यह उद्ध के बाद कुछ समय के लिए तो अमेरिकी अरदुस्ता को भी जट कर ला लेकिन 20 के दसके सुरुआती सालों से ही अमेरिकी अरदु कि बढ़ने लगी लेकिन 2020 के दसक की अमेरिके अरदुस्ता एक बड़ी खासियत थी कि बीहत उत्पादन का चलन बीहत उत्पादन की और बढ़ने का सिलसला तो 1920 सभी के आखिर में ही सुरू हो ज़का था लेकिन 1920 के दसक में तो यह अमेरिकी उत्धुगीक उत्पादन की विशिस्ता ही बन गया था कार निर्माता हेंडरी फोड बेहाद उत्पादन के विख्यात पेड़ेता थी उन्होंने सिकागों के एक बूचर खाने की असेमली लाइन की तरच पर ट्रॉइट की अपने कार खाने में भी आधुनिक असेमली लाइन इस्थापित की थी सिकागों के बूचर खानों में मरे हुए जानवरों को एक कनवेयर बेल पर रख दिया जाता था और उसके दूसरे सिरे पर खड़े मास विख्येता अपने हिस्थे का मास उठाकर निकल जाते थी या देखकर वोड को लगा कि गाड़ियों के उठाधन के लिए भी असेमली लाइन का तरीका समय और पैसे दौनों के लिया से किफायती साबित हो सकता है असेमली लाइन पर मजदूरों को एक ही काम जैसे कार के किसी खास पुर्जे को यी लगाते रहना मसीनी रंग से बारबार करते रहना होता था काम की रफ्तार इस बास से तैय होती थी कि कनवेयर बैल्ट किस रफ्तार से चलती है यह काम की गती बढ़ा कर पितिक मजदूर की उतपादता बढ़ाने का बाला तरीका था कन्वेयर बेल्ट के साथ खड़े होने के बात कोई भी मजदूर अपने काम में डिगिल करने या कुछ फल के लिए भी आवकास लेने का जोकिम नहीं उठा सकता था और तो और इस बेवस्ता में मजदूर अपने साथीयों के साथ बाचती भी नहीं कर सकते थे इसका नतीज़ा यह हुआ कि हैनरी फोर्ट के कार खानी के समी लाइन से हाल तीन में एक कार तेयार होकर निकलने नहीं इससे पहली की पदितियों के मुकाबले या बरहतार कई गुना जांदा भी थी टी मॉडल नावक कार बेहत उत्पादन पदिती से बनी पहली कार थी यह आप देख रहे हैं न यह फैक्टरे के बाहर कतार में कड़ी टी मॉडल गाड़िया है अमेरिका एक दिन में सक्मा सक्ती नहीं बन गया है आप समझेए कि आजकल कहते हैं कि बहुत पहले से भी कहते हैं हम लोग कि कहते हैं कि जब अमेरिका को छींक आती है तो दुनिया को सर्दी हो जाती है इतना परभाव देखा जाता है अमेरिका का शुरुआत में फोर्ड फैक्टरी के मजदूरों को असेमली लाइन पर पैदा होने वाली ठकाद जिलने में कापी मुश्किल महसूस हुए क्योंकि बे उसकी रफ्तार को किसी भी तरह नेंतित नहीं कर सकते थे बहुत सारे मजदूरों ने काम छोड़त दिया साथ ही उन्होंने अपने कारकानों में ट्रेड यूनियन गती विदियों पर भी पावन्दी लगा दि तनक्वा बढ़ाने से हेंडरी फोर्ड के मुनाफ्य में जो कमी आई थी उसकी भरभाई करने के लिए अपने असेंबली लाइन की रफ्तार बार बढ़ाने लगे उनकी मजदूरों पर काम का भूच लगाता बढ़ता रहता था अपने इस फैसले से कोई सिर्फोर बहुत संतुष थे को समय बाद उन्होंने कहा कि लागत कम करने के लिए अपनी जिंदगी में उन्होंने इसके अच्छा हैसला कभी नहीं किया अब आप सोचिए कि पहले एक कार को बनाने में कई दिन का टाइम लग जाता होगा अब आप समझ सकते हैं कि तीन मिनिट में एक कार बनकर निकल लगा तो इससे भायदा हो, इससे कंवछट क का कोई समय कर वचचद का आप और लागत भी आप सोचिए कि जितना कोई भी परीवजना को भी आप लो लो ले लिजिए कि आप उसमें काम करने में जितना टाइम लगाएंगे उतना ही खर्च आता रहता है ठीक है? फोर्ट द्वारा बनाई गई उत्पादन्स पद्दितियों को जल्दी पूरे अमेरिका में अपना है जाने लगा 20 के दसक में ही इरोब में उनकी नकल की जाने लगी बहुत उत्पादन्स पद्दिती से इंजिनिरिंग आधारित चीजों को लागत और कीमत में खमी ला दी बहतर बहतन के चलते अब बहुत सारे मज़दूरवी काम कार जैसी टिकायो बहुता वस्तु में खड़ी सकते थे उननीस उननीस में अमेरिका में 20 लाग कारों का उत्पादन होता था जो 1929 में बढ़कर 50 लाग कार पिती वर्स से भी उपर जा पहुंचा आप समझे कि उस समय हमारी भारत में इस तरह के आदमी सोच भी नहीं रखता होगा समझ रहे हैं उस समय आप अमेरिका को सुच सकते हैं और आज हम लोग किस तरह से हमें बहुत कुछ बदलाव करना होगी तब जाकर हम इन देशों के बिखसे देशों में जाकर खड़ी हो सकते हैं समझ रहे हैं आप लोग इसके साथ ही बहुत सारे लोग फ्रेज, बॉसिंग मसीन, रेडियो, ग्रामोपोन, पिलेयर्स आदी भी खरीद ने लगे थे इस सब चीजें हायर पर चीज, विवस्ता के तरह खरीदी जाती थे यानि लोग ए सारी चीजें करजे पर खरीदते थे मकागोनों की निर्मार व निजी मकानों की संक्या में विद्धी से भी प्रेज, बॉसिंग, बॉसिंग मसीन, आदी उकड़ों की भी मांग से जापा हुआ उलेक निया के घरों का निर्मार या करीदारी भी करजे पर ही की जाती थे आप समझ सकते हैं कि आज हम लोग वसिंटिंग टेवी इस तरह के रेडियो आज हम लोग यूज कर रहे हैं और आप समझेए कि 1920 या फिर आपका 29 के बीच की घटना है अमेरिका में घटन लगी 1920 के दसक में आवास एवं निर्माड चित में आये उचल से अमेरिकी संपन्नता का आधार पैदा हो चुका था मकानों के निर्माड और घरेली उजरुटों की चीजों में निवेश से रोजगार की मांग बढ़ती थी तो दूसरी और उभोग भी बढ़ता था बढ़ती उभोग के लिए और जान्दा निवेश की जरूरत थी जिससे और नए रोजगार वामडानी में बिध्धी होने लगी थी एक बात और आपको बताओं अगर हमां अपने ही देश में ले लिजे अगर आप सुचिए आज अगर हम लोग रोजगार बढ़ा दे रोजगार की इस तरह से वेवस्था कर दे तो कल हमारे बाजारों में उच्छाला जाएगी उत्पादन यानि कि मांग भी बढ़ने लग समझ रहें हैं उननी सो तेज में अमेरिका सेज विस्थ को पूंजी का निर्यात दुबारा करने लगा वह दुनिया में सबसे वड़ा करदा था देश बन गया अमेरिका द्वारा आयात और पूंजी निर्यात ने यूरोपी अर्द्वश्थाओं को भी संकट से उगड़न नहीं किया था अब भी जाते हैं कि 1939 की संकट के बारे में याक का चित देख रहे हैं होंगे 22 महामंदी के दौरा ने एक आपरवासिक खेत मजदूर का फिकर और भूं का परिवार 1936 की बात है लाइबरेरी ओप कॉंग्रेस प्रेंट एंड फोटोग्राफ से डिविजन से लिया गया है याचित लेने वाली दौरोथी लेंग ने इस भूंकी मा के साथ अपनी मुलाकात के छड़ों को याद करते हुए बहुत साल बात कहा था कि मैं इस भूंकी लाजार औरत को देखा और मारों किसी चुमक से खिची मैं उसकी और बढ़ने चली बढ़ती चली उससे मुझे अपनी उम्ह बताई उसने काए कि उसकी उम्ह 35 साल की है उसने काए कि भी लोग यानि मा उसके साथ बच्चे है आसपास के खेतों में जाड़ों से जबी पड़ी सबजियों परिंतों कि सहारी जिंदा है जिनें उनके बच्चे माल लाते है वो वहाँ बैटी अपने बच्चों को चिप्टाए साथ उससे लगता था कि मेरी तस्वीर उसकी कोई मदद कर सकती है इसलिए उसने मेरी मदद कर दी पॉपूलर फोटोग्राफी फरवरी 1907 में ये पॉपूलर रही है समझ रहे है चलते हम महामंदी की बात कर लेते हैं आर्थिक महामंदी क की शुरुआत 1929 से 1929 से हुई और ये है संकट 30 के दसक कि मद्द तक बना रहा है इस दोना दुनिया के जंदतर हिस्सों के उत्पादन रोजकार आये और व्यापार में भयानक ग्रावट देखी गई इस मंदी का समय और असर सब देशों में एक जैसा नहीं था लेकिन आम पर ऐसा माना जा सकता है कि किरसी चित्रों और समधायों पर इसका सबसे बूरा असर पड़ा है ऐसा इसलिए क्यों की खेती हर उत्पादों की कीमतों में जाना भारी और जाना समय तक कमी बनी रही इस महामदि के कई कारण थी यह हम पहले ही देख चुके हैं कि योद्द उ उत्पादन के समस्या बनी हुई थी, किर्षी उत्पादों के गset और खराप हो गये थी, कीमतें गिरी और एक सले फोनीमी ने की आइभखने हो पर दसे तरुप में, प्सक्णाथ बढायें, लेकिन, 4.5 अब भानी के खता की किर्शी तरुपादन की थी, 5.8 । लेकिन क्या हुआ कि पाच रोपे किलो बिखने लगा तो आपको आपनी आय तो बराबर रखनी है या आय तो बढ़ा नहीं है आपका खरश तो मदलब 10 किलोग गेह entropy के पहले वाला रेट से ही चल्दा था तो आप क्या करेंगी कुछ इस तरह की विवस्था करेंगी कि उत्पादन बढ़ाने की बात करेंगी कि कहीं ऐसा हो कि आप 10 लोग होता है तो पंदरमवी किलो रेट या फिर बीस किलो होने लगी तो इसी तरह का किसानों ने भी प्रयास किया फास्वरू बाजार में किर्सी उत्पादों की आमद और भी बढ़ गए जाहरे की कीमते और नीचे चलिए खरीदारों के अभाव में किर्सी उपर पड़ी-पड़ी सड़ने लगे एक बताया भी कि आप लोगों से एल्थी ईयाटी पड़ोगे तो बहुत कुछ सीखने की मिलेगा आप से मिल सर्फ इसकी तैयारी कर रहे हैं या नहीं मुझे लगता है जिन्दगी में बहुत कुछ देती है अब आप देखिए आपने देखा होगा मांग और सब्सक्राइज की इसकी कुछ नुखकीता होगा मांग और अफूर्ती जहां मतलब जानदा हो जाए और मांग कर दाए तो आप जानते हैं कि 120 वात है कि रेट गरेंगे, तो यहां यही देखा गया है, कि किसी उत्पादों की मतलब बढ़ गई, किसी उत्पाद बढ़ गए, जहां खरीदने वाले थे 100 किलो, आप तोचिए वहां पहुंच जाए 1000 किलो, और खरीदने वाले भी कम हो जाए, तो क्य करजे लेकर अपनी निवेश समंदी जरूरतों को पूरा किया था, जब हालात अच्छे थे तो अमेरिका ने करजा जुटाना बहुत आसान था, लेकिन संकट का संकित मिलते ही अमेरिकी उद्वियों के हो सोड़ गए, 1928 के पहले 6 माय तक बे देशों में अमेरिका का करजा जई करब डॉलर था, साल मर की वीतर एयर करजा गटकर केबल चौथा ही रह गया था, जो देश अमेरिकी करजे और सबसे ज्यादा निर्वर्ण थे उसके सामने गहरा संकट खड़ा हुआ, बहले ही सब देशों में एक जैसा प्रभाव ना पढ़ा हो, लेकिन अमेरिकी पाउंड भी नहीं बच पाए, लेकिन अमेरिका और अन्य स्थानों पर किसी और कच्चे मालों की किमतें तेजी से रोड़कने लगी, यानि कि कम होने लगी, अमेरिकी सरकार इस महमंदिर से अपनी अर्थव्यस्ता को बचानी के लिए आया थित पदाजनों पर दो गुना सीमा सुल्क पसूल करने लगी, इस फैसले ने तो विस व्यापार की कमरी तो उड़कर रखती है, या आप पिक्चर देख रहे हैं न, बेरोजगारी कलाब के लिए कतार में कड़े लोग अमेरिका में, डुरोती लेंग द्वारा लिया गया गया चित अठत, 1938 की बात है, जब एक बेरोजगारी जन्गर्णा से पता चला की देश में, एक करोर से जादा लोगों के पास कोई काम नहीं है, तो अमेरिका के बहुत सारे राज्यों में, इस्थानिय पिसासन की और से बेरोजगारों को छोटे-छोटे बहत्ते दिये जाने लिए, इलभी कतारे मंदी के सालों में गरीबी और बेरोजगारी का पितिक थी, अभी भी आप लोग इस तरहे का हमारे देश में सुनते रहते हैं, कि सरकारे बादा करती रहती हैं, कि मैं आया तो गरीबी बहतता दूगा, बेरोजगारी बहतता दूगा, इस तरहे की बातें फेकते रहते हैं, उत्तोगीक देशों में मंदी के सबसे गुरा असर अमेरिका को घिलना पढ़ा थी कीमितों में कमी और मंदी की असंका को देखते हुए अमेरिकी बैंकों ने घहरेलू करज देना बंद कर दिया जो करजे दिये जा चुके थे उनकी बसुली तेज कर दिये किसान उपज नहीं बेंचमारात था ते परिवार तबाह हो गई थे कारोबार ठब पढ़ गए आमदानी में गिरावट आने पर अमेरिका के बहुत सारी परिवार करज चुकाने में नाकामयाब हो गए जिस से चलते उनके मकान कारोब सारी जरुतें चीज़ें कुरुक कर ली थी वह दूल के गुबार की तरह रातों रात काफूर हो गई यानि की समप हो गई बेरोजगारी बड़ी तो लोग काम की तलास में दूर दूर तक जाने लगए आकिरकार अमेरिकी बैंकिंग बेवस्ता भी धरासाई हो गई निवेश से अपिक्षित लाब ना पा सके करज अधि वसूल ना कर पाने और जमा करताओं की जमा फूजी ना लोटा पाने की कारण हजारों पे दिबालिया हो गई बंद कर दिये गए इस परिकेटना से जोड़े आकड़ों आकड़े सक्ति में डाल नेंगी आपको 1923 तक 4,000 से जान्दा बैंक बंद हो चुकी थी कितने 4,000 से 1929 से 1932 के वीच तकरीवन एक लाग दस द्यार कमपनिया चौबंट हो चुकी थी इस महामंदी का इतना बुरा प्रवाव देख़त है यागिपी 1935 तक जान्दा तर उद्धोगिक देशों में आतिक संकर से उभनने की संगिये दिखाई देने लगे लेकिन उस समाजों अंतराष्टी संबंदों राजनी थी तथा लोगों की दिलों दिमाग पर उसकी जुच्छाप पड़ी थी वह जल्दी मिटने वाली नहीं थी कोई भी समझ के आओ कोई भी इस तरह की आबदा आए तो आप देखते भी हैं कि कुछ समय के लिए इसका प्रवाव और आंगे देखने को मिलता है समाजों पर अगर भारत की स्थिदी की बात करें भारत और महामंदी को देखें यदि हम इस बात पर देहाने कि महामंदी से भारत पर क्या असर पड़ा तो इस बात को अच्छी तरह समझ सकते हैं कि वी सीवी सदी की सुरुआत तक बैस भी अर्दवरस्ता कितनी एकिगेत हो चुकी थी दुनिया के एक हिस्ते में पैदा होने वाले संकट की कप कपाहड बाकी हिस्सों तक पहुँच जाती थी और उससे दुनिया बर की लोगों की जिन्दगी आज़वरस्ताएं और समाज प्रभावित को उठते थे जैसा कि आप पीछे देख चुके हैं कि उपनेवेश से भारत किर्शी बस्तों का निर्यातक और तियार मालों का आयतक बच जुका था माहबंदी ने भारतिये व्यापाल को खौरण पे वावित किया और 1928 से 1934 के बीच देश के आयत नेजाद घट कर लगभग आधी रहे गए थे जब अंतराश्की वाजार में कीमते गरने लगी तो यहाँ भी कीमते नीचे आगए और 1928 से 1934 के बीच बारत में गेनों की कीमत पच्चास पितीसत गिर गई होगी तो आप हमारे के साथ देश के किसानों की इस्तितियाब समझ सकते हैं कितने बुरी तरह से प्रभावित नीचे गिरी ही लेकिन सरकार ने लगान वसूल में छूट देने से साब इंकार कर दिया सबसे बुरी मार उन कास्तकारों पर बड़ी जो विस्वाजार के लिए उपच पैदा कर देए और आप एक तरह से कह सकते हैं कि जो किसानों से उगाही की जा रही थी ऐसी बुरी मैं में भी तो इनका अंदोलनों में कुछ जाना ही प्रभाव दिखा गया है कि सभी एक लामबंद हुए राष्ट भक्ती की यारी की राष्ट बात को बड़ावा भी भी मिला थी बंगाली के जूट परसन उत पात्कों को ही देखी बेकच्चा परसन उगाती थी जिसे कार करने की उमीद में या पर बेहतर आमदनी के लिए उपज बढ़ाने की वास्ति कर्ज ले लिए थी उनकी हालत भी उपज का सही मोल ना मिलने के कारण खराती बे दिनों दिनों दिन कर्ज में दोड़ते जा रही थी इस बेवक्ति को ध्यार में रखकर बंगाल के कभी ने ल जाओ घर पर बैठे बनिये देंगी पांच रुपे मन भाव एक बात अब आपको बताओं कि मान लीजे कि हम या आप कोई भी है हम लोगों में से हम लोग एक होटल चलाते हैं होटल खोलते हैं ठीक हम लोग किसी से करज लेते हैं हम लोग पूरा काम करने लगते हैं चालू बंद पढ़ जाती हैं तो हम लोगों ने जो साहुकारों से या किसी से रिड लिया है वो तो मापनी होगा वो तो हमें चुकाना ही पड़ेगा ना तो आप समझे किस तरह से हम फिरवाबित होंगे आप अपनी जिंदगी के बारे में सोच सकते हैं मैंने हमें साब बोला है पूराई फ्लों से कि जब भी किसी समस्या को आप ना समझ पा रहे हों तो उसकी जगह अपने आपको दे रख लिया करेगा आपको पूरी समस्या अाच्छे से ब्यथतर तरीकिये से धंग में आ जाए जैसे किसानों कि क्या समस्या है अगर आपको समझ में नहीं आ रही तो तो आप किसानों की जगए रखी अपने आपको, फर इमेजिंग की मतलब अपने आप में सोचिए कि क्या हमारे साबने समझते आए, तो मुझे लगता है कि आप बेतर समझ पाएंगे, पूरे देश में कास्तगार पहले से ही जाना कड में डूप पे, खर्चे पूरे करने की चक्कर में उनकी बचत खतम हो चुकी थी, जमीन सूत कोरों के पास गदेपी पड़ी थी, घर में जो भी गजने जिवर थे बिख चुकी थी, मंदी के इने सालों में भारत कीमती धातू पूर्णर जीवित करने में कापकी मद्द भी बिली है, इस निर्याद में वेटेंटी आर्थिक दरसा सुधारने में तो निश्चेती मदद दी है, लेकिन भारतिये किसानों को कोई लाभ नहीं हुआ है, 1931 में मंदी अपने चरम परती और गिरामिट भारत आसनतोस बाउत पूलन सुरू किया, सविने अयो किया, या मंदी सहरी भारत के लिए इतनी दुखदाई नहीं रही, कीमते गिरते जाने के बापचू, सहरों में रहने वाले ऐसे लोगों की हाला ठीक नहीं, ठीक रही, जिनकी आय निश्चित थी, जिससे सहर में रहने वाले जमीदा, जिन में तेजी आ रही है, आप कोरोना महावारी को ही ले लिए आप लोग, इससे कौन लोग प्रभावित हुए, किसान, मजदूर, ये लोग प्रभावित हुए हैं जिनके पास खासी इंकम है, जो सरकारी नोकरी में उन्हें मुझे नहीं लगता है कि फर्थ कोई पड़ा होग पहला विस्तियुद खताम होने के केवल दो दसक बात, दूसरा विस्तियुद शुरू हो गया, 1949 की बात कर रहा हुए, या ये उद भी दो बड़ी खेमों में की बीच हुआ, एक गुट में धुरी सक्तिया, मुक्रोप से नाच्टी जर्मनी और जापान और इटली थी, और में देखा होगा कि 1945 तक चलता है, आपने देखा कि जापान में 1945 में परमाडु बंबी गिराए गये थे तो, इसे उद में मौत और तबाही की कोई हद बाकी नहीं वची थी, माना जाता है कि इस जंगे के कारण प्रित्यक्ष्या, प्रित्यक्ष्रूप से करीब 6 करोड़ो लोग मारेगे, कितने 6 करोड़ों लोग, यह है 1949 की बेस्विक जन संख्या का लगवल, तीन किती सत्ता, करोड़ों लोग घैल भी हुए, आप समसकते हैं कि जैसे 100 लोग उस समय थे, उनमें से आप समझे ये 3 लोग मारेगे थे, इतनी बड़ी जन संख्या मारेगे, आप त विसाल भूबाग तबाह हुए, कई सहर हवाई बंबारी या लगाता गोलावारी के काल मिट्टी में मिल गए, इसे उद में बेहसाब आर्थिक और सामाजिक तबाही को जनम दिया, ऐसे हालात में पुनरेवार का काम कठेल और लंबा साबित होने लगा, और एक बाद आप रोज पर आमला करती जर्मन टुकरिया, जुलाई उनीच्व इसे रोज पर हेटलर का आमला योद में नेडायक मात की घटना है, योद दुतर काल में पुनरेवार का काम दो बड़े प्रभावों की सारे में आंगे बड़ा, पश्टिमी विसमें अमेरिका आर्थिक, राज नितिक और सायनेक दिष्टी से एक वर्चर से साली तागत बन चुका था, यानि की सक्ति साली राष्ट बन चुका था, सक्ति के रूम में सामने आया, नाथि जर्मनी को राने के लिए सोवियत संग की जनता ने भारी कुर्वानिया थी, जिस समय पुझीवादी दुनिया म योध्य से तबाह स्तालीन ग्राथ, आप लोगों में बता दूँ कि रूस पहले महासक्ती हुआ करता था, लेकिन इसे आप देखते हैं कि 1991 में जाकर आपने देखा स्ती देउध्य खतम होता है, और रूस कई भागों में बढ़ जाता है, पहले जिसे हम लोग सोवियत संग कहते हैं, आज वो रूस है, शमद मैं? इसे नहीं हो सकती है, इसे राय के लिए फूर्ण रोजगार भी जरूरी है, यानि कि इस्थाई रोजगार, लेकिन बाजार फूर्ण रोजगार की गारंटी नहीं दे सकता है, कीमत और रोजगार में आने वाले उतावचड़ाव को नेतित करने के लिए सरकार का दखल जर जोरी था, आर्थिक इस्थरिता केवल सरकारी निस्तचेफ के जरी ही सुनिश्चित की जाज सकती थी, दूसरा सबक बाहरी दुनिया के साथ आर्थिक संबंदों के बारे में था, पूर्ण रोजगार का लक्च केवल तभी हासिल किया जा सकता है, जब सरकार के पास आर्थिक इस्थरिता के बाहरी को नियंतित करने की तागतों, संचिव में योतुतर अंतराष्टी आर्थिक विवस्ता का मुखुद्देश्याथ था, कि उस्थोगी कि विस्थ में आर्थिक इस्थरता एवं फूर्ण रोजियार बनाए रखा जाए, इस फैंबर्ग को ज आर्थिक माउंट बॉस्निंटन होटल, यही वह स्थान है जहां बेटिन बोर्ष्ट का इधियार्जिक सम्विलन आयजित किया गया था, सदस्य देशों के वीच ब्यापार में लाव और घाटे से निपटने के लिए, बेटिन बोर्ष्ट सम्विलन में ही अंतराष्टी गया और इधिक बेटन बोर्ष्ट सम्विलन में ही लाव भी यही वह स्थान है तो आप उन्हें देखकर अच्छे से लिख सकते हैं ठीक और वैसे भी आप देखते हैं कि संगतनों का बहुत मत्पूर है यह कई परिक्षाओं में आपके वंते रहते हैं इनसे क्वेश्चन तो आप जाकर देख लीजिए और याद रखिए मैं इतना कह सकता हूं आप अगर एड़ेश्ट करने लाइक हैं तो आपके लिए इतना मटेरियर और कुपलब्द करवा चुका हूं कि मुझे ही नहीं लगता है कि आपका सिविल सर्वेस या इस्टेट पीसियस में कोई कमी ही रह जाएगे अब मदपदेश MP को देख सकते हैं आप लोग आपने देखा है कि मदपदेश में सबसे जादा MP से कुष्टेंस बनते हैं मैंने कितने विस्तार से पढ़ा दिया है बहुत विस्तार से MPVLC को दियान में रखते हुए और बिल्कुल फिर ही कोई आप से कौश्ट नहीं लिया अब आपको अगर पैसा है तो मैं तो कहता हूँ किसी दूसरे की मदद कर दीजिए इतने पैसे अगर आपके पास है और आपके अगर इन क्लासों से संबंदित कोई ही आपकी डाउट है तो आप बेज़े जाके बात करिए ना मुझस से अगर मेरे पास इतनी सोविधा है तो मैं कर सकता हूँ टी विस्ट बैंक और आईमेप ने 1947 में उप्चारिक रोप से काम करना शुरू गिया इन सहस्थानों की नेड़े के क्रिया पर बश्ट में उद्धोगिक देशों का नियंतर रहता है अमेरिका विस्ट बैंक और आई को निश्यदाधिकार होता है इस अधिकार के सारे एक ही सदस किया असायमें ती किसी भी विस्ताव को खाईच करने का अधर भी बन जाती है आपने देखा है विस परिशद में आपने सेवड़ तराष्ट संग्राफ लोग सुनते रहते हैं उसमें आपने देखा होगा कि प पांच देश हैं आप बीटों मिली हुई है अगर उन चार देश एक पक्ष में और एक देश भी के बिरोध में तो उस नेड़य को स्विकार नहीं किया जाएगा उस प्ष्थाओं को खारिच कर लिया जाएगा समझ रहे हैं यानि कि कोई भी आप प्ष्थाओं ला रहे हैं तो उस पर सभी ही सहमति जरूरी होती है इस वेवस्था में राथकी मुद्र यससे बाथी मुद्रा रोपया डॉलर की साथ एक निश्चित ुद्रस बन्धा हुआ था एक डॉलर के बदले में कितने रुपई देने होंगे या इस ते रहता था डॉलर का मूल भी सौने से बढ़ा हुगा था एक डॉलर की कीमत 35 ओंस सौने के बार अब निजधारे की गई थी अब बात करते हैं प्यारमभी की युद्ध उत्तर वर्स यानि की प्यारमभी की पर बेटेंड वर्स सब्योस्थाने पश्चमी उद्धोगी फिराट्पों और जापान के लिए व्यापार खथा आयमे विद्धी के एक आपित्तिम युग का सुथपात किया सब्यापार की विकास दर सालाना आठ पितिसद से भी जाना रही आप समझे कि युद्ध आपका कब पैंतारीस में खथम हो जाता है उसके बाद की स्थिधी की बात कर रहा हूं इस दौरान वेस विकाय में लगबख 5.30 की दर से बिद्धी हो रही थी पिकास दर भी कामवज स्थिरी था उसमें जदा उताव चड़ाव नहीं आए इस दौरान जदा तर समय अधिकास उद्धोगिक देशों में वेरूजगारी उस्तन 5.30 से भी कम ही रही इन दस्कों मे तकनीक और उद्धम का विश्वयाफी पिरशार हुआ बेकासिल देश बेकसित और उद्धोगिक देशों के बराबर पहुंचने की जीतोड कॉसिस कर रहे थी इसलिए उन्होंने आधुनिक तकनीक से चलने वाले सयंतों और उक्कारणों के आयात पर वेहसाब उन्ही का न बहुराष्टी एक कंपनी कहा जाता है सुरुवाती बहुराष्टी कंपनीयों की स्थापना 1920 के दसक में की गई थी पचास बासाट के दसक में जब अमेरिकी वेवसायद दुनिया बर में फैलते जा रहे थे और पश्चमी यूरोप एवन जापान वीविस से उद्ध के प जिस्ता था और इसके पीछे आंसे क्रूप से इस बात का भी हाथ था कि जान्दतर सरकारे बाहर से आने वाली चीजों पर भारी आया सुल्क वसूला करती थी जिसके कारण बड़ी कंपनीयों को अपने सेंथ उनी दिसों में लगाने पड़ती थे जहां वेवेव अपने उ करेंगी कि अपने देश में ना बना के हमारे ही देश में आएगी और हमारे ही देश में अपना उर्थफादन करेंगी अनुपनेवेशी करनन और सुधनता दूसरा वेश्यूद खतम होने के बाद भी दुनिया का एक बहुत बड़ा भाग एउरोपिया उपनेवेशी सासन इसके बाद इन सभी के बाद उजी की कमी थी और संसाधनों की कमी थी उनिकी अर्द्विस्थाएं और समाज लब्भी समय तक चले उपनेवेसे साथन के कारण अस्त वेस्त हो चुके थे बहुत बुरी तरह से इनों ने लूट लिया था यह तरह से आप कह सकते हैं IEMF और विस्थ बैंक का गठन तो उद्दोगिक देशों की जोड़तों को पूरा करने के लिए ही न किया गया था इस संस्थान बुद्पूर उपनेवेसों में करे भी कि समस्या और विकास की कमी से निपटनाय में दक्च नहीं थे लेकिन जिस पिकार यूरोप और जापान ने अपनी अर्दरस्थां का पुनरगठन किया था तो उसके कारण ये देश IEMF और विस्थ बैंक पर बहुत निर्भर भी नहीं थे इसी कारण पचास के दसक के आखरी सालों में आकर बेटन बोर्स संस्थान विकास की देशों पर भी पहले से जानदार ध्यान देने लगे आयाद सुल्क की बात करें टैरिप की तो किसी दोस्ते देश से आने वाली चीजों पर वसूल किया जाने वाला सुल्क होता है यह कर या फिर सुल्क उस जगए लिया जाता है जहां से यह वायब चीज देश में आती है यानी सीमा पर या फिर बंदरगा पर या हवाईट डिपर थीक है आयाद सुल्क जो हमारे देश में बुस्तूर्य आरही है उनके उपर सुल्क लगाने की बात आयाद सुल्क कहला दुनिया के अल्व विक्सित भाग उपनेविसों के रूम में पश्मी संभराजों के अधिन रहे थे बिड़मनायती की नव स्वाधीन राष्णों की रूम में भी अपनी जन्ता को गरीवी और पिछड़ी वन की गस से बाहर निकालने के लिए उने ऐसे अंतराश्टिय संस्थानों की मदद लेनी पड़ी जिन पर भूत पूरूर उपनेविसिक सक्तियों का ही वर्चस था और अनोप निवेशी करण के बहुत साल बिच जाने के बाल भी बहुत सारे नव स्वाधीन राष्णों की अद्वस्ताओं पर भूत पूरूर उपनेविसिक सक्तियों का ही नियंतन बढ़ा हुआ था जो देश बैटेन और फिरांस के उपनेविस रह चुके थे या फिर जहां पर तेयार भी नहीं थे। कई बार अमेरिका जैसी अन्य सक्ति साली देशों की वहुराष्टिये कंप्रियां भी विकासील देशों के प्राक्टिक संसाधनों का बहुत कम खीमत पर दोहन करने नहीं। इसका इसे संगठित किया गया। N-I-E-O से उनका आसा एक ऐसी विवस्ता से साथ जिसे जिसमें उन्हें अपने संसाधनों पर सही माइनों में नेंदर्ण मिल सके। जिससे उन्हें बेकास के लिए अधिक साहिता मिल सके। कच्चे माल के सही दाम मिलें और अपने तयार मालों को भिक्सित तेसों के बाजार में बेंचने के लिए बहतर पहुंच भी मिलें। कि अंग्रेज किस तरह से सोसंट कर रहे थे किस तरह से को हमारे साब अगताओ कर रहे थे तो इसी बताओ को खतम करने के लिए एक तरह से आप कह सकते हैं। इस तरह की कदम ले गए। ठीक है। आगे हैं आपका बेड ब्रेटेन वोर्स का समापन और बैस भी करन की सुरवार। सालों की स्थेरों तेज विद्धी के बापजूर ये उद्धोत्तर दुनिया में सब कुछ सही नहीं चल रहा था। साट के देशक से ही विदेशों ने अपनी गतिविदियों की भारी लागत ने अमेरिका की विद्धी और पितीस पर्दी चमता को कमजोर कर दिया था। अमेरिकी डॉलर अब दुनिया की पिधान मुद्रा की रूम में पहले जितना सम्माने तो निर्विवाद नहीं रहे गया था। सौनी की तोला में डॉलर की कीमत गरने लगी थी। अत्ताहा इस थिर विनिमादर की विवस्ता बिफल हो गए। और प्रवाह मई या पिर आज थिर विनिमादर की विवस्ता सुरूं की गए। सब्तर के दसके के मद्दे से अंतराष्टे वित्तिय संस्तानों में भी भारी बदलाओ हाच चुके थे। अब तक विकासिल देश करजे और विकास समंदी सहता के लिए अंतराष्टे संस्तानों की सरण ले सकते थे। लेकिन अब उन्हें पश्चमी पश्चम के व्यापारिक प्यावसाइक बैंकों और निजी रिड़दाता संस्तानों से करण ना लेने के लिए बाद किया जाने लगा। और विकासिल विस्त में समय समय को करण संकट पैदा होने लगा। जिसके कारण आय में गिरावट आती थी और गरीवी बढ़ने लगती थी। अफिका और लेटिन अमेरिका में यह समस्या सबसे जांदा दिखाई दी। और दोगी कि बिस्त भी बेरोज्यारी की समस्या में फसने लगा था। सथय के दशक में मद्ध से वेषraszam बढ़ने लगी और 90 की दशक के कपिवक बरसों तक वहां यहां काफी वे saints को बढ़तील की आकरी सालों में अच्छी सुविधा हो, पानी इस तरह की बिली की विवस्ता हो, एक तरह से आप समझी कि संतुलन मतलब उसके हिसाब से विवस्ता हो, परिस्तितियां कंपणी के हिसाब से हो, आपने देखा है कि चीन को अधिकतर कंपणीया चुलती है, क्यों चुलती थी, क्योंकि वहां दे इवरोप में सोब्यस्यली की विरस्ता समाथ हो जाने की पश्चात बहुत सारे देश दुबारा विस्व अर्दवरस्ता का अंग बन गए थे चीन जैसे देशों में बेतन दुलात्मक रूप से कम थे फलस्व रूप विस्व आजारों पर अपना प्रिवत कार्म करने के लिए पीतिस पादा करही विदेशी बहुराष्ट के कंपणियों ने वहां जाकर निविस करना शुरूं किया बताया है न चीन में आप ने इस बात पर ध्यान दिया है कि हमारे जैन्दतर टيलीविजन ं Custom phone Phon Aid और खिलोंे चीन में बने होते हैं ना ही कोई इस तरह का आप समझ सकते हैं कि विवस्ता है कि बहुराष्ट के एक कंपनी हमारे देश में निवेश करें उससे क्या होगा रोजगार भी मिलेगा और हमारे देश के विकास भी बढ़ेगा विक्सित हो सकता है विक्सित देशों की सूची में जा खड़े हो आप ए मतलब सरम की बात नहीं है हकीकत है आज आप देखें कि चाइना अमेरिका को ठकर दे रहा है महासक्ती बनने की कतार में खड़ा हो चुका है और हम लोग कहा है वो दो कम बेतन बाले देशों में ले जाने के से बैस्विक ब्यापार और पूंजी प्रवाहों पर भी असर बिनिमय दर इस व्यवस्ता के जड़िए अंतराश्ची ब्यापार की सुविधा के लिए बेविनदेशों की राष्टी मुद्राओं को एक दूसरे से जोडा जाता है मौटत और ने ने लेकी सरकार की उता है तो ऐसी बिनिमय दर को इस तिर बिनिमय दर के आखा जाता है और लचिली या पर परिगवतन सील विनिवेदर की बात करूं तो इस तरह की विनिवेदर को विदेशी मुद्रा वाजार में विवने मुद्राओं की मांग या फिर आपूर्ती की आधार पर वो सिध्धानता सरकारों के हस्तुच्छे प्रिवना गर्थी बढ़ती रहती है एक से दो बात पढ़ लिजे ठीक है जितना अधिक से अधिक आपको टाइम दिलता है और अधिक से अधिक आप बार आप लोग पढ़ सकते हैं उसे पढ़ते रहे हैं तो चलिए अंगलियल चेप्टर में हम लोग मिलते हैं उद्दोगी करण का युब देखेंगे उद्द आरत और समकाली ने विष्ण सेकेंड के नाम से अधिक आपकी बुक से उसी को हम लोग देख रहे हैं तो इसमें आपके तीन चेप्टर खतम कर चुगे हैं युरू महिराष्टवात का होदा है भारत महिराष्टवात और तीसरा चेप्टर था भूमंदलीकित विष्ण का बनना यह आपके लिए बहुत ही महत्पूर है याद रखी वैसे तो आपके लिए एंजी आइटी सिक्से से आपको ट्वाल तक पढ़नी है यानि कि छैसे बारवी तक अगर फिर भी आपके पास टाइम नहीं है तो आप नौ से बार है तो पढ़ी ले क्या करें नौ से बार है तो पढ़ी ले मेरी सलाह यही है कि आप लोग छेटवी से पढ़ लें क्योंकि ज्यादा जो छे से आठ तक की वोगस है यह बहुत ही पतली पतली वोगस है और बहुत ही साधार सब्दों में लिए अगर एक बार आप पढ़ते हैं तो तब भी समझ में आ जाएगा और द से आटी पूर्ण कवरेज के नाम से जो आपकी प्रेले लेंश सूर्च है उसी मेडल ही थैल को अंदक क्रक्षा नोबी तक कि सभी एकर्श कम्प्ली बुक्स कर चुके हैं काट्षा 10 की मी भी इसे मिला कर चार उक्क्षा में बीथजर दों आपका благодар karma बच पच्चती है तो मुझे आप लोग recipients के टेंसलने करवानी कि, क्योंकि मैंने जो कहा है आप लोगों से बागा है, उसी मैं पूरा करूँगा हराद में तो थोड़ा टैम दी-दिया करिये yak हमिझे, जैसे ही मिलता है मुझे टैम में डाल देता हूं तो तो आज हम बात करेंगे उद्धोगिक योग के बारे में, उद्धोगिकरन का जो योगरा है, उसी के बारे में, यह हमारा चौतरा चेप्टर है, और एक बात और आपको बताऊं, देखिए एक ही बात ही कहूंगा, कि NCEIT का दूसरा कोई विकल्प नहीं है, ऐसा नहीं है कि NCE आप लोगों को बताएं, मैंने पॉलिटी में आप लोग बेहतर कर सकते हैं, कि NCEIT पिलस एमलक्ष मिकांत, एक इस पेसल डोक होगी, और बाकी NCEIT होगी, बस इतना काफी है, और रहा नोट्स का, तो आप जिसे ही दो से तीन बात पढ़ेंगे NCEIT को, आपको फुत पालू चल जाएगा कि आपको NCEIT क्या लिखना है, क्योंकि आप जानते हैं, नोट्स में वही लिखा जाता है, जो हमें याद ना हो, अब आप सोचिए कि घंधी जी के बारे में याद है, पंडित जवाल, लाद नहिरू के बारे में कुछ याद है, तो याद बाली पॉइंटों क हम कभी नहीं नोट करते हैं, आप भी जानते हैं, हम लोग उन पॉइंटों को उठाते हैं, जो हमें याद ना हो, जिसमें याद तो परियसानी हो, कि लाश्क में हम रिवीजर करने के पॉइंट भीव से उनहीं को नोट्स को पढ़ जाएं, कि दो से अगर पंद्रे से बीस में पूरी हिस्टरी कबर हो जाएं, एसे नोट्स होने चलिए, अगर आपको पूरी किताबी चाहनी है, तो फिर उसे अच्छा किताबी पढ़ी है, आप लोग नोट्स मर्भ बनाई है, चलिए तो इस चैप्टर को देखते हैं, और बात हैं, बात में होती रहेंगी, इस प पॉल म्यूजिक कंपणी ने सन उन्नीस सो में संगीत की एक किताब पिकासित की थी, जिसकी जल्ली जिल्द पर दी गई तस्वीर में नई सदी के उदे, डॉन आप दा सेंचुरी का एलान किया गया था, जैसा कि आप इस चित में देख सकते हैं कि तस्वीर के मद्द में ए दिखाई देती है, दिखा रहा है आपको, और उसका एक पाउं पंखों वाले पहिये पर टिका हुआ है, यह पहिया समय का पिद्धीक है, उसकी उडान भविश्य की ओर है, और उसके पीछे उन्नती के चिन्ड पैर तेर रहे है, रेलिवी कैमरा मसीन पैंटिंग प्रेट् देख रहा होगा न, पीछे, देख रहा है, यही, प्रांच, मसीन और तकनीक का है महिमा मंडल, महिमा मंडल, एक अन्य तस्वीर में और भी जान्दा सब दिखाई देता है, यह तस्वीर एक व्यापारिक पत्तिगा के पन्नों पर 100 साल से भी पहले चपी थी, यह देख रह की जारी, दो जादूगर, इनलेंड, पेंटर्स में, पिकासित, 26 जन्वरी, 1901 की बात है, इस तस्वीर में दो जादूगर दिखाई गए है, और उपर वाले ही, इससे में प्राच, इलाकी का अलादीन है, जिसमें, जिसने अपने जादूई चिराग को रगड कर, एक भब महल का निर्मार कर दिया है, और नीचे एक आधूनिक मेकेनिक है, जो अपनी आधूनिक वजारों से एक नया जादू दुरच रहा है, वेपल पानी की जाज, मेनार और गगन चुम्मी इमारते बनाता है, अलादीन, पूरब और अतीत का पितिक है, मेकेनिक, पस्चिम और आधूनिकता का पितिक है, देख लीजे एक वारक्षा, यहां एक आपका सब्द आया हुआ था, प्राच, भूमद सागर के पूर मेस्तिदेश, आमतोर पर यह सब्द एसिया के लिए इस्तिमाल किया जाता है, पस्चिमी नजरियस में प्राच चिला के पूर्व आधूनिक पारम परिक और रहसमे थे, एक मुझे ये संग्मे ने आता है कि इस में ऐसा कोई सब्द नहीं मिलेगा है दूर्य में जो आपको समझ में ना आए, आपनों बस एक से दो बार पढ़ेके मुझे लगता है कुरा समझ में सब कुछ आ जा जाता है, मुझे निगता है कि कुछ एक अच्छी नेवल पर पहुंच गये हैं तैयारी करने की बाद, देखें सेविल सर्विस की तैयारी आप तभी करते हैं, मुझे लगता है जो आप ठीक ठाक लेवल पर पहुंचते हैं, तो आपको सब कुछ आ जाता है और NCEIT आपको मालू होनी चाहिए कि कहीं किसी कलास में नहीं पढ़ाई जाती हैं, किसी भी कोचिंग में आप जाए, NCEIT कभी नहीं पढ़ाई जाती हैं, आपसे बोल दिया जाता है कि आप लोग इससे विसे की NCEIT पढ़ लें, यह तस्वीर आधुनी गविस्ट की विजय गाथा कहती हैं, इस गाथा में आधुनी गविस्ट द जानी के रूम में सामने आता है, और आधुनी के तकनी की प्रगती के भव वयुक के रूम में उभरता है, अब ए छवियां और यह संबंद लोकमानस का हिस्सा बन चुके, क्या आप भी तेज दोवी करण को प्रगती वाधुनीक्ता के काल के रूम में नहीं देखते हैं, क क्या आपको नहीं लगता है कि रेलवे और फेक्टरियों का निर्माण गगन चुम्मी इमारतों बापोलों का विष्ता समाज की विकास का गोव तक होता है, आप भी दानते हैं यह तो बात कि एक समय हम देखते थे कि आज कल हम लोग लोहे का भी उपयोग नहीं करते थे, ह अब ने थोड़ा विकास किया जोबड़ी बनाई, उसके बाद थोड़ा और विकास किया, आज आप देखिये कि आपको बी आईपी मकानों में रहने लगे हम लो, बी आईपी सोभधा उठाने लगे, एक सफ़ें मैं भी, मैंने भी देखा है कि जो रेत हुगा करती थी, ज इतना मदलब वो होने लगा है, तो ये बात रही, एचविया किस पेकार विक्सित हुई है, इन विचारों से हमारत क्या संब्द है, क्या उद्दोगी करण के लिए तेव तकनीक की विकास हमेशा जरूरी होता है, क्या आज भी तमाम तरह के कामों के दिनो दिन बढ़ते मस पूरी समझी जाएगी, और मुझे लगता है कि ये पूरी कहानी पता है आपको, एक कहानी का रूप दे दिया गया है, और आज भी मैं यही कहूँगा कि आप भी कहानी का रूप दे कर ही पढ़ें, तो मुझे लगता है बहतर समझ में आगा, अभी कोई बता रहा था है कि उद्धोगी करन या पर जो मस्विनी करन हुआ है, इसका प्रभाव बढ़ा है जिंदिगी में, लेकिन हमने इसने नकारत्मक कशी जगए नकारत्मक दिष्टी से भी ले लिया, कहा जादा है कि फौन आया, कि आपको सहूलियत हो, आपको मतलब सहायता मिले इससे, लेकिन इस खुद, पर्सनल, आज आप देखरेंगी, वहर्ट सब के सिबुक पर डाल दिया जाता है, और तो लोग भी यही कर रहे हैं, कि उस तरफ से भी लोग आते नहीं है, समझ रहे हैं, तो आप सोचिए कि उस समय भी तो 24 गांटे होते थे, आज भी 24 गांटे होते हैं, मतलब तक पेव में इसका यूच करें, आप 24 गंटा Facebook चला सकते हैं, WhatsApp चला सकते हैं, आप मस्की कर सकते हैं, मतलब कुछ भी कर सकते हैं, और एक आपके पास option है कि आप किलासे सुनिए, आप किसी के lecture सुनीचे, जब आप फिर ही बैठे हैं, कभी लेटे हुए हैं, तो आप कोई lecture लग लगया है, कितने अच्छे से समझाया जाता है, उसमें आपको वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है सामने, इसकीन पर, आपको किवल अपने कानों कावाज जाने दिन ही है, तो यह भी कर सकते हैं, आप लोग थुड़ा सोच लिया करिएगा, और फिर सुनीच बहुत सब जहां उद्दोगी उद्दोगी बदलायों का पैटर्न ओपनेवेसिक्स आसन से तैब हो रहा है, एक बात और बता हम देखिए, बेटें से ही सब कुछ सुरूंग हुआ, उद्दोगी करांग्दी हो प्रचाए आपने राष्ट देखा हो, राष्ट बात, या नहीं कि यू उद्दोगी उद्दोगी उत्पादन की बात करते हैं, तो हमारा असर फैक्टरियों में होने वाले उत्पादन से होता है, और जब हम उद्दोगी मजदूरों की बात करते हैं, तो भी हमारा असर कारखानों में काम करने वाले मजदूरों से यह होता है, उद्दोगी करन क पर इस सोच में एक समस्या है, दरसल इंग्लेंड और यूरोप में फैक्टरियों की स्थापना से भी पहले अंतराष्टी बाजार के लिए बड़े कर्माने पर उत्दोगी करन उत्पादन होने लगा था, या उत्पादन फैक्टरियों में नहीं होता था, बहुत सारे इतिह पर इस सदाबदी में यूरोपिय सहरों के सौधागर गाउं की तरफ रूप करने लगे थे, बेकिसानों कारीगरों को पैसा देते थे और उन से अंतरफ्टी वाजार के लिए उत्पादन करवाते थे, ओस समय विस्वयापार के विस्तार और दुनिया के विविन भागों में उपनिविसों की स्थापना के गारण चीजों का की मान बढ़ने लगी थे, आप भी देखते हैं कि हमारे देश में भी आये हुए है और नील आपने देखा है, उत्पादन करवाया गया, और भी आपने देखा है, चाय भागार इस तरह के लगवाय थे, तो वो क्या किया करते थे, कि यहाप से खरीदा उन्होंने अन बाजारों बैहत दिया, किसानों ने नील उत्पादन किया, उसे जा कर अलग-अलग जगें निर्याद कर दिया इस माल को पूरा करने के लिए केवल सहरों में रहने वाल रहते हुए उतपादन नहीं बढ़ाया जा सकता था वजय एक हैती कि सहरों में सहरी दस्तकारी और व्यापारे गिल्ट काफी दाज़तवर थे एक गिल्ट से मतलब क्या होता है जो उत्पादक संगटन होते एग तरह से गिल्ट से जोड़े उत्पादक कारीगरों पिशीखण देते थे उत्पात्कों पर नियतन अखते थे, पितीस परदाव मूल लिताई करते थे, तथा बेवसाय में नए लोगों को आने से रोपते थे, सासकों ने भी बिविन गिल्ड्स को खास उत्पातों के उत्पातों नो ब्यापार का इकाधिकार दिया हुआ थे, फालसरूप नए ब्या पारी सहरों में कारूबार नहीं कर सकते थे, इसलिए में गाव की तरफ जाने लोगे, गाव में गरीब कास्तगार और दस्तकार सौधागरों के लिए काम करने लेगे, जैसा कि आपने पिछले साल की बाठकुस्तर पर देखा भी था, कि एक ऐसा समय था जब खोले खेत खत नहीं वाले चोटे किसान, यह चोटे किसानों को कुटेजर कह देते, और गरीब किसान आपदानी के नई सरोड टून रहे थे, बहुत के पास चोटे-चोटे खेत थे, तो थे, लेकिन उनमें घर के सारे लोगों का पेट नहीं भर सकता था, इसलिए जब सौधागरों वहा को भी समाल सकते थे, आप लोगों को एक उधारन देता हूं, चीन और इरान को ले लिजे भी, आप जान रहेंगे, इरान के पास कोई उपसल नहीं है, क्योंकि अमेरिका ने इतने पिती बंद लगा रखे हैं, कि कोई देस उससे समझोता या कोई भी करार करने में डर था है भारत को ही देख लिजे, आपने देखा कई प्रोजेक्ट योजनाय चलाई जा रही थी वहां, हमारी तरब से, जब से आपने अमेरिका ने चेताओं नहीं दी, तो हम लोगों ने कच्छा माल भी आया करना वहां से बंद करते हैं, और अपनी योजनाओं को ठील देती, तो चीन ने जाकर हुआ समझोते कर लिए, तो इरान के पास तो कोई समझ, इरान जानता है कि चीन की मतलब जो भी पॉलिसी है वो खतार नग है, साहुकारों जैसी है, कि पहले रड देगा और उसे फसाएगा उसके बाद उसकी जमीन हड़केगा, लेकिन उसके पास इरान के प समान लिया, इस देख रहे होंगे पिक चैसा, अठारवी सधी में कताई, आप देख सकते हैं कि परिवार के सभी सदस धागा बनाने की काम में लगे है, द्यान से देखी कि एक चरके पर केवल एक ही तकली वन रही है, एक ही तकली वन रही है, छोटे-छोटे यानि की का मौका भी मिल गया, आजकल खुद्ते भी बड़े परिसान है, क्या करें, लोगडाउन का टाइम चला है, विचार गूम भी नहीं पा रहे हैं, इस विवस्ता से सहरों और गाओं के बीच एक घनिट से संबंद विखसे थुआ, सौधागा रहते तो सहरों में थे, लेकिन के लिए काम ज्यादा तर देहात में चलता था, एंगलेंड के कपड़ा विवसाई, इस्टे फिलर्ज से उन खरीकते थे, उसे सूध कातने वालों के पास पहुंचा देते थे, इससे जो धागा मिलता था, उसे बुनकर फुलर्ज और रंग साजों के पास ले जाया, जाता लंदन में कपड़ों की फिनिसिंग होती थी, और इसके बाद निर्यातक व्यापारी कपड़ों को अंतराश्टी बाजार में बेज देते थे, इसलिए लंदन को भी फिनिसिंग सेंटर के रों में भी जाना जाने लगा था, आप लोगों ने एक बात सुना होगा, क्या, कि गाओं में यही होता है, अभी भी यही होता है, कि जो सेट लोग होते हैं, वहां से जो भी सामन होता है, उत्पादन होता है, किसानों का उत्पादक करते हैं, जो भी उसे खरीदने बाले सेट सहरों में ही तो रहते हैं, वह गाओं से लेकिन उनका चुडाव बना रहता है, आप भी देखते रहते हैं, कि वो वहां से उठाते हैं, अपने या ले जाते हैं, या फर उसे किसी दूसरी चीज़ों में बदलते हैं, जैसे गयमू ले लिया, उसे आटा बनवाकर, बिस्केट बनाया, उसके बाद दिर्यार करते रहे, राष्टी है, राष्ट में भी और अ विवासा भी देती जाती है, standardiseology कि एशाप इसे एश', फुलर, एशा ग्लम्टों के सहारी कपड़ों को समळेता, इनने आटी कार्डिंग वैपिक्रिया जिसमें कपास या उन आधी रेसों को कताई के लिए तेयार किया जाता था एक कार्डिंग कहला थी यह आधी उद्धोगी विवस्था विवसाय आधान पिदान की नेटवर्क का हिस्सा थी इस पर सौधागरों का नेतर था और चीजों का वतपाद कालिग अलां करते थे हैं अब चलते हैं लोग कारखानों का उदर देखते हैं कार-क्षान का अधर देखते हैं इंगल्याइंड में सबसे पहले 1730 के दसक में कारखाने खुले लेकिन उनकी संख्या मित्देजी से इजाफ़ा 1810 सदी के आखिर में ही हुगा देखते हूंग जब से इंग्लेंड में कपड़े बनने लगी और यूरूपीय देशों में कपड़े बनने लगी और हमारे यहां से कच्छा माल ले जाकर वहां जैसे सूथ कपास यहां से ले जाकर वो लोग कपड़े में बनने लगी तब से हमारे यहां के उद्दोग डंदे जो भी थे वो ठप पड़ने क्योंकि आप समझेए कि वहां हम मसीनों का उपयोग होने लागा और हमारे बास ऐसी सुविधा नहीं थी और आप जानते हैं कि अगर बिना मसीन की आप कुछ काम करते हैं तो दिन में हो सकता है कि एक से दो सौल आप बना पाएं और कितना टाइम लगेगा आप समझ सकते हैं तो पूरा परिवार उसी में सम्टा रहेगा और मसीनों का क्या रहता है कि एक दिन में हजारों सौल बना देगी तो आप समझते हैं कि वो सस्ते भी होंगे क्या हूंगी सस्ते भी होंगे और आप हातों से बना रहे हैं तो यह महेंगे भी होगे और इस दुनि 1760 में बेटेन अपने कपास उद्धूंगों की तरूरतों को पुरा करने के लिए 25 लाग पॉंड कच्छे कपास का आयाद करता था यानि कि बाहरी के देशों से खरीदता था 1787 में आयाद बढ़कर 220 लाग पॉंड तक पहुंच गया समझ नहीं आप लोग 25 लाग पॉंड से बढ़कर कितना 220 लाग पॉंड तक पहुंच गया क्योंकि जिस तरह से उत्पादन होता होगा हुआ जिस तरह से चल रहा था दंदा उत्दोगिक जो भी था तो मांग बढ़ती गई और ये 220 लाग पॉंड तक पहुंच गया यह जापा उत्पादन की पिक्रिया में बहुत सारे बदलाओं का परड़ाम था आएए देखें कि यह तस्वी यह बदलाओं कौन से थे अठारवी सदी में कोई ऐसे अविस्कार हुले जिन्होंने उत्पादन पिक्रिया काइडिंग एटना वकताई और लपेट ने कि हर चैन की गोसलता बढ़ा दे पिती मजदूर उत्पादन बढ़ गया और पहले से जदा मजदूर धागों वारेसों का उत्पादन होने लगा इसके बाद रिचर्ड आर्क राइट ने सूती कपड़ा मिलकी रूप रेखा सामने रखी अभी तक कपड़ा उत्पादन पूरे देहात में फ्हला गुए थ बढ़ेध अब महहङी नहीं मसीरे करीज़कर उन्हें कारखानों में लगाया जा सकता था ने सारी फिक्करिया एक छत के नीचे और एक मालिक आपर इसके चलते उत्पादन पिक्रिया पर निगरानी गुडवत्ता का ध्यान रखना मजदूरों पर नजगर रखना संभा हो कर रहे हैं या बैठी हुए और इक बात आप पर उने दिखा हुगा स्टेक्रेट और बिडी इसको आप लोग अपने देलेक देवन चाहिए आप भी देखा हुगा कि गाओं में बनाई जाती लोग गाओं में ही बनाते थे लेकिन आप देख रहेंगे फैक्टरियों में इसक अंदर नियुच का है 1925 की बाद कलाकार ने खाया कि अगर उस नाम उस नम मौसम की नजर से देखें इसके कारण लंका साय दुनिया में सूथ कताई कि लिए सबसे आधर सिस्थान बनता है तो साम की दौनले में दमकता कॉटन में सबसे सांदर नजारा दिखाई देता है उननीसमी सदी की सुरात में कारखा ने इंगलेंड के भूदेश्टर का अभिन अंग बन गए थी ये नई कारखा ने इतने विशाल और नई प्रोधविगी की तागत इतनी जादू ही दिखाई देती थी कि उस समय कि लोगों की आखें चोंद्या जाती थी लोगों का द्य गधर आज़ को यहां आपको दिख रहा है कहीं समझाने की बात मुझे लगता है कि कोई ऐसे सब्धा आप को दिखाई दे रहा हो जो समझ में ना आ पूरा मुझी लगता है कि ए एग एक पूरा कहानी देकर समझाया जा रहा है जिस तरह इतिहासकार छोटी वर्थौप की बज़ये को दोगी करन पर ध्यान केंदरित करते हैं या इस बात का एक बढ़िया उधारन है कि आज हम अतीत के बारे में जो विश्वास लिए हुए विश्वाक से तय होते हैं कि इतिहासकार भी सिर्फ कुछ चीजों पर ध्यान देते हैं और कुछ को नज़र अंताज कर देते हैं अपनी जीवन के किसी एक ऐसी गटना या पहलू को लिखें जिसे आपके माता पिता या सिप्चग आदी इस तरह की याद रखें आपको नहीं करना है इस तरह गतिविदी ठीक है मैंने पहले भी बता चुका हूँ कि जो भी ही कोई भी किरिया कलाप होता है या पैक्टिकल करने की बात करती है आप उसे एक से दो बाग पढ़ लें और मन में सोच के कर लें लेकिन आपको पैक्टिकल नहीं करना है क्योंकि इसतना आपके पास टाइम नहीं है आगे वड़ते हैं उद्दोगी करन परिवर्तन की रफ्ता उद्दोगी करन की फिक्रिया कितनी तेज थी क्या उद्दोगी करन का मतलव केबल पैक्टिक उद्दोगों के विटास तक ही सेमित होता है इस चित को आप देखाई दे रहा होगा आपको और दोगी मैंचेस्टर एम जेक्सन का चित है दा इल इस्टेटेड लंदन नियूज का है अठारे सो संताबन हमारे देश में आपने देखाई कि अठारे सो संताबन की किरांती भी हुई थी समझ रहे हैं दुआ छोड़ती चि उद्योग थे तेजी से बढ़ता हुआ कबास उद्योग 1840 की दसक तक उद्धूगी करण के पहले चर्ण में सबसे बड़ा उद्योग बन चुका था इसके बाद लोहा और श्टेल उद्योग आंगे निकल गए 1840 की दसक से इंगलेंड में और 1860 की दसक से उसके उपने व और 1880 की कबास नर्यास की मूल से दुगनी थी याद रखी यह इंगलेंड की यह यह यूरोपिय देशों के उपने वेस का कहने का मतलब है कि जैसे हमारे बारत था इस तरह कि उनके गुलाब थे जो वहां भी रेलिविक अविस्तार होने लगा है ठीक है उपने वेसों का मत नीच भी सधी के आखिर में भी तक्नीकी रोप से विक्सेत उद्वोगी चित में काम करने वाली मजदूरों की संख्या कोल मजदूरों से बीच पिती सच से जाना नहीं थी कपड़ा उद्देवए गती सील उद्द्योग था लेकिन उसके उत्पादन का बड़ा हिस्सा का भी थे खाद पिसंद्द कर निर्माट पोड़री कांच के काम चरम सोधन फंडी चर और जारों के उत्पारियं जैसे बहुत सारे गेर मसीनी के छेत्रों में जो तरक्की हो रही थी वह मुक्रूप से साधारम और चोटे-चोटे अभिस्कारों का ही परड़ाम थी चोटरा उद्दोविक की बदलाओं की धीमी थी उद्दोविक भूदिस्क पर ये बदलाओं नाटकी ये देजी से नहीं पहले थी नई तक्निक महिए थी और साधागरव अब्यापारी उनके इस्तेमाल के सवाल पर फूँख-फूख कर कदम बढ़ाते थी मसी ने अक्सर खराब हो जाती थी और उनकी मरमत पर कापी खर्चा हाता था वे उतनी अच्छी भी नहीं थी जितना कि उनकी अविस्कारों और निर्माताओं का दावा था एक बात और आप जयात रिखिए अभी माल लिजे कि आपके पास आप देखते हैं कि कार आगी तरह ही चमता नहीं कि वो कार खरीज ले तो वो अपने साइकिल से चले या किसी तरह से आपना काम चलाता रहेगा जो पारम परिक है एक समय आप देखते थे लोग एक जगह से धूसरी जगह जाय करते थे और समझ सकते हैं कि बैलगाडी में कोई खरावी का भी ऐसा जानदभार यह रहा है कि जो खुद ना करते हैं उसकी रपिय है आज आप सोची शुछे भुर्चूनर अपने लीवी है अगर उसमें कोई भी खरावी आ जाती है तो आप समझेए कि महंगा यह मतलब उसका खर्चा आएगा जो महंगा होगा औवर आप खुद से सही नहीं कर सकते हैं तो दूसरी बात थी कि इनमें अगर खराबी आ जाती थी तो इनमें जो भी रिपेंग का काम होता था वो बहुत काफी खर्चीला होता था तो लोग अपने परंपरा के जो भी उद्धोग थे जिस तरह से वो अपना उत्पादन कर रहे थे उसी तरह से लगे रहे यहां आपक लोकोमोटिव इंजन मनाई जाते थे और पुराने पुरानों की मरम्मद भी की जाती थे और आप देखेंगे कि हमारे भारत की बात करें तो जो हम लोग मसीने भी खरीते हो समय तो आप देख रहे थे कि यूरूप ये देशों में बनाए जा रही थी तो आँसे खरीद का लाना और फिर अगर खराब हो जाए तो फिर उहां भेजना या आप कहीं सुधारने के लिए बोलना ये बड़ी मुश्किल भरी बात रहती होगी आज हम मोबाइल खरीते हैं हो सकता है उसमें कोई खराबी आया हम देखते हैं कि 4-5-7 दिन तक वो जाता है रिपेंग के लि और 1871 में नए जिन को पेटेंट करा दी लिया इस मॉडल का पेटेंट का मतलब यह होता है कि देखिए आपके नाम अगर पेटेंट हो जाता है तो उसका आप ही कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि आपने कोई खोच की और दूसरा उसका उप्योग करने लिए यह चोरी हो जाती है पर आप देखेंगे उसके तरह दहता आप सजा भी मिल सकती है तो इस पेटेंट कोई भी आप खोच करना है किसी भी का आविस्कार करना है तो आपके नाम पर वो पेटेंट हो जाया हो इस मॉडल का उत्पादन के दोस्त उद्ध्योग पती मैथ्यू बोल्टन ने किया पर कारियों में इस्तेवाल हो रहते हैं और किसी उद्ध्योग में भाप के इंजनों का इस्तेमाल काफी समय बात तक भी नहीं हुआ यानि मजदूरों की उत्पादन चमता को कई गुना बढ़ाने की संभावने वाली सबसे सकती साली प्रदूगी पूखो अपनाने में भी उ होता था आप सीधा सा कहने का मतलब है कि जो नहीं मसीने आई हुए है उनका उद्ध्यों में ते इस तरह के जो परमपरगत काम थी इनमें जाना प्रभाव नहीं रहा है यह उसी तरह से चलता रहा है 1830 की एक नई कता कताई बेक्टरी आंगे इसमें देखिए बदलाव रहा है ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से वहीं पुरा परमपरगत रूप से कारीगरी होती रही मजतूरी होती रही है आने वाले दिनों में परिवर्टन होता है लेकर शुरू की बात करो आप देख सकते है कि किस तरह भाब की दागत में से चलने वाले विशाल का परिये एक साथ सेक्णों तकलियों को घुमाने लगते थे और यहां कम मजदूरों की भी जरूरत पढ़ती होगी समझ लें आप लोग अब बात करते हाथ का सरम और वास्प सकती वास्प सकती वेक्टोरिया कालीन बेटिन में मानव सरम की कोई कमी नहीं थे गरीब किसान और वेगान लोग कामकाज की तलास में बड़ी संख्या में सहरों को जाते थे जैसा कि आप आगे जानेगे जब सेमिकों की बहुता आया होती तो बेतन गिर जाते इसलिए वो दोग पतियों को सेमिकों की कमी या बेतन किमत में भारी लागन जैसी कोई परेशानी नहीं थी और उन्हें ऐसी मसीनों में कोई दल्चस्पी नहीं थी जिनके कारण मजदूरों से छुटकारा मिल जाये और जिन पर बहुत ज्यादा आने बाला हो और एक बात और याद रखे ये क्या हुआ करता था कि देखिए आंगे फायदा हो सकता है मसीन से लेकिन उसे खरीदने में उसे सैट करने बहुत खंचा आता होगा तो इससे भी लोग बचते थे कि उसी सुरुवात थी है आप समझ सकते हैं कि सुरुवात में लोग कम ही पर सख्याज करना चाहते हैं मजदूर भी तो आसानी से थे कम बेतन में थी तो उन्होंने इसे ही अपनाया बहुत सारे उद्यों में सेमकों की मांग मौसमी आधार पर घट्ती बरती रहती थी गैसगरों और सरब खानों में जाड़ों की दौरान खासा काम रहत थी बंदरगाहों पर जहाजों की मरंबत और सापसफाई बस सजावट का काम भी जाड़ों में ही होता किया जाता था जिस उद्धोगों में मौसम के साथ उत्पादन घटता बढ़ता रहता था वहां उद्धोग पती मसीनों की वज़े मजदूरों को ही काम पर रखना पस और आज थाई काम तलासते हुए हमेशा एक जगह से दूसरी जगह भटकते रहते आज भी आप इस तरह की कई उधारन देखने को आपको मिल जाएगी यहां कुछ आपका देखते हैं क्या है एक पेराग्राम बिल थाउन मौसमी काम की तलास में निकल ले बाली मजदूरों में से एक थे उन्होंने इंटेंड होई और अन्य चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-मोटे काम भी किये वह बताते ही कि नौकरी के एक चुक जिस तरह पैदल लंदन जाते थे मैं हमेशा लंदन जाना चाहता था मेरे एक चामेशा एक पुराने दोस्त के खत्तों को पढ़क और मजबूत हो जाती थी को है वोल्ड केंट रोड रोड गेस वक्स में काम करता था आखिरकार मैंने जाने का मन बना लिया और नवंबर नवंबर 1881 में दो दोस्तों के साथ मैं सफर पर निकल पड़ा हमें सासा से भरे हुए थे कि वहाँ पहुंचते ही अपने दोस्त की मदद से हमें रोजगार मिल जाएगा जब हम निकले तो हमारे पास खास कोई पैसा नहीं था लंदन तक की राश्ते के लिए खाने और रा पहर ही सोते हुए गोजारी एक बार भुसे के देर तले और एक बार खेत में बने एक सैड में लंदन पहुंचने पार मैंने अपने दोस्त को डूरने का प्रयास किया लेकिन नाकाम्याब रहा पैसा तो जाही चुका था इसलिए हम अब हमारे पास देर रात तक यहां वहा था यानि कि रभीबाद दोपर बाद हम ओल्ड केंट गैस वक्स पहुंचे वहां हमने काम के लिए अरजी दी दी और यहां देखकर मैरे अचरज किसी माह ना रही कि हम जैसे डूर्ण रहे थे वही वही काम कर रहा था उसने फॉरें फॉर्मेंस इक बात की और मुझे नौ कि यह जा रहे हैं आपका कोई दोस्त रहता हूं वो ना मिले और आपकी पास पैसा भी ना वह आप भटकते रहें किस तरह से लोग जिन्दगी बुजारते हैं आप समझ सकते हैं इसमें कोई ऐसा आगे बढ़ते हैं बहुत सारे उत्पात केवल हास से ही तेयार किया जा सकत लेकिन बाजार में एक्तर बारीक डिजाइन और खास आकारों वाली चीज़ों की काफी मांग रहती थी उधारन के लिए बेटेन में 19-20 सदी किमत में 500 तरह की हतोड़ी और 45 तरह की कुलाणिया बनाई जा रही थी इन्हें बनाने के लिए यांत्रिक प्रद्दगी की नही बलकी इंसानी निपड़ता की जरूरती एक तरह से आप कह सकते हें कि इनसानों की जरूरती मसीन तरह की कारीगरी नहीं कर सकती थी बेक्टोरिया कालीन बेटेन में उच वर्ग के लोग कुलीन और पूजी पती वर्ग हाथों से बनी चीजों को तरजीह देते थे हाथ से बनी चीजों को परिस्कार और सुरुची का पितिक माना जाता था उनकी फिनिस अच्छी होती थी उनको एक एक करके बनाया जाता था और उनका डिजाइन अच्छा होता था मसीनों से बनने वाले उत्पादों को उपने वेशों में निरयाद कर दिया जाता था और जिन देशों में मजदूरों की कमी होती थी वहाँ उद्रोग पती मसीनों का इस्तेमाल करना जादा पसंद करते थी ताकि कम से कम मजदूरों का इस्तिवाल करके बे अपना काम चला सकें 19-वी सदी के अमेरिका में यही इस्तिती थी लेकिन बैंटेर में कामगारों की कोई कमी नहीं थी यह आपको एक चित्य दिख रहा होगा लोई की पेक्टरी में मजदूर उत्तर पूर्वी पूर्व इंग्लेंड बिलियम बेल इस्कोर्ट की पैंटिंग है यह आपकी 1861 की बात थी 19-वी सदी के आखिर में बहुत सारी कलाकार मजदूरों को आधर्स के रूम में पिस्तुत करने लगी थी उन्हें राष्ट के लिए कठाईया और पीड़ा जिलते हुए दिखाया जाता था अब बात कर लेते हम लोग मजदूरों की जिंदगी कैसी रही इस समय बाजाद में सर्म की बहुताया से मजदूरों की जिंदगी में भी प्रभावित हुई है जैसे ही नौकरियों की खबार गाव में पहुँची सैटरों की तागादाद में लोगों के हुजूर सहरों की तरफ चल पड़े नौकरिया मिलने की समभावना यारी दोस्ती कुन्विक कुटुम के जरिये जान पहचान पर निरवर करती थी अगर किसी कारखाने में आपका रिष्तेधार या दोस्त लगा हुआ है तो नौकरियों मिलने की समभावना ज्यादा रहती थी सबसे पास ऐसे सामाजिक संपर्ख नहीं होते थी सबके बास रोजगार चाहने वाले बहुत सारे लोगों कोहतों का इंपजार करना पड़ता बेफोलों के नीचे या फिर रहन बसेरों में राते कारते थे कुछ बेरोजगा सहर में बने निजी रहन बसेरों में रहते थे बहुत सारे निल्धन कानून बिवाग द्वारा चलाई जाने वाले आजथाई बसेरों में रोखते थे एक तरह से आप ले सकते हैं कि आपको तो आप कहते हैं ना कि सिफारिष से जल्दी खाम हो जाता है तो उस समय भी इस तरह की सिफारिष में देखी जाती थी और आप समझ सकते हैं कि जहां एक आदमी की जरूरत हो वहां अगर दस आदमी पहुंच जाए नौपरी के लिए तो क्या इस्तिती हो सकती है आप बहतर सम आप से मिल जाएगा समझ रहे हैं आप सोची यह 5-6,000 रुपय में क्या होता होगा लेकिन क्या करें इतना मतलब बेरोज़गाही है कि हर आगमी काम करने के लिए तैयार है कितना भी पैसा दीजिए कई लोग तो आप पैसे भी मिल जाएगी कि आप उन्हें खाना देती रह इस पैंटिंग में दर्शाया गया है कि लंदन में बेघर लोग एक कामघर में रात भर ठेड़ने की टिकेट के लिए अरजी दे रहे हैं यह आसरे स्थल बेसा बेसारा और सडक पर रहने वाली आवा रहा हो और यहां वहां भटकने भटकते लोगों के लिए गरीब कानू दूसों में रहना चल्द की बात थी हर एकी डॉक्टरी जात करते करके पतार लगाया जाता था कि ब्यक्ती वीमार तो नहीं है उनका सरीर पूरी तरह साफ है या नहीं उनकी कपड़े मेले तो नहीं है उन्हें कठोर परिस्यम भी करना पड़ता था इसे आप लोग अपने देश की सरकारी होस्पिटलों की मदल मदद से जान सकते हैं आज आप देखते हैं कि सरकारी होस्पिटलों की क्या मद इस्तिती है कि आप लोगों के फॉंप भरना है उसके बाद आपको देखना है कि किस इस्तिती में जीते हैं हुआ कई लोग तो घर मर जाना पसंद करते ह सरकारी होस्पिटलों में इलाज करवाने से देता है, क्योंकि इसकी आप खुद जानते हैं, इसमें कोई दोराय भी नहीं है ना, समझ रहे हैं, आगे चलते हैं, बहुत सारी उद्दोगों में मौसमी काम की वज़े से, कामगारों को बीच-बीच में बहुत समय, तक खाली ब काम दूणने की कौसिश करते थे, जो 19 सधी के मद्द तक आसान काम नहीं था, एक तरह से कहने का सीधा समतलब एह है, कि आप देखते होगे, कि जब कोई मौसम रहता है इस तरह की काम होगा, एक तरह से आप रक्षा बंदन को आप अपने देश में ले लिजे, या जैसे ही निकलेगी कोई भी तिवार निकलेगा, उसके बाद आपको बहुत ही सस्ते सरम का भी कई मलदूर मिल जाएगे आपको, तो यह इस्तिति है, इसको आप देख रहे हूँगे, चित 11 को, तकलिया, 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 इस्पेनिंग जैनी, टी-ई नेकल्सन द्वारा बनाया गया रिडिका चित 1835 द्यान से दिखी एक ही पहिये से कितनी सारी तक्लियां घूमने लगती थी यानि कि यही तो तक्नीक एक तरह से 19 सदी की शुरुआत में बेतन में कुछ सुधार भी हुआ आया लेकिन इससे मजदूरों की हालत में बेहतरी का पता नहीं चलता और साताकड़ों से अलग-अलग बेवसायों की बीच आने वाले फ़र्त और साल दर साल होने वाले कुताव-चडाव छिपे रह जाते थे मिसाल के दौर पर जब लंगे नेपोलियन ही यूद के दौरान कीमते तेजी से पड़ी तो मजदूरों की आये के बास्तविक मूल में भारी कमी आ गई आप उन्हें बेतन तो पहले जितना मिलता था लेकिन उससे भी पहले जितने चीने नहीं खरी सकती थे यानि की कहने का मतलब है कि रुपे की जो ग्रह सकती थी वो घट जाती है क्या होती है वो घट जाती है मजदूरों की आपदानी भी सिर्फ बेतन दर्व पर भी परही निर्भन नहीं होती थी रोजगार के उदी भी बहुत महत्तपूर थी मजदूरों की ओसत देने आये इ निहायत करीब थी, 1830 के दसक में आई अधिकमंदी जैसे, दौरों में बेरोजगारों की संख्या विविने चेत्रों में 35 से 75 किती सर्थ तक पहुच गई, बेरोजगारी की बात कर रहा हूं, जो हमारे देश में अभी चरम इस्तिती में देखी जा सकती है, ये क्या है, इस प पत्ती की रख्चा के लिए बुलाए गया था, गोईला महितुरों और उनकी बीवियों के ग्रोग की परहसानी के कारण, क्योंकि उनकी बीवियों का काम इस पैनिंग, इंजिन के काम आरण छेन गया था, शुरू में बड़े अडियल, धंग से आंगे, बड़े, उन उत प के बाद उन्हें सांतिपूर्ण घर जाने के लिए तेयार किया गया है, आप भी जानते हैं, जब महलाओं का कही आंदोलन हो, तो उससे दूर ही रहा करेगा, क्योंकि वहां समझाने का मौका नहीं बिलता है, आपको, एचित आपको दिख रहा होगा, मध लंदन में निर्म स्टेशन बनने लगे, इसका मतलब था कि सुरंगे बनाने, बल्लियों की पाड़ लगाने, एंट और लोही का काम करने की बहुत सारी मजदूरों की जबवत थी, रोजगा चाहने वाले एक निर्माड इस्तल से दूसरी निर्माड इस्तल तक तक जाते रहते थे, याद रि अपने दरिक जीवन चरया में, कि कई ऐसे काम होते हैं, जो मजदूरों से ही कराया जा सकते हैं, बेरोजगारी की असंका के गारण मजदूर नई परुदगी की से चड़ते थे, यानि कि जो नई तकनीक आ रही थी, उससे चड़ रहे थे, जब उन में, उन उद्दोगों म और यह तकराओं लंबी समय तक चलता रहा है, आपने भी तो दिखा है, अपने दिस में कई तरह के अंदूलन होते रहते हैं, क्योंकि जब उनकी नवकरी जाती है, और कोई नई तकनीक आती है, तो उससे अंदूलन करने लगते हैं, इस पेंडिंग जैनी क्या था, जैम्स हर ग्रिब द्वारा 1764 में बनाई गई, इस मसीन से कताई के विक्रिया तेज करती है, और मजदूरों की मांग घटा देगे, एक की पहिया घुमाने वाला एक मजदूर, बहुत सारी तकलियों को घुमा देता था, और एक साथ कई दागे बनने लगते थे, आप समझे साथ मजदूरों को काम भुगा करता था, वहाँ एक आदमी अकेले कर सकता था इस तकनीक की मदद से, आप सोचिए कि वो 50 लोगों का क्या होता होगा, बोलू तो बे रोजगार हो जाते होगे, और वो कुछ ना कर लेगी, इस्तिति में आप समझें, उनके दिमाग में कैसा बुटसा आता होगा, 1840 के दसक के बाद सहरों में निर्मार्ट की गतिविदिया तेजी से बढ़ी, लोगों के लिए नए रोजगार पैदा हुए, सड़कों को चोड़ा किया गया, नए रेल्वे इस्टेशन बले, रेल्वे लाइनों का विस्तार किया गया, सोरंगे बना फरीभान उद्वे में काम करने वालों की संक्या 1840 के दसक में दुगना और अंगले 30 बरसों में एक बार फिर दुगना हो गई, तो मैंने बताया ना कि कुछ ऐसे काम होते हैं जो बिना मर्टूनों के नहीं करवाय जा सकते हैं, मसी ने वहां काम नहीं कर सकते हैं, तो इसम सकती हैं उन देशों में किस तरह से उद्वी करन हुई है, उनमें बात करते हैं, विसे इस तोर पर भारत की स्थेती इसमें हम लोग देखेंगे, आईए अब भारत पर नज़ा डालें और देखें कि ये को अपनिवेस का उद्वी करन कैसे हुआ है, यहां भी हम कारखान उ मसीनी चेत पर भी ध्यान देगे, हमारा ध्यान मुक्रोग से कपड़ा उद्वी तक ही सेमित नहीं रहता है, सबसे पहले सुरू करते हैं भारतिये कपड़े का योगा, मसीनी उद्वी के योग से पहले अंतरश्टी कपड़ा बाजार में भारत की रेस्मी और सूती उत्प और मदेशिया के राष्टे यहां की चीजें लेकर आते जाते थे, यहां के बने मसीन कपड़ों के थान उटों की पीड, पलात कर पश्चिमों तर सीमा से पहाडी, दर्नों, रेगिस्थानों के पाद ले जाते थे, मुक्ष पूर्व उपनिविसिक बंदरगाहों से फलता अब इसमें आप देखिये, अगर आप में कोई ऐसा सब्त मुझे बताईए, जो आप लोगों को ना समझ में आया हो, यार मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि अगर आप सुरूं से तयारी करते हैं, और NCEIT आप पढ़ते हैं सुरूं से, तो मुझे नहीं लगता है कि आप ब अगर आप लाजया बाहर के जो भी देश के रहते थे, वो लोग भी पहनते थे, इतना महत रहता था था हमारे कपणों का, आप अंगरेज्जों को क्यों आये थे हमारे देश में सुरूं में, एक आएक तो उन्होंने राज करने की सोचा नहीं, पहले तो वो ब्यापार के हमारे भारत में आये थे, फिर उन्होंने यहां की इस्तिती परिस्ति यहां देखी, उसके बाद उन्होंने राज करना सुरूं किया, तो यह हाल था, ठीक है, निर्यात ब्यापार की इस नेटवर्क में बहुत सारे भारतिये, ब्यापारी और बैंकर सक्रिये थे, सौधागर बुनकरों को पेशगी देते थे, बुनकरों से तैयार कपड़ा खरीते थे, उससे बंदरगाहों तब पहुंचाते थे, बंदरगाहों बंदरगाह पर पड़े जहाद, मालिक और निर्यात ब्यापारियों के दलाल कीमत पर मोलभाव करते थे और आपूर्ती सौ बताएं गुगा करती थे, उनसे हमारा ब्यावाज चलता थे, इसके कई आपको उधारन भी मिलते हैं, मैसो पोटाम याग मैसे की सब बता, नील नदी की सब बता, यह आपके देखते रहते हैं, पीनी नदी, ठीक है? तो हमारे देश का इतिहास बहुत पुराना है, हमारे कोई नहीं टिक सकता है, बस कास हमारे नेता इमादार होते हैं, तो हम कहां से कहां पहुच चुके होते हैं, समय रहे हैं? साहज च réf rätt. कम अंग्रेज, लोग आरहे हैं और इन शातकों का मतलब एक तरह से भरोसा जित रहे हैं, इनके एक तरह से लल अचीती रहे हैं, और इनने से कुछ अधिकार लेकर अपना व्यापा शूरू कर देते हैं. अंक्रेजों में वो कला थी मगलब की सामने वाले को आकरसित करने की, कि जो भी महाराजा राजा थे, वो आराम से उनकी बातों में आखर ग्यापाद करने की इजाज़त दे देते थे, और बाद में आप देखते हैं कि किस तरह से उन्हें ही उसका भुगतान करना पड़ो, तो एक तरह से आज आज आप चीन का उधारन मुझे अच्छा लगता है, बेतर तरही के से, कि चीन भी बड़ी बातों में फसा लेता है, आज आपका नेपाल पड़ोसी भाई को देखिया, कि नेपाल पूरी थे भारत को निरुषा रहता था, आज आप देखिये कि चीन की वासा बोलने लगा है, चीन ने किस तरह से उसे अपने जाल में पसा लिया है, पाकिस्तान को आप देख सकते हैं सभी देशों को आप देखिए कि आपने आस पड़ोसी, कि चीन की तरफ हम मतलब इतनी मदद करते हैं अभी आपने कोरोना महावारी के टाइम देखा है कि हमने सबसे पहले अपने पड़ोसीयों की मदद की है दबाईयों में फिर भी हमारा साथ छोड़के उस आदमी के पास जा रहे हैं जो मदद कभी नहीं करता है जो सरफ रेड़ पर काम करता है हम लोग दान पर काम करते हैं वो रेड़ पर काम करता है यानि कि हम किसी की मदद कर रहे हैं तो दुबारा हम उससे चाहत नहीं रखते हैं कि वो बाफस करेगा लेकिन चीन जो देता है वो बसूल कर लेता है फिर भी उसी की तरफ भाग रहे भालाई का तो जमाना ही नहीं एक तरह से आप यही कर सकते हैं इससे सूरत बाहुगली दोनों पुराने बंदर्गा कमजूर पड़ गए इन बंदर्गाहों से होने वाले निर्यात में नाट किये कमी आई पहले जिस करस से ब्यापार चलता था वह खतम होने लगा दीरे दीरे इस्थानी ये बेंकर देवालिया हो गए 17.2 सदी के आखरी सालों में सूरत बंदर्गा से होने वाली ब्यापार का कोल मूल 1.6 करोर रोपे था और 17.4 के दसक तक यह गिरकर किवल 30,00,00 रोपे रह गया क्योंकि अंग्रेजियों के पास कई तरह की सुविधाय भी थी और उनके पास अच्छा दिमार भी था समझ सकते हैं यहीं कह सकते हैं तो यहां का जो भी व्यापार था उसे थाप करने में वह साम काफी हद तक काम्याग भी रहे यह आपको दिख रहा हुआ सूरत में एक इंगलिस फैक्टरी सब तरह भी सधी काच्छत थे अब इस तरह की फैक्टरी हमारे यह थोड़ी थी हमारे यह पारंपरीक तरह के मतलब उत्पादन होता था था पारंपर इक तरीके से समझ रहे वह इस एक फैक्टरी है सूरत बाहुली कमजोर पड़ रहे थे और बंबई वा कलकत्ता के स्थिती सुधर रही थे पुराने बंदरगाहों की जगे नए बंदरगाहों का बढ़ता मत ओपने बेसिक सत्ता की बढ़ती दागत का संकित था नए बंदरगाहों की जरीए होने बाला व्यापार वो खतम हो गया था जो बच्चे रहना चाहते थे उनके पास भी यूरोपय व्यापारी कंपणियों के देंदरवाले नेटबर्क में काम करने के लाभ़ा कोई चाहरा नहीं था यानि कि जो ब्यापारी घराने बच्चे हुए थे या कंपणिया थी वो क्या करते थे थी कि यूरोपयों के साथ यानि की अंग्रेजों के साथ मिलकर काम करने हैं बैसा ही हाल है कि वो सिंधिया ने बचा अपने आपको बचाने के लिए अंग्रेजों का साथ दिया वोपाल की महरानी नवी साथ तो उसी तरह अगर आप उनकी चत्चाया में रहते थे तो आप बचे आप भी तो जानते हैं, आप से भी सर्विस की तैयारी कर रहा है, सेलेक्शन होगा कर, अगर आप नेताओं के पक्षमा रहते हैं, तो हो सकता है कि आपकी ट्रांसपर रोके रहे, वानना आप देखते हैं, सोक ख्यमका जैसा हाल होता है, कि अपने जिन्दगी में ट्रांसपर ट्रांसपर ट्रांसपर, तो इसलिए लोग सोचते हैं कि हम भी भिष्टाचारी बन जाते हैं, कुछ तो इसी प्रॉब्लम की वज़े से भिष्टाचार करने लगते हैं, इस चित्त को आप लोग देखिए, जो हमारे देश में बुनकर थे, उनका क्या हुआ, बुनकरों का हाल भी तो आप संती रहते हैं, काम पर लगा एक बुनकर गुजरात की बात हैं, जहां से हमारे पतार मंदरी मौदी साहब है, बुनकरों का क्या हुआ, 1760 के दसर के बाद इस्ट इंडिया कमपणी की सत्ता की सुद्रीडी का रटी, शुरुवात में भारत के कपड़ा निर निर्यात को और ही और फ्हलाना चाहती थी, यानि कि ये शुरुवात की बात है, बुनकरों पर शुरुवात में कोई फरक नहीं पड़ा है, जानना पते हैं, 1760 से 1770 के दसक में, बंगाल और करनाटक में राजमितिक सत्ता, इस्थापित करने से पहले इस्ट इंडिया कमप अपना माल सबसे उची बोली लगाने वाले खरीदारों को ही भेशते थे, लंदन भेजेगे अपने पत्त में कम्पनी के अफसरों ने आप उर्ती में मुस्किल और उंचे दामों का बारबार जिक्र भी किया हुगा, एक तरह से आप यहीं सोच सकते हैं कि आपके पास आप ब्यापारी है, चली आप किसान है, ठीक है, आपके पास दस ब्यापारी खड़े हुए आपकी फसल जाने की, तो जो सबसे जाना भाव लगा रहा होगा, आप उसी को देंगे, समझ रहें, आप ऐसा तो हैं नहीं कि सस्ते वाली को देंगे, जो सबसे कम कीमत लगा रहा हो, तो इससे क्या था कि जो बुनकर थे, जो भी इस तरह का उत्पादन कर देती, वो लाग की स्तिती में रहती थे, लेकिन आगे क्या होता है, उससे भी देखते हैं, पर स्तिती बदरती रहती है, लेकिन एक बार इस्ट इंडिया कमपणी की राजनितिक सत्ता इस्तवित हो ज और नियंतन की एक नई ब्यवस्था लागू कर दिया, यह काम कई चड़ों में किया गया है, सीधा सा करने का मतलब है कि आप देखते हैं कि एक ब्यापारी से अप रिरल लेते लेते हैं, और आपके उपर पावंदी लगा दी जाएते हैं, कि आपको उसी को ब्यापारी को नहीं फसल देनी होगी, इसी आप लोग गाव में बहतर तरीके से देखते होंगे, किसानों को किस तरह से सोसन करते हैं, सेटलों, ब्यापारी, वही इस्तिती आपी बनती दिखाई, देगी आपको आपको आपी चलते हैं, पहला चरण देखते हैं, कम्पणी ने कपड़ा ब्यापार में सटक्रिय ब्यापारियों, और दलालों को खतम करने तथा बुनकरों पर ज्याना प्रित्यक्ष नेंतर्ण स्थाफित करने की कौसित की, कम्पणी ने बुनकरों पर निगरानी रखने, माल इकट्टा करने, और कपड़ों की गुडवत्ता जाचने के लिए ब कोई अपना आदमी रख देता है कि आप किसी से लेंदेन तो नहीं कर रहे हैं, किसी को अपनी फसल तो नहीं बेंच रहे, इसी तरह का अंग्रेजों ने भी काम किया, दूसरा, कम्पणी को माल बेंचने वाली बुनकरों को अन्खरिद्दारों के साथ कारोवार करने की पा मास्ता को ही देना पड़ता था, उसे भी किसी और व्यापारी को नहीं बेंच सकते थे, मैंने किसानों का हालात बताया न, वही हाल है, कि आप अगर सेट से कर लेते हैं, तो उसे ही आपको बेंचना पड़ता है, और आज तो चलिए आप लोग ठाने में जा सकते हैं, रिप जितियां बहुत अलक्त, तो आप समझ सकते हैं किस तरह से सुसर्ण हुआ होगा हांगी, जैसे जैसे कई, जैसे जैसे करज मिलते गए, और महीन कपड़े की मांग बढ़ने लगी, ज्यादा कभाई की आस में बुनकर पेशगी सुईकार करने लगी, बहुत सारी बुनकरों यही काम करने लगा, बच्चे बा औरते सभी कुछ ना कुछ काम करते थे, लेकिन जल्दी ही बहुत सारे बुनकरे गाओं में बुनकरों और गुमास्तों के बीच तकराओं की ख़बर आने लगी, इससे पहले आपुरती सौदागर अक्तर बुनकर गाओं में ही रहते थे, बुनकरों ने से उनके नजदीक तालुकात होते थे, बेबुनकरों की जरुदनों का ख्याल भी रखते थे, और संकट के समय उनकी मदद भी करते थे, नई गुमास्ता बाहर के लोग थी, उनका गाओं से पुराना सामाजिक संब्द नहीं था, बेदम उंग बेभार करते यानि कि उनके साथ खराब बेभर करते थे, स्थेपाईयों और चपरासियों को लेकर आते थे, और माल समय पर तेयार ना होने किस्तिती में, बुनकरों को सजा देते थे, सजा की तोर पर बुनकरों को अकसर पीटा जाता था, और कोंटे-कोंडे बशाय जाते थे, अब देखाई दे रहा हुए कि बुनकरों की स्थिती में किस तरह से बदलाओ देखा जा रहा है, अब उनका सोसर्ण का समय चालू कुछता है, करनाटक और बंगाल में बहुत सारी स्थानों पर बुनकरों ने बगावत भी करते, कुछ समय बाद बहुत सारी बुनकर करजा बुद कर दिए, और केतों में वजदूरी करने लगी, उनने समय चालू को करते हैं कबास बुनकरों के सामने नई-ऊ समस्थ आए, पैदा हुई, आपने देखा होगा है, देखें सब के लिद्थ अलग अलग थे, किसानों के लिद अलग थे, जमीदारों के लिद अलग थे के भी कि खुसंते धरा थे। जो भी सामाजी या अपने स्ट कारकरता थाथ जै एक ही आजमी के दुख अरूरा। लेकि र्मी क उनको ड़ा था यही चुपर यूप नहों को सस्रॉट यिसमां अगर हो सकते हैं। तो आगे आपने दिखा है कि जो भी रष्टी आझ दोरन उए, तो इसमें सभी पक्षों ने भाग लिया, बुनकरों ने भाग लिया, किसानों ने भाग लिया, ब्यापारीयों ने भी भाग लिया, क्योंगी सोसर्ण करने वाली अंग्रे जीते, उनकी हित अलग लग थी, 1772 में East India Company के अफसर Henry Patulu ने कहा था कि भारती कपड़े की मांग कभी कभी कम नहीं हो सकती है क्योंकि दुनिया के किसी और देश में इतना अच्छा माल नहीं बनता है लेकिन हम देखते हैं कि 19-20 सदी की शुरुआत में भारत के कपना निरयात में गिरावट आने लगी जो सदी 33-33 की गिरावट देखी नहीं है कि इन सालों की वीचे एक कुछ आपका पॉइंट इससे देख लेए थी पटना की आविप्त निलका ऐसा लगता है कि 20 साल पहले जहानाबाद और बिहार में कपड़ों का बड़े पिर्वाले पर उत्पाधन होता था जहानाबाद में यह बिल्कुल बंद हो गया है जबकि विहार में बहुत कम उत्पाधन होता है यह मैंचेश्टर में बनी सच्टी ओटिकाव बस्तूओं का फल्डिया में जिस तरह से लगे हुए थी तो वो उनसे पितिस परदा नहीं कर पाए नहीं ऐसा क्यों हुआ आकर उसके निर्याद क्या थे यानि कि इस ब्यापार के गरने के निर्याद क्या थे जो हम लोग निर्याद करते थे इसका गिरावट के कारण क्या थे जब इंग्लेंड में कपासुद्यू विक्सित हुआ तो वहां के वह दो पती दूसरे देशों से आने दूसरी इतरा पे इनों ने इस्ट इंडिया कंपणी पर दवाव डाला कि वावेटिस कंपणों को भारतिय बाजारों में भी बेंचे, उननीस भी सदी की तुरुआत में बैटें कि बस उत्पादों के निर्यात में नाटकिये बित्थी हुई ने, अठारवी सदी के आखिर म भारत में उत्पादों का ना के बरावन निर्यात होता था, 1850 तक आते आते सोती का आयात भारती आयात में 31.30 हो चुका था और 1870 तर यह आखड़ा 50.30 से ऊपर चला गया, चलिए माल लेता हूं कि माल लेजे, कास ऐसा हो जाए, तो कितना अच्छा होगा, चीन पर हमारा कपज़ा हो जाता है, हमारी जो भी भारत सरकार है भी चीन पर कपज़ा कर लेती है, एक सब्द आप लोगों ने यूटोपिया सुना होगा, अस्तंभाव, जो संभाव ना हो उसके बारे में सोचना, यह संभाव नहीं लगता है, फिर भी सोच लीजे, वहां हमारी भारत सर लोग हैं, यह बिरोध करने लगें, कि हमारे जो उत्पादन हो रहा है, वो पितीस फदा नहीं कर पा रहा है, और बाहर से आने वाले चीनी सामानों पर रोक लगाई जाए, टेक्स लगाई जाए, जिससे हमारे जो भी उद्द दन दे, इन्हें सारक्षन बिल सके, हमारे ज कि लोगों कि स्थिती सुधर सकते, तो हमारी भारत सरक्यार क्या करेगी, कि वहां के जो भी सामानारा है, उस पर पूरी तरह से रोक लगा दे, या पिर टेक्स लगा दे, जिससे क्या होगा, कि वो महिगा हो जाए, और जो हमारे यह सामार बंद रहागा, वो सस्ता रहेगा तो हमारे यहां के जो भी इस तरह की काम करने वाले हैं, उनकी स्थिती सुधरेगी, और दूसरी बात ऐसा करने लगी कि कच्छा माल मंगाने लगे हैं हम लोग चीन से, और उसे अपने यहां निर्माड करें, उसे यह सामानों में बदलें, जो जरूरत का सामान है, उसे जा सथकार पर दबाव डाला, और उन्होंने कहा कि वहां से जो भारत के कपड़े आयात हो रहे हैं, बाकी देशन से उन पर रोग लाएगा है, या एक तरश से टेक्स लगाएगा है, तो यही काम किया कंपड़ी ने, और आप देखते हैं कि बात के दिनों में, कच्छा जो सू होती थी, और खता मयार इती इस फरदा ही नहीं कर पाई, उनके असामने टिक ही नहीं पाई, इस विकार भारत में कपड़ा बुनकरों के सामने एक साथ दो समस्या थी, उनका निर्याद बाजार धर्च रहा था, यानि कि जो भी वो सामन बैच रहे थे, वो खतम हो रहा था बुबाजार और इस्थानिय बाजार से कुड़ने लगी थी, सैंसर्स रिपोर्ट ऑफ सेंट्रल रोवीजन सेज में बुनकरों की कोष्टी समदाय के बारे में कहा जाता गया, क्या कहा गया, भारत की अनभावों में महीन कपड़ा बनाने बाली बुनकरों की तरह कोष्ट इस्थानियों का भी बुरा समय चल रहा था, बे मैंचेश्टर से इतनी बारी तालाद में आने वाले आकर से चीजों का मुकाबला नहीं कर पा रहे थे, हाल के सालों में बड़ी संक्या में यहां से जाने लगे और बेमुक्ष रूप से बिहार का रोख कर रहे थे, जहां दिहारी मजदूर के तौर पर उन्हें रोजी रोटी मिल सकती थे, आप रिष्टेती समझ सकते हैं, समझ रहे हैं, यह हाल था थे, मुझे लगता है कि आप बेहतर तरीके से समझते होंगे, यार मुझे पता है खुद नहीं लगता है कि कोई ऐसा कोई सब्द है इसमें जो आपको समझाओं, मैं खुद देखता हूं कि कोई ऐसा सब्धी नहीं मिलता है कि जिर्फार बात की जाए कुछ टाइम तक, बस थोड़ा बहुत जैसा कोई मिल जाता है, उसे जोड़ कर बता देता हूं, बॉम्बी हर्वर, अठार्वी सदी के आखिर का चित्त्य, बंबई और कलकत्ता, 1780 के दसक में सिभ्यापारिक बंदरगाहों की रूमें बिक्सित होने लगे, या पुरानी ब्यापारिक विवस्था की पतन और उपनिवेसिक विवस्था की विकास का समय भी था, है इस इस त्वाजारों में मैंचेष्टर से आयातित मालों की भरभार के जहने के कमपनिया थे हैं, उनकी जो मालिक या एक तरह से कहे सकते हैं, उनके जो चाहेते थे, उनका निर्माड वहां करने लगे, वहां से आप देखिए कि हमारे जो भी बाज़ार था इस थानिया भारत का उसमें भी उनका कबड़ा ऊपर बढ़ चड़ कर भाग लेंगे था कम लागत पर मसीनों से बनने वाले आयात कफास उत्पाद इतने सस्टे थी कि बुनकर उनका मुकाबला नहीं कर सकते थे 1850 के दसक तक देश के जादा तर गुनकर इलाकों में गिराबट और विकारी के ही किस्सों की भर्माल थी आप से अभी कहा जाए देखिए इतनी भी हमारे देश में भक्ती नहीं दिराष्ट भक्ती उस समय की स्थिति आप और अलग देख सकते हैं आज आप से का जाए कि चाइनीज कंपनी के फौन मत करीजी आप लो मुझे नहीं लगता है कि कोई देश बक्ती दिखाए अभी जब हमारे लग्दात में जड़प हुई पीज सैनिक के करीब हमारे सैनिक सहीद हुए उसके बाद आप में देखा एक उस समय के लिए वाइक जब तक कि हमारे पास दूसरा विकल्प नहीं रहता है आपके गरीब जो भी हमारे आपके गरीब हैं उनसे कहा जाए कि आप लोग भादती ये सामान खरीदे तो मुझे नहीं लगता है कि कोई बहेंगा सामान खरीदेगा क्योंकि वही पौन आपके देश में अगर बन रह चाहिए इतनी भी हमारे देश में राष्ट वक्ती नहीं है कि हम लोग 5,000 का छोड़के 20,000 का देश वक्ती में खरीदे हैं हो सकता है ऐसे आत्मिरबर हो सकते हैं हम लोग इस तरह से सफल भी हो सकता है जो भी आंदोलन आप लोग खड़ा करते हैं कि हमारे पास उस फौन का जो 5,000 का पौन है चाहिए उसी का दूसरा विकलब हमारे सामने उपलब्द हो जाए भारती है यानि कि सौदेशी यानि कि भारत में उपलब्द हो तो सफल हो सकता है क्योंकि हमारे पौन चलाने से मतलब है हम भारती है पौन चलाना लाए लेकिन तब तक आप संभव मत आया हुगा था चाहिनीज कंपनी का मैंने देखा कि वो उसके धरलने से भिक्तरी हो रही थी भारत में सबसे मज़ेदार तो बात यह है कि आपकी किसी टीवी चैनल था उसमें बताय रहा था उसका एंकर चिला रहा था कि चाहिनीज कंपनीयों को खतम कर देजे आप जानते कि नीचे स्प्रिन रहती है उस पर एक एड चल रहा था चाहिनीज मोवाइल कंपनी का आप समझे कि जन्ता को भड़ता रहे हैं एक तरह से मतलब जन्ता को परिशारी में डाल रहे हैं वह आप खुद देश बक्ती ना देखा कि आप दूसरे की टोड़ों पलपल रहे हैं आप दूसरों से पैसा कमा रहे हैं अगर इतना ही है तो पूरी तरह से बंद कर दीजिए आप भी मत चलाईए एड आज आज आप सबसे जाना देखते हैं कि चीडी कंपनियों का एड चलाए जा रहा है टेवी ओपन हमारे देश के को चैनल चला रहे हैं तो मुझे नहीं ल लेकर कम से कहां अभी तो मत यह सा करीए ठीक है यह जो भी निवच पेपरों वाले होते हैं जो भी चैनले इस तरह ही यह भड़ताने का काम करते हैं आपकी इन्हें करसी भी तरह से मदद की जरूरत नहीं है और एक बात आप भी जानते हैं कि किसी एक्टर नी के घर में आए में किसी गरीब की बेटी मर रही है किसी कोई कुछ हो रहा है सोसड हो रहा है वो दिखा लेकर टायम नहीं है इसे लोगतंत का चौतरा सिथा भारत का लेकिन अज क्या इस्तिती में पहुंच चुका है आप लोग बहतर तरीके से जानते हैं यह गलत बात है कि हम लोग क की वज़या हैं एँए उनके करमों की वज़या है जो दोगलापन पहलाय हुए है उनों उसकी वज़या है उसे निस्पक्छ सभी का साथ देना चाहिए गरीजनता की आवाज उठान चाहिए लेकिन आप देख रहें की नेताओं तो यही हाल है, खेल छोड़िए, 1870 के दर्शक में बुनकरों के सामने नहीं समस्याय खड़ी होगे, उन्हें अच्छी कपास नहीं मिल पा रही थी, जब अमेरिकी गिरयोद शुरूब और अमेरिका से कपास की आमद बंद होगी, तो बेटें भारत से कच्छे माल मंगाने ल कच्छी कपास खरीदने पड़ती थी, ऐसी सूरत में बुनकरों के सारे पेट पालना संभव नहीं हो सकता था, आप ही सोचे कि आप अगर सस्ता ना मिले कोई सामन्दों आप भी नहीं खरीदना, आप भी बलाना ना चाहेंगी, तो यही हाल हुआ, इस तरह से भी कापी सोस अगर हुआ, उननीस भी सदी के आखर में बुनकरों और कारीगरों के सामने एक और समस्या आगी, जब भारती कारफारों में उत्पादम होने लगा, और बाजार मसीनों की बनी चीजों से पट गया, यानि कि मसीनों की बनाई चीजें आने लगी बाजार में, तो ऐसे में किस तरह कायम रह सकता था, एक तरह से आप कह सकते हैं किस तरह से उनसे पितीस परदा कर सकते थे, उनके जो सामान बाजार में आ रहे थे, उनका उनका पितीस परदा या उनके साथ कॉंपिटीशन करना समकों नहीं है, वही हाल है कि आप माल दीजे कि एक बच्चा सरकारी स इसकुल में आप समझे रहेंगी क्या हालत रहती हूं तो यही हाल उस समय दिखा गया है एक गटना को दूसरी गटना से जोड़ के पड़ते रहा करिएगा क्या होता है कि यहां भी रहता है काफियत तब ठीक है जहां कोई समस्क्या है आपको समझ में नहीं आ रही तो उस जगह अपने आपको रख लिया करिएगा तो मुझे लगता है कि बहतर नेड़ ले सकते हैं कोई कहीं कुछ कर रहा है तो आप उसकी जगह अपने आपको रखा करिएगा तब आपको समझ हुए आएगा कि उ अब चलते हैं लोग फैक्टरीयों का आना बंबई में पहली बात की बात करना हूं भारत की परिवेक्च में बंबई में पहली कपड़ा मिल अठारे सो चंगर मिलें और दो साल बाद उसमें उत्पादन होने लगा आठारे सो बासट तक वहां ऐसी चार मिले काम कर रही थी उसमें 94,000 तकलियां और 1,250 यानी की 2,150 कर गये लगें उसी समय बंगल में जूट मिले खुल ले लगी वहां देश की पहली जूट मिल 885 में वह दूसरी 7 साल बास यानी की अठारे सो बासट में चालू गें उत्त्री वारत में एलगीन मिल 1860 के दसक में कानपुर में खुली इसके साल वर बाद एहम्दाबाद की पहली कपड़ा मिल भी चालू हो गई 1874 में मद्राज में भी पहली कताई और गुनाई मिल खुली तो इस तरह कि आपकी वन डे एकजाम के लिए भी पॉइंट वन जाते हैं पहली कपड़ा मिल खुली थी तो आप बता सकते हैं कि 1860 में बंबई में और आप से पूछे कि देश की पहली जूट मिल कप खुली थी तो बंगाल में खुली थी अठारे सु भच्छपन की परीप की वात है यह उद्धियों कौन लगा रहा था उनकी इलिए पुझी कहां स आपको देख रहा होगा जमसेजी जीजी भुए जीजी वो एक भारसी बुनकर एक के बेटे थे अपने समय की बहुत सारे लोगों की तरह उन्हों भी चीन के साथ ब्यापार और जहाज रानी का काम किया था उनके पास जहाजों का एक विसाल बेड़ा भी हुआ करता था अ बैचने पड़े थे बात करते हैं प्यारम्रिक उद्धिमी देश के बेवन भागों में तरह तरह की लोग उद्धिव लगा रहे थे आए देखें ये लोग कौन थे आके बहुत सारी ब्यापार को कि जमाने से चला आ रहा था जैसा कि पिछले साल की किताब में आपने पड चीन से चाय खरीते थे और इंगलेंड जाती थी इस ब्यापार में बहुत सारी भारती एक कारोबारी साही की हैसी अथ में पहुच गए थी बैवसाही भारत में उद्धोगीक उद्ध्यमल इस्ताफित करना चाहते थे बंगाल में द्वारकाना ठेगॉर ने चीन के साथ ब और भी उद्योग में निभिस करने लगे, 1830 से 1840 की दर्सक में उन्होंने 6 सयुक्त उद्यम कम्पनिया लगा दी थी, 1840 की दर्सक में आई ब्याबारी व्यवसाहिक संकटों में, औरों के साथ टैबोर की उद्यम भी बैठे ले, यानि कि बरबाद हो गए, लेकिन 19-20 सदी के में चीन के साथ ब्याबार करने वाले बहुत सारे व्यवसाहिक सफल उद्योग का तीवी सावित हुए, बंबई में डेनसो, पेटिटो और आंगेचल के देश में विसाल उत्विक संबराजी स्थावित करने वाले, जमसेद जी, नुसर वान जी टाटा, जैसे पार्सियों और आंसिक रूप से चीन से को निर्याद करके और आंसिक रूप से इंगलेंड को कची कपास निर्याद करके पैसा कमा लिया था, और 1917 में कलकत्ता में देश की पहली जूट मिल लगाने वाली मारबाडी वेबसाइट से ट कुम चंद सेंड ने, भी चीन के साथ ब्याबार क किया था और यही काम विस्ति दोग पती जीडी बिडला के पिता और दादा ने किया था, तो हमारे देश में भी कई उटोग पती थे गोड़े या पिक्चर्स देख रहे हैं होगे कि द्वार का टेग और की द्वार का विस्वास्ता की भारत पश्मी करण और दोगी करण क के रास्ते पचल कर यह विकास का विकास करता है उन्होंने जहाज राणी जहाज निर्वार खनन बैंके बागान और भीमा छेत्र में निवेश किया था समद रहे हैं पूजी खटा करने के लिए अन ब्यापारिक नेटवर्कों का सारा भी लिया गया इस समय मदरास के कुछ सौधागर बर्मा से ब्यापार करते थे जब कि कुछ बे मद पूरू बपूर भी अपीका में भी समद रखते थे बर्मा आप लोग आज जैसे म्यानमार क प्रमाल ले जाते थे सूध पर पैसा भी कंशाते थे यानि कि डेते थे एक साय से दूसरे से में भी साथ चाते थे और ब्यापारियों को पैसा देते थे जब utilizzate के अवसर आये तो उन में से बहुत ने प्यक्तनियाने लगाने अनों प्रफिया किया अपने उद्दोग धंदे यानी की प्रफिया लगाने जैसे भारती व्यापार पर उबेने वेसे सिखंजा कस्ता गया वैसे वैसे भारती व्युशाईयों के लिए जगह से खोड़ती गए उन्होंने अपना तैयार माल यूरों में बैचने से रोग दिया यह तरह से सीधा सा मतलम है कि अंग्रेज कह रहे दे नहीं यह नहीं यह पानी तो पानी कहना पढ़ रहा था आपको कह रहे थे नहीं यह कहना था रहा आब को अगर आफ ज epsilon के रहते हैं टो कहते हैं जैसा करते हैं आपलो तो आपको कुछ व्युशाय करने की छूट दी जो अंग्रेजों के लिए जरूरी है आमधानी का सौधा था, तो अंग्रेजों को जरूरत थी इसकी, इसलिए आप लोगों को, मतलब आपके याँ के जो भी उद्दोग घराने थे, उन्हें इस तरह की छूट दी गई, ये आपको पिक्चर से दिख रही हो गई उपर, भारत में लोहीं हम इस पात उद्धियू के काफी बात शुरूगा कपड़ा उद्धियू बहुत पहले हमारे यहां शुरूग हो गया था ओपने वेसे भारत में दोविक मसीनरी रेलवे लोको मोटुव का ज्यादा तर आयात ही किया जाता था यानि कि बाहरी देशों से आया आई आपको सुतंता जो मिली हुई है उस समाए नहीं मिली थी आज कही भी आप वेबसाय कर सकते सकते हैас कोई काम सकते आपको को हमने वाला नहीं है परले बिश्त्यूद्द तकी इरि एजंसी cur sustед कि वों के बिशाल चतर काफी करती थी इनमें बड से और चांडार स, शायर तुद्ध्यम कंपणिया लगाती थी और उनका प्रवंधन भी समालती थी जान्दातर मामलों में भारती बित्वोसक, फाइनेंसर, पूझी उपलब्द खराती थी जबकि निवेस वा वेवसाय से संबंदित पैसले यूरोपी एजनसिया लेती थी यूरोपे ब्यापारियों, उद्योपतियों के अपने बढ़िजिक परिशंग थे जिन्में भारती ववसायों को सामिल लहीं किया जाता था इसे आज के आप लोग नेताओं की दरह ले सकते हैं आज अगर आप ठेकेदारी करते हैं तो देखते होंगे कि ठेकेदारी में नेता ही संब्लित रहते हैं आप पैसा लगाते हैं और ठेकेदारी इस तरह के काम देखते हैं वही करवाते हैं तो आप केबल पैसा लगाने के लिए होते हैं आज भी आप देखेंगे कई छेतरों में इस तरह की दिखाई देगे तो यही स्थिति उस समय व्यापार की थी फैक्टरियों की अब जैसा कि आप जानते हैं कि फैक्टरियां लगेंगी तो उसके लिए मजदूर की भी जरूरत पड़ेगी तो यह मजदूर आये कहां से हैं इस पर भी बात कर लेता हूँ फैक्टरियां होंगी तो मजदूर भी होंगी फैक्टरियों के विस्ताल से मजदूरों की मांग बढ़ने लगी 1901 में बारती फैक्टरियों में 5,84,000 मजदूर काम करते थे और 1946 तक बढ़कर संक्या कितनी होगी 24,36,000 हो चुकी थी यह मजदूर आकिर कहां से आये जान्दातर उद्धोगी किलाकों में मजदूर आसपास के जिलों से आते थे जिन किसानों कारिगरों को गाउं में काम नहीं मिलता था बे उद्धोगी केंद्रों की तरफ जाने लगते थे 1911 में बंबई की सूती कपड़ों उद्धोगों में काम करने वाले 50,300 से जाना मजदूर पास के रधनागी जिले से आये थे कानपूर की मिलों में काम करने वाली जानदातरम कानपूर जिले की ही गाउं से आते थे मिल मजदूर बीच बीच में अपने गाउं जाते रहते थे और भी फसलों की कठाई पत्तिवार के समय भी काउं लोट जाते थे एक बात और आपको बताओं, जब आप कहीं उद्द्योग लगाते हैं, तो आप सोचेंगे अगर आप किसी सहर में उद्द्योग लगा रहे हैं, तो वहां जो इस्थानी लोग पलाएंगे, वो आपको कम सरम पर भी, कम बेतन पर भी मजदूरी करने के लिए राजी हो अगर आप बाहर से काम करवाने बाले मंगाते हैं, तो उन्हें रहना पड़ेगा, वहां उन्हें बेवस्ता देखनी पड़ेगी, अपना गार जमाना पड़ेगा, इसके लिए आपको जाना बेतन देना पड़ेगा, तो अधिक तर मामलों में ऐसा ही देखा जाता था, कि कासपास के लोग उन्हें को रख लिया जाता था, और आप भी जानते हैं कि अगर बाहरी लोग आते भी हैं, तो जैसे आज का सूरत ले लिजे, मॉंबई ले लिजे, दिल्ली ले लिजे, आपके ग्रामीट चेत्रों से लोग जाते हैं काम करने के लिए, आप देखते हैं क कि जब फसल तैयार होती है, तो उस समय भी उन्हें रोजगार गाउं में ही मिल जाता है, तो वो लोट आते हैं गाउं में, या फिर आप तेवारों पर देखते हैं कि बाहर से लोग लोट आते हैं, घर अपना, तो यही होता था उस समय, बाद में जब नए कामों की खबर तो दूर दूर से भी लोग आने लगें, उधारन के लिए सहवत्परांद के लोग बंबई के कपड़ा मिलों और कलकत्ता की जूट मिलों में काम करने के लिए पहुँच रहे थी, सहवत्परांद कहने का मतलब उत्तरपदेश की बात, इन्हीं छेतरों की बात की जा रही ह इतनी गरीब है, इस चित्त को देख रहे होंगे आपके सामने, बंबई के एक मिल के युगा कामगार 20.000 सथी की सुरात, जब मजदूर गाउं जाते थे तो अच्छे कपड़े पहनने की कौसिस करते थे, इसका एक अच्छा उधारन है जिए आपने देखा हुआ को कोई ब बड़े कपड़े पहन के आएगा इस्टायल वाले, और एक बड़ा लंबा फॉन भी लेके आएगा, जो फॉन किस कंपनी का हुआ, चाइनीज, सबसे सस्ता फॉन होगा, और जूते पहनेगा रेड कलर के, यानि की लाल कलर के, कपड़े भी उसी रंग बरंग के पहनेगा, आप लोग इस तरह की देखते हैं मामले में, आप लोग किसी सहर में, कि मतलब आप अलग से पहचाज जा जाएगे कि यह मजदूरी करके आ रहा है, अपना रोग जमा रहा है, चलिए खेर छोड़िए, उनकी भी अपनी खुसी है, मनाने लिए, नौकनी पाना इस समय भी हाला कि मिलों की संख्या बढ़ती जा रही थी, और मजदूरों की मांग भी बढ़ती जा रही थी, लेकिन रोजगार चाहने वाले, बालों की संख्या रोजगार के में काबले हमेसा जाना रहती थी, मिलों में पिरवेश भी लिसे दियानी की बड़ी मुस्किल से होता था, उद्धोपती नए मजदूरों की भंती के लिए फ्रया एक जॉबर रखते थी, जॉबर कोई पुराना और विस्वस्त करमचारी होता था, यानि कि जॉब एक तरह से आप कोई कंपनी कुलते हैं, उसमें कोई ऐसा व्यक्ति रख देते हैं, जो आने बाले लोगों के लिए र अरोसा भी देता था, उन्हें सहरों में जमने के लिए मदद भी देता था, मुसीबत में पैसों से मदद करता था, इस पेकार जोबर तागत बर मजबूत बेक्ति बन गया, और बाद में जोबर मदद करने के बदले, पैसे बाद तोपों की मांग करने लगी, और मजदूर पात बहुत छोटा ही था इस पिक्चर्स को आप देख रहे होंगे मुख जौबर इस चित में देखें कि उसका अंदाज उसके कपड़ों में से जौबर की सत्ता का पता चलता है यानि कि ठाटवाट का यहां कुछ आपका पॉइंट है बंबई की एक मिल मजदूर वसंत पारकर ने कहा कि मजदूर अपने बेटों को मिल में काम पर रखवाने के लिए जौबर को पैसे पैसा देते थे मिल मजदूर सारेरिक और भावनात्मक रूप से उसके गाउं से गहरे तोर पजुड़े हुदते थे वह गाउं जाकर फसलों की गटाई करता था और कौंकड़ी लोग धान काटने और घाटी यानि की गन्दा काटने गाउं में जाते थे यह एक सुईकेट व्यवस्था थी जिसके लिए मिल वाले चुट्टी दे देते थे जौबर उन्हें अलग-अलग अलागों में सर्दार या फिर मिस्त्री आदी भी कहते थे जौबर थे इस तरह की व्यवस्था हैं आप लोग अपनी जिंदिकी में भी देखते रहते हैं उनी से जोड़ कर देखता रहा है देख लिया करेंगा समझ में भी आ जाता है नौगरी दिलानी के लिए आदवी तो कई वाप इस तरह के आतकंड़े अपनाते हैं सरीकारी हो या पर प्राइवेट हो अपने बेटों के लिए यहां भी देख लेते हैं भाई भोसले काम के सबसे भायानक कंटे मेरे पिता जी ने 30 साल की नौकरी उन्हें दमा जैसी बीमारियां बीमारी हो गए और वे काम करने के लाचार हुए इसके बाद मेरे पिता जी वापस गाओं चले गए एक बात और होती है इस तरह के कामों में अगर आप लोग लगे रहते हैं एक आपने देखा होगा आट चकी अगर आप कुछ जानदा ही दिन चला लिए आप कुछी दिन मतलब आपकी जीवन की जो लाइट है वो उसमें से कहीं साल घट जाए कि वहाँ ही आप देखते हैं कि किस तनी भयानक बीमारी आपको घेर लेगी तस की वजाए से धस होती है जो या फिर आप लोग देखते हैं कि कहीं आपने देखा होगा केसर मसीने लगी रहती है गिट्टी निकालने वादी वहां कि आसपास के लोगों को देखिए सांस लेने में कितनी प्रॉब्लम होती है दमार यसी इस तरह की बीमारियां भी होने लगती है तो यह नमें भी इस इसे ही तो कहते हैं अहम दमार और कानपूर का सवय उत्तर पिदेश का कानपूर आगे बरते हैं उत्तोगिक विकास का अनूठापन भारत में उत्तोगिक उत्पादन पर वर्चस रखने वाली यूरोपे प्रवंदी की है एजेंसियों की कुछ खास तरह के उत्पादों मे इनकी भारत में विक्री के लिए नहीं बलकि मुख रूप से निर्यात के लिए आवा सकता थी नील को आप ले सकते हैं ये नील की सबसे जाना मांगती कहां एउरोप यह देश जोबी थे तो इसी के लिए और बो लोग कुछ पादन करते थे भारत में यहां से कच्छा माल वहाँ नील भेजते थी, वहाँ कपड़ों की रगाई के लिए इसका उपयोग होता था, चाय कॉपी में भी इस तरह का आप बात कर सकते हैं, खाननों भी देख सकते हैं, लोहे का इस तरह की जो भी धात में हैं, उन्नीसवी सदी के आखिर में जब भारतीय व्यवसाय उद्ध्यूग लगाने लगे, तो उन्होंने भारती वाजार में मैंचेस्टर की बनी, चीजों से पितियस फर्दा नहीं की, भारत आने वाले वेटिस मालों में धागा बहुत अच्छा नहीं था, इसलिए भारत के सु भारत के हथ करगा, बुनकर इस्तिमाल करते थे और उन्हें चीन को निर्यात किया जाता था, बीसवी सदी के पहले दसक तब भारत में उद्धोगी करण का धर्रा कई वदलाओं चपेठ में आ चुका था, सौदेसी आतोरन को गती मिलने से राष्टवादियों में नहीं, लोगों को विदेसी कपड़े के वहिसकार के लिए प्रेदित किया, उद्धोगी समुहों, समुह अपने सामुएक हेतों की रक्षा के लिए संगठत हो गए, उन्होंने आया सुल्क बढाने और अन्निर्यात देने के लिए सरकार पर दभाव भी ठाला, 1906 के बाद चीन बे एक बात बात बाताओं, सोजदेसी आंदूरन इसी समय चलता है आपका, 1906 के करीब, आप देखते हैं उस समय ये सकसिज भी रहा है, क्यों रहा है क्यों कि हम लोग जानदा दूसरे देसों पर निर्वार नहीं थे, आज का टाइम बदल चुका है, आज अगर इस तरह का करता नहीं है, आत्म निरभर बनना है, तो हमें सबसे पहले अपना बिकल्ब चुनना होगा है, ऐसा बिकल्ब देना होगा इस जंता को, कि मतलब वहां से जो भी सामन आ रहा है, उन्हें खरीदने के वज़े अपना खरीदी, उस समय ज़रूरत क्या होती थी, अपने नई इस्तिधी पैदा करती है, बैटिस कारखाने सेना की जरूरतों को पूरा करने के लिए योद संबंदी उत्पादन में बेस्त दे, इसलिए भारत में मैंचेश्टर के माल कायात कम हो गया, और भारती बाजारों को रातों रात एक विसाल, देसी बाजार मिल गया, बहुत सारे अन्य सामान भी बनने लगे, नई कारखाने भी लगाए जाने लगे, ये चित आपको दिख रहा होगा, मदरास के चेंबर ओप कॉमर्स का पहला दफ्तर है, उन्नीसवी सदी के आखरी तक देश के विबन, छेत्रों के विवसायज मिलकर चेंबर ओप कॉमर्स बनाने लगे, ताकि इस सही तरह से विवसाय कर सकें, और सामुई चिंता के मत्रों पर फैसला भी ले सकें, अब बात करते हैं, पुराने कारखाने कई पालियों में चलने लगी, बहुत सारे नए मजदूर को मजदूरों को काम पर रखा गया, और हर एक को पहले से भी जान इसे 1918 तक चलता है आपका, उसके बाद खतम होता है, उन निस सो निस में जाकर पहला विस्तेउद्दि खतम होता है, तो जो पहले मैंचेषटर वाली कपलों की हसियत थी भारती बाजारों में, वो अब उन्हें हासिल नहीं हुपाई, और आप जानते हैं कि ठंडबी तो आजकर से चीन भी टेकर दे रहा है। इसे बदल चुकी है ठीक है आधुनी की करण ना कर पाने और अमेरिका जर्मनी बज्जापान की मुकाबले कमजोर पढ़ जाने की कारण बेटेन की रदविस्था चर्मरा गई थी कपास का उतपादन बहुत कम रह गया था और बेटेन से होने बाले सूती कपड़े के निर्य छाइि में भी देखा होगा अगर आप किसी का मड़त कर देती हैं कोई आपका मड़त कर देता है तो आप सूचिए रोधना ही बर्वाद से दूर रहिए और आप अपने लिए जिया करिए दूसरे को नीचा गिराने से अच्छा है कि आप अपनी तरक्की पर ध्यान दीजिए दूसरा क्या कर रहा है करने जीजिए अब बात करते हैं लगू उद्धोगों की बहुता आयात हाला कि योद्ध के बात कैक्टरी बंबई और बंगाल आप देखते हैं जब भी देखते होंगे बंगाला में आंदूलन हो रहा है बंबई में हो रहा है बाकी पूरे देश में चोटे-चोटे इस्तर के उत्पाधन का ही दब दबा रहा पंजी की फेक्टरियों में कुल उद्धोगेक स्रम सक्ती का बहुत चोटा इसा ही काम करता रहा और यह संक्या 1911 में 530 और 1931 में 1030 थी बाकी मजदूर गली महलों में इस्ते चोटी-चोटी वर्ग्सॉप और घरेलुई काईयों में काम करते थी कुछ मामलों में तो 20 सदी के दोरान हाथ से होने वाली उत्पादन से दरसल एजापा हुआ यह अतम कर दिया गया था लेकिन तमाम समस्याओं के बाप्चूद बोनकर अपना वेफसाय किसी तरह चलाते रहें 20 सदी में हद करकों पर बने कपड़े के उत्पादन में लगाता रिस्तधार भी हुआ है और 1900 से 1940 के भी यह तीन होना हो चुका था इस समय क्या होगा कि सौदे एक जो सोद अभी आत्मेर वर भारत की जा रही है न कि अपने अपने अहां के अपने अ अ के रिकल रहा होगा हांसे गुञ़शों का श्रवचों कि मिलों में नकल नहीं की जा सकती थी ऐसा कैसे हुआ आकिर, इसके पीछे आंसित रूप से तकनी की बदलाओ का हाथ था, अगर लागत में बहुत ज्यादा इजाफा ना हो, और उत्पादम बढ़ सकता हो, तो हाथ से काम करने वाले बालों को नई तकनी की अपनामेने में कोई परिशानी नहीं होती है, इसलिए 20 सथी के दूसरे दजखता आते हैं, हम ऐसे बुनकरों को देखते हैं जो फिलाई चटल बाले करगों का इस्तेवाल करते थे, इसके कामगारों की उत्पादन चमता बड़ी, उत्पादन दे जुगा, सरम की मांग में कमी आई, और 1941 तक भारत में 35-30 से जादा करगों में फि तैवन कूर, मद्रास, मैसूर, कोचिन, बंगाल, आदी चेतरों में तो यसी हद कर गए 80-80-30 से तक थे, इसके इलावा भी कई छोटे-छोटे सुधारों के लिए किये जिनमें बुनकरों को अपने उत्पादक्ता बढाने और मिलों से मुकाब्दा करने में मदद भी मिली यहाँ एक आपने सब्द सुनाए, फिलाई सटल, यह आके होता क्या है, फिलाई सटल यह रस्तियों और पुलियों के जरिये चलने वाला एक यांत्रिक होजर था, जिसका बुनाई के लिए स्टेमाल किया जाता था, यह चेतर धागी को लंबबग धागी में फिरोधित दे सब्ला कर पाने की मामले में, कुछ बुनकर औरों से बहतर रिस्तिती में थे, बुनकरों में से कुछ मोटा कपड़ा बनाते थे, जब कुछ महीन किसम के कपड़े भी बुनते थे, मोटे कपड़े को मुक रूप से गरीब ही खरीदते थे, उनकी मांग में विवारी उताव चड़ाओ आते थे, खराब पसल और अकाल के समय जब गरामीट गरीवों के पास खाने को कुछ नहीं होता था और नगदाय के साधन खतम हो जाते थे, तो भी कपड़ा नहीं खरीज सकते थे, बेहतर किस्म के कपड़े की मांग खाते पीते, तब के में जानदा थी, उसमें उ कि मिल पिसेश पिकार की बुनाई की नकल नहीं कर सकते थे, बुने हुए बॉर्डर, बाली साडियों या फे मंदराश की पिसेश दिलुंगियों की जगह ले लेना मिलों के लिए आसान नहीं था, लोगडाउन में भी तो आपने देखा है, कि इसमें मरा कौन है, गरीब ही को इसमें क्या है, कुछ नहीं है, मुझे लगता है, समझने लाइए, आप तो NCEIT पूरी पढ़िए, और देखिए कहीं है, आपको ऐसा सब्द में ले, जो समझ में आए, बताईए मुझे, और मैं इसलिए तो बोल रहा हूं कि अगर आपको इसके बाद भी अगल लगता है कुछ सब्द रहे, तो आप Facebook पर मुझे मैसेज कीजिए, मैं वहाँ समझा दूँगा, अब यहां मुझे जो समझ में आता है, उतना में बता देता हूं, मुझे इतना तो आप लोगों पर भरोसा है, कि आप लोग कापी आंगे निकल चुके हैं, मैं तो सोचता हूं कभी-क जदी में भी उत्पादम बढ़ा थे, जा रही बुनकर, बांग दस्तकारों को हमेसे फायदा ही हो रहा था, उनकी जिन्दगी बहुत कठोल थी, उन्हें दिन रात काम करना पड़ता था, अक्सर पूरा परिवार बच्चे बूड़े, और ते उत्पादम के किसी न किसी का काम में हाथ बढ़ा था, लेकिन ए फेक्टरियों के यूग में अतीत के उसेज़ बार नहीं थी, उनका जीवन उसरम उद्धोगी करन की विक्रिया का अभीन अंगती, यह आप देख रहे हैंगे, भारत में बड़े पिरमानी के उद्धोग वाली एलाके, 1931 की बात है, चि अब बात करते हैं वस्तुओं के लिए बाजार, अब आप सो जानते हैं, यह समझ चीन का साथ अमेरिका क्यों देता था, क्योंकि आप जानते हैं कि चीन में सबसे जान्दा जनसंक्या है, और हद इसको जनसंक्या की जरूरत है, इसलिए है कि जो भी अगर उत्पादन कर र हैं, और कहा जाता है, 21 भी सथी जो है, यह चीन मतलब एक तरह से ऐसीया की सथी माने जाते हैं, अगर भारत और चीन मिल जाएं, एक दिसा में चलने लगें, मिलकर काम करने लगें, तो अमेरिका की कभी भी टेकर दे सकती हैं, तना कह सकता, क्योंकि आपने देखा है, जनसं जनसंख्या ही चाहिए, आगे बढ़ने के लिए, समझ रहे हैं, अगर आपको कोई गुद्यूग धन्दा चालू कर रहे हैं, तो खरीदार तो चाहिए, तभी तो आपको फायदा होगा, आप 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 बढ़ पाएंगे, तो ये दोनों देशों में देख्या जाता है, एस य वेटिस सन्निर्माताओं ने भारतिय वाजार पर कभजे के लिए प्रयास किया, किस तरह भारतिय बुनकरों बादस्तकारों, ब्यापारियों बा उद्धुपतियों ने उपनिवेसी करण, निवेसिक नेतर का विरूद किया, आया सुल्क सुरक्चा के लिए माग उठाई, अपने लिए जगे बनाई, और अपने माल के वाजार को पहलाने का प्रयास भी किया, याद रखिए, 1947 के बाद कुछ जानदा ही इस्तितिन की सुधरी इप्गापारियों की, क्योंकि उस समय ये मांग भी उठाते थे, तो कम ही इनकी मांग मानी जाती थी, जब नई पैदा करने का एक तरीका विध्यापनों का है, आज जो आप लोग विध्यापन देखते हैं, जब भी आप कोई वीडियो भी देख रहे होते हैं, तो उस पर भी आपने देखा विध्यापन आता है, जब आप कोई साइड खोलते हैं, तो उस पर भी विध्यापन आपको द जैसा कि आप जानते हैं कि विग्यापन विभिन उत्पादों को जरूरी और बाँचरीय बना लेते हैं, बेलोगों को सोज की सोज बदल देते हैं और नई जरूरतें पैदा करते हैं, आज हमें एक ऐसी दुनिया में हैं जान चारों तरफ विग्यापन चाहिए हुए, एक नई उभूग था संस्किती रचने में अपनी भूम क्या निफाई है, अब सोचिए, आप लोगी सोचिए कि वो क्या होता है, कि क्रीम कभी आप ने देखा होगा कि जिनके पती खुल काले पड़े हुए, वो भी आजकल इसका एड़ कर रही हैं कि गोरे बनी हैं, अब बढ़ी उनकी भावना हैं बागवान में, तो वो तुरंट उसे खरीदने के लिए कहेंगी, अगर कोई इस तरह के जो कथा करते रहते हैं, उन्होंने कोई उत्पात बता दिया, तो वो तुरंट खरीदने के लिए बता देंगी, अरे जी ओड़र करिए, तो आज समझ सकते हैं कि मतलब उनकी भी देलचस भी बढ़ जाती है, इस तरह के अगर कोई ओड़र आती हैं तो, समझें, ये चित आपको देखाई भी रहा है, ग्राइब बॉर्टर का कलेंडर, एम भी धुरंदर का चित, 1928, बच्चों की जीजों पर प्रिचार करने के लिए पर जो भी उस पर होता है, आप नहीं देखते हैं की तरह, कि 100 सालों में बनाया हुआ, 100 साल पुराना, उद्धो की मतलब आई हुए दसी बनाया हुआ, उस पर आप एक साले आनी की 2020 दी गई है, लाश्ट तरह, आप समझ सकते हैं, मतलब किस तरह से रुजाने के लिए, कित ब्यापारी है, मैं बुराई किसी की नहीं कर रहा हूँ, बाबाजी ने कहा कि आप लोग यूगा करिये, हम सब यूगा करने लगे, वो ब्यापार करने लगे, आज देखिए, आप लोग सब ब्यापार के मामले में, खुछ बहुत बड़ा ब्यापारी बने चुके हैं, जब किसी लेवल पर मोटी एक्चरों मैं मेड इन मैंचेस्टर लिखा दिखाई गीता, तो खरीदारों को कपड़ा खिंगने में, मैं किसी तरह का दर नहीं रहता था, आज भी तो आप देखते हैं, आप भी बताते हैं कि देखिए, ब्रांडेर चीच पहने हुगा, ब्रा कुरणा की टाइम में देखा है कि बाबाजी ने एक प्रोडेक्ट लाए, बोला कि वो कुरणा की महावारी के लिए दवाई है, याद रखिए, मैं बताता हूं आपको एक बात, इसे कभी अपनी जीवन में अजमाई है, गिलोए, तुल्सी का पत्ता, और काली मिर्चाती ह हो सके तो जो अधरक आता है, इसे आप लोग कूट के जो उसकी बाउलार होती है, गलोए की, उसे कोट कर आप लोग गरम करिए, उसे इतना तपाईए कि छोटा सगिलात में मतलब एक दो गूट के लिए रहे, पानी रहे जाए, इतना कड़बा हो जाए, कि आप लोग पहुंचाती है, और आपने सुना होगा कि अभी कुछी दिन पहले कहीं आर्टिकल आप लोगों ने भी बढ़ा होगा, कि दो मरीज हुए, दो लोगों को बुखार आया, एक को गिलुकोज में मतलब केक्सूल में, गिलुकोज भर के दिया गया, दूसरों को दवाई दी ग अगर आप सोचते हैं कि हार है, पर भी आप लड़ रहे हैं, तो आप सक्सिल हो जाते हैं, तो यह हमारे दिमाग में रहती है, अगर हमें मालूश चल जाता है कि बीमारी है, तो हम और जल्दी मर जाते हैं, और आप ही तो जारा हैं कि जब हमें सायन साहब निपट गया, उन लेकिन उन्होंने अपने दिमाग पर हाभी नहीं होने दिया उसे, उन्होंने हरा दिया उसे, समझ रहे हैं आप लोग, तो यही आपकी दिमागी चमता तेज होनी चाहिए, पितीरो धक चमता कहते हैं से आप लोग, ठीक है, तो यह हाल है, भाबा भी नहीं भी यही किया, भा चित्ट चपवीस का मैंचेश्टर की लेवल 20-20 सधी का प्यारम की है। आयातित कपड़ों के लेखलों पर आसन के भाहती देवी देवताओं कार्थिक लच्मी सरसुती को चितिल किया जाता था जो सम्मधित वस्तु की गुडवत्ता को दरसाने का प्रयास था और याद रखी भारत सबसे जांदा उस समय का आयातिक भी था इसलिए कुछ जांदा इस तरह की चित बनाया जाते थी चित 26 खाबू देख रहे होंगे मैंचेस्टर की लेवल पर महराजा रड़जी सिंग का चित उत्पात के पिती संबान पेदा करने के तुछ इतिहासिक व्यक्तियों का इस्तिमाल किया जा रहा है आप समझेए कि अमने ब्यापाल चलाने के योरोप को आगे बढ़ने के लिए हमारी पूरी मदद हमारे आपी देवी देखता हमारे आपे जो मान लोग वए है जो भी सतनता-सहना नहीं है या पर जो भी राजा महरा जाओ उनका सहाइता लेना पर हां तो आज अपने देश पर गरब किया करिएगा हम लोग कोई वाले समय तक रहेगा, जब तक धरती है, समझ रहे हैं, आप समझें, दो-धाई साल, दो-धाई हजार साल पहले भी तो आप लोग देखते हैं, गौतम बोद्र, महावी स्वामी को, तब उन्होंने कहानी पूरी बता दी, राजनिती क्या होती है, ऐनसा क्या होता है, क्या करना चाहिए, अर्थ सास्त्री के लिए, विद्वानी के लिए क्या करना चाहिए, चाड़क जैसे आप देख सकते हैं, राजनिते, विद्वान, अर्थ सास्त्री, हर चित्रे में महानता हासल की हुए, आज जो हम विदेशनीतिया बनाते हैं, उसमें भी आप देखते थ है तो दोंदों की भी कमी नहीं उसमें है आप देखिए की सूचना का जिकार मिला हमें लोग्पाल भी मिला हुआ एक सोचिय की एक बुड़े आदमी ने प्रयास की अध़र जाकी मिला हुआ है और हम क्य रुगा क्या कर रहे हैं ताली वजाती हैं एक जिंदा अलाथ बन कर देखते रहे थे तमासा चलिए खेर छोड़िए क्या फरक पड़ता है जगाने वाला कोई हो अच्छे से तब तो जागे जगाने से क्या फरक पड़ता है जब खुद ना सोचों कुछ आगे लेबलों पर सिर्फ सब्द और अक्षर नहीं होते थी उन पर तस्वीर भी बनी होती थी जो अक्षर बहुत सुंतर होती थी आज भी तो आप लोग पाई लेगी हुए कि बिस्कुट पर देखते हैं आज भी वही बच्चा बना हुगा है जो हम लोग बच्पन से दिख हैं तो उनके निर्माताओं की सोच उसके उनके हिसाब किताब और लोगों को आपके सिर्फ करने उनके तरीकों का अंदाजा लगाया जा सकते हैं इन लेबलों पर भारतिये देवी देवताओं की तस्वीरें प्रया होती थी देवी देवताओं की तस्वीर के बहाने निर् अच्छानी सी लगती लिए और भारती ऐसे खरीदते भी थे उन्नीस भी सदी के आखिर में निर्मातापनी अपने उत्पादों को बैचने के लिए केलेंडर चपवाने लगे अखवारों पत्तिकाओं को भी पत्तिकाओं को तो वो पड़े लिखी लोग हैं ही समझ सकते थे लेकिन केलेंडर उनकी भी समझ में आ जाते थे जो पड़ नहीं सकते थे चाय की दुकानों दफ्तरों मर्दवर्गी है घरों में एक केलेंडर लटके रहते थे जो इन केलेंडरों को लगाते थे विपिग्यापन को भी हर रोज पूरे साल देखते थे इन केलेंडरों में नए उत्पादों को बैचने के लिए देवताओं की तस्वीर होते थी, आज भी आप सिमेंट देखते हैं, कई तरह की इस तरह की प्रोडेक्ट देखेंगे, उस पर भी आपको भगवान की तस्वीर मिल जाएगे, कहा है ना किसी नहीं कि आतिकल भगवान भी एड करके सनलाइट, आप लोग कही तरह की अगरवत्तित भी देखते हैं, उन पर भी इस तरह की एड मिल जाएगे, सनलाइट साब उनका कलेंडर 1934, यह भगवान विशनों आसमान में रोसनी लाते दिखाई दे रहे हैं, समझे भगवान को भी नहीं छोड़ाएं, देवताओं की त राजा इस्तिमाल करते हैं, और उसे साही निर्देश से बनाया गया है, तो उसकी गुडवत्ता पर भी सवाल नहीं किया जा सकता है, फिर चाहे क्वालिटी कुछ भी रहे, जब भारती निर्माताओं ने विग्यापन बनाए, तो उनमें राष्टवादी संदेश साब दि करें, एक बाती है मिल में बने कपड़े का लेवल है, भारत माता है हमारी, एक देवी एहमदाबाद के मिल में बना कपड़ा दान कर रही है, और लोगों से भारत में बने कपड़े की इस्तेवाल कहान भी कर रही है, आप भी दू आज कहते हैं भारत माता, हमारी भारत माता लाश्ण में क्या कह सकते हैं कि जाहरे कि उद्धोग की योग में बड़े-बड़े उद्धोगी प्रोद्धिये बदलावाए फैक्टरियों का उदर भी हुआ नई उद्धोगी सर्मसक्ति अस्तित में आई लेकिन जैसा कि आपने देखा है कि इस योग में हास से बनने वाल ही चीजें और छोटी प्रमानिय का उत्पादन भी और दोगी भूद्रिस का एक मत्पूर इस्ता रहा है चित एक और चित को दुबारा को देख सकते हैं अब आप बताईए छविया क्या दर साते हैं उसी की बात की जा रही है सुरू में आपको चित देखा गए थे आप ल उद्दोगी करन का योग अब लाश्ट चेप्टर वर्च से आपका मुद्रर संस्किती और आधुनिक दुनिया इसके बारे में हम लोग खतम करने के बाद साइन्स के बारे में पढ़ेंगे ठीक है मिलते हैं तो इसी चेप्टर के साथ चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे आपके NTRP books के बारे में इसमें हम लोग कच्छा दस दी की आपकी भारत और संकाली इन्विस सेगेंड के नाम से जो बुक्स हैं उसी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे तो इसमें आपके चार चेप्टर अभी तक खतम कर चुके हैं य इवरोब महराष्टवाद का उदे, भारत महराष्टवाद, ए दोनों चेप्टर आपके बहुत ही महत्पू हैं, फिर तीसरा चेप्टर था भूमाडली के बिस्ल का बनना, चौतरा चेप्टर था उद्धोगी के उद्ध्योगी करन का यूग, और आज की इस कलास में मैं बा कवर करनी है, और हमारी तरफ से भी कॉसे से कि आपकी सभी NCEIT आपको कवर करवा दी जाएं, तो कच्छा चटवी से कच्छा दस्वी तक की लगवख हम लोग कवर कर चुके हैं, और NCEIT पूर कवरेज के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें सभी आपक की टेलिग्राम पर डाल देता हूँ, और याद रखिए क्योंकि इसलिए बोड़ रहा हूँ, क्योंकि आपका NCEIT का कोई दूसरा विकल्प नहीं है आपका, से बिल सर्विस की तयार ही कर रहे हैं, आप तरके स्टेट पीस्टीस की, इसे पढ़ना ही पढ़ेगी आपको, त उसके बाद हम दो ग्यारवी की वुक्स देखेंगे, मुद्रन संस्किती और आदूरी दुनिया, तो एक बड़े ध्यान के साथ आपको सुनना है, मुझे नहीं लगता है कि इसमें आपने देखा होगा अभी तक अगर आप जुड़े रहे हैं, तो कोई यह सब्दे मिला बहुत ही साधार सब्दों में लिखी गई एक तरह से, आप अगर एक से दो बार पढ़ते हैं, तो आपको जो जरूरत की चीज है, वो सब को समझ में आ जाएगा, ठीक है, मुद्रित या छपी हुई सामगरी के बगए, दुनिया की कल्पना हमारी लिए इतनी मुस्किल है, हम अपने चारों तरफ जहां भी नजर दोड़ाएं, हम कोई न कोई चपी, कोई चीज दिखाई दें, किताब हों गया, पत्त पत्ति का है, अखवार, मसूर तस्बीरों की नकले, मेच पर पढ़े नाटक की प्रोग्राम, सरकारी सूचना है, कलेंडर, डायरी, सड़क के कि नारे विग्यापन, सिनेमा के पोश्टर आदी आदी, हम चपाववा सायद पढ़ते हैं, पैंटिंग देखते हैं, अकवार पढ़ते हैं, और सारजनिक दुनिया में चल रहे बिवादों का जायजा भी लेते हैं, हम मौद्रित दुनिया के अस्तित कुमान कर चलते हैं, य और इस इतिहास ने हमारे समकालीन जमानी को आकार दिया है, यह इतिहास क्या है, समाज में मौद्रिक समगवी कब से चलनी सुरी भी, आदुनिक दुनिया को बनाने में इसकी क्या भूमिकार थी, इस अध्याय में हम मौद्रण के इसी इतिहास को देखेंगे, कैसे यह पू इतिहास का सीधा सा मतलब ये लिया करिएगा, कि आज हम लोग ठीख है, जिन्दगी जी रहे हैं, जो भी हम काम कर रहे हैं, एक कल आनेवाली समय में इतिहास बनेगा. तो यानि कि हम लोग पोर उख्री जो भी चीज़ें देखते हैं जो भी काम देखते हैं जो भी घटना एकटी हुई वही तो इतियास है हम लोग भी तो कहते हैं कि हमारे बाप दादाओं को इतियास है रहा है यानि हमारे बाप दादाओं ने एक काम किये हैं तो आज आप लोग सोच रहे हैं कि हम जो भी काम कर रहे हैं देखिए अच्छा काम कर रहे हैं या बुरा काम कर रहे हैं या कोई भी काम कर रहे हैं तो इतिहास में वही दर्ज रहेगा हो सकता है कि आप कोई अच्छा काम करें तो आपको इतियास याद रखें हो सकता है कि कोई गलत काम करें हो सकता है कि ऐसे भी रहेंगी जने का इतियास में कभी नाम नहीं रख सकता है क्योंकि देखते हैं लाकों करोणों लोग है हम किसे किसे याद रखते हैं डेली लाखों पैदा हो रहे हैं, डाल लाखों लोग मर रहे हैं, किसे किसे याद रखेंगे, तो कुछ अच्छी कामों को याद रखा जाता है, मुझे लगता है समाज के लिए जो जरूरी है, तो इस तरह कि आप लोग भी आज गांधी को पढ़ते हैं, भगस्तिंग को पढ सब्सक्राइह, भश्याति हैं, तो जपनी किढ़ता है, कि में लॉकडॉन के बात के बाते हैं, कि कई इतियास कार ऐसे इतियास कार जने मैं जानता हुं फर उसमें, उन लोगों से मिला मतलब, बात की मैंने, पता हैं उनका सबका एक ही एक कहना इत्यास पहले पहले हुआ है। वो आज भी बरकरार है। लेकिन आपने देखा है कि 1947 में हम आजाद हुए, आजाद का ये मतलब नहीं था कि हमें पूरी तरह से आजाद ही मिल गए, एक तरह से आजाद होने की पिक्रिया 1947 से आजाद मिल जाती है, क्योंकि हमारे देश के जो भी नेथा थी, उनके हाथ में आ चुकी थी कि किसे क्या द देना है, आजरेजों से हम लोग छूट चूट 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 थी, लेकिन हम ने देखा है कि 1947 के बाद जो हमारी संस्कीती पर चूट हुई, जो हमारी मतलब आप देख रहे हैं कि संस्कीती पूरी तरह से धरश्त करते जा रहे हैं, तो यही टाइम इसके लिए जिम्मेदा है, तो हम लोग लाष्ट में यही बात कर रहे हैं तिकी इतिहास यही है, जो भी आज आप लिखेंगे, आने वाली पीडी हमारे बादे में पढ़ेगी, तो वो भी कहेंगे कि हमारे बाद दाला ऐसे थे, हमारी पीडी हो, मैं ऐसे ऐसे हुए, ऐसा कि, और लिखने की कलाकी बात करने तो आप देखते हैं, हड़ापा सर्वधा देखते हैं आप लोग, पासा अनकाल देखते हैं आप लोग, उस समय इस तरह हम लोग, आप देखिए कि आज हम लोग देखते हैं कि किसी पत्तर को देखा है, या पिर कोई पुरानी चीज मिल जाती थी, तो हम लोग अ बिए ग्राएं और लिखने हैं, तो आप देख स Доम उसके आप देख आ कि उसके आप देख से अदने की सब्चान के गहातक आप मैं उसके खाल कि अब फने ने ईगए जाना ने तो रहा दो発 है यसी थी कि उन्हें हम समझ भी नहीं सकते थे लेकिन उसके बाद कुछ समय बाद आप ने देखा कि यसी बाहसा का उभ्य होने लगा जिसे हम लोग पड़ भी सकते हैं और उस समय के बारे में जान भी सकते हैं तो उनी सभी के बारे में देखने की कौसिस करता हूँ इस चित को आप देख रहेंगे फ्रेंट के आने से पहले पुस्तक निर्माड अखलाक ये नसीरी 1595 से भारत का एक साही वर्बसॉप भारत में छपाई आने से काफी पहली यहाँ पर पार्ट को पहले बोलकर लिखाया जागा है फिर तस्वीर बना जाए रही है पुस्तक निर्माड में सुलेखन और चितकारी के बहुत मत्र था छापे खाने के आने के बाद इनकलाओं का क्या हुआ यह सोचने लाइक है आज आप लोग सोचे कि एक समय हुआ करता था कि हम आज से पुस्तक लिख दिया करते थे आपने देखा होगा कई पुस्तक यह सी आपको मिल भी जाएगी लेकिन आज आज आप देख रहे हैं कि आप पुस्तक हांसे नहीं लिख जा रहे हैं भाकाइदा आप देखते हैं प्रेंट होती है आप लोग टैपिंग करवात लेते हैं उसे लिखेबा कर पूरी प्रेंट आ जाती है तो यह जानी कि हम लोग कहे सकते हैं प्रोदुगिकी और तकनीक का कमाल है एक समय आप भी देखते थे जनम कुंडली आपके अमारे धरम में हम लोग हिंदु हैं तो हमारे यहां मन इस तरह के विवस्था हैं रहती हैं तो आपने देखा होगा कि आपका जनम डेट भी लिख दिये जाती थी और पंडी जी के दोरा हास के पूरा लिखाया जाता था इस बात को भी आप लोग जानते हैं कि सबसे पहले कावच का उप्यूप चीन में ही हुआ है यह च्छपाई हां से होती थी तकरीबन 594 इसवी से यानि कि 594 AD से चीन में स्याही लगे कार्ट के ब्लॉक या तक्ती पर कावच को रगड़कर कितावें चापी जाने लगी थी चुकि पतले चितरित कावच के दोनों तरफ चपाई संबह रही थी इसलिए पारंपर एक चीनी कितावें एकोडियन सेली में किनारों को मोड़ने के बाद सिलकर बनाई जाती थी कितावों का सुलेखन या खुसन बीसी करने वाले लोग दप्छ सुलेखत या खुस खत होते थे जो हाँ से बड़े सुन्दर सुडोल अक्षरों में सही सही कलात्मक तिल लिखाई करते थे यहां आपने एक सब्द सुनाए खुसन बीसी सुलेखन इसका मतलब होता है सुलेखन याद रखिए आप लोग सभी सब्द आपको बड़े अच्छे से समझ में आ जाएंगे तो इसलिए ज्यांदर टैंसर मतलिया करिए बड़े धैर से आपको सुननी है और एक तरफ इसलि दोनों तरफ लेख देंगे तो पढ़ने में भी आपको बड़ी घठना ही होगी तो कई बार आप देखते हैं कि एक तरफ ही छपे रहते है और सुलेखन या खुसन बीसी ए आपकी किताबों का दक्ष लेखा क्या कह सकते हैं आप लोग एक तरह से हुगा करते थे एक लंब इन परिक्षाओं के लिए बड़ी तादाद में किताब चपवाते थे 16 सदी में परिक्षा देने वालियों की तादाद बड़ी लेहाजा चपी किताबों की मत्रा भी उसी अनपात में बढ़ गई थी आप देखते हैं सिवल सिवाक तरीक परिक्षा की तैयारी आप लोग पूवी का रहोंगे तो इसमें भी देखा जाता है कि किताबों की जैसे ही मांग बढ़ती गई उसी तरह चपाई होती गई सत्रवे सत्रहवी सदी तक आते आते चीन में सहरी संस्किती गे फल्ले फूले से छपाई के इस्तेमाल में भी बिवित्ता आई अब मुद्रित सामगरी के उभोकता सिर्फ विद्वान और अधिकारी नहीं रहे व्याबारी अपने रोज मर्या के कारूबार की जैनकारी लेने के लिए मुद्रिक सामगरी का इस्तेमाल करने लिए परना ये सगल भी बन गया एक नई पाटक को कालपिनी किस्ते कविताएं आत्म कताएं सास्ती यसायत दिक्रतियों के संकलन और रोमानी नाटक पसंते अमीर महलाओं ने भी पढ़ना सुरू किया कुछ ने स्वर्चित काब और नाटक भी छाते आप सभी लोग भी जानते ह कि हमारे जो भी बेंट में आप देखते थे कि हम लोग पैसे निकालने जा रहे हैं या जमा करने जा रहे हैं तो आपने देखा होगा कि रिजिस्टर पर लिख दिया गयाता था तो उस समय आप कह सकते हैं कि इस तरह की तकनीक नहीं थी तो इसलिए उप्योग होता था इसलिए कि रिजिस्टर आज आप देख रहे हैं कम्प्यूटरों का उप्योग होने लगा है तो सभी छेत्रों में आप देखते हैं कम्प्यूटर का उप्योग होने लगा है पढ़ाई में भी कम्प्यूटर का उप्योग होने लगा तो यह तो भी काम की चीज़ें हुगा गती थी, उन्हें लिखने लगी, महलाएं भी पढ़ने लगी, बड़े घर की भी महलाएं पढ़ने लगी, और भी नाटक लिखने लगे आपकी, कागज का यही तो सबसे बड़ा फायदा था, कि आप ही सोचिए कि कागज आने के बाद, प्रे पश्चमी सक्तियों द्वारा अपनी चौकिया इस्तफित करने की साथ ही पश्चमी मुद्रण, तकनीक और मसीनी प्रेस का आयाद भी हुआ, पश्चमी से लिखे स्कूलों की जरूरतों को पूरा करने वाली संगाई प्रेंट संस्किती का नया केंद बन गया, हाथ की छप पहले हमारे जो भी आपकी पीडियां हुआ करती होंगी, जो भी हमारे दादा पर दादा जो भी रहते होंगे, उस समय जो उप्यव करते होंगे, ऐसा तो नहीं है कि आज की कप्पीटर उस समय भी हुआ करता था, वो भी उप्यव करते थे, तो समय के साथ हर को ही बदलता रहता है हम भी तो देखते थे हम लोगों के पास मोबाइल की पहले सुगधा नहीं थी या फिर महेंगा था हमारी पहुंच से दूर थी फिर देखा आप नगी बढ़ता गया आज हम सब के पास मोबाइल है तो इस समय के साथ सब बदलता रहता है सीधी सी बात है जापान में अगर मुद्रण की बात करें तो चीनी बहुत पिचारक साथ सो अरसट से साथ सत्तर इसबी के आसपास चपाई की तकनीक लेकर जापान गए जापान की सबसे पुरानी आठ सो अरसट इसबी में चपी कुस्तर डायमंड सूथ थे जिसमें पाट के साथ साथ कार्ट पर खु लबी थी आप भी जानते हैं इस बात को तो डायमंड सूथ का एक पंडाय फोक्स का जापान की इस तरह कि वहां जो भी लिपी हुआ करती होगी एक बात तो आप लोग भी जानते हैं कि आप चलिए मान लेता हूं एक समय आपने बड़े ध्यान से देखा होगा कि गाउं मे आप लोग चाय और कोफी पर जानता जोड नहीं था वहां लोग जानता इस तरह की चीज़ों को उपयवव नहीं करते थे लेकिन आज आप देख रहें कि गाउं भी इस तरह की सुझा होगी कोफी वहां भी लोग पी रहें सोबज से चाय भी पीने लगे हैं तो इस लिए ह क्योंकि आपने देखा या तो गाउं की लोग बाहर गए वहां से संस्किती यानि कि इस तरह की बेवस्ताइं हुई जान पहचान हुई जाती है आप समझ रहे हैं आज देखते हैं आप लोग की पीजा बर्गर गाउं पाले भी जान न लगे हैं तो एक जगह से दूसरी जग करता होगा फिर बड़े लोगों के हाथ में देखा होगा या तो बड़े लोग गाउं की तरफ गया होगी तब देखा होगा या फिर बोलो सहरों में आया होगी तब देखा होगा फिर देखा कि गाउं में आपने पहुंच गया इस तरह का आना जाना लगा रहता है उस समय क्या हुआ करता था कि चीनी जो बहुत प्रिचारक थी यानि कि आपने देखा है कि बुद्ध धरम का प्रिचार करने के लिए लंबी-लंबी यात्राय भी किया करते थे तो एक जगह से दूसरी जगह इस तरह के काम चलते रहते थे आप देखते हैं हमारे देश में भी तो दे भारती योग महादीप का लेकिन आज आज आप देखते हैं स्री लंका में भी आप देखेंगे भारी देशों कई देशों में आप को इस तरह की धार्मिक संपता है देखने को मिलेगा तो कहां से गया भारत से तो गया कोई तो गया होगा वहां इस तरह की बाते करने स्री आप सुनते भी है कि असोक मौरसमराज की समराठ की बाद करूंग असोक की असोक का पुत्री संग मिता कुत्री का नाम था महंद उसका बेटा ये तो श्री लंका के बच्चार के लिए इस तरह की आप लोग देखते भी हैं अब लिखों में उसके असोग की और असोग ने कई यात्राइं भी करवाई हैं आप सभी लोग पढ़ते हैं और इसलिए अब लोगों ने बाईगराफी उनकी कवर कर लिए कि आपको मालूत होन कोई किसी को नहीं चूड़ा है आगी चलते हैं बुलोग अठारी सदी के अंत में ए दो बाद में जिसमें जिसे तोक्यो के नाम से जाना गया कि सहरी लागों की चित्कारी में साली सहरी संस्किती का पता मिलता है जिसमें हम चायगर के मजमूर कलाकारों और तवायपों को देख सकते हैं, हां से मुद्द तरह तरह की सामक्रिय महिलाएं, संगीत की साजूं, हिसाब किताब चाय अनुष्ठान, हूज साजी, सरष्टाचार, रसोई पर लिखी किताबें, सिपुस्तकालें इबन दुकानें, अटी पड़ी थी, अब आप दो एक हैं, आप खुद देखी इसमें, यहां कुछ समझा मेने लाइक है, ऐसा आपको कोई सब्द मिलता हो, जो समझने लाइक हो, मुझे लगता है कि इसमें कोई भी, किसी भी कोचिंग में आपने देखा होगा, कि आपको नहीं कहा जाता है, कि आप NCEIT हम पढ़ा करूँ है, ठीक है, तेरे भी सताबदी में मत्त में, तरी पिटिका, कोरियाना, बुड बिलोक्स, मुद्रण के रूम में, बहुत गरंथों का कोरिया ही संग रहे, इन गरंथों को लगभख, आठ, सोरी, 80,000, बुड बिलोक्स पर उकेरा गया था, और इने 2007 में, UNESCO मेमोरी, आप दा वर्ल्ड रेजिस्टर में अंकित भी किया गया है, यह आपको दिखाए भी दे रहा है, आज भी तो हम लोग देखते हैं कि कही के घरों में, बहुत पुरानी बहुत तक भी लाइबरेरी में मिल जाएगी आपको, आज की भी हम लोग पुस्तकें रख देते हैं, इ चिता गावा, उता मारो, 1773 इसमी में इदो में पैदा हुए, उता मारो ने उकियों, उकियों तेरती दुनिया के चित, नाम की एक नहीं चितगला सेली में अहम एकुदान्त किये, जिन में आम सहरी जीवन का चितरन किया गया, इनकी चपी, चपी पितियार की उर्व और अ वान गौ, जैसे चितकारों को प्रभावित किया हैं, तिसू ताया, जुझ्या बोरो, जैसे पिकासकों ने विसाय चुन कर कलाकारों से उन पर चित बनाने का करार भी किया जाता, फिर चितकार विसाय की रूबरेका बनाते, इसके बाद हुनर मंद, बोड बिलो, सिल्पी चितकार द्वाना बनाईगी रूबरेका को तक्ती पर चिपका कर, उसकी आकरती को उके लेते थे, इस फिक्रिया में मूल आरेक तो गायब हो जाता था, पर उसकी छबी छपी नकल बच जाती थी, इसे देख भी रहे होंगे आप लोग, किता गावा, उता मारू की एक उकी ये रचना, बड़ा नाम बेचेन रहता है, बड़ा मतला उल्टा सीधा नाम लिखा जाता है, इसे भी देख रहे होंगे, इस पिक्टर को आप देख रहे हैं, सुभह का नजार, रचेता, सुनमन को वो, अठारवी सदी के अंत की बात है, ठीक है, आप चलते हैं हम लोग, इवरोप में मुद्रण का आना, तो याद रखे, सबसे पहले आप देखते हैं, चीन से सुरूब होता है, इवरोप में मुद्रण का आना, सदियों तक चीन ने रेसम और मसाले रेसम मार्ण में से इवरोप आते जाते रहे, आपने देखा होगा, रेसम मार्ण कापी तरफ के देख सकते हैं, इसलिए आपने देखा है, भारत में भी अंगरे जाते हैं, तो इसी उद्देश से, ब्याबार करने के उद्देश के लिए, कहा जाता है कि हमारे याँ के कपड़ों के इतनी माग होगा करती थी, कि इन देशों के, आप समझेए कि राजा महारा जो जो बड़े घराने उगा करते थे, वो भी हमारे याँ के कपड़ों का यूज करते थे, ग्यार्यवी सदी में चीनी कागज भी उसी रास्ते वहां पहुँच गया, कहां यूगों में, कागज ने कातियों, कातियों या मुंसियों द्वारा सावधानी कूरवक लिखी गई, पांडोली पियों के उत्पादन को मुंकिन बना है, फिर 1295 में मारको पोलो नामक महान खोजी अत्री, चीन में खापी साल तक खोज करने के बाद इटली बापस लोटा, जैसा कि आपने उपर पड़ा है कि चीन के पास बुड ब्लॉक, काट की तक्ति, बाली छपाई की तक बाकी यूरोब में फैल गए, मुद्रित किताबों को सस्ती, असलील मानने वाले, कुलील बर्गों और भी छू, संगों के लिए चापी किताबों के बिलासी, संस्कंड अभी भी, बेस कीमती बेलम, या पर चरम पत्थ पर ही चपते थे, ब्यापारी और विस्तु विद्या पर लगे, इसमें सीधा सा ये देख सकते हैं कि लोगोंने बाहरी लोग, जब भी ग्रामीट चत्र के लोग सेहरों में जाया करते होंगे, उन्होंने चाय पीते, कॉपी पीते हुए सहरी लोगों को देखा होगा, तो वो भी जब आपसी अपने गाउं गहे होंगे, तो उन आप लोग सौभावी कसी बात है, उसने भी अच्छी तकनीक थी, तो उसने भी अपने देश को अपनाने की बात कही, उसके बाद वहाँ भी इस तरह की चपाई हो लेन लगी है, यहाँ आपने एक सब्द देखा है, वेलम, चरमपत या जानवरों के चमडे से बनी, लेखन की सतय हुगा करती थी, वेलम, किताबों की मांग बढ़ने के साथ साथ एउरोप भरके, पुस्तक बिकेटा बेविन्न देशों में रियात करने लगे, अलग-अलग जगों पर पुस्त के, पुस्तक मेले लगने लगे, और बढ़ती मांग की आप उर्थी के लिए हस्त लिक पुस्तक या कातिब नहीं पाय जाते थे, बले कि पुस्तक बिकेटा भी अब उन्हें रोजगार देने लगे, आम तोर पर एक बिकेटा के यहां 50 कातिब काम कलते थे, यानि कि ये 50 लोगों को रोजगार देते थे, लेकिन किताबों की आबाद बढ़ती मांग हस्त लिकीत पांडूलिपियों से पूरी नहीं होने वाली थी नकल उतारना बेहत खर्चिला समय साथ और सरम साथ काम था पांडूलिपियां अक्तर नाजुक होती थी उनके लाने ले जाने रखरखाओं में तमाम मुश्कले भी थी इसके लिए उनका सर्कूलेशन चलंद गस्त सीमेत रहा तो किताबों की बड़ती मांग की चलती बुड बिलोप पैंटिंग तक्ति की छपाई उत्रोत्तर लोक परिये होता कया पंद्रवी सदी की सुरुआत तक इरोब में बड़े प्रमाने पर तक्ति की पर जिकजी कोरिया की जिकजी मुवेवल मैटल टाइप की साथ मुद्रे दुनिया की सबसे पुरानी मौजुदा पुस्तकों में सेव गया इसमें जैन बहुत धरम की मुख विसेशता है पुस्तक में भारत चीन और कोरिया की लगबग 150 बहुत द्विक्चुओं का उलेग भी किया गया है इसे 14 भी सदावदी की अंत में मुद्यत यानी की छापा गया था पुस्तक का पहला खंड उपलब्द नहीं है दूसरा खंड करांस की नेशनल लाइबरेडी में उपलब्द है यह कार मुद्रण संस्किती में एक मत्मूर तक्नीक की परिवर्तन साबित हुआ यही कारण है कि इसे 2001 में उनेस्को में बोरी आप दा वर्ल्ड रजिष्टर में हंकिती किया गया है आँगे आपका जाहरे की किताबें चापने के लिए इससे में इससे भी तेज और सस्ती मुत्रण तक्नीक की ज़रूयत थी ऐसा चपाई की नई तक्नीक के अविस्काट से ही संभव होता है और 1430 के दसक में इस्ट्रेसबर्ग के जुहान गुटेनबर्ग में अंतता कर दिखाए गया है एक तरह ऐसे आप कह सकते हैं कि आप सोचे कि बेल गाड़ी मिली हो है ठीक है उससे समय लगता था जाने में तो आपने देखा एक साइकल मिल गई साइकल से भी टाइम लगता था जाने में एक जगे से दूसरी फर आपने गाड़ी देखी उसके बाद उससे भी टाइम लगता था आज आप देख रहे हैं कि अच्छी अच्छी आपकी फोरवीला ने उससे भी टाइम लगता था ट्रेनों से भी टाइम लगता था एक समय आप देख रहे हैं आपकी वायू के लिए मतलब आपको हवाई याज इस तरह की सुविधा होगे तो याद रखे आंगे जैसे हम लोग बढ़ते जाते हैं समय के साथ और इस तरह की तक्नीकों का मतलब उद्वा होता रहता है एक तरह से आप कह सकते हैं कि हमारी जरू जरूरत नहीं चीजों काविश्कार नहीं करेंगे तो याद नहीं कि जितनी हमें जरूरत हों की उतना ही अच्छा एक तरह से आप समझ सकते हैं आपने सुना होगा कि अगर किसी देश में जानने बालों की संख्या अधिक हो तो वो देश जंदी तरक्की करता है यानि कि ब यह क्या है उसका हमेज़ा आप देखेंगे कि दिमाग तेज रहेगा क्योंकि वो जानने को एक चुक है तो ऐसे बच्चे हमेज़ा आंगी भी रहते हैं गुटेनवरक और पैंटिंग तिरेश की अगर बात करें तो गुटेनवरक की पिता ब्याबरी थी और वह एक खेती की बड़ी रियासत में पल बढ़कर बढ़ा हुआ वह एबजपन से ही तेल और जेतुन पेरने की मसीने देखताया था बाद में उसने पत्तर पर बॉलिस करने की कला सीखी फिर सुनारी और उन्त में उसने सीचे को इच्चित आकरतियों में गढ़ने में महारत हासिल कर दी अपने ग्यान और अनभाव का इस्तिमाल कर इस्ति ग्या गया, गुटेन वर्म में ने 1448 तक अपना यह इंत मुकबल कर लिया था, उसने जो पहली किताब छापी वह थी वाईबिल, क्या थी वाईबिल, तकरीपन 180 पितियां बनाने में उससे 3 साल लगे, जो समय के हिसाब से काफी तेज था, उस समय के हिसाब से काफी तेज एक बात आप लोग में वो समझ में आ रही होगी आप ही बताईए मुझे किसमें मैं इस कहानी में इस परागराम में मैं आप लोगों को क्या बताऊ अब ठीक है आपने पढ़ा है आप भी याद रखेंगे कि पहली किताब इसमें चापी थी इसमें आपने तकरीवन एक सोथी पितियां बनाने में तीन साल का समय लगा था यह तो आप लोग भी पढ़कर याद रख सकते हैं इसलिए मैंने ट्रेलिगराम पर सभी किताबें डाल दी आप मेरे बनों से कमी रहें आप खुद जाकर अगर आप जल्दी से जल्दी टाइम नहीं आपके पास खतम कर सकती हैं तो कर लिए ठीक है मैं तो मेरा तो यह कुर्देश मैंने कहा है आप लोगों से तो कवर भी कर वाम लेकिन आप भी अपनी तरप से कर सकती है एक आपको बड़ी धेर की साथ पढ़ना है पर या नई तकनीक हातों से कितावें चापने की तकनीक की जगए पूरी तरह से नहीं ले पाएं शुरू में तो छपी कितावें भी अपने रंग रूप और साथ सज्जा में खस्त लिकित पंडू लिपियां जैसी दिखती थी धा करने पर हासिय की जगए बैल बूटों के लिए खाली छोड़ दी जाती थी हर खरीदार अपनी रोची के एसाब से डिजाइन और प्रेंटर खुद तैय करके उससे समार सकता था करीब 100 सालों की दर्मयान यानि की 1450 थी 1550 इरोप के जानतर देशों में छापे खाने लग ग ुस्स तक उत्फादम में कमाल की वढूत्री हुई, पंदरवी शधी के दूसरे हिस्ते में यूरोप के वाजार में 2 करोड मुद्रीत किताबें यानि की छपी हुई किताबें आई यह संक्या सोलेवी शधी में 20 करोड हुई, हाथ जपाई की जगए यांतरेक मुद्रन के आने पर कि मुद्रन क्रांती संभा हुई आप लोगों को इसमें याद यही रखना है कि जो आपको पॉइंट है जसे आप सोचे क्रम से छपाई होती जा रही है फिर नई तकनिक आ रही है तो इसी तरह में आपको ढलता जाना है कि कौन सी तकनिक कब आई अगर आपसे questions पूँच लिया जाए कि किताबों की मुद्रण यानि की छफाई का ये कि थ्यास बताईए इस पर आपको कुछ सब्से लिखाना है तो आप सुरूं करेंगे वहां से जहां से मतलब सुरूं होता है उसके बाद आप बताते जाएंगे कि इस सन में इस तरह से प्लेस ओवर पिपन एक आप लोग ने देखा होगा सायद मुझे लगता है कि एक सील लगाने की प्रेड समने आपने देखा होगा तो इसी तरह तो आप भी देखते हैं कि उसे दबा देते हैं उस पर रख देते हैं तो आप देखते हैं कि चप जाता है तो एक तरह से उसी प्लेर का काम हो गुरा है गुटेनबर्ग पेंटिंग प्रेस इसक्रू से लगा लंबा हैंडल देखें इसकी मदद से इसक्रू गुमागर प्लान 10 को गीली कागज पर दबा दिया जाता था गुटेनबर्ग ने रोमन वर्णवाला के तमाब 26 सक्षरों के लिए टाइप बना गया और यहीं अंगले 300 साल तक छपाई की बन्यादी तकनीक रही हज चपाई के लिए तक्ति पर खासा कर उकेरने की पुरानी तकनीक की दुला में किताबों का इस तरह चाप चापना नियाय तेल हो गया गुटेनबर्ग फिर इस एक गंटे में 250 पन्ने एक साइड चाप स इस तरह के बदलाओ होते रहे हैं यहां कुछ आपने नए सब्दे भी देखे होंगे पिलाटेन लेटर प्रेस चपाई में पिलाटेन एक बोर होता है जैसे कागत के पीछे दबा कर टैग की चाप ली जाती है पहले अगर बोर कार्ट का होता था बाद में इस बाद का बनन लगाते हैं इसे भी आप देखरें वो इस चित्त को भी यूरोप की पहली चपी किताब गोटेनबर्ग की बाइवल से कुछ पन्न लिए गोटेनबर्ग में कुल 180 पितिया चापी थी पर उनमें से 50 ही बचपाई है यानि कि अभी 50 से बाकी की खतब हो चुकी है आईए गोटेनबर्ग की दातुई चपाई से चपा चपा जरूर गया था पर इसकी हासी पर कलाकारों ने हां से टीकाकारी और सुघड चितकारी भी की थी कोई दो पितिया एक जैसी नहीं थी हर पितीप का हर पन्ना आलगता यहां जहां पहली नजर में वे एक जैसे लगे थे ल जो उनके पास था वह अनोखा था वे यह दावा कर सकते थे क्योंकि किसी और के पास उनके हूबाहू नकल नहीं थी आप इबादत में देखेंगे कि कई जगों पर अक्चरों के अंदर रंग भरे गए और इसके दो फायदे थी पन्ना रंगीन हो जाता था और साथी साथ स इवारत या फिर पाट को काले में चापा और बाद में रंग भरे जाने के लिए जगह छोड़ दी थी इसकित इसे देख रहे होंगे आप इसे भी आप देख रहे होंगे एक मुद्रन की वरकसौफ 16वी सदी की बात ही इस तरव तस्वीर से पता चलता है कि 16वी सदी में मुद्रक का कारिस्थल कैसे दिखाई दिता था सारे काम यह की छत के नीचे चल रहे थी दाए छोर पर अलग अंगले हिस्से में कंपो जीटर काम कर रहे थी बाई सरी पर ग और उनी के पास Pro Reader काम में जुटे हैं बिलकुल अंगले भाग में तेयार माल पढ़ा हैं ये दो दो पेश्ट बाले चपे हुए पन्ने हैं जिनकी बाइंडिंग होनी है आप समझ रहें यहां पहुँच गए यहां पूँच गए शपाई के लिए वारत कमपूज करने वाला बैक्ती गेली दातवी पिरिंद जिसमें टाइब बिच्छा कर इवारत बनाई जादी थी अब बात करते हैं मुद्रन केरांती और उसका ऐसर क्या है नाटकी बदलाऊ की सुर्वात नहिं था पुस्ता कुद पादन के नहीं तरीकों ने लोग की जिंदगी बदल दी इसकी बदला सूचना औग्यान से संस्था और सत्ता से उसका रिस्ता ही बदल गया इससे लोग जेतना बदली और बदला चीजों को देखने को नज़े लिया आप समझ सकते हैं कि पुस्तक आने से आप समझ उस समय की इतियास के बारे में आप आसानी से समझ सकते हैं जान भी सकते हैं आज आपको किताबे मतलब से भी रख सकते हैं आप समझ रहे हैं और आज आप लोग ऐसी ऐसी आपके पास पर अध्राइब हो गई है या कुछ भी आपको इस तरह की विवस्ता हैं हो गई है कि आज आप भी जो भी डेटा सेव करेंगे आने वाली कई सालों तक सेव भी बने रहेगा आप जीमेल पर डाल देते हैं आप समझ यह जब तक रहेगा तब तक आपके डेटा सेव रहेगा तो यह यही पुस्त आपकी किताबों के साथ भी हुआ है कि किताबें लिखने लागें तो इससे कही तरह की आपको सहुलियत भी हुई है नया पाठक बरग च्छापए काने के आने से एक नया पाठक बरग पैदा हुआ है च्छापाई से किताबों की कीमत गिरी और किताब होता गया है एक बात आप भी जानते हैं मुझे लगता है कि जब भी कोई आप देखते होंगे कि मोगाल भी पहले आया होगा तो वो बहुत मैंगा हुआ करता हुआ लेकिन जैसे जैसे तकनी की बदलती गई तकनी और कुछ जाना ही बाजार में आते रहे तो आज आप देख आप देखते हैं कि अटाइसो रुपे के करीब आता था और उस समय आप समझ सकते हैं कि आपको एंडर राइट फॉन मिल जाएगा समझ रहें तो जब किताबों की नई नई तकनीक चपने लगी तो आपने देखा है कि उनकी कीमत भी गरनने लगी आप अगर लिखते हैं हा प्रेंट करवाना है एक दो सेकंड में आपका आजाएगा सामने एक दो रुपी आप से लेगा और उसी पन्ने को आप लिखना चाहें तो एक पूरा दिल लग सकता है तो आप सुझिए महनत भी बहुत लगी लिए तो इस तरह की वी विवस्ता हुई हो एक तरह से आपको पाइदा हुए आज हम देखते हैं नोटस हम लोग नहीं बनाते हैं हम लोग क्या करते हैं कि अब दूसरे से लिया और प्रेंट करवाया काम चल गया हुआ किताबों तक पहुँच आसान होने से पहले की एक नई संस्किती बिक्सित हुई अब तक आम लोग मौकिक संसार में जीते थे बिधार्मे किताबों का वाचन सुनते थे गाता गीत उनको पढ़कर सुनाये जाते थे और किस्से भी उनके लिए बोलकर पढ़े जाते थे होने की आदी नहीं थे छपाई किरांती के पहली किताबों ना केवल महिंगी थी बलकि उन्हें परयाप मत्रा में चापना भी असंभ होता आप किताबे समाग की व्यापक तक पहुँच सकती थी अगर पहले की जनता सुरोता थी तो कह सकते हैं कि आप पाठक जनता अस्तित में आ गई हैं एक बात आप लोग भी जाते हैं माली जी कि हमें सिक्षा की जरूवत हम लोग गरीब हैं हम लोग निचले तब किसे आते हैं तो आप जानते थी उस समय भीदभाव व्यापत था पुरी तरह से तो अगर कोई हमें टीचर नहीं मिलता और हम सामने जाकर उसकी बातें नहीं सुन सकते थे तो मुझे लगता है कि उस समय हम लोग अंपड रह जाते हैं लेकिन आज क्या देखेंगे कि चलिए हम लोग बिलकुल नीचे काट से यानि मिलकुल जाती नीचली जाती से हैं और फिर भी हमें अगर कोई सिक्षक बेवस्ताय नहीं कर दा है तो ह जीता के बारे में जानना होता है भागवत कता के बारे में जानना होगा होता हुआ तो वही लोग सुन पाते थे जो जिन्हें अनुमंती होती हुआ करती होगी कि आज ये बैटी आप सुनिए लेकिन एक तपके इससे चूट भी जाता होगा लेकिन आप किताब में चपने तो हर बड़ भी उसे पढ़ सकता है और जान भी सकता है उसके बारे में कि आखिर क्या है उस समय आप जो सामने बाला बोला है उसी पर भरोसा भी कर लिया करते होंगी लेकिन आप समय बदल चुछा है आप हकीकत से भी परचित हो जाती है एक तरह से समझ रहे है लेकिन यह सं कमर सरल नहीं था किताब में सरफ साख्चरी पढ़ सकते थे और एउरोप के अधिकास तेसों में 20-20 सजी तक साख्चर तक यानि पढ़े लेके लोगों की दल सीमित थी पेकासकों के लिए सवाल था कि लोगों में छपी किताबों के पिती दिल्चस्मी कैसी लाई है इसके यह उन्हें मुद्धित करती की व्यापक पहुंच का ध्याम रखना था जो नहीं पढ़ पाते थे भी बोलकर पढ़े गए पढ़े गए को सुनकर उसका लुप्त तो उठाते ही थे इसलिए मुद्धिकों ने लोग की तो लोग कताय चापनी सुरू कर दी और इसी किताबे आम तोर पर तस्बीरों से खुब सजी धनी धजी यानि सचित्र होती थे प्रेने सामविक ग्रामीड सबाओं में या सहरी सराब खानों में गाया सुनाया जाता था आप भी देखते हैं कि अगर आपके घर में कोई बच्चा आता है या हम भी जो भी बच्चपन में थे तो फासे फर्चा तो उसके चित्ते भी दिये रहते थे उनके क्या हुआ करते थे चित्ते भी दिये रहते थे भले हम लोग अक्षरों के बारे में नहीं जाते हैं लेकिन हम लोग बड़े खुश हुआ करते थे बच्चपन में अगर इस तरह की वेउस्ता मिल गई हमें तो यह ही हुआ करता था कि इसमें चित्र इस तरह की सजा ने यानि की आकसित करने वाले लगा दिये जाती थे कि हर जंता इसे जानने का उस्सो को अब देखिए महला ठीक है महला पुरुस है सब दगर लिखा है तो हो सकता है कि आप नहीं पढ़े लिखें आपको नहीं है भासा आपको लिखी मालू नहीं है तो आप नहीं पढ़ पाएं लेकिन आप सोचे कि एक महला या पुरुस की तस्वीर बढ़ना दी जाती है तो आप मुझे लगता है कि आराम से उसे पढ़ सकते हैं उसके बारे में आराम से आप जान भी सकते हैं गाथा-गीत की बात करें तो लोगीत का इतिहासिक अर्ख्यान जिसे गाया या सुनाया जाता है। सराब खाना वह जगए जहां लोग सराब पीने खाने दोस्तों से मिलने और बात पिचाल के लिए आते थे। वो सराब खाना कहलाता था। इस मौकिक संस्किती मुद्र संस्किती में दाखिल हुई और छपी सामंगरी मौकिक अंदाज में पिसारित हुई। मौकिक और मुद्र संस्कितीयों के बीच की बिवाजकरिका धुंद्ली पड़ गई। सुरोता और पाठक वर्ग एक दूसरे में घुल मिल गए अब है आपका धार्मिक विवाद और प्रेंट का डर्ण छापी खानी से विचारों की व्यापफ विचार पिसार और बहस मुभाहसे की द्वार कुले इस थापिश सथ्टा की विचारों से आज सहेमत होने वाले लोग भी अपने विचारों को छापकर हमें फ्याजा सकते थे चब के हुए संदेश के जरिए व Вам्युकल को अलग दंग से सूचने के लिए मना भी सकते या कोई कारवाई करने के लिए फेरेद्वी कर सकते थी जाया है कि इस बात का जीवन के कई चेत्रों पर गंभी मात भी पड़ता है और एक बात वैसे ही याद रखे इस तरह कि जो भी किरांती होती है तो कई इसके विरोध में भी होते है कहा जाता है कि जब हमारे लात है कि हर कोई मुदृत किताबों को ले कर खुष नहीं था जिन्हों ने इसका स्वागत भी किया उनके मन में इसकोन लेकर कही डर्वी थे कही लोगों को चपी किताबों के व्यापक पिर्चात पिसार और चपी सब्दी की सुगंता को लेकर यह ऐसंका थी कि ना जाले इसका आम लोगों की जहन पर क्या असर हो भैधा कि अगर चपे हुए और पड़े जा रहे कोई नेदर ना हुगा तो लोगों में बागी और आधार्मिक विचा पनपने लगेगी अगर ऐसा गुए तो मुलबान साहित की सत्ता ही निर्ट हो जाएगी धरम गुरुओं और सम्राटों तथा कई लेखों एवं कलाकारों द्वारा व्यक्त की गई यह चिंता नौ मोद्रित और नौ पिसारिश साहित की ब्यापक आलोचना का अधार थी रॉमन कैथलिक चर्च की कुरितियों की आलोचना करते हुए अपनी 95 इस्थाफनाय लिखी इसकी एक चपी पिती बैटेन वर्ट के गर्जागर के दरवाजे पर टांगी गई इसमें लूथर ने चर्च को सास्तार्थ के लिए चरोंती दी थी जल भी लूथर के लिए बड नियू टेक्स्टा मैंट के लूथर के तरजूमें या फिर अनवात की पांच याद पितियां बिग गई और तीन महिक ने के अंदर दूसरा संसकर्ण निकालना पड़ा फ्रेंट के पिती तही दिल से करतक लूथर ने कहा कि मुद्रण इस्थर की दी हुई महानतम देने ख्याल है कि चपाई ने नया बहुतिक महाल पनाया और इसमें धरम सुदारांदुलल के नए विचारों के पिसार में मदद भी दिया इससे आप समझ सकते हैं कि पहले आप सोचिए कि इस तरह की किताबें नहीं चपती होगी तो किसी धरम गुरू ने जो भी बोल दिया और अधिकतर धरम गुरू यही बोलते थे आप समझते हैं कि उनके पक्ष में रही यानि कि वो इस तरह की सब्द गड़ते थे कि आप उनकी भक्ती में उनकी उने मानते रही हैं समझ रहे हैं लेकिन पुस्त के आने के बाद धरम गुलूओं का भी मत घटने लगा होगा और हक अधिकत जन्ता के यानि की सभी के सामने आने लगी होगी अब आप पे नहीं है कि किसी ने बोल दिया कि नई धरम में ये कह गया है तो आप उसी को मान कर बैठ जाए अब आपके सामने अधिकत भी आ चुकी होगी मायटिल उतर आपने देखा है कि जो भी उसमें मतलब आलो पहुचना होती है तो बड़े तादाद में लोग इनमें इंट्रेस्ट भी लेते हैं तो इससे बहुत मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि आप पहले देखते थे थे कि महलाओं को घर से निकल लेकिया जादी नहीं पढ़ने लेकिया जादी नहीं कोई फैसला लेकिया उनकी बोवी समझने लगी है समाज एक तरह से और जाग रोख होने लगा है एक पिक्चरस आपको देख रही होगी जेवी स्ले लेंपरी मेरी चापकाना 1749 या आधुनिक यूरोप के प्यारम में पैंट के आगमन का उस्सा मनाते हुए छपे कई चित्रों में से एक है देखें कि चापका खाना लेकर एक देवी स्वएक से उतर रही है इस देवी की आजू बाजू मिनरवा विद्या की देवी मरकरी यानि की दूद्देव बिविक का पितिक है तस्वीर के आंगी हिस्सी में अलग-अलग देशों की छै अगणी मुद्रणकों मुद्दकों क की चमिया लिए औरतें बीच में माई और घेरे के अंदर गुटेंड वर्क की तस्वीर है याद रखिए महलाओं की हर जगए आप देखते हैं कि कई जगे महलाओं की तस्वीर ली जाती है कि परस्चाहे सुधन्ता के मामले में हो हमारे भारत महीं देख लेज़े भारत मा आज भी आद देख सकते हैं कि एक मतलब हर जाती को बाहर घूमने की हर जगह जाने की सुतंता है लेकिन महलाओं पर बावंदिया लगाई जाती है अगर महलाएं सुतंत हो गई उन्हें आजादी मिल गई तो यह मान लिया जाता है कि हर वरक को हर समाज के हर वरक हर तबके को आजाती मिल गई है अब बात करते हैं मुद्रण यानि की मुद्रण और पिधी रोद छपे हुए लोग परिये साहत के बदबर कम सिक्षित लोग धरम की अलग-अलग व्याक्ष्याओं से फर्चित हुए 16 सदी की इडली के एक किसान मैनो किया ने अपने इलाके में उपलब कितावों को पढ़ना सुरू कर दिया था उन कितावों के आधार को उसने वाईवल के नई अपने कल ने शुरू कर दिये और उसने इसवर और सृष्टी के बारे में ऐसे विचार बनाए कि रोमन कैथलि चर्च उसकी क्रोध हो गया ऐसे धरम विरोधी विचारों को दबाने के लिए रॉमन चर्च ने जब इनक्यूवी जी जितसन धरम दोहियों दोहियों को दुरस्ट करने वाली संस्ता सुम किया तो मैनुकियों को दो बार पकड़ा गया और आखिरकारों से मौत की सजावी दे दी गई धरम के पास ऐसे पाठ और उस पर उठाये जा रहे सवालों से परेशान रॉमन चर्च ने पिसासकों पिकासकों और पुस्तक विक्यताओं पर कई तरह की पावंदियां लगए और 1558 इस भी से पिती बतित किताबों की सूची भी रखने लगी आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारे देश में आंदूलन चल रहे थे 1859 से आप ले सकते हैं 1947 के बीच की बाद आपने देखा होगा कि हमारे याँ की जो पत्त काये निकलती थी किताबे निकलती थी सुतंता सेनारी जो भी बात करते थी उन पर पिती बंद लगा दिया जाता था इसते क्या था कि कोई समाचार पत निकलता है उसमें हकीकत अगर बयाग की जा रही है तो क्या होता था कि उसके विरोध में भी मतलब एक तरह से जनता को दवाने के लिए सच्चाई ना पहुंचने के लिए उन्हें रोक दिया जाता था उनके ऊपर कही तरह की पितीवन्द लगा दिया जाते थे फ्रेंट खाने जो भी चापे खाने होते हैं उन्हें बंद कर दिया जाता था तो इसलिए इस तरह कि आप सोचिए आज कई धर्म में बटे हुए हैं हम लोग और देखते हैं एक धर्म का दूसरे धर्म से बिरोध चलता रहता है आज अगर हम लोग सच्चा ही अगर सभी समाज के पास इसके जानकारी नहीं होती कि भागबत कता में यार रामायड में क्या लिखा गया है बाइबिल में क्या लिखा गया है तो आप समझेंगी अभी और मतलब यह आसमानता और एक तरह से आप कह सकते हैं कि कुरान में आप देखिए कि धर्म गुरु जो भी बोल देते वही मुस्लिम लोग मान देते अभी भी तो आप देख रहे हैं कि तो अगर इस तरह की विवस्ता होती के बारे में उन्हीं की बातों पर भरोसा करना पड़ता है तो मुझे लगता है कि आज अलग और अलग दुनिया बन जाती है तो कम से कब अभी जो मुसलिम बर्ड पड़ा लिखा है या कोई हिंदू भी पड़ा देखा है वो अपनी भागवत का था समद तो सकता है उससे पड़ भी तो सकता है कि भगवान क्या लिखा है उसमें क्या नहीं लिखा है क्या अच्छी लिखी है तो ये भी फायदा हुआ यहां कुछ आपके ड़े सब्द भी है फ्रोटे इस्टेंट धरम सदार 16 भी सदी यूरोब में रॉमन कैथलिक चर्च में सुधार का अंदोलन मार्टिन लूथर फ्रोटे इस्टेंट सुधार कों से एक थे इस आंदोलन ने कैथलिक इसाई मत के विरोध में कई धर्णाएं निकली तो इससे कई फायदे हुए आप लोग इनकी भी जीशन धरम अदालत विधर्मियों की सिनात करने और सजा देने वाली रोमन कैथलिक संस्था आप नहीं कह सकते हैं कि एक तरह ऐसे आज चलिए कोई अगर किसी धर्म की विरोध बोलता है तो वो धर्म क्या करें कि एक नई संस्था बना ले वो संस्था का काम यही है कि जो भी इसके विरोध में बोलता है यानि कि आप इसकी इसके विरोध में कुछ लिखता है तो उस पर कोई सज़ा देने का प्राओधान हो जाए और वो संस्था भी इसी तरह की बात करने लिए तो इसे ही आप लोग कह देते हैं इनकी वी जेसन धरम बिरोधी इंसान या फिर विचाज जो चर्च की माननताओं से आसामत हो मत्यकाल में चर्च विरे बिधर्मियों या धरम दुरों के पिती सक्त था उसे लगता था कि लोगों की आस्था उनके विश्वास पसकर उसका अधिकार है और उसकी बात की अंत में आप लोगों ने कुछ दिल पहले एक वीडियो देखा हुगा साइड बहुत बाइरल भी हुआ था कोई लड़का था वही बारह देरे साल का वो किसी रामाएड अच्छे एक भले रामाएड करते हैं लाक मरोपे लेते हैं उनसे पूछ रहा था कि धरम क्या है इस तरह कि कुश्चिन्स वो कर रहा था तो आप समय लिए कि इस ते बुरी इस्तिती रहती होगी उस समय उस समय उनने बोल लिया नहीं ये पानी नहीं ये दूद है तो आपने क्या बोल लिया होगा कि दूद हाथ दूद है आप दूद सही बात बोले अभी भी तो आप देखते है कि कोई भी दर्म गुरू बोल देता है कुछ भी तो हम लोग बोल देते हैं हां सही बात है अभी इतने जागरूप होने के बाद भी लोग इस तरह की बातों में फुक्त जाती है अभी भी आता है Sosal Media बर कोई भी मैसे जाता है हम उसे पढ़ते हैं और हम लोग forward कर देते हैं, share कर देते हैं, हकीकत है या नहीं है, वो अलग बात है, मतलब अभी भी हम लोग जागरूप नहीं है, पूरी तरह से, तो समय किशते थी आप भ्यानत बौर पूरी थी, समझ रहे हैं, चली आगे चलते हैं, एचित आपको देख में छपाई का फॉप किस नाटकी एता से फेश किया जा रहा था, यह देखा जा सकता है कि इस बेहत दिल्चस बुर्कट, तक्ती चाप, तस्बीर में मुद्रण के आगमन को दुनिया के लत से जोड़ा गया, मुद्रण के मुद्रक के बरक सब को मौत के नाच का मंच बता होते हैं, मुझे तो ऐसा लगता है कि आप सुचे किताबं के लिखने से, हाँ हो सकते हैं कि कोई किसी दूसरे समूब पर नकादात मत पढ़ते हूं, मतलब उस पर गलत पढ़ता हो प्रवावस का, लेकिन अधिक तर मामले में आपको सही ही लगेगा, कि बहुत फायदें से किताब करण, लातिन के विद्वान और कैथलिक धरम सुधारक इरेसमस, जिसने कैथलिक धरम की जहनतियों की आलोचना की, पलूथन में भी एक दूसरी दूरी बना कर रखी, प्रेंट को लेकर बहुत आसनकित था, उसने एडेजेज, 1508 में लिखाए, कि किताबें बिनमिन जाती मक्यों की तरह है, दुनिया का कौन सा कौना है, जह ये नहीं पहुच जाती है, हो सकता है कि जहां तहां एकाज, जानने लाइक चीजें भी बतायें, लेकिन इनका ज्याना हिस्सा तो विद्वता के लिए हानिका रखी, बेकार धेर, क्योंकि अच्छी चीजों की अत जाती हो, संसनी के धरम विरोदी, हाक्यानी, सडेंत कारी किताबें चाते हैं, और उनमें तादाद कैसी है, कि मूल बाज साहित का मूल ही नहीं रह जाता है, एक भी तो हो सकता है कि आप सोचें कि हाँ चलिए माल लीजे कि कोई इस तरह की किताबें टिकालता है, लेकिन चाँ तरह ऐसे शाहसन मी करते थे, लेकिन हमारी सरकार ही समय सेंसर के है, अगर इस तरह कोई भढ़काओν लिखती है, किताब लिखता है या न्यूच बेब निकलता है, तो उस पर illusion लगाए जा सकती है, रोक लगाए जा सकती है, तो मुझे लगता है कि अब हम कापी हच्त केंट्रोल कर सकते हैं लेकिन किताबों की बिना अगर हम सोचें समय दुनिया को तो मुझे लगता है कि संभव होना मुस्किल रहेगा क्योंकि हम पूरी तरह से अभी देखते हैं किताबों पर निरुवार हो चुकी है कि आप सेविल सर्विस की तैयारी कर रहे होंगे आप भी सोचें कि आप किताबों के बिना क्या संभव है मुझे तो दूर दूर तक दिखाई नहीं देता कि आपके पास चलिए किताब नहीं है कागज नहीं है आप क्या करेंगे पढ़ने का जुनून पूरे सत्रवी और अठारवी सदी के दौरा में यूरोप के जाधतर हिस्सों में साखचरता बढ़ती रही अलग-अलग संभदाय के चर्चों ने गाउं में स्कूल इस्ताफित किये और किसानों काईगरों को सिक्षित करने लगे अठारवी सदी के अंतर तक यूरोप के कुछ इस्सों में तो साखचरता दर 60 से 803 सब तक हो गई थी यूरोपी ये देसों में साखचरता और स्कूलों के प्रसार के साथ लोगों में पढ़ने का जैसे जुनून पैदा हो गया लोगों को किताबें चाहिए थी इसलिए मुद्रग जादा से जादा किताबें चापने लगे आप भी जाते हैं कि जब सिविल सर्विस की तैयारी कुछ जादा ही लोग करने लगे तो NCEIT की छपाई भी बढ़ जाती और भी बाकी किताबें है एम लक्षमी कांता आप लोगों की फैबरेट है वो भी बढ़ जाएगी उसकी भी छपने लगेगी तो इस तरही की मांग बढ़ने लगती है जब एक आपने डिमांड और सप्लाई का कॉंसेप्ट भी समझा होगा कि जब डिमांड बढ़ती है तो सप्लाई भी बढ़ जा जाती है समझ रहे हैं जब डिमांड ना हो यानि की मांग ना हो तो उत्पादन करके क्या फरक पड़ेगा कहां डालेगा तो तभी उत्पादन किया जाता है जब उसकी चीज की मान हो ठीक है नए पार्टकूंग की रुची का ध्यान रखते हुए किस किसम किसम का साहिज च पर किताओं ने गाउं गाउं जाकर चोटी-चोटी किताबें बेचने वाली थेरी बालों को काम पर लगाया। एक किताबें मुक्ष ताज पंचांग की अलावा लोग गाथाएं और लोग गीतों की हुआ करती थी। लेकिन जल्दी मनुरंजन पिदान सामगरी भी आम बाठों तक पहुचने लगे। पंच पंच की प्रेम कहानिया थी और अतीत की थोड़ी गाताय थी जिने इतिहास करते थे। आप देख सकते हैं कि अलग-अलग उद्देश और दिल्चस्पी की हिसाब से किताबें किताबों के कई अलग कई आकर विकार थे। अठारवी सदी के प्यारम में से पत्तिकाओं का पेकासन सुरू हुआ जिन में समसामाइक घटनाओं की ख़बर के साथ मनुरंजर भी परोसा जाने लगा। अखबार और पत्तों में योद के ब्यापार से जुड़ी जानकारियों जानकारी के अलाबा दूर देशों की ख़बरें होती थी। आज भी तो आप लोग देख रहे हैं कि आप अमेरिका में कुछ हो रहा है अगर कहीं दुर्गणना हो रही है तो आपके पास निवच्वे परों में आ जाता है या कोई दूसरी जगे किताब लिखी जाती है किसी को लेकर तो वो आपके पास आ जाती है और एक बात और याद रखिए चलिए माल लीजिएंगे हमारे पास इस तरह की सुविधार ना होती किताब है लिखने की तो क्या हम भगर सिंग के बारे में जान पाते हैं सुखदे कि रानी लच्षमी भाई को भी अच्छी तरह से जाते हैं हम कहते हैं कि सिंधिया ने उन्हें दोखा दिया था इसे भी हम जानते हैं अगर उस समय आप सोचिए कि इस तरह की लिखने की प्युस्ता ना होती तो आज आप सोचिए कि जिस तरह से जो भी इतियास कार जो भी इस तरह के बैखती होता, वो एक कहानी घर देता, हो सकता है कि रानी लच्छमी भाई को गदार बना देते, और सिंधिया को उठा देते, अगर किस तरह का प्रभाव रहता, और आज की राजनिती बदल चुकी है, आप समझ सकते हैं कि अगर हकीकत बन जाए, इने के उपर गए, तो हमें हकीकत मालू है, तो हम हकीकत भी पहचान सकते हैं, उसी तरह बिज्ञानिक और दाजनिक भी आम जन्ता की पहुंच की बाहर नहीं रहे, प्राचिरू मद्यकालीं गिरंत संक्लित किये गए, और नक्सों की साथ-साथ बिज्ञानिक खाके भी बड़ी मात्रा म हो चुका था, तॉमस पैन, बॉल्टियर और जियो जाक, रूसो जिसे दार्शनों की किताबें भी बारी मात्रा में चपने और पड़ी जाने लगी, जाहरी की बिज्ञान, तरक और बिवेगवाद कि उनके विचार लोग प्रिये साहत में भी जगे पाने लगी, और याद नहीं हो सकते हैं, आप में देखा होगा कि एक समय जापान चीन को हरा देता है, तो हमारे देमाद में आने लगा कि हम के उन्हीं हरा सकते हैं, अंग्रेजियों को हम के उन्हीं भागार सकते हैं, तो इस तरह का प्रवाव भी एक जगे से दूसरी जगे जाता रहता है, आज आज देख रहे हैं आप लोग कि अमेरिका में महिलाएं, खुले में गूम रहे हैं, नौकरी करना हैं, इस तरह की विवस्ता है, तो हमारे समाज पर भी उसका प्रभाव पढ़ना लगा है, कि हम भी आप देखते हैं कि घर से निकलने लगी है, एक अलग बात है कि कुछ नगा समझ रहे हैं, अगर कुछ इस तरह के तत्थें, कोई मतलब समाज पर भुरी तरह से ठेस पंपचाने वाले या बुरा प्रभाव डालने वाले, उन पर सेंसर लगाई है, लेकिन सरकारे क्या करती हैं कि इस तरह के काम कम ही करती है, मैंने शुरू में बताया था कि मूवियो तो ठीक है, आपकी देश भक्ती पर लिखे या इतिहास पर वो ठीक है, लेकिन जो संस्किती को मतलब पूरी तरह से जख चोड दिया, उस पर सेंसर नहीं लगाए है, आप भगमान के बारे में कुछ भी गलत लिख रहे हैं, और समाज के बारे में कुछ भी किसी भी तरह की बातें कर रहे हैं, आप उस मुवी को दे देते हैं, तो इस तरह का भी प्रवाव देखा गया है, यहाँ कुछ आपके समझ दिये हैं, इन्हें भी देख लेते हैं, संपदाय, किसी धरम का एक उप समुव होता है, संपदाय, पंचान, चान सूरज की गती और ज्वारभाटा की समय और लोगों के देनिक जीवन से जुड़ी कई एहम जानकारियां देना देता है बार्सिक पिकासन ए पंचान, चैप बोग, गुटका, पॉकिट, बुग के आकार की किताबों की लिए इस्तिमाल किये जाने वाला सब्ते, इन्हें आम तोर पर फेरी वाला बैस्ते थे, इस सोले भी चदी की मुद्रण के आन्ती के समय से काफी लोग प्रिये भी हुए हैं आपके, इस बॉक्स को भी देख लेते हैं, क्या बता रहा हैं, 1791 में लंदन के एक पिकासक जेम्स लोके टन्ने अपनी डायरी में यह लिखा, पिछले 20 सालों में किताबों की विक्री में आम तोर पर बे थाता बिद्धी हुई है, गरीब किसमे के किसान या गाउं के लोग जो पहले अपनी सामें डायन या जोहिन, भूत प्रेत की कहान सुनते हुए बिताते थे, अब अपनी संतानों द्वारों पढ़े गए रुमानी या पर अन किसों को सुनने का आनंद लेते हुए जाड़ी की रातों को छोटी करने लगे, अगर जॉन सहर का सहर जा रहा है, तो उससे सक्त हिदायती जाएगी कोई परेगें पिकल्स पेचने जा रही है, तो उसे कहा जाता था कि वे दा हिश्ट्री ओप जो जैब एंडूइज लेकर वापस आई, इस तरह की बात की जा रही है, कि आपने देखा एक किताबों का समगया है, यानि कि लिखने पढ़ने की वे उस था प्रेंटिंग होने लगी, तो आप जानते हैं, तो बच्चों से भी माबापत के तरह से जागरूप होने लगे हैं, अब बात करते हैं, दुनिया के जालिमों, अविहलोरी तुम, 18 सदी के मद्द तक यह आम विश्वास बन चुका था, कि किताबों के जरिये प्रग्रिती और ज्ञानोदर होता है, कई सारे लोगों क मानना था कि किताबे दुनिया बदल सकती है, बे निरंकुस वाद और आतन की राजसत्ता से समाज को मुक्ती दिलाकर ऐसा दोर लाएंगी जब विवेक और गुद्धी का राजुगा, अठारवी सदी प्रांस के उपन्यास का लूई से विश्विष्टी है, मार्सी इन्हे गोशना की कि छापा खाना प्रगेती का सबसे तागतवर हो जा रहें, इसे बन रही जन्मत की आदी में निरंकुस वाद उड़ जाएगा, मार्सी के उपन्यासों में नायक अकसर किताबें पढ़ने से बदल जाते, बेकिताबें घौटते और किताबों की दुनिया में जी अब तुम्हारे कापने का वक्त आ गया है, आवाती लेका की करम की जोर के आँगे तो में जोट होगे, निरंकुस वाद का सीधा से मतलब होता है कि कोई उस पर अंकुस लगाने वाला ना हो, पहले आप राजा देखते थे, महराजा देखते थे, उन पर क्या हुगा करता आप अपने मतलब के लिए कितना भी कुछ भी कर सकते हैं, आप एक तरह ऐसे चीन को आश्मा पे में ले सकते हैं, कि वहां देखा जाता है कि अगर वहां के राष्ट्पती जोचा है कर सकते हैं, एक तरह ऐसे निरंकुस वाद हो, कि अगर उन्हें मतलब फायदा अपना दे अगर निरंकुस वाद, आप एक तरह से सब्द को अगर अच्छे से पढ़ते भी हैं, तो तब ही आप समझ जाएंगे कि निरंकुस वाद, एक तरह से इन पर किसी का अंकुस नहीं, यहीं निरंकुस हो जाता है, मार्सिय ने अपनी एक किताब में 26 सब्द की इतागत को बड़े इतिहात से लाल्टेन जलाने के बाद मैं खुद को किताबों में डुबो देता था, रुवाक और अर्थ के परवा में मैं पन्ना दर पन्ना बहता चला जाता था, अनायास और अंजान, खामोसी के साय में घड़याद हर घंटे बचता चला जाता था, पर मुझे उठाने की जहर्मत भी दही लेता था, कि मेरे आनत में ब्योधान ना पड़े, और बे नए विचार किस बेग से मेरे से से घूमते थे, मेरी बुद्धी कैसे उन्हें आत्म साथ करती थे, आप लोग भी तो अपसर देखते हैं कि जब कोई आपके सामने चैप्टर इस तरह कि बड़ा इंट्रेस्टिक हो, बड़ा मज़ेदार हो, तो आपको भी तो पता नहीं चलता है कि क्या चल रहा है, आप लोगों ने भी देखा है कि जब कोई इस तरह का चैप्टर आता है तो लेक्टोप की वेटरी लोग जाती है, फिर भी हम लोग ध्यान नहीं दे पाते ह क्या बढ़ा रहे थे, क्या बात कर रहे थे हम लोग, तो होता है यह, तो उस समय भी दिखाई दे रहा था, मुद्रन संस्किती और फ्रांसेसी करांती, कई दिया साथ कारों का मानना है, कि मुद्रन संस्किती ने फ्रांसेसी करांती के लिए अनकूई फरिस्तितिया रची, क्या हम दोनों में ऐसा संबंद बना सकते हैं मूलता तीर तरह की तरग देखे देखने को लायक है कौन कों से पहला है छपाई के चलते ग्यानोदर के चिंतकों के विचारों का प्रसार हुआ उनके लेकन ने कुछ कुल मिलाकर परंपरा, अंदविस्वास, निरंकुस बात की आलोजना पेश की उन्होंने रीती रिवाजों की जगए विवेक की सासन पर बल दिया और मांगी की हर चीज को तरग और विवेक की कसवटी पर ही कसा जाय उन्होंने चैर्ज की धार्मिक और राज्ज की निरंकुस सत्ता पर पेहार करके परंपरा पाजादारे सामाजी विवस्था को दोलब कर दिया बोलतेयार और रूसों के लिए खर्ण का ब्यापक पाठक वरक था और उनके पाठक एक नए आलोचनात्मक सवालिया तार्किक नजरिये से दुनिया को देखने लगे थे और रियाद रखे ये तीन क्यार तरह की जो जिसमें भी अगर इस तरह की कला है वो हमेशा आंगी जाएगा आलोचनात्मक सवालिया तार्किक यानि कि आप से किसी ने बोल दिया कि नहीं हमारे देश का पिधानमंत्री इमानदार है आप एक छबी लेकर बैठके आएगे कि हाई इमानदार है चली इमान लेता हूँ भी पिधानमंत्री इमानदार है बाकि उसके जो निचले तप्खे के लोग है मूँ के आई इमानदार है इस पर भी तो सबाल खड़ा कर सकते हैं और पिधानमंत्री के अखेले इमानदार होने से कोई फरक नहीं पड़ता आजाग समझ रहे आपको क्योंकि पिदारमंत्री एक आपी है लेकिन उसके नेचले तब के पर जो काम कर रहे हैं वह अजार लोग है आप समझ सकते हैं, तो कम से कम हमारे दिमाग में सबाल तो होना चाहिए, लेकिन हम चबी एक लेकर बैट जाते हैं कि हां सही बोला जा रहा है, ए इमांदार है, तो इस तरह की छापे खाने होने से, यानि कि किताबे निकलने से, एक दिमाग में हमारे में सबाल उठना पर आम जन्ता के बीच बहस मुहाय से हुए उनके पोनर मुल्यांकन का सिल्सरा शुरू हुआ तरग की तागस से परचित यही नई पबलिक धरम और आस्ता को प्रशनांकित करने का मूल समझ चुकी थी इस तरह बनी सार्चिनिक दुनिया ने से सामाजी करांती के नई विचारों का सूथफा थी हुआ एक बास आप समझ सकते हैं कि माली जे किसी ने बोला बली या किसी भी बहसा हो गया या पर बतरा हो गया इसकी बली चळाने भगवान खुस होता है तो एक बर उठा होगा उसने का होगा बात बीबात करते हुए उसने सवाल भी कड़े हुए कि जिसने भगवान मुझे नहीं लागता है कि भगवान कहता होगा कि चलिए आप बनी चड़ा दीजी हम खुश हो जाएगी या अपने बेटे की बनी देदीजी तो उसने भी एक तरह से आप सोचे कि सवाल उठाए इस तरह कि जो भी आपकी मानत आये थी तो इससे एक भी तीसरा अगर हम बात करें तो सत्रे सौस्ती के दिसक तक राजसाही और उसकी नेदिकता का मजा उड़ाने वाले साहित का डेल लग चुका था इस विक्रिया में सामजिक वेस्था को लेकर तमाम सवाल खड़े किये गए कारटूनों और करी किचरों में यह चित यह भाव ओहरता था कि जनता तो मुश्किल में फसी है जबकि राजसाही वोग व्लासमें डूबी हुई है भूमिगत घूमने वाले इस साहित ने लोगों को राच्टन के खिलाब भड़का है चलिए उस समय की छोड़िए खेर आपने लॉकडाउन को देखा है मुझे लगता है यह आप सब सोशल मेडिया पर जोड़े होगे तो आपने देखा होगा कि मतलब भयानक बुरी तरह से कंडिशन देखी गए एक तबके की जिसके पास सोविधाय नहीं है जो एक तरह से आर्थी क्रिस्टिती से बहुत कमजोर है किस तरह से मारा गया है किस तरह से चपेट में आया इसकी सबसे ज्यादा प्रवाव उन्हीं लोगों पर देखा गया है कोई प्यास से मर रहा है को कई भूख से मरा है तो आप समस्कते हैं कि मुझे लगता है कि इस समय गर इस तरह की लिधिर की पर हुआ करते हो नो बताते हैं यह exhibited कोई रामायडा देख रहा है कोई माहा भारत देख ला है। नेतायों की बात कर रहा हूं है और जंता क्युस तरह सी तरह ही 진행 मानते नहीं स दुरुबाग कह सकते हैं, या फिर आप जो भी आप कह सकते हैं, कि इस तरह कि हमारे समाज में कोई नियुजपी पर बचे ही नहीं है, उन्हें ये दिखाने का टाम है, कि हाँ चलिए वो कि या बच्चे को जनम हो रहा है, वो पैगनेंट हो चुकी है, वो एक कपड़े पहन है, वो इसके बारे में ये बोलना है, यानि कि बड़े-बड़े घरानों पर उसका नजरिया रहती है, उसको कोरोना हो चुका है, उसको कोरोना नहीं हुआ है, उसकी पॉजिटिव निगेटिव आई हुई है, मतलब लाफ लोग को और उनको नहीं दिखा जाएगा, एक खा सबसे बुरी इस्ति थी हमारे बारे में लिखी जाएगी, कि हम तमासा देख रहे थी कुछ, कि बल कुछ बोलने की भी हुमारी हिर्मत नहीं हो रही थी, तो उस समय इस तरह की अगर व्यवस्ता होती तो इनके बारे में भी आलोजना होती, तो उस समय के जो भी, आप देख जाने के बाद भी चूटने के बाद भी लिखते थे तो आप समझ सकते हैं कि कुछ अगर हमें अपनी पीडी को स्पनता देनी है तो कुछ तो हमें गुबबना पड़ेगा समझ रहे हैं एक दो लोग हैं जो बोलते हैं दो जेल में डाल दिया जाता है या उट पर कई तरह की पिती बन लगा दिया जाती है समझ रहे हैं यानि कि एक तरह से किसी ने कहा है को अन्ना हजारे ने कहा तो कि एक बोलना एक तरह से सच बोलना भी एक करांती है समझ रहे हैं इस समालिमा और आप एक सुधंता से ना नी है यही कह सकते हैं अगर आप सच बोलते हैं तो आप भी तो देखते हैं हम लोग भी तो जूट बोलते रहते हैं नई सब आप सही है अगर वो गलब भी कर रहा है तो उसे भी हम लोग सही ठहरा देते हैं यह आपका निरंकुस बाद देख लिए राजकाच की ऐसी बेवस्ता जिसमें किसी एक बेक्ती को संबूर सक्ती प्राप्त होती है और उस पर ना कानूनी पावंदी लगी होती है ना ही संबुधाने यानि एक तरह से आप समझ सकते हैं कि पूरी सक्ती उसी में समाहित है वो किसी के दवाब में काम नहीं कर सकता है हम इन तरकों को कैसे समझे इसमें तो कोई सक्त नहीं है कि छपाई ने विचारों को फेलाने में मदब किये लेकिन याद रहे कि लोग बात हर तरह ही समझरी पड़ते थे एक तरफ भी अगर रूसो और बॉल्टियर पड़ रहे थे तो दूसरी तरफ चैर्च और राज़ी की प्रोप गेंडा या प्रिचार भी थे बेहर पड़ी या देखी चीज से तो सीधे प्रवाबित नहीं हो सकते थे बेकुछ विचारों को सुईकारते थे तो कुछ को नकारते भी थे फिर चीजों की अपने धंग से ब्याक्या भी करते थे इस तरह मुद्रण ने उनके मानस को सीधे तोर पर भले नहीं तरफ चाहो पर इसने अलग धंग से सोजने की संभा होना भी जरूर को लिए याद रखी मुझे लगता है कि अगर आप जागरूख है हमारा समाद तो काफियत तक फायदा है अगर जागरूख नहीं है तो आप लोग समझ सकते हैं एक तरह से भक्ति करते रही है और अंदभक्ति का कहने का मेरा यहाँ यह बिल्कुल भी मतलब ही रहता कि आप किसी पायटी की भक्ति कर रहे किसी के पिती भी आपकी भक्ति है उसे अंदभक्ति बोच सकते हूँ हम जब अंदभक्ति करने लगते हैं तो आपने देखा होगा कि उसकी सारी अच्छाहियां दिखाई देती है बुराईया एक तरह से आप देखेंगे पूरी खतम हो जाएगे हमारे देमाट में इस सवाल कभी आएगा ही नहीं कि इसमें बुराईय है यह गलत हो सकता है ऐसा कभी सवाल आप देखने को नहीं मिलेगा हमें यहीं लगेगा हाँ यह बढ़िया है बिबढ़िया है तो एक तरह से आंदबक्ती भी एक भीमारी है और समाज पर बुरा प्रभाव डालती है आप न्यूटल होकर रहे है अगर किसी में अच्छाई है तो उसके अच्छाई ही बढ़वाई कर सकते हैं बुराई है तो बुराई को भी द्यार में रखना होगा समझे रहे हैं इसे देख रहे हैंगे चित को देख लीजिए चित पर आशिसी करांती के पहले कुलीन वर्ट और आमजन अठाली सिदी के अंत का एक कार्टून है इस बेंग चित में दिखाए गया है कि जन साधान के साम कारीगर और मजदूर किस तरह मुस्किल हालात में थे जबकि जिन्दगी के मज़े लेने वाले कुलीन वर्ट उसका दोहन करता था इस तरह के कार्टूनों के चलन से करांती के पहले लोगों के दिल दिमाग पर खास साथ असर हुआ मैंने बताया ना कि कोरोना की अगर हकीकत जन्ता तक पहुँच जाती तो जन्ता एक तरह से सोचे कि अभी तक निकल फलती नेताओं को पीटने के चक्काना वो कहते कि साले तुम बैठके रामायड टीवी देख रहे हो और हम यहां मर रहे हैं क्योंकि भगवान भी होता अगर इस समय तो वो कभी अपने आए इस तरह की रामायडों में नहीं बीदा होता है क्योंकि जन्ता की सेवा के लिए आपको चुनाये आप अपनी जान भी दे दिजिए लेपर जन्ता को कुछ नहीं होना चाहिए वो होता है नेता और तुम्हें क्या लगता है कि रामायट देख लेने से तुम्हारे पाप दुल जाएगे कभी नहीं देख लेना अगर हकीकत में इस तरह के कुछ होती है सजा होती है नरक सरक होता है तो आप सोचिए आपको दूगनी सजा मिलेगी क्योंकि भगवान ने कमी नहीं बोलाए कि तुम जन्ता को छोड़ दीजे और मेरी नक्ती करिए ये तो आने वाला बक्त बताएगा भी हो सकता है आपके पास पैसा है तो आप साइद बूल जाए लेकिन आने वाले बक्त में सब भी फैसला होगा देखिए इतिहाद जरूर कुछ ना कुछ तो लिखेगा हमारे वाले में चलिए तो हम लोग बात करते हैं उननीसवी सधी में चलते हैं उननीसवी सधी में यूरोप ने चन्द साप्छर्टा की दिसा में लंबी-लंबी चलानिये लगाई जिसके बूते महलाओं और बच्चों के रूम में बड़ी मात्रा में नया पाठकवर्ड भी तेयार वगा सीधा सा कहने का मतलब है कि यूरोप में साप्छर्टा दर अच्छी हो गई और इसमें महलाएं भी जुड़ी हो और बच्चे भी पड़े लिखे हो गई बैसे आप उने एक सुना हो गाई कि अगर एक पुरुष को अगर आप लोग साप्छर करते है तो वो अखेला साप्छर होता है लेकिन एक महला को अगर साप्छर करते है तो वो पूरा परिवार को साप्छर बनाती है आप इस तरह से समझ सकते हैं से कि माली ये एक पुरस है वो पड़ा लिखा है तो वो किवल अपने तक मतलब रखे का सीमित लेकिन एक महिला जब पड़ी लिखी आती है तो आप देखते हैं उसके जो भी बच्चे आते हैं उसके बाद आप पूरे परिवार को एक साथ लेकर उन्हें समझाती हो जाती रहती है तो इस तरह से कह देते हैं कि कुरा परिवार पड़ लिख जाता है बात करते हैं बच्चे महिलाएं और मजदूर 19-20 सती के आखिर से परात्मिक सिक्चा के अनिवार होने के चलते बच्चे पाठकों की एक एहम सैड़ी बन गए प्रिकास किया गया यानि कि कह सकते हैं आप लोग की इतनी हमांग हो गई कि अलग से बालकुस्त के चापने के लिए एक अलग से प्रेस्ट कोल दिया गया इस प्रेस्ट में कुरानी और नई दोनों तरह की परी कथाओं और लोग कथाओं का पिकासन किया गया जर्मनी के गरिम बंद या जो चीजें कुलीन बर्गों को असलील लगती थी, उन्हें पिकासी संस्कर्ण में सामिल नहीं किया जाता था, इस तरहे पुरानी ग्रामी लोकताओं को नेयरोप मिला, छपने से भी दर्ज तो हुई, पर इन पिक्रिया में बदल गई, याद रखिए आप भी जानते हैं उन्हें इसमें सामिल नहीं किया जाता, अभी भी आप देखते होंगे जो बाल मूवी यहां आती हैं, उसमें आप देखेंगे कि बर्चों के लिए स्पेसल नहीं थी, उसमें इस तरहे कि आज आप लोग जो मरेच मसाला देखते हैं बाकी मूवीयों में, जिसने संस्किती को सबसे जाना ठोस मदलभानी पहुचाई है, ठेस पहुचाई है, उस तरह की बाल मूवीयों में आपको करेक्टर नहीं मिलेगे, और अब तो आप इस सोचिए कि इतियास पर भी अगर कोई मूवी बन रही है, तो उसमें भी एक मदलभ सॉंग डाल देंगे इस तरह का, औ इस हिसाब से वो अपना काम कर रहे हैं, और आप इतियास में भी आप देख सकते हैं कि कई बार यह आंदोरन भी खड़े होते हैं, महलाएं पाठी का और लेक का कि वो क्या से जानदा, मैं जानदा अहम हो गए, पैनी मैगजीन, या फिर एक पेसी या पत्तिकाई, खास तो पर उनी के लिए होती थी, बैसे ही जैसे कि सही स्चाल चलन और गरश्ती सिखाने बाली निदेश सिखाएं, उननीस भी सदी में जब उपन्यास चपने लगे, तो महलाएं उनका आहम पाठक मानी गई, मसूर उपन्यास कारों उनमें लेकिकाई अग्णी थी, जिन ओस्टि एक तरह से आप कह सकते हैं कि पढ़ लिखने के बाद आप देखते हैं कि लिए कि का है महला भी उभरने लगी, जिनका आप अगर आंसर आता है कहीं आपको आंसर आइटिंग करनी है, तो इनका नाम डाल सकते हैं, जैन ओस्टिंग हो गया, वरंट बहने हो गई, जॉल एलि पैनी पैक जीन का पिकासन इंग्लेंड में 1832 से 1850 कीविश सोसाइटी फोर दर डिफ्यूजन और यूजफल नौलिज ने किया, यह मूलता मजदूरों बर्ग के लिए थी, एक तरह से आप तो कह सकते हैं कि आज आप भी तो देख रहे हैं कि हर किसी हर बर्ग के समाज के हर तक कि को याद ध्यान में रखते हुए, हाल तरह की उत्पादन किया जाता है, फिर चाहे पुस्तकों का ले लिजे आप लो, कपड़ों का ले लिजे, कपड़ों का भी तो आप देखते हैं कि एक अमीर बर्ग के लिए खास अलग अन्दाज रहता है, और गरीबों को भी द देखके बनाया जाते हैं, तो इस तरह की उस समय भी देखने को मैलाओं को बच्चे हो गया, फिर मजदूर हो गया, या बड़े घराने हो गया, सबको ध्यान में रखते हुए किताबें चापी जाने लेगे। उन्होंने बड़ी संख्या में राजनेतिक मोर्ग परची और आत्मकथाय भी लिखी, सीधा सा आप समझ रहें कि जिसके पास खरीदने के लिए पैसा रही है, वो किराय सी भी ले सकता है, आपने भी तो अपनी जिन्दगी में देखा होगा, गाड़ी पूरवीलों की के वक्त आंगे आग की रोसनी में पढ़ता था, क्योंकि उसके पास मुंबत्ती के लिए पैसे नहीं थे, गरीबों की आत्मकथाओं से हमें पता कलता है कि वे मुस्किल हालात में पढ़ने के लिए जहोद्जत करते थे, 20-20 सधी के रोसी करांधिकारी लेकर मैक्सिम, गोर पुरानी कितावे नहीं पर पढ़के सिवल सर्वेस दिया, निकल गया, इस तरह की गहानी आज भी आप लोग सुनते हैं, तो यह भी उस समय मुस्किल हुआ करता था, कि जिसके पास नहीं को तावे रहती थी नहीं खरीदने के लिए तो वो पुरानी खरीद कर पढ़ता र उन्नीस भी सदी के मत तक निवार की रिचर्ड एंभो ने सकती चाले बिलनाकार पर इसको कारगर बना लिया था, इससे पिती घंटे आठ जार सीट या पर ताव चप सकती थी, कितने आठ जार, जैसे जैसे हम लोग आमे बढ़ते जाएगे, अधिक तखनीक बिक्सित होती आती जाएगे, टेकनोलोजी आती जाती है, ए अंत तक ऑफसेट प्रेस आ गया था, जिससे एक साथ छह रंगी छपाई मुम्कीन थी, बीस वी सदी के सुरू से ही बिजली से चलने वाली प्रेस के बल पर छपाई का काम बड़ी तेजी से होने लगे, एक दो और चीजे में कागर डालने की विधी में सुधार हुआ और पिलेट की गुडवत्ता बहतर हुई, सौचारित पेपल रील और रंगों के लिए फोटों विधुतिये नेदण भी काम में आने लगे, इस तरह कई छोटी-छोटी मसीनी एकाईयों में कुझ सुधार की बदोलत छपे हुए पर्णों का रंग रूप भी बदल गया, मुद्रकों और पिकासकों ने अपने उत्पाद मेंचने के लिए नए गुर अपनाए, 19-20 सदी की पतिकाओं उमने उपन्यासों को धारा वाहिट छापा जिससे उपन्यास लिखने की एक खास सेली विक्सित भी हुई, इंग्लेन 1930 की आतिकमंदी के आने से पिकासकों को किताबों की विक्री गिरने का भैब हुआ, लेहाजा पाठकों की जेब का ख्याल लगते हुए, उन्होंने सस्ते पेपरबेग और आजिल संसकनर चापे गया, अब आपकी सोचिए इस परग्राप में आपको ऐसा कोई सब्द दिखा कि जो समझ में ना आ रहा हुआ आपको, देखें समय के साथ हर कुछ बदलता रहता है, समझ रहे हैं, अब 1930 के करीब आप देखते हैं कि महामंदी आती है, तो उसमय आप पहले से ही सोच लेते हैं, कि हो सकता है कि हमारे जो बातक होंगे, वो इतना पैसा नहीं होगा कि जो म पर लगे विज्यापन, अलखेड, कौन का नेन, द्वाना बनाये गया लिद्धोग्राव, 1864, चापी हुई, चापी हुई, सूचनाय और इस्तिहार, सड़कों की देवार प्लेट्वांग और सार्जनी के महारतों पल लगाये जाते थे, आज भी तो आप लोग देखते र कुलता है, वहां से ठीक है, लेकिन इस पर कुछ जाना ही फोगस आपको देखना है, क्योंकि इंटर्वीव में भी डारेक्ट कुश्चनस बन जाता है, मैंस में भी आपका कई बार बन जाते हैं, आई देखें कि भारत में छपाई कब सुप्सुर हुई, मुद्रण योग क कि पहले यहां सुचना व विचार कैसे लिखे जाते थे, मुद्रण योग से पहले एकी पांडू लिपियों की बात करें दो, यानि कि छपने चपाई के पहले की बात करमोगर, भारत में संसके तरवी, फार्सी, विविन, चेत्रिये भासाओं में, हस्त लेकित पांडू ल पर बेहतरिन तस्बीर भी बनाई जाती थी, फिर उन्हें उम्हें बढ़ाने के खयाल से तकतियां की जिल्द में या पर सलिकर बांद दिया जाता था, 19 सदी के अंदर तक चपाई के आने के बाद भी पांडू लिपियां चापी जाती रही है, आप यह नहीं कह सकते हैं कि जैदेव के गीत गोविंद के कुछ पन्ने, 18 सदी के, एक एक अकॉर्डियन सेली में हास के लिए की पांडू लिपी का एक नमूना है या आपकर, देख रहा है, ठीक है, तो इतियास में जानकर आपको बड़ा अश्यत होता है कि इस तरह की भी खुते थे काप, आज के समय में मुझे नहीं लगता है कि आप लोग संभाव कर सकते हैं, कि इस तरह की संभाव हो सकता है, यह आप देखते हैं हापीच के दिवार के कुछ पन्ने, 18 से 24 की बात थे, देख रहा है, 14 वी सदी के साहर हापीच की संपूर साहरी दिवार में संकले थे, पेज पर खुसन वी लिपिया नाजोक होती थी, काफी महेंगी भी थी, एक तो उन्हें बड़ी सावधानी से पकड़ना होता था, दूसरी लिपियों के अलगलग तरीके से लिखे जाने के चलते हैं उन्हें पढ़ना भी आसान नहीं था, इसलिए उनका व्यापक दैनेक इस्तेमाल नहीं होता था, हाला कि पूर उपनिविसिक बंगाल में ग्रामिट छेत्रों में परात्मिक पाट सालाओं का बड़ा जाल था, लेकिन विध्यारती आम तोर पर किताबें नहीं पढ़ते थे, गुरु याददात के उससे किताबें सुनाती थे, और विध्यारती उन्हें लिख ले दे समझ रहें, नश्ट होने का भी डर रहता था और इस पर महनन भी जादा कुछ लगती थी, रेगवेद के कुछ पन्ने आपको दिखाई दे रहे हैं, रेगवेद, फ्रेंट के आगमन के काफी बात तक हस्त लिखी पान्लूलिपियां पिकासित की जा रही है, या पान्लूल भारत आई, यानि कि अब देखेंगे प्रेस प्रेंटिंग इस तरह की वेवस्ता भारत में आई, उसे भी देख लिएता हूँ, फ्रेंटिंग पे प्रेस पहली पहल, 16-20 सदी में भारत के गुवा में पुर्दगाली धर्म पिचारकूं के साथ आया, जेस्वीट पुजार आयों ने 1589 में कोचिन में पहली तमिल किताब चापी, और 1713 में पहली मलयालम किताब चापने वाले भी वही थे, जच प्रोटेस्टेंट धर्म पिचारकों ने 32 तमिल किताबे चापी, जिनमें से कई कुराही किताबों कानवाद भी थी, एक बात और आपको बताऊं, आप कहते हैं कि आपने कभी भी अगर आप अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, और NCEIT पढ़ी हैं और आप सोच एक समझ रखते हैं, तो आप यह हकीत मानेगे कि अंग्रेजों से हमें बहुत कुछ मिला भी है, आप समझ रहे हैं कि मतलब विदेशियों के हमारे देश में आने से, आपमर करने से बहुत कुछ मिला भी है, गया भी तो है, मिला भी तो है, वैसे भी आप जानते हैं कि यह कोई भी सिक्का है तो उसके दो पहलू होते हैं, आज भी आप देखते हैं कोई आंसर आप लिख रहे हैं, तो आप से कहा दिया जाता है कि इसके दो पहलू है, पहले आप positive point लिख सकते हैं या negative point लिख सकते हैं लेकिन उसके बाद आपको positive point लिख दिये, negative point लिख दिये फिर उसमें देखेंगे आप लोग एक अपना है तरफ से राय लिखेंगे तब जाके आपका answer फिरभावकारी रहता है तो आप समझे कोई भी आंसर लिख रहे हों उसमें आ आने से कुछ मिला भी है और कुछ हमारे यहां से गया हुए बुद्धरम के बारे में मैंने बताया था कि आप सोचिए उनी के आने हमारे यहां से अगर बाहर ना जाते लोग तो बाहरी के देशों में नहीं पहल सकता था और बो लोग हमारे यहां ना आते तो हमारे में भी संस्किती कुछ भी बदलाओ ना आती अंग्रेजी भासी प्रेश भासी भासी भारत में काफी देज तक बितास नहीं कर पाया था यह पी इंगले इस्ट इंडिया कंपनी ने 1720 सदी के अंतर छापे खाने का आया सुरू कर दिया था जैंस और और वश्टर्ष हिक्की ने 1780 मे बंगाल गजट नामक एक सब्ताय पत्तिका संपदन सुरू किया था किसने जैंस और वश्टर्ष हिक्की ने बंगाल गजट जिसने खुद को यूँ परिवासित किया कि हर किसी के लिए खुली एक प्योसाइक पत्तिका जो किसी की प्रभाव में नहीं है यानि ये पत्तिक की वित्री से जुड़े इस्तिहार भी सामिल थे लेकिन साती हुए भारत में कार्गत ब्वरिष्ट अंग्रेज अधिकारों से जुड़ी गपबाजी भी चापता था इससे नाराजू कर गवर्नर जनल बोरेंग हेस्टन ने किकी पर मुकदमा भी कर दिया था ऐसे सरकारी आसरे पराप्त अख़वारों के पिकासन को प्रवसाहिद करना सुनू कर दिया जो उपनेवेसिक राज की छबी पर होने वाले हमलों से इसकी रख्षा कर सके अठारी सदी के अंदर तक कई सारी पत्तिका चपने लगी कुछ हिंदोस्तानी भी अपने अख़वार चापने आधा एसी परियावस्टों में पहला था राजा रामराय के करीबी रहे गंगादर भटाचार द्वारा पिकासित बंगाल गजट। याद रहिए एक बंगाल गजट नामक एक सताहिक पत्ति का निकाली थी जैम्स ओकरस्टस हिक्षिक्षिन है और एक बंगाल गजट निका आपने देखा होगा, आपके ब्याजकार में देख लिजीं या किसी भी माभले में देख लिजें, अगर आप अंग्रेजूं की बडवाई करते रहते, औनों जैसा कई और वो ज err निकल रहे हैं, गोज़ समाचारप्तन भी आपको 밟ार आपको मदद दी जाती है लेकिन उनक किसी नेता खास जिसकी सत्ता में है उसके बारे में अगर कोई नियुच्वेपर लिख दे तो आप देखते हैं इनकी दूसरे दिन उसे या तो नौकरी से निकाल दिया जाता है या उस पर कहीं तरह की रिपोर्ट रपोर्ट इस तरह की बातें हो जाती है तो यह हमिशा से दे जुरुत महसूस हुए जन साधारण के लिए मी बॉल्ट्स पब्लिक को या बताने के लिए एक तरीके का सहरा ले रहे हैं कि चुकि सहर में छापे खाने की गोर कमी से नुकसान होता है इसलिए बे उस्बैक्ति का हर समभव उतसार वर्धन करेंगे जो चपाई में माहर हू पर जल्दी ही बॉल्ट्स महुदा इंगलेंड चली गए और वे बादा हवा में लड़का आज जिस तरह से आप अपने नेताओं का बादा देखते हैं इसी तरह से वो भी संसर में पहुंच जाते हैं तो बादा का बादा रह जाता है आगे बात करते हैं धार्मिक सुधार और सार्विनिक पैसेंग जैसा कि आप जानते होगे कि 19 सदी की सुरुवात से धार्मिक मसलों को लेकर बहसों का बाजार गरम हुआ अलग अलग साम्मूः ओपने वेसिक समाज में हो रहे बदलाओ से जूचते हुए धरम की अपनी अपनी ब्याख्या पेस कर रहे थे कुछ तो मुझदार रेती रिवाजों की आलोचना करती हुए उनमें सुधार चाहते थे जबकि कुछ अन्य समाज सुधारकों की तरकूं के खिलाब खड़े थे इस आरे बाद बेबाद प्रेंट में सरया पब्लिक में चपे चपी हुई पुष्टिकाओं और अकवारों ने नाटिवल नई विचारों का पिरचार पिसार किया बलकि उन्हें बहस की सकल भी तैक की इन बहसों में व्याबक जन समदाय भी हिस्ता ले सकता है अपने मत जा लेकिन उसके बाद आपने देखा है कि वहां के जो पुझारी थे या पुरुस बर्ग थे उन्हें रोकने की कुसिस की तो यह उस समय भी हो रहा था कि जो भी धार्मित सुधार हो रहे थे तो उन्हें मतलब रेति रवाद जो भी आलोचना हो रही थी तो उनके खिलाब जो मत कि अगर इस तरह का रोक लग गया तो उनके जो भी सम्मान था वो घट जाएगा और हकीगत सामने आजा दिए यह वह समय था जब समाज और धरम सुधारकों एवं हिंदू रोडिवादियों के वीच बिदवादा है यानि कि कि किसी का बती मनने के बादल से जला दिया जात तरह तरह की तरग समाज के बीच आने लगे जान्दा से जान्दा लोगों तक पहुंचने के ख्याल से इन्हें आमबूल्चाल की भासा में छापा गया राज्या राम मोहन राय ने 1821 से संबात कोमीदी पिकासित की और रोडिवादियों ने उनके विचारों से टक कर लेने के लिए समाचार चंदिका का सहार लिए दो फालसी अकबार जाम एजाहा नामा और समसूल अकबार भी 1822 में पिकासित लिए इसमें आप देखें कि इस तरह कि जो भी बर्ग था पुजारी बर्ग हो गया जो मूर्ती पूजा को जाना कुछ मत देखा था आज भी तो आप बिल्कूल अलक थी समझ रहें तो वो लोग विरोध करते रहते थे और सबसे वड़ी बात यह है कि अगर आप कोई किताब लिखते हैं कोई भासा यसी चुनते हैं तो एक कॉमन भासा होने चाहिए यानि कि वहां रहने वाले लोगों के समझ में आने चाहिए इसलिए आप देखते हैं कि उत्तरवार्त में आप देखेंगे इंडी बे चापी जाती है तमिल में या आप जाएंगे दचेनवारत में तो आ colocar प्रबासा तरह की खुमन भासा चुल लिए जाएगी जो उस चेत में सबके समझ में आया यानि कि लोकल जो भी निचली तपके का वेती रह तो उन्हों ने भी एक संभाद कोमीधी पिकासित किया था और उड़ी बादियों ने उनके विचारों से टक कर लेने के लिए समाचाच चंदिका का सहारा लिया था तो इसे भी आप लुग याद रख सकते हैं उत्तरभारत में उल्मा मुसलिम राजबंसों की पतन को लेकर चिंतित थी उन्हें डर था करे कहीं उपनेवेसिक सासन सासक धर्मांतन को बढ़ावाना दे या फिर मुसलिम कानून ना बदलदार है इससे निपटने के लिए उन्होंने सस्ते लिथो गराफी पिरे इसका इस् सन 1800 सरशट में इस्ताफित देवबंद सेमिनेरी ने मुसल्वान पाठकों को रोज मरिया का जीवन जीने का सलीका इसलामी सिद्धानतों के मायने समझाती हुए हजारों फत्वे जारी किये पूरी 19 सदी के दौरान कई इसलामी संपदाय और सेमिनरी पैदा हुए धरम को लेकर सबकी अपनी अपनी ब्याक्याय थी हर कोई अपना संपदाय बढ़ाना चाहता था और दूसरों के असर को कातना चाहता था तो इसे आप लोग देख सकते हैं उस समय की स्तिती से आप ल क्योंकि नया नया बदलाओ था और उस समय पड़े लेखे भी मतलब साक्षरता भी कम थी तो पंडिक जी ने जैसा या धरम गुरू ने जैसा भी बोल दिया उसी बात को मान लेते होंगे लोग और उसी की एक तरह से कह सकते हैं उसी की विचार धारा में चल देते होंगे त तो यह भी देखने को मिलेक कई वा हिंदूओं के बीच भी छपाई से खास तौर पर इस्थानिय बासा में धाल्मिक पड़ाई को काफी बल भी मिलाए तो इसी दास की सोलेवी सदी का किताब रामचरिक मारस का पहला मुत्रिर संसकार्ट 1810 में कलकत्ता से पिकार सित हुआ 19 वी सदी के मद्द तक सस्ते लिथोग्राफिस अंसकार्ट से उत्तर भारत का बाजार पढ़ गया लखनव की नबल की सोर प्रेश और बंबई के स्री वेंकेटेश और प्रेश में अनिक भार भारतिय बासाओं में अनिगिनत धार्मिक किताबें भी चपी मुद्रे तो लाने ले जाने में आसान होने के कारण अस्था वान इन्हें कहीं भी किसी भी समय पढ़ सकते थे इन्हें अनपड़ लोगों की बड़ी भीड में बोल बोल कर भी पढ़ा जा सकता था यानि कि एक दूसरे को समझाने उल्मा की बात करें तो इसलामी कानून और सरिया की बिद्वान जो एक तरह से गुरू होते हैं उन्हें उल्मा बोल देते हैं जिसके चलते वेमने धर्मों के वीच उनके अंदर बहस मुहाफ से और बाद विवास संबाद की नहीं इस्तिती बत गई लेकिन प्रेंट ने समधाय के वी स्तिर्प मत मतांतर ही नहीं बेना किये बलकि इसने समधाय के अंदर से और वेमन हिस्तों को पूरे भारत से जोडने का काम भी किया है क्या किया है पूरे भारत को देख करने का काम भी किया है कई हद तक कहते हैं कि इंगिलिस जो भासा है इसने हमारी बात को राष्ट भासा मतलब एक तरह से राष्ट को जूड़ने का भी काम किया क्योंकि आपने देखा है कि जब उत्तर भारत में हिंदी बोली जा रही है और आप दख्षन भारत में जाएंगी तो तमिल बोली जा रही है तमिल लाड़ में जाएंगे तब बेस नही advising वीजिए वहां का दस समझ सकता तो एक दूसरे के विचार मतलब नहीं बदल सकते हैं. तो जो इंगलिस होती थी, अपने भी, किसी भी राज में आप देख सकते हैं, अधिकतर लोगों को समझ में आ जाती है, पड़े लिके बर्ग को. तो समझते हैं कि तमिल के लोग जब आए, इंगलिस इस तरफ भी बोली जाने लगी, उस तरफ भी बोली जाने लगी, तो विचारों का आदान पितान भी हुआ. तो इस ते भी राष्टबाद को एक नई दिश्ता मिली, रेलवे को भी कहते हैं कि एक जगए से दूसरी जगए लोग गए, तब भी राष्टबाद को काफी मूँचाईया मिली, तो इसे इसने क्या किया है, भारत को जोड़ने का भी काम किया, जो भी किताबन चपी, एक जगे से दूसरी जगए जाने लगी, हर वर्ड में जाने लगी, या बुछ आपको अखवार क्यों, पूना के किष्णा जी तेंबक, रनाडे मराटी का एक अखवार निकालना चाहते थे, जिसमें इस्थानिय दिल्सपी की तमाम कोपयोगी ख़परों को जगए मिल सके, इ ऐसे तमाम लोगों से मदद और समरक्षन का निवेदर है, जो ग्यान के परसार और जनकल्याड की एक चोखें, बॉम्बे टेलिगराप एंड कोरियर 6 जनबरी 1849 की बात है, देशी अकवारों राजनेतिक सभाओं की वय भून क्या होती है, जो इंग्लेंड के हाउस ओप बिफक्ष की होती है, यानि कि वय सरगारी नेतियों के आलोचनात्मक समीच्छा कर, लोगों के ये साधने में आर्चम, हिस्सों को निकाले और सुधार करे, और इनकी तेजी से लागु बनने का काम भी करे, इन सभाओं को चाहिए कि वे देश के खास मुद्दों पर नाना इस तरकी बात है, एक बात और आप लोग जानते हैं कि जो भी अत्वार होते हैं, इस तरह की सोसल मीडिया एक तरह से आप कह सकते हैं, या मीडिया, इसलिए लोगतंत का चौत्रा इस्तम कहा जाते हैं, आप समझे रहे हैं, कि मतलब अगर सरकार कुछ कायदव काम कर रही है तो उसके खिलाफ आप बोलिए, उसके बारे में लिखिये, लेकिन अधिकतर बार आप भी देखते हैं, कि इस तरह की वाते हम दोरी रहे हैं, कहने के लिए वो लोगतंत का चौत्रा इस्तम में लेका अधरम भूल चुका है, अगर जो भी सरकार आती, उसी के पक्च में और उसी की मतलब आप सोची कि उसी की बड़ा चड़ा की बात करने लगते हैं, फिर बात है पिकासन की नए रूप, पिकासन की नए रूप, छापी काने से नई तरह की लेकन के लिए भूंक जागी, जैसे जैसे नए लोग पढ़ने लगी, छापी हुए पन्नों में अपन इस ने अपनी एक खास बारती सकल और सेली अक्तियार की कर दी और अपने पाठकों को, इस ने अनुभाव का नया संसार और मानो जीवन की विविद्दा कबूत भी विदार किया, दूसरी तरह की साहितिक विदाय जैसे गीत कहानिया, सामाजिक राजनितिक, मसलों पर लेक इस सब पाठकों की दुनिया का हिस्सा बन गए, अपने अलग-अलग तेवरों में इनोंने संसनी जिंदिगी, इंसानी जिंदिगी और अतरंग भावनाएं और उन सामाजिक राजनितिक नेमों पर बल दिया, जिनसे इसका स्वरूप तहर होता था, 19 सदी के अंतर तक एक नई तरह की दृष्ट संस्किती भी आकाल ले रही थी, छापे काने की वर्ती तालात के साथ चबियों की कई नकले या पितिया अब बड़ी आसानी से बनाई जा रही थी, राजा रभी वर्मा जैसे चितकारों ने आम खपत के लिए तस्वीरें बनाई, राजा रभी वर् बाजार में सुलब सस्ती तस्वीरें और केलेंडर करीत का गरीब भी अपने घरों दफ्तरों में सजाया कर देते इन चपी तस्वीरों ने आहिस्ता-ाहिस्ता-ाधुनिक्ता और परंपरा, धरम और राजनीती तता समाज और संस्किती के लोग पिरिये विचान लोग को चाहे जाना, राजा रवी वर्मा का चित्ते, राजा रवी वर्मा ने में किये कहानियों को लेकर अंगेन चित्त भी बनाए, जो उनके अपने रवी वर्मा पिरिस में चप्ती थी, यानि कि अपना ही उनका पुरेश था, अठारे सो सत्तर के दसक्तर पत्ति पत्तिकायों में सामाजिक राज्यतिक, बिसेओं को टिपड़ी करते हुए क्यारी के चत और काटून छपने लगे थी, कुछ में सिक्षित भारतियों के पश्चिमी पोसात और पश्चिमी अभी रूचियों का मजा पुड़ाये गया, जबकि कुछ अन्न में सामाजिक परिवतन को लेकर एक डर देखा गया, समराजबादी बरंग चित्रों ने राष्टबादियों का मजा पुड़ाये, जाता थो तो राष्टबादी भी समराजवादी सत्ता पनिसाना साधने में पीछे नहीं रहे, एक तरह से एक दूसरे पर इस तरह की कटाक्च करने की परफ़रा शुरू होती रही, अब बात करते ही महलाओं, महलाएं और मुद्रण, महलाओं की जिन्दगी और उनकी भावना बड़ी साप गोई और गहनता से लिखी जाने लगी, इसलिए मद्दवर्गिये घरों में महलाओं का पढ़ना भी पहले से बहुत जाना हो गया, वो दारबादी पिता और पती अपने यहां औरतों को घर में पढ़ाने लगी, और उन्नीसवी सदी के मद्द में जब बड़े चोटे, सहरों में स्कूल बने तो उन्हें स्कूल भीजने लगी, कई पत्तिकाओं ने लेकिकाओं को जगय दी, उन्होंने नारी सिक्षा की जरूरत को बार-बार रेखांधित भी किया, उन्हें पाट करम भी चपता था और जरूरत के मताबित पाट समगरी भी थी, जिसका इस्तेमाल घर वेट थे, स्कूली सिक्षा के लिए किया जा सकता था, याद रखिए जब कभी आप समझें कि आ कानून का प्रभाव नहीं रहेगा, और खासे मुद्दे भी उसमें नहीं जोड़े जाएंगी, क्योंकि मेरी क्या समस्तिया है, मैं जानता हूँ, आपकी क्या समस्तिया है, आप जानते हैं, तो अगर महलाओं को सामिल किया जाता है, तो मुझे लगता है कि प्रभावकारी नारी सिक्षा को एक तरह से बढ़ाने के लिए कई तरह की रेखांकित भी कनने लगें, यानि की लिखने लगी पत्वत, लेकिन सारे परिवार उधार दिल नहीं थे, यानि कि ये बास सीधी बात है कि उस समय सभी परिवारों की महलाएं पढ़ लिख नहीं सकती थी, अनेक कभाय बागी और्तों ने इन पीती बंदों को आसुईकार किया, आप समझ सकते हैं कि ये किसने गड़ा होगा, कि पड़ी लिखी अगर कोई और अथे दूसरे वह भी दवा जाएगी, मतलब धारम गुरुओं ने इस तरह से इसे विवस्थी किया था, कि मतलब आप सोची स समाज पूरी तरह से बढ़ जाता था, और महिराओं को अधिकारों की मांग नहीं होती थी, आप खासा समझ सकते हैं, हमें उत्तर भारत की दाखियानों सी मुसल्मान परिवार की एक ऐसी लड़की की कहानी पता है, जिसने गुपचुप डंग से ना सिर्फ पढ़ना सीखा बलकी लिखा भी है, उसके खांदार वाले चाहते थे कि वह सिर्फ अरभी कुरान पढ़े, जो कि उसके पढले नहीं पढ़ता था, लिया जा उसने वह जवान पढ़ने जिनकी जो उसकी अपनी थी, पूर्विप्य बंगाल में 19-20 सधी के प्यार में, कट्टर रोडी पिकासित हुई, और यह बंगाली भासा में, पिकासित पहली संपूर, आत्म कहानी थी, इस नाम को याद रखिए, रस सुंद्री देवी, और इनकी किर्दी को भी याद रखिए, आमार, जीवन, इनकी नामक कथा है, ठीक है? तो आप समझ सकते हैं कि अगर महला हैं कुछ करने के लिए खाल देती हैं, तो आराम से कर सकते हैं, आज सभी तरह की सुगधा हैं, फिर भी आप देख रहे हैं कि नहीं पढ़ा जा रहा हैं, समझ रहे हैं, आज कल कोई नहीं रोकता है, मुझे लगता है कि हाद परीवार में लगबग बोल दिया जाता है, लेकिन फिर भी नहीं पढ़ा जा रहा है, उस समय देखिए कि छुप छुप के बढ़ रहे हैं, फिर भी इतनी मतलब तरकी नाम इतियास में लिख जाता है, चोकि सामाजिक सुधारों और अप अन्यासों ने पहले ही नारी जीवन और भावनाओं में देल चस्पी पैदा कर दी थी, इ इसे आप देख रहे होंगे, इंडियन सारी परिवार का आवराण परिट, इंडियन सारी परिवार 19-20 सती के अंदर में फिकासित होने वाले बैंग और विल्दू केरी केचर, विदाय की कई पत्रों से एक था, गौर करें तो समराजबादी अंगरेज की छभी ठीक बीचो बीच है, और सत्ता और विल्दू की फिर्ती मोलती बना वैस देशी लोगों को विक्या करें क्या नहीं करें इसकी हिदायत दे रहा है, उनके दोनों और बैटे देशी जन गुलामों की नत्मुद्रा में है, भारतियों को बेंगे चित्रों में के अंग्रेजों पत्त, दा बैठा होता है, आस-पास की बात सुनते रहते हैं लोग, और यह लोग वहीं सही, सही भी माल बैठते हैं, कि यह सही बोल रहा है, तो उस समय भी आप देख सकते हैं, मतलब आप सुचिए कि उस समय को इस समय से जोड़ के बड़े अच्छे से समझा जा सकता है, और मैंने आ आज कोई भी कुछ भी कहता है, आम उसकी बात मान लेते हैं, और आप सोचिए कि यह सबसे दुरभाग है हमारा, यह सरम की बात है, आप कह सकते हैं, कि मतलब आदे से अधिक लोग आप संसद या विधायकों में देख रहे हैं, कि दागी मिलेंगी आपको, दुस कर्मी मिले जन्होंने बलतकार किये हुए, चोरी, डकेंदी, मडर किये हुए, उन लोगों को हम चुन कर वेज रहे हैं संसर में, अब आप सुची कि हम अगर उन्हें अपने लिए कानल बनानी की बात कहेंगे, तो वो तो देश को लूटेंगे, जो लूटे रहे हैं, वो तो लूटें आँगे आपका कैलास बासनी, देवी जैसी महलाओं ने 1860 के दसकन से महलाओं के अनुवहों पर लिखना सुरूं किया, कि कैसे भी घरों में बंदी और अन्पर बनाकर रखी जाती हैं, कैसे भी घर भर के काम का बोज उठाती हैं, जिनकी सेवा भी करती हैं, वहीं उन्हें कैसे कुदकारागती हैं, आज जो महराष्ट है, वहां 1880 के दसक में, तारवाई सिंदे और पंडिता रामाबाई ने उन्हें जाती किनारियों की दैनिया हालत के बारे में जोस और रोस से लेका, और सामाधी बंदनों में बंधी और और औरत के लिए पढ़ने की क्या मायन हैं, इस पर एक कमिल उपन्यास में, एक औरत ने लेखा है कि बहुत तेरे कारणों से मेरी दुनिया छोटी है, मेरी जीवन की आदी से जाला खुशियां किताबे पढ़ने से आई है, याद रखिए जब भी आप लोग आंसर राइटिंग करते हैं, इस तरह कि अगर आपकी questions पूछे जाते हैं, तो इन नामों को आप लोग आराम से डाल सकते हैं, और इस नामों को डालने से क्या रहेगा, आपका जो भी आंसर रहेगा, वो परवावकारी भी रहेगा, तो इसलिए आप लोग बड़े द्यान से पढ़िए, यहाँ आप देख सकते हैं, कुछ आपक लिए पुर्सों की निद्दा भी की नारी सिक्षा के बिरोधी कहते हैं कि इससे महिलाएं उधन्ड हो जाएगी छी ये खुद को मसल्मान बताते हैं और इसलाम द्वारा और्टों को बराबरी की तालीम का देने के बुनियादी रसूल के खिलाब जाते हैं अगर पुरुस प समस्कते हैं कि किसी ने हमसे बोल दिया कि ये गलत है तो हम तो तभी गलत माल लेते हो Ouais किसी हमारे पंडिजी या किसी गरू ने बोल दिया ये नहीं ये गलत है तो हम उसी को बैठ कर मतलว संचमान कर बैठ जाते हो ऊर्दो टमिल बंगाली Shopify प्रेंट स्किति पहले बिक्षि से हुई जल्दी इसका एक बड़ा हैसा नारी सेक्षन को समर्फित हुआ और 20 वी सदी के आरम में महलाओं के लिये मुद्रित और कभी-कभी उनके द्वारा संपादित पत्तिकाएं लोग पर यह हुए इनमें औरतों की तालीम विद्वा जीवन विद्वा विद्वा राष् पंजाब में भी 20 वी सदी के आरम से लोग परिये लोग साहित बड़े परमाने पर छापा गया राम चंडा ने औरतों को आग्याकारी वीवियां बनने की सीख देने के उद्देश से अपनी वेश्ट सिलिंग किर्थी इस्तरी धरम विचाल लिगी खालसा टैक सोसाइटी खालसा पुस्तक सभाने इसी तरह के संदेश देते हुए सस्ती पुस्तिगाय चापी अच्छी वरत बनने के उपदेश को कई वाल संबाद की रूम में भी पेस किया तो आप यहां से उठाकर आप लोग सामिल कर सकते हैं तक तो कि महलाय यहां से जागरूप होती है यह चित्र गोर कल्वी पिलाय काल उननीसमी सदी के अंतका रंगीन कास्ट चित्र परिवारी संबंदे के नश्ट भेष्ट होने की कल्वना है पत्नी जैसा की महावरे में कहा जाता है कि पत्थी के सिर्पर सवार है वह एक खुद अपनी मा को जंजीर पैना कर जानवरों की तरह रहता है देखा जा रहा है आपकर बंगाल में केंद्री कलकत्ता एक दूस पूरा इलाका बठाला लोग पर लिए किताबों के पिकास्न को समर्पित हो गया जहां पर आप धार में गुटकों और ग्रंतों के सस्ते सिंसकंड तो खरीद ही सकते थे जो आमतोर पर असलील और संसनी खेच समझा जाता था वह अभी उपलब देथा इसमें 19-20 सदी के अंतर तक ऐसी बहुत सारी किताबों पर कार्ट की तक्ति और लिथो गरापी रंगों की मदद से पिच्वर मात्रा में तस्वीरें उकिरी जारी थी फिरी वाला फिरी वाले बठाला के पिकासन लेकल घर घर घुमते थे जिससे महलाओं को पुरसत के वक्त मरपसंद किताबें पढ़ने में सहूलियत हो यानि एक तरह से उन तक पहुचाने की सभी विश्था हैं हो गई थी अब बात करते हैं हम लोग प्रेंट और गरीब जनता 19-20 सदी के मदरासी सहरों में काफी सस्ती किताबें जिसके चलती गरीब लोग भी बाजार से उन्हें खरीदने की इस्तिती में आ गए थे 20-20 सदी के आरहमे में से सारवजनिक उस्तकाले खुलने लगे जिससे किताबकों की पहुच निसंदे बढ़ी यह कुस्तकाले एक सहरों या फरकस्बों में होते थे यादा कदा संपन में जाओं में होते थे इस्थानी अभीरों के लिए पुस्तकाले कोल शीमरा थी और याद रखे को यह आप से कहा भी है कि कोई भी साबन अगर आप उत्वादन हो रहा है बा Corps में तो उसमें गरीब को भी ध्यान में रखा जाता है क्योंकि हमारे देश में एक तपका बहुत बढ़ा तपका ऐसा भी है जो आतिक इस्तिती से कम जोड़ है तो उन लोगों को भी ध्यान में रखते हैं या पुच्चित दिखाई देर आओगा एक भारती दंपत्ती सफेद स्याय काश्ट चित इसमें कलाकार का या डर ओजागर होता है कि पश्चिमी हमले से परिवारिक विवस्था ओलट पलट होगी और मर्द वीड़ा बजा रहे हैं और और उलट खुपका खीच रहे है उननी वो लोग इस तरह की छवियां गड़ते थे कि मतलब आप सूचिए इस तरह के पिती एक नकार आत्मत चवी जिससे सुधार ना हो सकी समाज के लोगोंने मतलब इस तरह को सुधार में सहूलियन ना दी सके तो इस चित में आपको देख़े भी रहा होगा इस चित को भी आप देख रहे होगी एक यूरोपिय दंपत्ती उननीसवी सदी का कास्ट चित इस तस्वीर में पार्मपरी भूमिकाओं का नुले उपर है और साहब सराप की बोतल थामे हैं और मैम साहब वाइलिन बजा रही है उननीसवी सदी के अंतर से जाती बेट के बारे में तरह तरह की पुष्टिकाओं और निवंदों में लिखा जाने लगा था किन्यमने जाती है आंदोलोनों के मराठी पेड़ देता जोतीवा पुले ने अपनी गुलाम गिरी इस पुस्तक को याल रखिए और जोतीवा जो पेरियार के नाम से बेहतर जाने जाती थी जाती पर जोड़दार कलम चलाई उनके लेकन पूरे बारत में पढ़े गए इस्थानी दिरोध अंदोलनों और संपदायों ने भी प्राचीन धारम गिरतों की यालोचना करते हुए नए और नयापूर समाज का सबना बुनन यह कोई भी हो यादर कि 1947 में जाकर आपको आजादी नहीं मिली एक तरह थी यह कहदी आगए कि अंग्रे जहां से चले गए अब आजादी मिलना बाकी था कि लोगों को किस तरह से सावांता देते हैं आप लोग किस तरह से उनकी अधिकारों की रक्षा करते हैं उन्हें किस इस तरह से एक मतलब मेन इस्ट्रीम यानि कि मेन मुखधारा एक मुखधारा में जोड़ा जाता है सुधार की बाद तो 1947 के बाद हो थी सुधंता की बाद तो उससे पहले तो एक मतलब एक तरह से संगर्ष चल रहा था कि मतलब कि इस तरह की सुगधाय होनी चाहिए लेकिन सब जलाने की बिथा या जो भी करने की बिथा तो से नहीं करने जियाकुद्य कि बात आप लोग अप success कि साथ को और इस भी बहि बहिंने तो और छापकर जाती और बगीय सोशन की बीच का रिस्ता समझानी की कौसिस भी किया। 1935 से 1955 की बीच सुधरसन चक्त के नाम से लिखने वाली एक और मिल मजदूर का लेकन सची कविताय नामा के एक संग्रह में छापा गया। बेंगलवर की सूती मिल मजदूरों ने खुद को सेक्षित करने की खाया जे पुस्तकाले बनाए और जिसकी पेड़ा उन्हें बंबई की मिल मजदूरों से मिली थी। समाज सोधार को ने इन प्रियासों को सनरक्षन भी दिया। उनकी मूल कोशी से यह थी कि मजदूरों के बीच नसाफूरी गमों साक्षरता है और उन पर राष्टबाद का संदेश भी यता संभव पहुंचे। यह आप देखाई दे रहा होगा पिक्चर्स। लचमीनाद बेज बरुआ हैं 1868 से 1938 तक इनका जीवन रहता है। बे आगुनिक आसमिया साहित के एक बरिष्ट पत रचनकार रहें। बुरी आयर साथू दादी की कहानिया उनके उलेखनिय किताबों में से एक है। उन्होंने असम का लोगत्रिया गित वो मोर अनुप अपूनर देश वो मेरी प्यारी दूमी भी लखाए। एक बात और आपको याद रखनी चाहिए कि उस समय देखिए हर किसी ने भाग लिया संगर्स में कोई अपने पत्तिकार कोई बोल कर कोई लड़कर कोई इस तरह की संगर्स करके हर रहने कोई चुप नहीं बेठा था आज कि समाज जैसा चुप नहीं बेठा था गी अगर सम कि MP की बात थी वहां मतलब लोग वीडियो बना रहे हैं तो मतलब यह तो मुझे नहीं लगता है कि हमारे भारत की एक तरह से पहचान हो सकती है भारत मतलब यह हकीकत है कि भारत रहेगा लेकिन भारत की जो पहचान थी जो भारत की आत्मा थी वो नहीं रहेगी कुछ सालों अगर ऐसा ही चलता रहा है, अभी MP की कुछ बहुत पहले मैंने सिप्पूरी में देखा था एक मामला, कि पुलिस के द्वारा एक मतलब गरीब को यानि की आदिवाशी को पीटा जा रहा है, और वहां लोग मीडिया वाले होटू कीच रहे हैं, उसका वीडियो बना रहे हैं, पुलिस मार, मतलब बहुत सारे पुलिस वाले हों से पीट रहे हैं, मतलब बिल्कूल गरीब है, नॉर्मल, उसके बच्चे उसे चिप्टे हुए हैं, तो एक तरह से बहुत भी जगजोर देने वाली पिक्चर थी, कि आप समझ सकते हैं, कि मतलब हम खहां जा रहे हैं, अग और देखिए आदमी गिनदा रहे, उसकी आत्मा मर जाए, तो मुझे नहीं लगता है कि उसका कोई अस्तित है या उर्षक के जीने का कोई मतलब है, जिस दिन आदमी की आत्मा मर जाती है, उस दिन असल में भोँ खतम होचुका हूता है, उसके जीने से कोई फरक नहीं पड पूरी बिवस्ता होती थी एक अगर किसी के गाउं में कोई प्रोबलम आके ही है तो पूरा समाज एक तरह से एकटा हो जाता था किसी के गर में खाना नहीं बनता था और आज आप देखिए कि किसी के गर में अगर कोई तेवा ही है तो बगलवाला नहीं आ रहा है उसकी एक तरह से आप देख सकते हैं कि किसी के गर में अगर प्रोबलम आती है तो बगलवाला फुसिया मना रहा होता उसकी यह हम लोगों की आत्मा नहीं है, फिर हम लोगों में बाकी में फर्ख क्या रह रहा गया तो इससे मुझे लगता है कि अगर हम किताबों में इस तरह की बात करें, इस तरह की अपनी संस्किती को शुरूं से ही जब से बच्चा सीखने की कौशletter करता है क्योंकि बच्चे की दिमार खाली रहता है बिलेंक पेपर की तरह है उसे जिस तरह की आप सिख्चा देगे उसी तरह में वो धलेगा तो हमें सुनों से यह इस तरह की भावनाव को पैदा करना हो वो मुझे तो लगता है संस्किती मतलब एक तरह हमें अब कुद कभी इस पर विचार कर सकते हैं अभी कुछ दर पहले मैंने बोला था कहीं कॉलिज की बात थी वहां मैंने देखा कि एक बुड़ी इमार गिर जाती है मतलब जो भी उसे प्रोबलम अब बुड़ापा था का उसे निकाल दिया वो अलग बात होती है जिसने निकाला उसकी मानता है जो भी भगवान जो भी देखता है लेकर वहां जो लोग खड़े हुए हैं जो लड़की लड़किया कोई उठाने के लिए आगे नहीं बढ़ता है तो मुझे नहीं लगता है कि यह माला समाज या हम इस समाज की जिससे हो सकते हैं, या हमारो भारत यह वही भारत है जहां लोग आप देखते हैं कि अगल दूसरे लिए जान दे दिए महत्मागामदेग को देखoking किसी इस्वी को आप देख सकते हैं तो इसके लिए हमें जांकना भी होगा और आप सुचिए बड़ी मतलब इस पर बात भी करने हुए आगे आपका प्रेंट और पिती बंद क्यों आपने देखा है कि अंग्रेजों ने काफी लिए तक इस पर पिती बंद भी लगाए थी इस्ट इंडिया कंपणी के तएद 1798 से पहले का ओपने वेशिट सासन सेंसर से प्रिया प्रपावंदी लगाने के बारे में जानदा परईशान नहीं था है मजेदार बात तो यह है कि मुद्रे समग्गिवी को नेतित करने के इनके इसके सुरुवाती कदम कंपणी के कोप्रिसासन की आलोचना करने वाले और कंपणी के हुकम रानों के काम को कोशने वाले अंग्रेजों की ख्लाब उठे कंपणी को इस बात की चिंदा थी कि इन आलोचनाओं का लाब उठाकर इंग्लेंड में बैटे इनके निंदर कहीं भारत पर इसके ब्याबारे के कादिखार पर हमला ना बोले कलकत्ता सरवुच न्याले ने 1820 के दसक तब प्रेज की आजादी को नेतित करने वाले कुछ कानून पास किये और कंपणी ने बेतानी सासन का उस्साव मनाते मनाने वाले अखबारों के पिकासन को भरोसाहन देना चालू कर दिया अंग्रेज जी और देशी भासाओं के अखवाल संपात को द्वारां गोहार और जी लगाने के बाद 1835 में गवर्नर जनरल बेंटिंग प्रेज कानून की पुनर समिक्छा करने के लिए राजी हो गया फिर उदारवादी उपनिविस्थिक अफसर टॉमस मैकोली ने मैकोली ने पहले की आजादियों को भाहल करती हुई नए कानून भी पनाया 1857 के विद्रों के बाद प्रेज की सुतंधा किपिती रवेगा पदल गया क्रोध अंग्रेजों ने देशी प्रेज का मुह बंद करने की मांग की और जेव जेव भाहसाई समाचारपत राष्टवात की से समर्थन में मुखर होती गए त्योंत्यों ओपी निविस्थिक सरकार में कड़े नेंतन की प्रिस्थाओं प्रभाहस तेजी होने लिगी और आयरेस प्रेज कानून के तरफ पर 1878 में इस कानून को आप लोग याद रखिए वरना कुलर प्रेज एक्ट लागू किया गया इससे सरकार को भाहसाई प्रेज में चपी रपट और संपात्कियों को सेंसर करने की ब्यापका को भी मिल गए अगर किसी रपट को भागी करार दिया जाता था तो अकबार को पहले चितावनी जिती जाती थी और अगर चितावनी की अंसुनी हुई तो अकबार को चप्त किया जाता था और चपाई की मसीनों को चील लिया जाता था यानि कि अपने अंदर ले लिया जाता लेकिन दमन की नीथी के बाप्यूद राष्टवादी अकबार देश के हर कौने में फलते बढ़ते फलते गए उन्होंने उपने में से कोसासन की रपोर्टिंग और राष्टवादी ता अपने केसरी में उनके पिती गहरी हमदर्दी भीजेता ही नतीजे के तौर पर उन्हें 1908 में केर कर लिया गया और जिसके बाइडान सुख भारत भर में व्यापक विरूद गीवा बालगंगाधर तेलक्तु एक बात और आपको बता हुआ आज भी आप देखते हैं कि कोई नियुच पिपर अगर सरकार के खिलाब लिखता है तो उस पर भी तो सेंसर से पर एकी पिती बंद लगा दिये जाते हैं उसे भी तो जेल में डाल दिये जाते हैं या फिर मरबा दिया जाता है तो आप समझे यह अगर उस समय लिखते थी तो एक राष्ट भावना की राष अपने काम से पीशे नहीं अटते थे, यानि अपना काम करते रहते थे, अपना चपाई खागना का काम करते रहते थे, कई निवच्वेबरों, कई आप देखते हैं पुस्तकों पर उस पसमें भी पीतीवंद लगाएगे, क्योंकि यह जो भी निकलते थे, अंग्रेजों के व कर जाएं, और आपने देखा रहे हैं, इनका भी आपका यह कुश्चन्स बन जाता है, कि आजादी में भारत की आजादी में निवच्वेबरों का क्या रोल रहा है, यानि कि इनका क्या महतुरा है, चर्चा कीजिए, आप इनहीं सब को बात कर सकते हैं, कभी-कभी बफाद अगवारों के संपादक खोजना सरकार के लिए मुश्किल हो जाता है, जब 1872 में इस थापित अखवार स्टेट्समें के संपादक पत के लिए सेंडर्स को बुलाया गया, तो उसने पूचा कि आजादी होने की बदले उसे कितने पैसे मिलेंगे, दा फ्रेंट ऑप इंडि के लिए इंकार कर दिया कि इससे उसे सरकारी आदिश मानने के लिए मजबूर होना पड़ेगा, इसे भी देख लिए, मुद्रिश सब्द की तागत का अंदाजा अक्सर सरकार द्वारा उसको नियंतित करने की कोशिसों से मिलता है, उपने विसे पिसासन हमेशा तमाम किता पत्ति पत्तिकाओं पर नजर रखता था, पहले विसे उद्दी के दौरान भारतिय रख्चा नियम के तै, 22 अकवारों की जमानत देनी पड़ी थी, इन में से 18 ने सरकारी आदिश माननी की जगए खुद को बंद कर देना उचिस समझा, रॉलक्ट के दिन कारगत सर्डेंत समती ने 1919 में विविन अकवारों के खिलाब जर्माना आधिकारवाईयों को और सक्त बना लिया, 23 अविसे उद्दी की शुरुआत पर भारतिय रख्चा नियम पारिद किया गया, ताकि योद्द संबंदी विसों को सेंसर किया जा सके, भारत छोड़ों अंदलन से नियुच पर चला सकते थे, लेकिन अधिकतर लोग यही करते थे कि अपना नियुच पर बंद कर दिये थे, यानि कि उन्हें गुलामी मन्जूर नहीं थी अकतर सी, यहां भी आपका एक पॉइंट है, गांदी जी ने 1922 में कहा कि वायनी की प्रेश तो तन्ता, प्रेश की आजादी, सामोहिकता की आजादी, 12 सरकार आप जर्मत को बैट कर अपने, और बनाने की इन तीन तागतवर औजारों को दबानी की कौसिस कर रही है, सौराज, खिलापत की लड़ाई, सबसे पहले तो इन संकट गरस्त, आजादियों की लड़ाई है, आप समझे हैं कि आज आजादी मिलने के बाद भी हम लोग काम नहीं करें, यह आपके कुश्चिंस दिये गए हैं, इन्हें भी आप लोग आराम से फड़ सकते हैं, लगा सकते हैं, ठीक है, तो यह थी आपकी पूरी भारत और समकाली इन विस्स, सेकेंड के नाम से जो आपकी हुक्स्तिक इसके बाद दस भी आपकी एक और वोग सबश्च्ति है, जो आपके लिए जरूरी है, तो इसमें क्या-क्या, येवरोब में राष्टवात का हुदा है, भारत में राष्टवात का हुदा है, भूमंगली के बिस्प का बनना, उद्वी करन का योग, और मुद्रन, संस्कित और आदुनिक दुनिया, इस अभी चैप्टर कतम कर चुका है, इसमें वस्ति ये एक साइंस की बुक आपकी है, वो भी बहुत ही मात्मूर है आपके लिए, तो उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है, अच्छे से पढ़ दिते रही है, और टेली अराम पर आपकी सभ की बिक्सित करने का.